हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी नमस्कार Study IQ IAS हिंदी में आप सबी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ विरत दुबे आज हम एक बहुत ही खास प्रोग्राम आपके सामने प्रस्तूत करने वाले हैं और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये रिलेटेड किस्से है आधुनिक भारत के इतिहास से तो आधुनिक भारत के इतिहास जिसकी शुरुवात हम तकरीबन 1498 से लेकर के 1947 तक करते हैं तो उस पूरे के पूरे टाइम लाइन को एक साथ एक ही वीडियो के अंदर इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं तो क्या उदेश है क्यों है ऐसा किस लिए किया जा रहा है अगर हम इसकी बात करें तो सबसे पहले तो आप यह समझ लिए पहली बात यहां पर हम टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करने वाले हैं आपके लिए क्योंकि यह बहुत ही महत्यपूर्ण समय है अब ऐसा क्यों किया जार उसके पीछे रीजन क्या है अगर आप यूपी एससी को थोड़ा सा देखेंगे और पिछले खासकर 2015 के बास से अगर देखेंगे तो 2015 के बास से लगातार जो modern history है उसका portion बढ़ता हुआ नजर आ रहा है हलाकि इसमें एक अपवाद जो है वो पिछले साल कर रहा है 2022 वाला जिसमें तकरीबन चार से पांच question ही modern history के पूछे गए थे लेकिन अगर हम देखें औस तन जो है पिछले चार-पांच वर्षों में 8 से 10 question आपको modern Indian history से ही history में बनते हुए प्रिलिम्स में खास तोर से देखने को मिल रहे हैं तो ऐसी में important हो जाता है इस section को हमारे लिए पढ़ना तो इस धर बीच अगर देखें तो यह काफी importance दिखा ही रहा है 2018 में अगर हम बात करते हैं तो तकरीबन 12 question केवल modern industry से आये थे तो वही मैं बोल रहा हूं on an average 10 से 12 question आपको यहां से मिल रहे हैं इनकी एक साथ preparation एक ही टोन में एक ही लय में आपको यहां पर होते विए देखने को मिलेगी खास बात क्या है इसमें कि सारा का सारा जो यह मैं lecture हो है यह पूरा hand written basis पे आपको यहां पर पढ़ाऊंगा पीपीटीज हैं just to write down आपके सामने उसको दिखाने के लिए समझाने के लिए और इसमें खास बात यह भी होगी कि हम इसमें न सिर्फ हस्तलिकी तरीके से आपको यहां पर दिखा रहे हैं बता रहे हैं समझा रहे हैं दो तरीके की दो से तीन तरीके की चीज़ों को हमने इस जाएं आपको पूरा अप्रोच है वो भी आपको रखना पड़ता हैं तो एक बार मैं आपको सबसे पहले बता देना चाहता हूं कि हम किस क्रम में हम सारी चीज़ों को पढ़ने वाले हैं बहुत बढ़ा इतियास हैं से लेकर करके 1947 तक का इतियास पढ़ने आले तो बहुत लंबा इतियास है उस इतियास को अगर हम एक टाइम लाइन में आपको पताना चाहें तो जिससे आपको एक समझ विक्सित हो जाए कि आखिरकार हम क्या पढ़ने वाले हैं ठीक है जिसे शुरुवात मैंने आपको बता दिया कि भई दस से बारा कोश्चन आने हैं हाना पिछली साल चार कोश्चन आये थे 2018 में 12 कोश्चन आये थे 2020 में 8 के आसपास कोश्चन आये थे तो ये 8 से 10 10 से 12 कोश्चन का जो हेर फिर है उसके लिए आपको ये टाइम लाइन अगर है तो समझ विक्सित अच्छी तरीके से होगे आप समझ पाओगे कि हम आगे की वीडियो में इसके अंतरगत क्या पढ़न स्टेट्स की तरफ आ रहे थे ऐसा क्या कारण था कि भारत जैसे देशों की खोज करना ये जो पश्चिमी सब्हता है उनके लिए जरूरी हो गई थी पुर्टगालियों में से कि अगर हम बात करते हैं तो 1505 से लेकर के 1510 तक कैसे इनिशली वो अपने आपको स्टैबलिश क कर रहे हैं उसको उसके बारे में बताएंगे डचेस के आने के बाद में अंग्रेज यहां पर आये और कैसे उन्हों ने योपर शासन किया तकरीवन फ्रांसिसीज आते हैं और फ्रांसिसीज 1664 के आसपास अगरम देखें तो यहां पर आ करके अपनी फ्रैक्टरीज वेगर इस्टैबलिश करने लगते हैं इन सब तमाम यूरोपी शक्तियों के आगमन से जो प्रॉबलम आती है वो आती है कि इन में में से कौन यहां पर अपन उने यह भी समझना होगा कि कैसे अंग्रेजों ने इन तमाम सारी पश्चिमी जो मैंने बत्यों के नाम लिए उन पर कैसे वो विजय करेंगे अंतरता 1760 में फ्रांसिस्यों के उपर विजय कैसे होगी क्या कारण होंगे उसको हम समझने का प्रयास करेंगे फिर उसके बाद आगे का जो इतिहास होगा वो इस बात पर डिपेंड होगा कि कैसे ये आने वाले जो व्यापारी थे शुरुवात में व्यापारी थे जो भारत आये थे कैसे इन व्यापारियों ने भारत में ही अधिकारी बनने का प्रयास किया और सफल भी उसमें हुए और इस दोरान उन के 1748 के बीच में करनाटक युद्ध हुआ पहला और फिर पहले के बाद दूसरा दूसरे के बाद तीसरा ऐसे तीन-चार करनाटक युद्ध होने के परशाद प्रांसीसियों के ओपर उन्होंने किस तरीके से विजय हासिल करी है 1757 में आपने प्लासी का युद्ध किया 1764 में आपने बकसर का युद्ध किया और इस 1757 और 1764 के बकसर प्लासी और बकसर के युद्ध के अंतता क्या परणाम हुए अपनिवे शिक स्थिति को मजबूत करने में और कैसे इसमें ब्रिटिश विजय हुए जबकि इतनी सारी की बात करेंगे और इसी इतनी हिस्ट्री के दौरान हम ये भी समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर औरंग जेब की 1707 में मृत्यू के बाद इतना बड़ा विशाल जो यह जो मुगल सामराज्य था इस मुगल सामराज्य के विभाजन की कहानी भी शुरुवात में थोड़ी सी हम पढ़ेंगे तमाम सारे राज जो हैं उस सतनल दूरूप में उदे हुए थे जैसे कि मैंने आपको बताया करनाटक है मैसूर है भैदराबाद है बंगाल है इसमें अवध है राजपुताना राज जे हैं इसकी अलामा आ उसके बाद बक्सर कयुद किस तरीके से एक मील का पत्थर साबित हुआ है ब्रिटिश सत्ता के इस्टैबलिश्मेंट में उसको एनलेटिकली हम आपको समझाने का प्रयास करेंगे बहुत ही इंपोर्टेंट हिस्ट्री है जिसको आप जरूर ध्यान से देखीगा इतना ही अंग्रेज यहां नहीं रुकते हैं इन सब विज्जियों के परशाथ उन्हें समझ में आ जाता है कि भारत वो जगा है जहां पर अपने सामराज का विस्तार कर सकते हैं तो 3-3-4-4 phases में यह विस्तार हुए हैं फिर वो चाहे वारेन हैस्टिंग्स के 1772 में आगमन से लेकर रखे लॉर्ड वेलेजली वारिन हैस्टिंग्स है इसके लामा फिर वेलेजली की प्रसार नितिया किस प्रकार से हैं इन सब को हम समझने का प्रयास करेंगे किस प्रकार से वहां पर सहायक संधी ले करके आई गई है किस प्रकार से इस्थाई बंदोबस्त प्रणाली ले करके आई गई है इन सब के उपर डिसकेशन करें और इन सब प्रणालियों ने आरंभिक रूप से इनके प्रसार को कैसे फैलाया और उसी समय किस प्रकार से भारत को पंगु बनाया गया एकदम कह सकते हैं कि उसकी हालत खराब करी गई अंदर से खोकला किया गया इन सारी नीतियों उसने कैसे अंतिम तौर से हमारी पूरी जड़े खंगाल के रगदी और पूरे सामराज को धस्त कर दिया पूरे भारती सामराज की उपर उसने कपजा करने का प्रयास किया डलहौजी की नीतियों तक या यूं हम कह सकते हैं कि 1772 में वार्रें हैस्टिंग्स के आने से लेकर प्रकार की नीतियों के दम पर तो इन सबसे भारती जनता या भारती जो जन्वानस है उसके उपर किस प्रकार का मानसिक प्रभाव पड़ा है किस प्रकार से इन्होंने ना सिर्फ हमें राजनेतिक सांस्कृतिक रूप से बलकि धार्मिक रूप से भी भरस्ट करने का प्रय करेंगे कि कैसे 1772 में Lord क्या सकते हैं कि जो वारेन हैस्टिंग जो है उसके आने से ले कर के लाड लहौजी के जाने तक किस प्रकार की प्रसार की नीतियां अपनाई गई जिसका प्रतियुत्तर या प्रभाव जो है किस प्रकार से जो आधुनिक राइटर्स हैं उन्होंने 1857 की करांती के बारे में क्या क्या चीज़े कहीं हैं वास्तवी कुरूप में क्रांती किस से प्रिरित हुई थी कहां-कहां इसके प्रभाव थे जानेंगे लेकिन जब आ 1857 की क्रांती की बात करते हैं तो इससे पहले और इसके बार दूचीज़ों पर हमें गहुर करना है इन सब लोगों के द्वारा किए गए जो प्रयास है इनके अलावा उस समय जो इन लोगों के द्वारा इस्टाबलिश जो टद्कालिन संस्थायें थी जैसे 1814 में आत्मी सभा इस्टाबलिश की गई 216 में आपने देखा कि प्रम्हस भ़्ः सिमाज के रूप में बनी इन सब के बारे में हम लोग डिसकेशन करेंगे हेंडरी वेडियन, डिरोजियो हो, जो यंग बंग आंदोलन है, वो हो, इश्वर चन्द विजय सागर हो उनके द्वारा किये गए प्रयास हो, सती प्रथा, सिक्षा, समा सुधार, धार्मिक सुधार इन सब सुधारवादी आंदोलोनों को भी हम इसके अंदर समावेशित करेंगे और इसके इंपक्ट भारती जंत अपर किस तरीके से पड़े हैं, किस तरीके कि सुधार हुए हैं और उन सुधारों के क्या परणाम हुए हैं और उनसे ब्रिटिश सरकार को किस तरीके से परिशानी हुई उसके उपर भी चर्चा निश्चित तोर पर होगी ये सुधारवादी जो चीजें हैं ये 1857 से पहले की भी हैं और 1858 के बाद में भी हुई हैं जैसे 1858 के बाद में देयन अन सुरस्वती ने किस तरीके से आर्समाज के 1875 में establishment किया है थियो सोफिकल सोसाइटी के हम बात करेंगे यहां पर उसने किस प्रकार से सुधारवादी कारिकरम किये हैं किस तरीके से किये हैं अलिगड़ मुस्लिम उनिवर्स्टी का establishment कैसे हुआ है मौलाना जी की बातों को हम समझने का प्रयास करेंगे तो इन अलिगड़ अंदूलनों को हम समझने का प्रयास करेंगे इन सब से होने लिए धर्मिक सुधार अंदूलन है उसको हम इसमें history में इ किसी दार्शनिक विचार के उपर ही आ गया अगर मान लेते हैं कि कोई प्रशन स्थिति पर ही आ गया कि भाई क्यों इस तरीके के सुधार जो है वो आत्मी सभा के द्वारा हो ने अले सुधारों के बारे में अगर पूछ लिया जाए डिरोजीयों जो की एक विदेशी था उ जरूर करूँगा समझाऊंगा जरूर जिसे कि आपके आधनिक भारत के इतिहास को समझनी की एक अच्छी एप्रोच जो है वो विक्सित हो सके बढ़िया तरीके से आप उस चीजों को समझ सके उसके बाद अगर हम जैसे कि मैंने सुधारवादी आंदुलनों के बारे में बत और कि बढ़िया थी है तो 1857 की क्रान्ती के पżaद किस प्रकार से ब्रिटिस इसड़े कंपनी के शासन का अन्त होना और किस प्रकार से 1858 के एक्ट के माध्यम से जो ब्रिटिश राज है उसका उदे होना और ब्रिटिशर्स का ये समझना कि अगर हमें इनके उपर शासन करना है तो एक ऐसी नीति का पालन करना पड़ेगा जो जिसमें दिखावा भी हो और इनके साथ हम थोड़ा सा तालमिल बेठा सके हैं हाला कि इसका प्रभाव जो है ब्रिटिशर्स की उपर गलत ही पढ़ने वाला था आगे चल करके लेकिन इसे इंडियन्स ने भी बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं जैसे कि आप देखोगे 1885 में आपने इंडियनेशनल कॉंग्रेस का इस्टैबलिश्मेंट किया 1885 में इंडिय इसको हम समझने का प्रयास करेंगे वह बेसिक आपको देखने को मिलता है वह बंगाल विभाजन है नो डाउट हम बंगाल के विभाजन को बगए टच की हुए आगे बढ़ी नहीं सकते हैं तो जो बंगाल का विभाजन है लौड करजन के द्वरा उसके अनाउंसमेंट उसके बाद उसके विरोध में होने वाले रक्षा बंदन दिवस इन सब पर विस्तरित व्याख्या जो है आपर प्रस्तुत की गई है और उससे जन सुधार किस प्रकार से हुआ है प्रारंभिक के रूप में हम लोग समझेंगे कैसे 1905 का जो विभाजन हुआ है जो बंगाल का विभाजन हुआ है उसके किस प्रकार के परग्राम रहे हलाकि भारत ने 1905 से लेकर के 1911 तक तमाम सारे विभाजन देखे जैसे 1905 में आपने बंगाल विभाजन देखा इसका प्रभाव किस तरीके से congress के उपर पड़ा किस प्रकार से संप्प्रदा वाद का उधय हुआ किस प्रकार से सांप्रदाइक बटवारे हम को congress के अंदर 1906 में ठाका में मुस्लिम लीके गठन के तौर पर देखने को मिला किस तरीके से 1907 के सूरत अधिवेशन के किक में कॉंग्रेस की दो जो प्रमुख विचार धारा थी उसमें विभनता के अधार पर उसके बटवारे को दिखाया गया है 1907 में जो सूरत अधिवेशन हुआ उसमें गरमदल और नरमदल और उनके विचारों और उनके मात्रभूमी के सर्विंग करन करेंगे कलकता ट्रांसफर करेंगे कलकता से राज़ानी को दिल्ली ट्रांसफर करेंगे बंगाल का एक ही करन करेंगे 1916 में किस प्रकार से लखनों समझोता होगा किस प्रकार से जो है यह सारी कहानियां गठित होंगी उसके क्या परिणाम होंगे और स्वभाविक सी बात है सफल हो जाती है और भारती निराष हो जाते हैं कि हम इंसे लड़के भी देख चुकिए हम इनके प्रति ऑंदोलन करके भी देख छुकिए हम स्वदेशी अपना के Vida कै लेकिन भी भी हमपर हावी हैं जब ये एक उदासीन समय आया उसी समय एक कह सकते हैं कि एक विशिष्ट मानव जो है हमारे इस देश में प्रवेश करते हैं हमारे देश में जन्म लेते हैं और उनके प्रभाव यहां पर प्रवेश करते हैं या यूं कह सकते हैं कि गांधी जी के आगमन का ये काल शुरू हो जाता है 1915 में गांधी जी का अफ् जुनेता है उनका गांधीजी के साथ जुड़ना और उसके प्रिणाम स्वरूप प्रारंभिक छेत्रिय अंद vegg. 17 में आप ने देखा कि इस प्रकार से चंपरन अंदोलन हुआ 1918 में आपने देखा कि किस प्रकार से अहमदाबाद मिला अंदोलन हुगा उसके बारे में हम देखेंगे 1918 में खेड़ा अंदोलन के बारे में हम समझने का प्रयास करेंगे और इन छेत्री आंदोलों से अंग्रेजों को मुझ की खानी पड़ी और गांधी जी के प्रभाव का वहाँ पर वर्णन हुआ और वो भी बिना किसी हथियार के आप सोच सकते हैं लेकिन गांधी जी का कहना है कि हमने एक विचित्र हथियार का स्तेमाल किया है दुनिया जरूर कहती है कि उन्होंने किसी हथियार के स्तेमाल नहीं किया लेकिन बेशक जिस हथियार का उन्होंने के introduction से किस प्रकार के changes हमको देखने को मिले और इसी के ततकाल बाद British किस तरीके से बॉख लाए किस तरीके से उन्होंने दमनकारी नीतियों का प्रारंब कर दिया किस तरीके से उन्होंने 1914 में जो प्रतम विश्विद हुआ था गांधी जी का उसमें गांधी जी के साथ में कि प्रिटिशर्स ते 1918 में जब ये प्रतम विश्विद जीत जाते हैं तो उसके प्रशात उन्होंने किस प्रकार से हमको धोखा दिया है इसके बारे में हम लोग समझने का प्रयास करेंगे ये तमाम सारी जो घटनाई घटित हुई है उनको हम लोग अच्छे तरीके से देख हुआ रॉले टेक्ट आया रॉले टेक्ट जैसा काला कानून आया जलिया वला बाग हत्याकांड हुआ और फिर गांधी जी ने एक समगर राष्ट्री आंदोलन को यहां पर चलाने का प्रयास किया जो कि आपको असयोग आंदोलन के रूप में देखने को मिलता है हलाकि से यह करना पड़ा कि भाई विरोध झेलना पड़ा उसमें ठीक है सुभाष्ट बोस जी हो या फिर दूसरे मानवादी जो नेता है राष्टवादी जो नेता है उन सब लोगों ने इसके उपर आक्रोश प्रकट किया लेकिन गांधी जी अपने बाग पर डटे रहे उसके और मोतिलाल नहरू जी के द्वारा स्वराज पार्टी के गठन होने की बात है और इसके अलामा अगर हम देखेंगे तो उसी समय ततकालिन समय में ही करनतिकारियों की उदे की बात है बिटिशर्स को हमें चुप नहीं बैठने देना है राजनीतिक तोर पर हमको परिशान कर हैंगी एचारे कैसे कंवर्ट हुआ है अब हैसारे में एसका जो योगदान है वो सोसलिस्त है यानि कि वहां पर एक नई जो कॉंग्रेस की विचार था रहा एक बर फिर से आने को मिल रही है जिसमें हम पूझी पतियों के विरोध की आंदोलन देखेंगे समाज वाद के उ या ख्या हमको वहां पर समझने को मिलेगी साथ है कि यह गांदी जी का जो प्रथम फेज जो खतम हो रहा है 1922 से लेकर के 1928 के बीच में क्रांतिकारी और राजनीतिक जो एंटरफेरेंस है जो यहां पर हमको देखने को मिल रही है ब्रिटिश के कामकाज में उससे ब्रिटि साइमन कमिशन का पुर्जोर विरोध भारत में साइमन कमिशन पहले आया बंबई में 31928 को और उसके बाद वो लाहोर गया तीन परोलिन उनिस सो अठाइस में बंबई में पुर्जोर विरोध होने के बाद में साइवन कमिशन जो है जब लाहौर जाता है 30 अक्टूबर को वहाँ पर लाला जी की उनकी हत्या हो जाती है उनके उपर लाठियों से अत्याचार होता है और उससे प्रिरित होकर के एचा सारे का किस प्रकार से इवेंट हमको देखने को मिलता है उसके बारे में समझने का प्रयास करेंगे खैर इसी दौरान गांधी जी की वापसी फिर से होती है और गांधी जी की वापसी के परशात उनका जो second phase है वो हमको देखने को मिलता है गांधी जी ने आ करके 1930 में नमक आंदोलन क्यों चलाया क्यों डांडी यात्रा करी क्यों इतनी दूर वो पैदल गए साबरमती से दांडी तक क्यों नमक को लेकर के ही उनोंने अपने आंदोलन को लक्ष रखा और दूसरे तरीके भी हो सकते थे कानून तोड़ने के लेकिन नमक गांदोन तोड़ने के पीछे प्रमुक कारण क्या था उन सब को हम समझने का प्रयास करेंगे उसके प्रणाम सुरूप गांधी जी बाद में फिर से गिरफ्तार हुए लेकिन ये आंदोला ने इतना बड़ा हुआ तो बिडिशास को एक बार फिर से भारती राधितिक्यों से बात चीत करनी पड़ी और इसके लिए लंदन में तीन गोल में सम्मिलन हुए जिसमें पहली बार गांधी जी नहीं गए उसके बाद 1930 से लेकर के 1932 के इस तीन गोल में सम्मिलनों में से दूसरा जो गोल में सम्मिलन था वो महत्वपूर्ण था जिसमें कॉंग्रेस ने पार्टिसिपेट किया गांधी जी के रूप में लेकिन ग 1932 में गांधी जी को मनाने के लिए गांधी और इर्विन जो की ततकालिन वाइसराय था उस समय भारत का उसके उनके बीच होने वाले जो समझोते थे उसके बारे में भी हम दुरूर समझेंगे जब गांधी जी गिरफ्तार हो गए गांधी जी का जो पूना पैक्ट हुआ है मिटकर जी के साथ उसके क्या परिणाम हुए पूना पैक्ट 1932 में हुआ है और 1932 के बहुत तेजी से राजनीती जो है भारत में बदलते हुए दिखाई देती है हमको उसके उपर हम लोग जरू प्रिदू शुरू हो जाता है धुति विश्युद्ध के परिणाम सुरूप अगर आप इसी बीच देखोगे तो 1941 में जो सुवाशन्द बोजी हैं वो विदेश जाते वहां पर जो रूस है या फिर जो जिसको हम बोल सकते हैं USSR उस समय हुआ करता था उससे मिलाकात करते है हैं लेकिन USSR मित्राश्मों से मिल गया तो उनसे काम नहीं बना वहां से जर्मनी गए जर्मनी से जापान जाने की आत्रह जापान में सिंगापूर में उन्होंने किस तरीके से आजध फॉरुज का गठन किया है आजध हिंद फॉरूज की सहायता से किस प्रकार से यह हमारे दिल में हमेशा अमर रहेंगे और वो क्यों अमर रहेंगे उनकी कहानी हम ज़रूर यहां पर पढ़ेंगे समझेंगे जानेंगे उनके प्रयासों को सीखने का प्रयास करेंगे उसके अलावा उस दौरान में जो दूसरे प्रमुख बड़े जो महत्वपूर्ण घट जिता था उन साथ जगहों से अपने आपको बर्खास कर दिया अपना मंत्री परशत्याग दिया इसकी खुशी में जो मुस्लिम लीग है उसने मुक्ति दिवस मनाया और इन सब चीजों से परिशान हो करके बिटिश ने एनिहाउ भारत से बातचीत करने का प्रयास किया आठ अगस्त को भारत में अगस्त आफ़र आता है आठ अगस्त 1940 को जिसके प्रावधान इतने नकारात्मक हैं और भारत को मैनुपिलेट करने वाले हैं या बेवकूप बनाने वाले हैं कि भारत में किसी भी पार्टी ने उसको एकसेप्ट नहीं किया फिर वो चाहे मुस्लिम अगस्त को गांधी जी गिरफतार कर लिये जाते हैं और तमाम सारे बड़े नेता गिरफतार के जाते हैं और यह जो आंदोलन था इसमें बहुत बड़ी संख्या में जन अंदोलन कारी गरपतार हुए लेकिन अंदोलन नहीं रुका इसलिए इसको स्वताइस फूर्थ अंदोलन के रूप में भी जाना जाता है और इसके पश्याद ये निश्चित हो गया कि अब भारत छोड़ना ही होगा बिटिशस के दवारा 1946 में क्याबनेट मिशन भेजा जाता है क्याबनेट मिशन 24 मार्च को भारत आएगा वो तरीके बताएगा किस तरीके से हम अपनी पावर को भारत में ट्रांसफर कर सकते हैं उस ट्रांसफर की कहानी को हम पढ़ेंगे साथी साथ उसके अन्तिम समय में आजाद करने की बात कही थी लेकिन उससे पहले ही आपने मांट बेटन को भेज दिया है और मांट बेटन ने 3 जून को ये समझ में आया होगा कि हम इस आधनिक भारत के इतिहास में किस तरीके की टाइम लाइन को कवर करने वाले हैं कि नियुद्धों को कवर करने वाले हैं किस तरीके की विचार के साथ हम इसको पढ़ेंगे किया आपको ये महसूस हो पा रहा है कि इसमें आप प्रिलिम्स और मेंस को दोनों देख पाएंगे मेरा ऐसा प्रयास जरूर रहेगा कि आप इसको प्रिलिम्स और मेंस के साफ से देख पाएंगे एंजवाय करिएगा पूरे लेक्चर को और बगार देर के हुए चलिए करते हैं शुरूआत आज के सेशन की जो कि शुरू होगी भारत के आधनी कितिहास को ले करके ठीक है और भारत का आधनी कितिहास शुरू होगा 1498 में भारत में पूर्तगालियों के आगमन से जैसा कि मैंने आपको बताया ठीक है ज आगमन से ले करके, भारत की स्वतंदर्ता तक यानि भारत की आजारी तक, भारत की स्वतंदरता, यहां तक हम सारी चीज़ें आपको कभर कराने वाले हैं, और स्वभाविक सी बात है, इसमें कई जगहों पर आपको facts पता चलेंगे, या यह कह सकते हैं, static points पता चलेंगे, कई जगहों पर आपको स्टोरी सुनने को मिलेंगी कहानिया सुनने को मिलेंगी और इन सब के साथ-साथ क्योंकि ये आधनिक भारत का इतिहास है इतिहास को हम logically चीज़ों को समझने वाले हैं कि अगर ऐसा घटित हुआ तो क्यों घटित हुआ इसके क्या परिणाम हुए थे और किन परिस्थितियों में किसी घटना को अंजाम दिया गया तो इन सब चीज़ों को हम समझने का प्रयास करेंगे और शायद इसी important significance के कारण important जो महत्वता है महत्वण महत्वता जो है इस भाग की शायद इसी कारण UPSC को इस section बहुत पसंद भी आता है और no doubtly जब आप एक अधिकारी बनते हैं ठीक है जब आप एक प्रशासनिक अधिकारी बन रहे होते हैं तो आपके प्रशासनिक अधिकारी में अधिकारी बन के जो निखार है उनको उसमें जो व्यक्तित्व का जो निखार है वो व्यक्तित्व का निखार निश्यत रूप से आपको इतिहास के इस भाग से देखने को अवश्य मिल सकता है तो ध्यान से आप इसको पढ़िएगा अपने काम की जो चीजें हैं आप उनके जो उस समय उसको घटित होना क्यों आवश्यक्त है और उससे पढ़ने आले उसके परिणामते हैं सभी परिपेक्ष में हम चर्चा करेंगे दस घंटे से ज्यादा कि ये जो क्लास है ये आपके लिए काफी ज़ादा महत्रपूर होने वाली है इसलिए आप इसे ध्यान पूर्वक ज़रूर पढ़िएगा तो चलिए करते हैं शुरुआत जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूरोपियों में भारत के आगवन की कहानी से होगी यहाँ पर इस लेक्चर की शुरुआत और हम यहीं से ही शुरू करने वाले हैं तो सबसे पहले जो यूरोपिय भारत में आए आप सब लोगों को मालूम है कि यह हैं पूर्टगाली ठीक है तो फर्स्ट अफॉल हम डिसकेशन करेंगे पूर्टगालीों के बारे में आप बतायेगा कि सबसे पहले जो यूरोपिय भारत आये थे यह पुर्तगाली भारत आये थे उन में सबसे पहले भारत आने वाला यूरोपी या पुर्तगाली कौन था तो आप सब लोंको मालूम है 1498 में 1498 में वासको डिगामा जो है फो भारत आया ठीक है वासको डिगामा यह जो है यह यह भारत आया और वास्तिक रूप में देखा जाये तो कई जगहों पर ऐसा भी कहा जाता है कि यह व्यक्ति जो है दूर हिस्सों में यानि कि अब यह क्योंकि यूरोप से अलग हट करके व्यापारिक जो अपेक्षाई हैं उन व्यापारिक अपेक्षाओं की तलाश कर रहे हैं और यह घूम रहे हैं जानने का प्रियास कर रहे हैं कहां कहां से व्यापार को और अच्छी तरीके साधा आ सकता है तेक तरीके से यह है यूरोपीए व्यापारी और जब यह भारत आ रहे है तो चौदा सा ठटन में आपको मालूम है कि वास्को डिगामा जो आया था यह कह केरल पहुँचा और केरल में के काली का टट पर पहुँचा और कहते हैं कि उस समय वहां पे राजा जुमोरिन हुआ करते थे और वहां से जब ये वापस गए वासको डिगमा जब वापस गए तो राजा जुमोरिन से उपहार स्वरों बहुत सारे मसाले ले करके योरोप इतिहास में बहुत सारी छोटी छोटी ऐसी घटना हैं जो आगे आने वाली बड़ी परणित को अंजाम देती हैं शायद उन्मे में से एक घटना यह भी थी कि पुर्तगाली भारत आए चाहे वो मनशा के रूप में आए हो यानि कि मन बना करके आए हो या फिर अचानक से ही उन्हें मिल गया हो यह अधर बात है यह अलग बात है लेकिन बावजुद इसके आप सब लोगों को मालव होना चाहिए कि इतिहास का यह पहलू काफी इंपॉर्टेंट है काफी महत्वपूर है यह वही पहलू है जो यूरोपीयों को भारत के प्रति अबाकर्शित कर चाहिए कि उस समय जब हम यहां पर बात कर रहे है 1498 की यानि कि 15 शताबदी खतम ही होने वाली है कुछी वर्ष बचे हुए है और जब यह 15 शताबदी में यहां पर यह आ रहे हैं तो उस समय जो यूरोप है यूरोप का जो भाग है वहां की जो परस्थिती हैं वो किस प्र अलग दुनिया है जो भारत या भारती उप महद्वीप के अगल बगल के जो देश हैं उनके साथ मिलकर के बन रही है और ऐसी चीजों को जब इनके द्वरक हो जा रहा है तो एक नए अफसर की तरह तलाशा जाएगा आप इसको ऐसे महसूस कर सकते हैं कि वर्तवान समय में हम प्रतवी पर रह रहे हैं और प्रतवी के तमाम सारे जो रिसोर्सेज हैं उनको हम अच्छे तरीके से जानते हैं और जितना संभ़ हो सकता है 유대 संभव हो जय में भी घटित होने वाला है जब आप खाली हाथ यहाँ पर आए हो और ठेर सारा मसालों से भरा हुआ बैग लेकर के अपने देश वापस जा रहे हो वो भी ऐसे देश जहाँ पर उन मसालों की बहुत कीमत हो तो स्वभाविक सी बात है कि आपको एक आशर जनक अनभूती होगी शायद ऐसी अनभूती यहाँ पर भी हो रही थी तो जब यह पुर्तगाली वासको डिगामा भारत आया तो यह तो सिर्फ एक कह सकते हैं कि समुद्री यात्रा करते हुए समुद्री यात्री मार्केट में बहुत ज़रूरत है और वो भारत या उसके उप महादवीप में कुछ हद तक तो व्यर्थ ही है पड़ी हुई जो उनके लिए व्यर्थ है वो हमारे लिए बहुत बेश कीमती है ऐसी चीज़े जब उसका समझ में आती है कौन है फ्रांसिस्को फ्रांसिस्को डी अलमीडा आप इसे अलमीडा भी कह सकते है या अलमीडा भी कह सकते है केवल और यह जो फ्रांसिस्को डी अलमीडा है यह भारत आने वाला पहला पुर्तगाली गवर्नर है जो पंद्रह सो पांच से लेकर के 1509 तक ये भारत में रहा भारत आने वाला पहला पुर्टगाली गवर्नर पहला पुर्टगाली गवर्नर यानि कि अब एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि पहला उफिशियल है जो यहाँ पर अपनी व्यापार को लेकर के अपने आपको प्रस्तुत करेगा, रिप्रेजेंट करेगा ठीक है, अपने आपको बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर लेकर के आने वाल है लेकिन इतना ही नहीं, इसके बाद फ्रांसिस्को डी अलमीडा के बाद जो दूसरा पुर्तगाली गवर्नर आया है फर्स्ट वाला तो उतना इंपोर्टेंट नहीं, पर दूसरा जो पुर्तगाली गवर्नर आया जिसे आप अलफ्रेंजो डी अलबुकर्क के नाम से जानते हैं या फिर सिंपले आप जिसे अलबुकर्क के नाम से जान सकते हैं तो अगला जो पुर्तगाली गवर्नर है वो है अल्बुकर्क, कौन है? अल्बुकर्क, और ये अल्बुकर्क जो है, ये 1500 910 के आसपास इंडिया में आता है, और ये वही व्यक्ति है जो भारत में पुर्तगाली जो कह सकते हैं कि व्यापारी कोठियां हैं, उसको बनाने का श गोवा को जीत लिया, गोवा को, ठीक है, या कह सकते हैं कि गोवा को occupy कर लिया 1510 में, उस पर अधिकार कर लिया, और इसी वजह से हम इसको कह सकते हैं, भारत में पुर्तगाली ओं का वास्तविक संस्थापक, क्या कह सकते हैं? वास्तविक संस्थापक, इसे भारत में पुर धीरे करके अपनी व्यापारी कोठियां जहें वो बनानी शुरू करी है ठीक है अब आप देखिए एक चीज यहाँ पर और आपको सोचना पड़ेगा एक चीज और आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा जो कि बहुत ही थोड़ी महत्यपूर्ण चीजों को यहाँ पर दर्श पर भारत का हिस्सा यहाँ पर है ठीक है अब आप देखिए अगर वो यहाँ पर पाउपसार रहे हैं अपने इन जगहों पर अगर वो अपने पाउपसार रहे हैं ठीक है अगर वो इन जगहों पर अपने पाउपसारने वाले हैं और वो यहाँ योरोप से आते हैं तो स्व ये जो यूरोप है इसकी तुलना में अगर आप भारत और उसके आसपास के जो प्रांतों की बात करेंगे चोटे-चोटे जो आइलेंड कंट्रीज है या फिर जो दूसरी कंट्रीज भी है श्रिलंका वगरा तो इन सब को अगर आप देखोगे तो इनकी स्थिति के कोडिंग ये सब पढ़ेंगे पूर्व में ठीक है और पूर्व में पूर्व को इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम लोग इस्ट बोलते हैं अब ये इस्ट शब्द का बहुत इंपॉर्टेंटली यहाँ पर यूज होने वाला है ये कंट्रीज इस्ट की और देख रही है उस समय कि य यहाँ पर इंप्लिमेंट करने वाली है ले करके आने वाली है वाथ है इन्हों क्या कर लिया गोवा पर अधिकार कर लिया मैंने आपको बताया 1510 में 1510 में इन्होंने क्या कर लिया गोवा पर जो है अधिकार कर लिया गोवा वो स्कैप्चर और यहाँ पर फोर्टिफिकेशन वगएरा भी आगे चीजें होंगी यहाँ पर कोचीन दुर्ग के उपर भी सबसे पहले जब यह पंद्रा सो नौ में आया था तो कोचीन दुर्ग को भी उसने को पहले लिया था अब आप सोचिए जब यहाँ पर आ रहे हैं तो एक चीज़ और हमको समझना है कि यह यूरोपियन्स जो हैं यह सडक मार्ग अपना करके इस तरफ नहीं आ रहे हैं यह जल मार्ग अपना करके आ रहे हैं और आप सब लोगों को मालूम है कि Cape of Good Hope से होते हुए अफरीका का जो दक्षनी हिस्सा है उसमें Cape of Good Hope से होते हुए वसको डिगामा जो है वो भारत पहुंचा था ठीक है तो अब मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि यह जब व्यापार करने आएंगे तो इनकी जो ट्रेडिंग कंपनीज होंगी यानि व्यापारिक जो कंपनिया होंगी उनस कंपनी में इस्ट शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा जैसे इस्ट इंडिया कंपनी ठीक है तो इस चीज का हमको थोड़ा सा ध्यान रखना था जो मैंने आपको यहाँ पर बताने का प्रयास किया ठीक आई होप को आपको यह वाला पॉइंट जो है वो समझ में आया होगा वो जो चीज मैं आपको बताना चारा था वो चीज आपको यहाँ पर क्लियर हो गई होगी अब कहते हैं कि पुर्टगाली जब भारत में आये तो तमाम सारी चीजें भी इंडिया में इंट्रोड्यूज हुई जैसे की तंबाकू और यह जो आजकल मतलब इतना ददा टोबैको हम लोग यूज करते हैं इस तरीके की गंदी चीज भारत में यही लोग ले करके एक तरीके से आये तो तंबाकू है जहाज निर्माण है इसके अलामा जो प्रिंटिंग प्रेस वगरा जो है वो सब इंट्रोड्यूस करने वाले कोई और नहीं है यह पुर्टगीज लोग ही है जो कि पहले यूरोपी थे जो भारत में यहाँ पर आ रहे है इसके बाद आने वाले जो दूसरे यूरोपी है उनमें एक नाम आएगा डच ठीक है अब आप इसे डच कह लीजे इन्हें आप हॉलेंड कह लीजे पोलेंड के निवासी कह लीजे हॉलेंड, पोलेंड वगरा सब नाम यही है नारंगियों का देश पोलेंड है ना यह सब कंट्री इन ही की है यह यहाँ पर आ रहे है तच के नाम से यहाँ पर इंपोर्टेंट बात यह है कि 1552 में एमस्टर्डम में व्यापारिक जो कोठियां है या व्यापार करने के लिए इस्टन कंट्रीज के साथ व्यापार करने के लिए कुछ जो कंपनीज है उनका इस्टैब्डिश्मेंट होना सुरुआ जिसमें से 1602 में युनाटे इस्टिटिया कंपनी बनी तो 1552 में एक तरीके से अगर देखा जाए तो कुछ व्यापारियों ने कंपनी बनाई व्यापारियों ने क्या किया व्यापारियों ने कंपनी बनाई ठीके और इसी कंपनी को आगे चल करके 1602 में एक नाम दिया गया इसका नाम क्या हुआ यूनाइटेड इस्टडे कंपनी इंडिया कम्पनी ये 1602 में बन रही है 1602 में 1602 में ठीक तो ये लोग यहाँ पर आएंगे व्यापार करेंगे और इसे आप पूरा नाम अगर देखें तो United States Company of the Netherlands इस तरीके से नाम लेकर के आ जाता है तो Netherlands, Holland, Poland वो सब वही जगा है उसी को हम लोग बोलते है नारंगियों का देखेंगे उसी को बोलते है ये अस्तित में आता है 1605 में इन्होंने अपनी पहली फैक्टरी जो इस्टाब्रिश करी भारत में 1605 में इन्होंने अपनी पहली फैक्टरी खोली है भारत में और कहां खोली है मसूली पटनम में, दक्षण में, मसूली पटनम, ठीक, साउथ में, दक्षण में, मसूली पटनम में इन्होंने अपनी पहले फैक्टरी खोली, इसके बाद तमाम जगहों पर दूसरी फैक्टरीज भी खुलना, इनके शुरू ही पुली कट है, इसके अलामा जो है, चिनपु लिया, इन डच इन लोगों ने 1639 में 1649 में Goa पर आक्रमण का मतलब यहां पर यह हुआ कि इन्होंने गुआ को कैप्चर कर लिया 1639 में जब को यहां पर पुर्दगा ली है इतना यही इन 1641 में इन्होंने मलक्का पर विजय प्राप्त कर लिए, मलक्का पर इन्होंने विजय प्राप्त कर लिए, अब ये कुछ static point है जो मैं आपको बहाँ पर बता रहा हूँ, जस्ट की शुरुवात में एक introductory point दे रहा हूँ, एक introduction type का दे रहा हूँ, कि कौन कौन से उरोपी जो है वो भारत आते हैं, क्योंकि importantly अगर देखा रहा है, तो भारत का जो इत्यास है, अधरिक भारत का जो इत्यास है भारत का, वो depend करता है Britishers पर, तो हम लोग जल्दी से जल्दी Britishers के बारे में अच्छे से पढ़ेंगी, लेकिन यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं जो जो आपको ज़रूर थेयार रखने हैं, तो उन्हें मलक्का को जीत लिया, इतना ही नहीं, 1658 में, 1658 में इन्होंने लंका को भी जीत लिया, इस तरीके से तमाम सारी विजयें जो हैं, अपने खाते में लिखते चले जा रहे हैं, यह अंग्रीज, लेकिन सेवेंटीन फिफ्टी नाइन में, ठीके, 1759 में, इनका अंग्रेजों के साथ में, अंग्रेजों के साथ में, मसाले के द्वीब को लेकर के युद्ध होता है, मसालों का द्वीब, मसालों के द्वीब को लेकर के बिटिशर्स के साथ में 1759 तक इनके कई सारे वर्स होते हैं फाइनली 1759 में ये अंगरेजों से हार जाते हैं और अपनी जो व्यापारिक चीजें हैं वो बिटिशर्स के हाथ में देदे ठीक है तो इस तरीके से इनका जो है वो अंत हो जाता है लगभग लगभग इसके बाद हम बात करेंगे बिटिशर्स की अंगरेजों की और इनके बारे में हम अलग से बात करेंगे लेकिन यहाँ थोड़ा से इंट ओड़क्शन दे देते हैं आप सब लोगों को मालूम है 1600 में बिटिश इस्ट डिया कंपनी स्टैब्लिश वी कुछ वहाँ के बिटेन के कुछ व्यापारी लोग थे जिन्होंने मिल करके एक कंपनी बनाई और उन्होंने पूर्वी जो देश है जो भारत है उस पर व्यापार करने का प्लान बनाया तो इसको बूला गया East India Company क्या बूला गया इस इसके लिए इसके नाम से पहले British East India Company लगाया जाएगा British East India Company 31 दिसमबर सन 1100 को महारानी के हस्ताक्षर के साथ परमिशन दी जाती है कि आप वहाँ पर व्यापार कर सकते हैं उसके बाद वहाँ के जो उसके बाद आगे आने आले जो वर्ष है उनमें जेम्स जो प्रथम है उनके कुछ राजदूद भारत आते हैं मैंसे टामस रो जो है वो सूरत में अपनी factory को establish करने के लिए आप सब लोगों को मालूम है कि टामस रो जो था इसको सूरत में अपनी व्यापारिक कोटी establish करने की permission मुगल बाशार से मिल गई थी ठीक है और इन्होंने फिर बंबई, सूरत और तमाम जगहों पर इन्होंने 64 में दो महत्वपूर्ण युद्ध लड़े हैं जिनको हम लोग battle of plassi और battle of bucksar battle of plassi इसको हम battle of plassi कहते हैं प्लासी का युद्ध और इसको आप bucksar का युद्ध कहते हैं इसमें जो है अदुती ये कह सकते हैं अंग्रेजों को विजय मिलती है और ये वो विजय है जो भारत में अंग्रेजी company की सत्ता को कहीं न कहीं establish कर देती है इनके बारे में detail से पढ़ेंगे पर हम अब यहाँ पर क्योंकि introduce कर रहे हैं आपको तो ये सब चुटे-चुटे points है जो आपको मैसूर का राज्य हो इन सब को कपजे में कर लिया है एक तरीके से धिरी-धिरे करते हुए पूरी भारत का जो हिस्सा है बंगाल का अवद का उडिसा का ये वाला भी सारी चीज़े capture कर लिया और इसके बाद धिरी-धिरे करते हुए समय और लिया मराठाओं को भी इनोंने पराजित किया है और 1818 में पूरी तरीके से मराठाओं को इनोंने लगभग लगभग कंट्रोल में कर लिया है 1817-18 में जो आंगल मराठा यूद खतम होता है उसमें पूरी तरीके से मराठाओं के कपजे में आ गए हैं तो वहाँ तक भी हम लोग चलेंगे प्रटिशन के बाद आने वाले जो यूरोपी है वो है डेनिश या डेन कहलाते हैं इनको डेनमार्क तो इनकी जो कंपनी है वो 1616 में 1616 में डेनमार्क डेनमार्क इस्ट इंडिया कंपनी के रूप में वो सामने आती है डेनमार्क इस्टिडे कंपनी के रूप में सामने आत त्रोकोबार, जो तमिल्नाडू का हिस्सा है, वहाँ पर और इसके अलामा सोरामपूर, जो की बिहार का हिस्सा है, बंगाल का हिस्सा है, वहाँ पर इन्होंने अपनी फैक्टरी स्टेब्लिश करी हुई है, इसको अब यम लोग मैप में देखेंगे, यह सारी चीज़ें है कि इन्होंने अपना जो व्यापारीक अधिकार है वो सारा ब्रिटिश के हाथ में गिर्वी रख दिया और इस तरीके से ब्रिटिश सिन के ओपर भी आवी हो गए ठीक है तो इनका भी इतिहास अमनों को जादा देखने को नहीं मिलता है भारती इतिहास में आदुनी भारत में देखते हैं तो उसके बाद ये इंपोर्टेंट है फ्रांसी सी अब जो फ्रांसी सी है इनमें एक समराट का नाम आपको याद रखन है जिसका नाम है कोलबर्ट क्या नाम है कोलबर्ट तो लुई 14 के जो प्राइम निस्टर है कोलबर्ट विस्टर कोलबर्ट जो है उन्होंने 1664 में फ्रांसी सी इस्टिडे कंपनी का इस्टैबलिश्मेंट किया था ठीक है फ्रेंच इस्टिडे कंपनी का इस्टैबलिश्म इसी ने 1664 में फ्रांसीशी एस्ट इंडिया कमपणी इसका जो है establishment किया या इसको स्थापित किया और इसी कमपणी ने 1664 में जो फ्रांसीशी इस्टड़े कमपनी बनी है इसी ने 1667 में भारत में पहली इनकी पहली फैक्टरी इस्टैब्लिश करी सूरत में, इनकी पहली फैक्टरी इस्टैब्लिश होई, वो कहां होई, सूरत में इस्टैब्लिश मतलब इस्थापित होई, तो सूरत में 1660 में इनकी पहली फैक्टरी इस्टैब्लिश होती है, फ्रांसीसी होगी, लेकिन ये फ्र फ्रांसिसी गवर्नर बन करके 1742 में भारत आया था, इसने 1760 में वंडी वश का युध लड़ा, वंडी वश का है ना, वंडी वश का जो है, युध लड़ा गया, और वंडी वश के इस युध में अगर आप देखोगे, 1760 में वंडी वश का युध लड़ा गया, उसमें ये फ्रांसिसी जो है वो ब्रिटिशर्स से हार जाते है लल्ली जो है वो करके उस समय गवर्णर यहाँ पर आया था फ्रांसिसी गवर्णर ठीक है तो हाला कि उसके पहले डूपले भी हैं तमाम सारे हम डूपले के बारे में लल्ली के बारे में इसके अलामा जो कह सकते हैं कि जो Britishers की तरफ से जो Lord Clive है इन सब के बारे में भी discussion करेंगे इन सब चीज़ों को discussion करेंगे इन सब चीज़ों के युद्ध में क्या हो गया वांडी वाश के युद्ध में ये पराजित हो गये और हार गये और फ्रांसिसियों के उपर भी Britishers का ही कपजा हो गया इनके उपर भी British यह है वो भारी हो गया तो जब हम लोग ये देखते हैं कि आखिरकार भारत के आधुनिक भारत के निर्माण में British का ही योगदान क्यों है मान लेते हैं इस पर लिखने के लिए ही आही जाए हो सकता है मुख्य परिक्षा में इस तरह के से लिखने के लिए आ जाए कि तमाम सारे जो European लोग थे तमाम सारे जो European countries थी उन्होंने भारत में आ करके व्यापार किया है हमारे साथ में लेकिन क्या कारण है कि अंग्रेज ही भारत पर अन्तता शासन कर पाए तो उन्हों में से कुछ एक कारण जो है वो आप यहां से भी लिख सकते हैं अन्तता कारण और भी आगे आएंगे जिनको हम समय के साथ डिसकुशन करते रहें लेकिन एक करण तो आपको यह दिख रहा है कि यह तमाम सारे लोग यहां पर आएं है लेकिन तमाम सारे वार्स जो होते रहे हैं इन वार्स में अल्टिमेटली जो विजेता बन रहे है चाहिए हो चाहिए हो चाहिए हो ठीक है इन सब के साथ विजेता जो बन रहा है युद्ध हो रहा है व्यापारिक प्रतिस्पदा सभी लोग कर रहे हैं परणाम युद्ध हो रहा है और परणिती जो हो रही है उसका जो निसकर्ष निकल रहा है वो बिटिशर्स के पक्ष में निकलता जा रहा है अब आप इस यो हिस्ट्री है वो थोड़ी सी ठीक तरीके से पढ़ेंगे इनका भारत के परिपेक्ष में किस तरीके के धियास है वो हम जानने का प्रियास करेंगे यहां तक जो मैंने आपको बताया है वो सबस्ट हो गया होगा ठीक है चलिए अब हम बढ़ते हैं इसके सेकेंड फेज की ओर जिसमें मैंने आपको बताया कि एक तो हमने आपको यहां पर बताया कि यूरोपियों का भारत में आगमन किस क्रम में हुआ है ये क्रम भी जरूर दियात रखेगा सबसे पहले पूर्टगाली भारत आए ठीक है उसके ब प्रारंभिक व्यापारिक कोठियों के उपर ठीक है ये उस समय का मांचित्र का एक विवरण हम आपको यहां पर दे रहे हैं पंद्रह सो एक से लेकर के 1749 तक का अब ये पंद्रह सो एक से 1749 का क्यों है क्यों कि आपको मालूम है 1498 में वासको डिगामा भारत आया है और आपको मालूम है कि 1505 में पहला पुर्दगाली कोवर्नर भारत आ गया था तो उस समय कैसे इस्थितिया थी उनके बारे में हम यहां पर समझने का प्रयास करेंगे तो जड़र देखिए यहां पर ब्रिटिशनस के अगर हम बात करते हैं तो यह मदरास है 1639 में उने मदरास को चिट लिया है ठीक है इसके लामा मैंने त्रोंकोबार का नाम लिया था यह जगा लिखी है त्रोंकोबार की डैनिश केंदर मैंने आपको बताया था त्रोंकोबार में शायद लिखा भी होगा देख लिता हूँ एक बार, नहीं लिखा है तो फिर से लिख देंगे, ठीक है, डेनिश केंदर के रूप में अगर हम देखें, तो ट्रोंको बार का नाम मैंने आपको बताया था, सोरामपूर का नाम बताया था, तो देखें सोरामपूर आपको यहाँ पर देखने के मिल कुछ बहुत इंपॉर्टन केंदर आपको याद रखने है, जो कि आगे के इतिहास में, आपके लिए बहुत इंपॉर्टन जैसे पॉर्णिचेरी, यह पॉर्णिचेरी जो है, फ्रांसिसी केंदर है, अभी इसको लेकर के युद्ध होंगे, ठीक है, इसके अलावा, यह यह वाला हिलाका है, मौसूली पटनम, यहाँ पर बिटिशी स्टिडे कंपटी भी स्टैब्लिश हुई, यहाँ पर आपको, क्या नाम है, डची स्टिडे कंपटी भी देखने को मिल रही है, यहाँ पर है, इधर देख लीजिए, यह आपका सूरत है, ठीक है, यहाँ पर इधर वाले जो प्रांथ है दीव है और ये 1535 में इधर गुजरात का कुछ पार्ट है जो कपजे में किया जा रहा है यूरोपी केंद्रों के स्थापना है याप आपको देखने को मिल रही है तो इस मैप को आप ठीक तरीके से देख सकते हैं ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते हैं चिंसुरा का भी नाम मैंने आपको लिया था यहाँ पर दिखाया था तो देखिए यह पर चिंसुरा है यह है यहाँ पर लिखा हुआ है चिंसुरा ठीक है जो कि आपका डच करेंद्रों के रूप में चना जाता है अब टाइम है अठारवी सदी में मुगलों के बाद की छेतरी शक्तियों के बारे में चर्चा करने का और उनका उदय क्यों हुआ इस पॉइंट को शुरू करने से पहले या इसके ओपर डिसकेशन करने से पहले कुछ चीजे मैं आपको बता देना चाहता हूँ वो महत्यपूर्ण बात ये है कि जर्द देखें यहाँ पर लिखा क्या है लिखा है 18 सदी में मुगलों के बाद छेतरी शक्तियों का उदय आप सब लोगों के मालूम है कि जब हम मुगल काल के बारे में पढ़ते हैं या मुगलों के बारे में जब हम पढ़ रहे होते हैं जैसे कि इसी डियाग्राम को अगर आप मुगलों की तरफ ले करके जाएं तो जब हम मुगलों की तरफ बढ़ते हैं तो हमको ये बात पता चलती है कि वास्तविक रूप में वैसे तो ठीक है मुगल जह है वो बाबर से शुरू होते हैं लेकिन क्या सच में बाबर ने मुगलों का उतना विस्तार किया जितना आपको अठारवी शताब्दी से पहले इनका विस्तार देखने को मिलता है स्वभाविक सी बात है नहीं जैसे जैसे इस वन्ष के लोग आगे बढ़ते चले गए जो भारत में इनका राज्य छेत्र था वो राज्य छेत्र बढ़ता चला गया और अगर हम देखें तो कई बार आपको मुगल सामराज के वास्तविक संस्थापक के रूप में अकबर का नाम देखने को मिलता है लगभग अर्धशतक लगाया है इनोंने अपने शासनकाल में अगर देखा जाए तो अकबर को हम मान सकते हैं थोड़े समय के लिए कि ये भारत के मुगल सामराज्य का क्या है वास्तिक संस्थापक के इसके और इसके आने के बाद आने वाले जो समराज या समराज जो हुए या जो राजा हुए या बादशाह मुगलों में कहा जाता है तो वो बादशाहों में कई ऐसे बादशाह भी हुए या कुछ ऐसे बादशाह भी हुए जिनोंने भारत के दक्षणी जो छोर है जो दक करने का हिनोंने प्रयास किया है अभी जो सामराज जविस्तार हो रहा है इसमें औरंग जेब जो है अगर हम अंतिम महत्वपून शासक की बात करते हैं अंतिम महत्वपून महत्वपून का मतलब यहां पर किस चीज से महत्वता को रिपेसेंट किया जा रहा है कि ठीक तरीके स गवर्निंग जो कह सकते हैं बॉडिक इसके पास थी तो अंतिम महत्वपून जो शासक है वो है औरंग जेव औरंग जेव और आप सब लोगों का वालूम है कि औरंग जेव की मृत्यू जो है वो 1707 में हो गई इसकी मृत्यू के पाद आने वाले जो मुगल शासक है उन्हें हम उत्तर मुगल शासक के रूप में जानते हैं लेटर मुगल पीरेट्स के जो रूलर्स हैं उनके रूप में जानते हैं और इस समय तक आप लोगों को ये अच्छी तर जम बात 1707 की कर रहे हैं तो आपको स्व यूरूपी शक्तियों की अगर हम बात करते हैं तो इसमें अंग्रेज जो हैं वो अपने आपको काफी हद तक आगे साबित करना चाहते हैं और कर भी रहे हैं इसके बारे में थोड़ा सा भी मैंने बताया बाकी डिट्रे भी आपको आगे बताएंगे तो इस उस 1707 का जो सम प्राम लेकर के आ रहे होंगे तो उसमें पढ़ लेंगे लेकिन मद्यकालिन भारत में आपको एक पॉइंट ये भी समझना पड़ेगा कि इसकी जो मजबूत शासन तंत्र है कई काफी हद तक या इसका जो विस्तार वादी जो नीतियां है ये विस्तार वादी नीतियों के कारण ही कहीं न कहीं मुगलों का अंत भी हुआ औरंग जेब के विस्तार वादी नीतियां इसमें प्रमुक युगदान भी रखती हैं पर इनकी चर्चा तो हम लोग मद्यकालिन भारत में लेकर के आएंगे आधरीक भारत में इसकी चर्चा हम क्यों कर रहे हैं इसलिए कर कारण तमाम सारे ऐसे राज्य या तमाम सारे ऐसे वजीरत वाले जो राज्य थे जो इनकी इनके शासन के अंतरकत आते थे इनके जंडे के तले आते थे वो स्वतंत्र होने की कल्पना करना शुरू कर देते हैं और करने लगते हैं स्वतंत्र होने लगते हैं उसी प्रकार से स्वतंत्र जैसे एक स्वतंत्र मुगल राजतंत्र है इसी प्रकार से तमाम सारे जो छेतरी शक्तियां है वो इसमें बटना शुरू कर दिती है फिर चाहे वो अवध हो चाहे वो बंगाल हो चाहे वो बंगशप्रान्त के लोग हो या यूँ कह सकते हैं रुहेले हूँ रुहेला या रुहेला इनको बोला जाता है या फिर आप इनको मराठा कह लीजिए मराठे हूँ या फिर आप मैसूर प्रांत की बात कर रहे हूँ ठीक है या कि आप हैदराबाद की बात कर रहे हूँ या फिर आप करनाटक की बात कर रहे हो ये सब वो प्रांत है या फिर आप जो सिख जो लोग है वो भी स्वतंत्र होना शुरू कर जाते हैं ये तमाम सारे लोग हैं जो वन बाई वन एस सेंट्रल मुगल फोर्स के अंतरगत जो आते थे या एड्मिस्टेशन या प्रशासन के अंतरगत जो आते थे ये अपने प्रशासन से मुक्ति पा रहे हैं और अपने स्वतंत्र राज्य को स्टैब्लिश कर रहे हैं अब ऐसा क्यों किया जा सकता है किसी भी एक यूनिट से अलग हो करके कोई व्यक्ति स्वतंत्र क्यों होना चाहता है इसके पीछे एक बड़ा का बात है उसे पता चले चुका है कि जिस खूटे से उबंधी है अब कम्योर हो गया है तो ये भी स्वतंत्र होना चाहते हैं क्योंकि वो जो सेंट्र पॉइंट था या जो सेंट्र सेंट्र जो था मुगल्स जो थे उनकी शक्तियां और अरंग जेब के बाद में उनके प्रश प्रक्राव ने अंग्रेजों को या फिर दूसरी ये यूड़ोपियों को यह अवसर दिया है कि वह अपने आप वह तो अंग्रेज जो है वह ब्राक्ष में चला जाता तब क्या होता या फिर तमाम सारी जो बार-बार विजय Kung國 millennium को मिल रही है यह अंग्रेजों को ना मिल करके फ्रांसीसियों को या किसी दूसरी यूरोपी कंट्री को मिल रही होती तो शायद हम उनके गुलाम हो चुके होते या हो रहे होते लेकिन उन्हें ये अवसर देखों रहा है वह अवसर यहीं से मिल रहा है तो क्या इसका ये निशकस निकाला जा सकता है कि जब तक मुगल थे तब तक भारत में अंग्रेज स्टैब्लिश नहीं कर पाए अपने आपको मुगलों का पतन ब्रिटिशंस या दूसरी उरोपिश शक्तियों का स्टैब्लिश होने का एक रीजन है तो इस द्रिश्टिकोंड से तो लगता है कि हाँ परंतो क्या ये इतने कैपेबल नहीं थे कि अगर अपने आपको इस्टैब्लिश कर रहे हैं तो इसमें दूसरी उरोपिश शक्तियां अपना मौका ना तलाश पाए क्या ये इतने कैपेबल नहीं थे तो मैं शुरुआती तोर पर तो यही कहना चाहूंगा के शुरुवात में तो ये इतने capable थे लेकिन जैसी जैसे सत्ता की भूख बढ़ती चली गई इसमें शुरुवात में जो बंगाल के शासक हैं आवद के शासक हैं हैदराबाद और करनाटा के जो रूलर्स हैं इन लोगों ने स्वतंत्र सत्ता के रूप में अपने आपको रिप्रेजेंट करना शुरू कर दिया था और उसके बावजूद भी इनकी जो प्रशास्रिक नीतियां हैं वो बहुत अच्छी थी और यही कारण है कि इंस्टेंटली यहाँ पर या तुरंत जो है अंग्रेज या दूसरी यूरोपी शक्तियां प्रभावित नहीं हो पाई या इन लोगों को प्रभावित नहीं कर पाई लेकिन वो कहते हैं कि हर जगा पर इन्होंने लूप होल्स धोड़ने शुरू किये और वो इन सभी जगहों पर मौझूद थे जिसकी वज़ा के कारण अंद्रता इन लोगों ने कहीं न कहीं इन विशाल शक्तियों को भी अपने काबू में कर लिया है तो इस पूरे चरित्र को हम लोग पढ़ेंगे इस पूरे जो वाकिया है उसको हम लोग यहां पर देख रहे होंगे जिसमें हम अठारवी सदी में मुगलों के बाद के छेतरी शक्तियों के उदाय के बारे में बात करते हैं आप देख सकते हैं यहां पर यह हैदराबाद है यह मैसूर है यह मदरास का प्रांथ है यह आपका बंगाल है, यह अवध है है न, यह मराथा रीजन है जो काफी बड़ा कह सकते है कि पूर से लेकर के पश्रिम तक यह फैल चुका था, यह फैल गया था तो इन सब के उपर हमारी जो है वो चर्चा बनेगी, बढ़ी रहेगी तो इसमें सबसे पहले हम जिस ठीक है अब देखिए हाधाबाद में क्या है यहाँ पर एक नाम आपको देखने को मिल रहा है यह स्वतंतर शक्तियां मैं इसका पूरा इतियास हाधाबाद का नहीं पढ़ाने वाला हूँ देखिए आपको ताइटल को समझना है, 18 सदी में मुगलों के बाद जो छेतरी शक्तियां है रीजनल पावर्स जो है, वो इंडिपेंडेंट कैसे हो रही है, क्यों हो रही है, उसके उपर हम चर्चा करेंगे ठीक है, उसको हम जानने का प्रयास कर रहे है यह जो निजामल मुल्क है आप देख रहे हैं, 1724 में निजामल मुल्क ऐसे लिखा हुआ है, और नीचे लिखा हुआ है मुहमर शाह का वजीर, यह पहले वजीर थे मुहमर शाह के, बिलकुँ सही बात है, यह मुगल बाद शाह के वजीर थे 1720 से लेकर के 1722 तक दक्कन में इस व्यक्ति ने अपनी स्थिती को बिल्कुल सुद्रण बनाया सबसे पहले तो ठीक है? क्योंकि यह यहां के गवर्नर थी दक्कन का यह क्या था? गवर्नर था अब देखिए आप सब लोगों को मालूम है कि जब आप मान लेते हैं कि यह जो यह भारत है यह जो भारत आप देख रहे हैं मान लेते हैं कि इस पर पूरे भारत पर मुगल का कपज़ है या मुगल जो बाशाहत है वो है तो अब मुगल बाशाहत का केंदर जो है वो दिल्ली है मुगल बहाशाहत का केंद्र कौन है दिल्ली है अब अगर मुगल बहाशाहत का केंद्र दिल्ली है तो क्या सब जगे मुगल्स physically appear हो सकते हैं क्या स्वभाविक सी बात है केंदरी शक्ति अगर यहां है तो यह सब जगहों पर शासन का जो स्रोत है वो यहां से निकलेगा लेकिन शासन तो इन लोगों को independently ही करना पड़ेगा और आज की तरीके के communication इसके लिया निके संचार माध्यम तो थे नहीं कि इतनी जल्दी चीज़ों का पता लगाया जा सके online दुनिया थी नहीं कि सारी रिपोर्ट online आप देख सकते हो एक जगह पर बैठ करके या conference कर सकते हो ऐसी चीज़े थी नहीं तो स्वभाविक सी बात है कई बार ऐसा इन छेतरी शक्तियों को महसूस होता था कि जब हम अपने वो भी ये भावगोलिक विशेस्ताइं लेते हैं यहां से अलग भाशाई विशेस्ताइं लेते हैं यहां से अलग तो ऐसे में कई बार ऐसा यहां पर तमाम सारे अवसर बन जाते हैं इस तरीके के कि आप एक केंद्री सत्ता के अधीन होने के बावजूद भी आपके मन में विचारा जाते हैं कि हम तो स्वतन सासन भी चला सकते हैं इसमें केंद्री सत्ता की जुरूत क्या है वो तो संधियों से बदे होते हैं इनको केंदी सत्ता के जो निया में उसका पालन करना पड़ता है तो कहां जहां मौका मिलता है कि हम इस सद्धी को ब्रेक कर सकते हैं वो ब्रेक करने से नहीं चूकते हैं वही चीज हमको यहाँ पर भी देखने को मुल रही 1722 से लेकरके 1724 तक निजामुल मुल्क जो है यह सामराज्य का वजीर रहा यानि मुगल सल्तनत में हैदराबाद की वजीर जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है निजामुल मुल्क मुहमर शाह के अंडर में लेकिन बाद में अपने आपको सवतंतर शासक के रूप में रिप्रेजेंट करना शुरू कर देता है और जो बादशाह है क्योंकि अब देखे स्वतंतर शासक की पहचान क्या है आप एक गवर्नर होते हुए भी गवर्नर के उपर कौन है बादशाह है अब आपको कोई भी संधी करनी है मान लेते हैं आपको अपके पड़ूसी राज्य से किसी भी जो दूसरे प्रांते हो संधी करनी है आपको मैसूर के साथ संधी करनी है तो यह संधी है उसके नियम कौन बनाएगा उसके नियम केंदरी होने चाहिए यानि कि मुगल बाश्याहत वाले जो संधी के जो नियम है वो आरोपितर ने चाहिए लिकिन वो ऐसा नहीं करता था तो ये व्यक्ति जो हैं अपने हिसाब से संधी करना, अपने हिसाब से लडाईयां लड़ना, ठीक है, अपने हिसाब से लडाईयां लडना या संधी करना, या फिर अपने हिसाब से तमाम प्रकार के जो तोहफे हैं लोगों को देना, लोगों को ओधे प्रदान करना, बड़ संधी या सुलह नामा कह सकते हैं आप संधी कह सकती हैं जागीरें प्रदान करना ये सब चीजें ये विक्ति खुद करना शुरू कर देता है स्वभाविक सी बात है कि इस तरीके से इन्हों ने केंद्री सत्ता के कमजोर होने का लाब उठाया और लाब उठा करके हैदराबाद को एक स्वतनतर शक्ति के रोप में रेप्रेजेंट कर दिया हलाकि इसकी जो पॉलिसीज हैं वो वहाँ के अब ऐसा नहीं कि अपना स्वतनतर सुल्तान बन गया है तो जैसा मर्जी है निरंकुष है या फिर वहाँ के लोगों का ख्याल नहीं रख रहा है कि जो पॉलिसीज है वो अच्छी निजामल मुल्की जो प्रशासनिक नीतियां है प्रशासनिक नीतियां है वो केंद्री जो प्रशासन है उसकी तुलना में बहतर है किसानों के प्रती थोड़ी सी अच्छी चीज़ें वो कर रहे हैं आना ऐसे तमाम सारी चीज़ें हलाकि 17 148 मिस की मृत्य हो जाती है, 1748 में निजाम मुल्मूल की टत्व हो जाती है, 1748 में निजाम मुल्मूल की टत्व हो जाती है, अब ये तो मैंने आपको बताया हैधराबाद के बारे में छोटा सा पॉइंट, लेकिन हैधराबाद के साथ-साथ यहीं पे हम करनाटक को भी एड कर उसी प्रकार से हैदराबाद का जो निजाम है या गवर्णर को समय वहाँ निजाम बोला जा रहा है तो जो हैदराबाद के जो निजाम है उसकी निजाम शाही के अंतरगत आने वाला एक राज्य है जिसको आप करनाटक बोल रहे है ठीक है तो जो करनाटक है ये हैदराबाद हैधराबाद की निजामशाही के अंतर गता था लेकिन जिस प्रकार से हैधराबाद के निजाम ने अपने आपको केंदरी सत्ता से स्वतंतर करके अपने खुद का शासन जो है वो चलाना शुरू कर दिया था हलाकि तमाम सारे नजराने जो हैं ऐसा नहीं कि घोशिती कर दिया था activities की से होने लगी थी जो इसको independent ruler की तरह represent कर रही थी तो जो नजराने वगरा है या फिर नजराने वगरा है या फिर जो राजस वगरा है ये केंद्री सत्ता को ये भेजते रहते थे उसी तरीके से यहां पर जो करनाटक है करनाटक में यह करनाटक जो है वो हैदराबाद के निजाम के अंतरगत आता था और क्योंकि करनाटक हैदराबाद के निजाम के अंतरगत आता था तो जो करनाटक का नायब सुविदार था या करनाटक का नवाब आप जिसको कह सकते हैं उसका नाम था सदातुल्ला खां, सदातुल्ला खां, सदातुल्ला खां, तो सदातुल्ला खां जो है, ये करनाटक का नवाब है, कहां का, करनाटक का नवाब, तो ये जो करनाटक का नवाब है, इसे हैदराबाद की नवाब शाही के अंतर गताना था, परंतु क्योंकि हैदर बात स्वतन था तो इसने भी अपने आपको क्या कर लिया स्वतन कर लिया और तमाम सारे जो इस तरीके के इंडिपेंडेंट पॉलिसी जो होती है वो उसको यहाँ पर लागू करना शुरू कर देता है ठीक है समझ में आया कि नहीं आया और इसी सदावतुल्ला खाने आगे च सकसेसर बन गया तो इस तरीके से करनाटक में भी आप देखोगे कि एक तरीके से जो ब्रिटिशर्स हैं इनसे स्वतंत्र हो करके अलग हो पहला दशक ही है, और उसी समय आप यहाँ पर सारी चीज़ों को देख रहे हैं, कि किस तरीके से changes होते में नजार आ रहे हैं, ठीक इसी प्रकार से आगे जो है, दूसरे जो राज्य हैं, उन्होंने भी यहाँ पर स्वतनता जो है, वो पानी शुरू की है, ठीक है, तो इसके आगे अगले राज्य के उपर अगर हम चर्चा करें, तो कौन सा होगा वो, अभी अभी हमने आपको बताया कि इस तरीके से हैदराबाद में, जो मुगलों के बाद में जो शक्तियों का जो उदह हुगा है, वो किस प्रकार कर रहा है, अब जब हम अगले राज्य की बात कर रहा है, केंद्री ये सत्ता के रूप में अभी भी मुगल ही है, ऐसा नहीं कि मुगल केंद्री सत्ता के रूप में नहीं है, मुगल है केंद्री सत्ता के रूप में, लेकिन यहां जब हम बंगाल की बात कर रहे हैं, तो दो लोगों का नाम आपको यहाँ पर याद रखना ज़रूरी है तो दो-तीन डूलर्स ऐसे हैं जो इंडिपेंडेंट जो बंगाल उसको बनाने में या स्वतंत्र बंगाल बनाने में इनका बहुत बड़ा या बहुत अच्छा युगदान रहा है तो एक मुर्शीद कुली खान का नाम आपको याद रखना है और एक नाम आपको अली वर्दी खान का याद रखना है ये दो काफी अच्छे कह सकते हैं जब स्वतंत्र राज्ये बन रहा है बंगाल स्वतंत्र राज का मतलब यहाँ पर यह मैंने आपको पहले भी बताया जैसे कि हैदराबाद करनाटक के बारे में चर्चा हुई उसी प् करके कि चब आप उसके अनुशासन के एकौर्डिंग अपना दूसरा अनुशाशन व्योस्थित करते हैं संधी स्वयंद्धि करने लगते हैं अपनी बनाने लगते हैं अपनी जो सेन नीतियां हैं वह बनाने लगते हैं विदेश नीतियां जाएं। यह सब उधारन हैं ये कौन है बंगाल का सुबेदार है ये 1700 से ही आप ऐसे समझ लिजे कि 1700 से ही इसके पास में बंगाल की कमांड है ऐसा नहीं है कि अभी से ही यहाँ पर है लेकिन उससे पहले से ही है इनके पास बंगाल की कमांड अच्छे से लेकिन 1700 में ये मतलब इसके पास में सुबेदारी अच्छी तरीके से आगई और एक तरीके से स्वतंतर बंगाल की नीतियों का ये पालन करना शुरू कर देता है हलाकि इसके सहय में कुछ लोगों ने विद्रोह भी किये बुरुश्रित कुली खान के सहय में तीन विद्रोह जो हैं बहुत फेमस माने जाते हैं जिसमें सीता राम, उद्ये नरायन और गुलाम मुहम्मद जो है, सीता राम, उद्ये नरायन और गुलाम मुहम्मद, एक विद्रो जो है, एक तो इसके सहय में इनका हुआ, अलाकि इनके संयुक्त जो विद्रो हुए, इसके संयुक्त विद्रो को इसने जो है, वो दबा दिया, दूसरा विद्रो जो है, वो शुजात खाने किया, और इस विद्रो को भी मुर्शित कुली खान ने अच्छी तरीके से जो है, वो दबा दिया, तीसरा जो विद्रो लेकिन बाद में इन vå muscles ने तरीके से दबारिया और जो जागीरdारियां थी उन्सब जागीर्दारियों को लेकर के अपने बहुती वफदार कह सकते हैं या फिर उसका बहुती जिससे उसका पुली खान का उसको इन्होंने देदी उसका नाम था राम जीवन तो इन सबसे जो जागिरदारियां प्राप्थ हुई वो जागिरदारियां किसको देदी गई राम जीवन को राम जीवन नाम का एक विक्ति था जो कि इनके काफी करीब था इनका मुबोला था एक तरीके से तो उसको इन्होंने सारी जागिब्दारिया दे दी और इस तरीके से शुरुवाती तोर पर हम देखते हैं कि बंगाल में ये जो स्वतनतर शासन है वो यहाँ पर शुरू कर देते हैं। का दामाद था। गर्दी पर बैठें मतलब बंगाल का जो जो गवनर्शिप है वो इसको दिया गया। 1739 के आसपास तक इसने जो है वो शासन किया। और इसके पर शुजाओत दीन का बेटा जो है वो गर्दी पर बैठा जिसका नाम था सुजात खान। ठीक है। तो इसके ब ऋसका बेटा सरफराज खान के बाद में गदी समालते आली वर्दी खान। तो इनको बहुत ज़्यादा समय मिला नहीं।ौर शुरुवाद के जो दो तीन रूलर्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहें'' मुर्शित कुली खान है.. शुजावुद दीन है.. अली वर्दी खान है.. इन्हिसिनों की पॉलिसीज़ जो इनकी जो नीतिया इनकी जो प्रशास्निक नीतियां है वो बहुत अच्छी है, जो उनके समय के जो किसान है, वो किसान इन से काफी अदर लाभानवित हो रहे हैं, तमाम तरीके की कह सकते हैं कि भूमी सुधार के कारे किये थे जैसे कि खालसा भूमी इंट्रोड्यूस करी थी मुर्शीद कुली खान ने, खालसा भूमी, खालसा इसके अलामा अगर आप देखेंगे, तो एक प्रणाली का इस्टेमाल शुरुबात भी किया गया था, जिसको हम लोग इजरा प्रणाली बोलते हैं, तो मुर्शीद कुली खान ने इजरा प्रणाली भी शुरू करी थी, इजरा प्रणाली, ठीक है, ये एक तरीके से ठेके प्रणाली थी, जो कि भूमी की ठेके दा, भूमी की वसूली के लिए जानी जाती थी, तो जो संपन उस समय के ठेकेदार थे, या पर परमपरागा जो ठेकेदार थे, जो जमीदार थे, वो कहीं न कहीं इनसे नाराज भी हुए, तो ये एक फैक्ट है जो समय हम को देखने क प्रेयस किया, किसानों की मदद करने के लिए तकावी नाम का रिन जो है, तकावी नाम का रिन भी इसने देना शुरू किया था, तो ये कुछ ऐसी चीजें हैं जिनसे समझ में आता है कि ऐसा नहीं है कि ये सेपरेट हो रहे हैं, तो कोई कमजोर प्रशासन है और इसका उत्राधिकारी कौन बना, सिराजुद दॉला, देखिए इन सब चीजों के बारे में मैं थोड़ा सा आपको क्रम से इसलिए बता रहा हूँ, कि आपको समझ में आए कि जब हम मॉडर्न इरिन हिस्टी में अभी ब्रिटिशर्स के इंवाल्मेंट को ले करके आएंगे आखिर आपके मन में भी ये प्रशन होता ही होगा, उठता ही होगा, कि इतने बड़े इंडिया पे इतनी छोटी से कंट्री से आने वाले ये ब्रिटिशर्स जो हैं, वो कैसे, मतलब अपनी किंग्शिप एक तरीके से उन्होंने याँ पर इंटोड्यूस करी है, ले करके आ जोर हो रही है, और किस तरीके से कौन कौन से रीजनल पावर्स, यानि छेत्री शक्तियां हैं, जो उदय कर रही है, जिसमें अभी आपने हैदराबाद और करनाटा के बारे में आपने बंगाल के विस्तिति देखी, सिराजित दौला के आगे की कहानी, हम लोग, जब हम लो के जो प्रारंभीक शासक हैं वहां तक की कहानी हमने आपको बताई है अब बंगाल तक अगर हम पहुँच गया है तो उसके आगे थोड़ा सा और उपर बढ़ेंगे तो हमको अवद का रीजन मिलेगा यह रीजन है अवद का ठीक है तो चलिए थोड़ा सा अवद के बारे में जान लेते हैं कि उस समय जब यह स्वतनतर शक्ति के रूप में आ रहे है तो अवद की क्या सिचुएशन है ठीक है तो अगला राज हम जिस पर डिसकेशन करने जा रहे हैं वह कौन सा ह अवद राज अवद राज ठीक है अब देखे जा अवद जो है ये भी कहीं न कहीं दिल्ली सल्तनत के अधीन में आ रहा है लेकिन अब दिल्ली सल्तनत से क्या हो गया यह अलग हो गया अब अवद का स्वतनतर राज किस तरीके से आ रहे है तो इसकी जो स्वायत जो राज्य स्वतंद्र राज्ज है इसका संस्थापक अगर हम किसी को मानेंगे तो हम मानेंगे साधत खां बुहारन मुल्क को ठीक है या आप इसको साध्रान तौर पर साधत खां भी कह सकते हैं 1722 में इसने अवद को एक स्वतंद्राज के रूप में अपने आपको अलाकि यह बहुत ही कर्मट है योग है निडर है अपने डिसीजन्स खुद लेने के लिए यह सक्षम है सारी चीज़ है लेकिन अवद की सुभेदारी बेसिकली इसको 1722 में कन्फर्मली मिल गई 1723 में इसने अपने तरफ से 1723 में इसने अलग से अपने भूमी सुधार कानून जो है वो प्रस्तुत कर दिये भूमी सुधार कानून ठीक है यह भू सुधार कानून जो है लैंड रिफॉर्म जो सेटेलमेंट्स है वो लेकरके यह 1723 में आ जाता है तो यह जो रेवेन्यू के जो इसके पॉलिसी थी यानि राजस्व जो बंदोबस्त लेकर के आया था इसी से ही इसने राजस्व बंदोबस्त भी राजस्व बंदोबस्त को भी क्या कर दिया रिफॉर्म किया बंदोबस्त जो है उसको भी रिफॉर्म किया तो ने भूमिसुधार तक 1749 तक पढ़िया से चलती है, 1749 में इनकी मृत्यू हो जाने के पश्यात, इनका जो उत्राधिकारी है, इनका जो रिप्रेजेंटेटर है, वो अवद की गद्धी पर बैठता है, और अवद की गद्धी पर बैठने वाला जो रिप्रेजेंटेटर है, वो है सफदर जंग, बाकी इसके आगे हम लोग आवद के बारे में भी जानेंगे किस तरीके से अंग्रेजों ने आवद के उपर कपजा किया है तो शुरुवात में इस इंडिपेंडेंट जो स्टेट है उसको लाने वाला यह आपका सादत खान है बुहारन मुल जिसको आप कहते हैं ठीक है अवद के बाद अगर हम अगला नंबर लेकर के आएंगे तो साउथ में मैसूर का लेकर के आएंगे दक्षन में मैसूर का ठीक अब अगर हम मैसूर राज्य की बात करते हैं तो हैदराबाद के पास में ही आपको यह जगा देखने को मिल रही है आप ठीक उपर देख पा रहे हैं, यहां पर यह हैदराबाद है, हैदराबाद के नीचे आपको मैसूर का राज्य देखने को मिल रहा है, और मैसूर का जो राज्य है, अगर हम इसकी बात करते हैं, यह वाले प्रांथ की बात करते हैं, तो यह रीजन जो है, कहीं न कहीं करते हैं थारवी सदी में भी यहां पर राजशाही ही ही चल रही है स्वाधिंता के क्रम में हम जब 18th century की बात कर रहे हैं तो 18th century में यहां पर किस तरीके की चीज़ें चल रही है आप ऐसे समझ के देखो कि इस मैसूर प्रांत में जो की विजयनगर की तरह ही पहले मतलब एक तो नाम कर आजाता है अब नजराज बहुत इंपोर्टेंड़ नाम है लिजवर इस यहां पर नम ने तो नंजराज ही है जो एक तरीके से सर्वाधिकार की रूप में जाना जाता है मतलब एक सर्वाधिकारी यही है सर्वाधिकारी एक सर्वाधिकारी के रूप में तो एक नाम आपको यहां पर नंजराज का याद रखना है इसी नंजराज को हरा करके आगे चल करके टीपू अलिके से चिक्का कृष्ण राज हैं चिक्का कृष्ण राज समय राजा हैं लेकिन सत्रहवी अठारवी सताप्दी में इसी समय ही आपको यहां पर इसी मैसूर में आपको 1721 में एक व्यक्ति का जन्म हो रहा है जिसका नाम है है अब हैदर अली जिसका जन्म 1721 के आसपास हो रहा है यहां का बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति हो जाएगा हैदर अली जो है एक तरीके से यह जो वर्त अब इससे पहले आप इसको विज़े नगर मानके चल करके जलिए लेकिन हैदर अली जो है वो मैसूर का जो राज है उसका एक एक नई शक्ति के रूप में उधैकर के लिए करके आता है इस राज को जो औरंग जेब का शासन है उसमें भी औरंग जेब इसको अच्छी तरीके से पाना चाहता, लेकिन बहुत मजबूती से इसको अपने अंडर में नहीं कर पाया था, हलाकि ये जो व्यक्ति है, हैदर अली जो व्यक्ति है, ये कोई जन्वजात राजशाही परिवार से नहीं है, लेकिन धीरे-धीरे करके इसने अपनी सेन शक्ति इतनी मजबूत कर लिये, और सेन इस्थिती इतनी मजबूत कर लिये, कि ये सेनापती तक पहुच चुका है, सेनापती के शासन तक पहुच चुका है, और इसी व्यक्ति ने ही 1761 में, नंजराज जो की एक तरीके से सत्ता को चला रहा था नाम मात्र का जो राजा चिक्का कृष्ण राज था उसकी जगह पर उस नंजराज को इसी हैदर अली ने 1761 में क्या कर दिया 1761 में इसको गद्धी से हटा दिया नंजराज को सफाया कर दिया एक तरीके से और नंजराज का सफाया करने के पश्याद पूरा मैसूर जो है वो अपने कपजे में कर लिया अपनी जो सत्ता है वो मैसूर के उपर स्टैब्लिश कर दी इसी में ही अगर आप देखोगे तो हैदर अली ऐसा है कि बहुत ही भादूर भी है अंग्रेजों के साथ भी उसके कई सारे युद्ध हो रहे हैं जो मुगल सल्तनत के जो दावेदार हैं उनके साथ भी इसके काफी सारे युद्ध होते हैं लेकिन ये इन सब इस्थितियों में अगर देखा रहा है तो काफी अदा कुशल प्रशासक के तोर पर देखा जा रहा है इसकी जो सैन शक्ति है वो काफी अदा मजबूत है अपने सैन शक्ति को एडवांस भी करना चाहता है हलाकि 1782 में अगर हम देखेंगे तो इसका जो है जो सेकंड मैसूर युद्ध जो हुआ था आंगल मैसूर युद्ध उसमें जो है इसकी डेख हो जाती है 1782 में 1782 में जो दुती आंगल मैसूर युद्ध है आंगल मैसूर युद्ध जो है उस दुती आंगल मैसूर युद्ध में इसकी हैदर अली की मृत्य हो जाती है और लेकिन फिलहाल हमको ये पता चल जाता है कि हैदर अली और टीपू के रूप में, हैदर अली और टीपू सुल्तान के रूप में, एक सशक्त और एक मजबूत मैसूर राजिकी जो है, वो establishment होती है, जिन्होंने अपनी सैने प्रणाली में, पस्चमी सैने प्रणाली से प्रभा कर पाती है, लेकिन फिलहाल काफी अदा मजबूती रही, और ये भी मानाया सकता है कि इनकी जो राजस सु प्रणालीया है, इनकी जो सैन ने प्रणालीया है, इन सब से जो वहां की जो आम जनता होती थी, जिसको हम किसान की रूप में कह सकते हैं, वो भी काफी अदा positively प्र पढ़ने के साथ साथ, आगे अगला जो मजबूत राज्य हम को देखने को मिलेगा, जो स्वत अंधर हुआ, वो है मराठा, मराठा सामराज्य, अगर हम मराठा सामराज्य की बात करते हैं, अब मराठा सामराज्य की जब हम बात करेंगे, तो ये भी औरंग जेब से ही कही न लिए गया था इनको औरंग जेब, ये दुवारा इनको कैद कलिया गया था, क्या नाम था इनका साहू जी, क्या नाम था साहू जी, साहू जी कौन है, ये है शिवा जी के ग्रेंट सम, सिवा जी का जो बेटा है ठीक है सिवा जी का ग्रेंटसन जो है वो साहु जी गिरत्तार का लिया गया है औरंग जेब के पास में है और जो सिवा जी का जो बेटे हैं जिनका नाम है शंभा जी जिनका नाम क्या है शंभा जी शिवा जी के जो बड़े बेटे हैं शम्भा जी, ये शिवा जी के बाद में गद्धी पर बैठे थे, अगर हम सेन दृष्टिकोंड से देखें, तो ये कुशल शासक के रूप में है, लेकिन प्रशासनिक दृष्टिकोंड के दौर पर देखें, तो ये बहुती विलासी शा में जब इनका युद्ध होता है, तो काफी मजबूती सी ये मुगलों का सामना करते हैं, और सामना करते हुए दिखाए देते हैं, बहराल, ये जो साहु जी है, जिनके बारे मैंने बताया कि ये शिवा जी के जो ग्रैंट सन है, शिवा जी के कौन है, शिवा जी, ये पोते कर लिया गया तो साहु जी की अनुपस्थिती में जो दूसरा बेटा है कह सकते हैं वो गद्धी पर यहां पर बैठा वह तो इसका नाम था राजा राम ठीक है अब राजा राम जो है वो गद्धी पर बैठे हुए है राजा राम कौन है यह राजा राम सौतेला भाई है किसक और इधर आप देख सकते हैं कि ये शाहुजी उनकी कैद में है, 707 में आपको मालूम है औरंग जेब की डेथ हो जाती है, तो 707 में औरंग जेब की मृत्यू के बाद में, जो इनके उत्रा धिकारी है औरंग जेब के, वो शाहुजी को छोड़ देते हैं, और साहुजी के छोड़ दे जाने के बाद में, जब ये यहां पर वापस आते हैं, जहां पर मैंने आपको बताया कि राजाराम का शासनकाल चल रहा है, तो राजाराम के शासनकाल के दौरान में, इस्तितिया कुछ इस तरीके से यहां पर, कुछ यहां पर प्रस्तितियां तो राजाराम की टेथ हो जाने के बाद उसका जो नाबालिक बेटा है वो गद्धी पर बैठा दिया जाता है और उसकी मा जो है यानि राजाराम की जो पत्नी है वो यहाँ पर इनके अपने बेटे के नाम से अपने चार साल के नाबालिक बेटे के नाम से शासन जो है वो चल नाम है इनकी विध्वा अपने चार साल का जो चार वर्षी पुत्र है चार वर्षी पुत्र उसके नाम से ये गद्धी चला रही है अकबर दुती के नाम से ठीक है शिवाजी दुती माम आफके ज़ेगा शिवाजी दुती के नाम से शिवाजी सेकेंड के नाम से जो है ये ग और थोड़ी सी कह सकते हैं कि एक ग्रह युद्ध टाइप की जो है वो इस्थिती है और इस ग्रह युद्ध की स्थिती में विजेता जो है वो आगे चल करके साहु जी बन रहे हैं लेकिन साहु जी की विजेता बनाने में जिनका हाथ है वो है बाला जी विशुनात की सहायता से साहु जी जो हैं वो गद्धी पर बैठते हैं लेकिन बाला जी विश्वनाथ इसी सहायता के कारण ही एक आपको टर्म यहाँ पर याद रखना पड़ेगा बाला जी विश्वनाथ ने जब इनकी सहायता करी जब इनकी सहायता करी साहु जी की तो साहु जी जो हैं वो चत्र पति Bin पाए अर इसी कारण इस ही छत्रपति नहीं यानि साहू जी नहीं बाची को पेश्वा की उपादी थी 17 सो तेरा ठीक है 173 में पेश्वा की जो है याँ पर उपादी दिती और इस तरीके से पेश्वा जो है जिसको आप प्रधानमंत्री भी कह सकते हैं पेश्वा एक तरीके से उसमें प्रधानमंत्री के पतपर है तो जो पेश्वा है वो काफी important role जो है वो आदा करने लगता है इनफेक्ट राजा की जगा पर इसका ही प्रभाव जो है वो बढ़ना शुरू कर देता है बाला जी विश्वनाद के बाद जो अगले पेश्वा है जो प्रधम तीन पेश्वा है उन्होंने बहुत मजबूती से मराठा शासन को समाला जिनमें से पहले पेश्वा आपको यहा अगला पेश्वा बना ठीक है जो है यह बाजी प्रधम जो है अगला पेश्वा बना और इनके बाद तक्रीबन 1740 में चल करके 1740 में चल करके बाला जी बाला जी बाजी राव यह जो है अगला पेश्वा बना या आप इनको बाजी राव सेकेंड के नाम से जान सकते हैं य इन्हों ने मराठा एक्सपेंशन जो है बहुत लंबा जो है वो कर दिया, कटक से लेकर के अटक तक का जो सामराज्य है, यानि कि पूर्व से लेकर के जो पश्चिन तक का जो सामराज्य है, वो इन्हीं के समय में आ गया, ठीक है, बाजी राओ, दुती के समय में, इनको नान पत्क तीसरा युद्ध आपको देखने को मिलता है एहमर शाह अपदाली के बीच में और यही कारण हुआ कि इस युद्ध में जब पराजे हुए मराठाओं की तो जो केंद्री सत्ता के तोर पर यह उभर सकते थे वो नहीं उभर पाए बावजुद इसकी भी क्योंकि सामरा युद्ध हो रहे हैं उसमें कम होते चले गए पहली बार अगर आप देखोगे आंगलमराठा युद्ध के स्थिति अगर देखोगे तो आपको मालूम है 1776 के आसपास जो है वो पहला आंगलमराठा युद्ध होता है 1776-1782 में सलबाई की जो संधी है उस सलबाई की संधी में 1803 में सेकेंड अंगलमराठा वोर होता है 18305 के आसपास तक चलता है और फिर लास्ट में आप लोगों को मालूम है 1817-1818 में तीसरा जो आंगलमराठा युद्ध चलता है वहां वो ने के पश्षात जो पेश्वा का पद है वो लगभलगबग समाप्त कर दिया गया था और जो नाना साहब ते पेश्वा जो थे उनको जो है कहां भेज दिया गया बिठूर है ना वो दूसरे नाना साहब बैराल तो 1718 के आसपास जाकरके 1717 और 1818 के आसपास जाकरके इस मैसूर राजय पर बिटिशस ने जो है वो कपचा कर लिया तो यह चुरुवात है जिस त पूर से लेकर के पश्रिन तक अपने आपको फैलाया है और उत्तर से लेकर के दक्षिन तक अपने आपको फैलाया है और इतने बड़े मराठा को आसानी से बिटिशस तो capture नहीं कर सकते वे तो इसकी जो स्टोरी है वो तो आप आंगल मराठा युद्ध में जब कि किस प्रकार से उनका अलगाव जो है यहां पर हुआ प्रश्ण वही है प्रश्ण यही है कि आखिरकार यह जो अंग्रेज थे यह भारत में व्यापार करने आए और अंग्रेजों की भात ही जो दूसरे यूरोपिये थे जो दूसरे यूरोपिये लोग है वो भी भारत मे व्यापार करने आये थे लेकिन अंत में आप क्या पाते हैं कि इन यूरोपियों ने और इन यूरोपियों में से एक जोकी ब्रिटिशर्स हैं, जोकी अंग्रेज हैं इन्होंने अपने आपको अधिकारी बना लिया ठीक है अब ये जो ट्रेडर्स के रूप में सामने आये थे ये व्यापारी जो बन करके आये थे ये व्यापारी अधिकारी कैसे बन गए कैसे इनोंने भारत में प्रशासन चलाना शुरू कर दिया नीतिया लानी शुरू कर दी इसके उपर हम एक चर्चा करेंगे तो चलिए इसके बारे में आप जानते हैं कि आखिर इसमें व्यापारी जो है वो अधिकारी कैसे बने ठीक है तो ये एक एक ऐसी चीज है जो आपको एक थोड़ा सा कहानी के तौर पर समझनी चाहिए इतियास का ये वाला जो फेस है ये थोड़ा सा आपको परत का जो पश्मी हिस्सा है स्वभविक सी बात है वह उनके लिए निकट है और वहां से वह वैपार शुरू कर रहे हैं इसलिए शुरुवात में आपने देखा कि पूर्टगालियों इत्यादी ने सूरत और बंबई या जो पश्मी तट जो थे उसमें वैपार करने में ही हुई आधिकारिक फैक्टरी के तौर भले ही 1611 में उन्होंने मसूली पटनम में फैक्टरी को स्टैबलिश किया हुआ है लेकिन आप यहां पर देख पा रहे हैं कि शुरुवात में यह जो लोग है अब देखिए मैंने आपको बताया कि भाई जो पश्मी शक्तियों के तौर पर भारत में आ रहे हैं उसमें आपके पुर्तगाली भी है ठीक है पुर्तगाली है उसमें आपके डच है उसमें आपके अंग्रेज भी है ठीक है उसके अब अलावा आपके डैनिश जो है वो भी है डैनिश और साथी साथ फ्रांसीसी जो है यह सब लोग भारत मे व्यापार करने की इच्छा से आ रहे मुद्दे की बात तो ये है कि ये सब लोग भारत में व्यापार करने क्यों आ रहे है साइध इसके कारण भी आप जानते होंगे इसके पीछे जिस कारण को प्रमुख रूप से माना जाता है वो कारण क्या है वो कारण ये है कि अगर हम सात्वी सताब्दी के तरफ चले तो आपको पता चलेगा कि 7th century के आसपास जो इस्थल मार्ग थे या फिर आप कह सकते हैं पूर्वी स्थल मार्ग जो थे जो यूरोप को भारत से कनेक्ट करते थे हिंद महा सागर इत्यादी की बात करें लाल सागर इत्यादी की बात करें तो उन पर जो है अरब देश के लोगों का कबजा हो गया उन व्यापारिक मार्ग पर अरब देश के लोगों का कबजा हो गया और इसकी वज़े से जो यूरोपीय व्यापार है वो अरब के माध्यम से ही अब भारत में हो सकता था जो कि इनके लिए पढ़ी समस्या वाले स्थिती थी यूरोपी सविता के लोगों के लिए और अब जब हम सत्रवी सताब्दी और अठारवी सताब्दी की बात कर रहे हैं जब हम सत्रवी और अठारवी सताब्दी की बात कर रहे हैं, ठीक है, सोलवी शताब्दी भी कह लीजे, सोलवी शताब्दी में पूर्त गा लीजे हैं वो भारत आ रहे हैं, तो सोलवी, सत्रवी और अठारवी शताब्दियां जो कुछ इस तरीके के शताब्दियां हैं, जिस प्रतिस परदा जो है वो बढ़ गई है नए व्यापारिक मार्ग जो है वो खोज़े जाने शुरू किये गए है क्योंकि इस वाले व्यापारिक मार्ग से इनको बहुत नुक्सान हो रहा है इन्हें अरब लोगों के साथ जगड़े करने पड़ते हैं उन्हें चुंगियां द नय व्यापारिक जो मार्ग हैं वो खोजे गए वो फिर चाहे भारत के लिए हो फिर चाहे न्यूजिलैंड के लिए हो फिर चाहे आस्ट्रेलिया के लिए हो या फिर किसी दूसरी कंटरिस के लिए नय नय मार्ग खोजे जाने शुरू किये गए और आप सब लोगों को मालूम है कि इसी क्रम में 1498 में वसको डिगामा ने भारत के लिए व्यापारिक मार्च की खोज कर दी जिसे साधान तोर पर लोग कहते हैं कि भारत की खोज हो गई यहां भारत की खोज नहीं हुई है भारत के लिए एक समुद्री व्यापारिक मार्च की खोज हुई नया समुद्री व्यापरिक मार्क जो की Cape of Good Hope के माध्यम से होते हुए यहाँ पर आया था और जब यह आये तो उस समय जो राजा जमोरिन है उनके साथ में इनका संपर्क हुआ और वहाँ से कुछ व्यापार करनी की उन्होंने अनुमती लिए और कुछ चीजे जो है भेट सुरूप यह वापस लेगे अब यहाँ इन सारी जो शक्तियों को मैंने आपको दिखाया यह सारी शक्ति अच्छा इसके अलामा कुछ और दूसरे रीजन्स भी थे जैसे की या इसको कह सकते हैं बाई रीजन्स के तौर पर या एक उप कारण के तौर पर अगर हम देखें तो इसाई धर्म प्रचार जो है इसाई धर्म प्रचार यह भी एक कारण हुआ बलकि अगर हम इसको इस तरीके से कहा है कि चुकि यह यहाँ पर आए तो एक नया स्थान भी इनको मिला कि वो अपने नय धर्म का प्रचार नई जगे पर कर सकते थे तो ये एक दूसरा रीजन है लेकिन प्रमुख रीजन जो है वो व्यापार करने का ही है और इन सब शक्तियों ने अपने आपको यहाँ पर साबित करने का प्रयास किया और यही कारण हुआ कि इन सक्तियों के आपस में भारत में युद्ध हुए ये भारती शासकों का कहीं न कहीं failure है कि इनके यहाँ पर युद्ध हुए भारती शासकों के होते हुए उसके पीछे भी एक रीजन हो सकता है कि भारती शासकों को अपने ही युद्ध से निजात मिलती तब तो वो इन चीजों पर गौर करते अगर हमारे यहां एक सेंट्रल आर्मी होती तो शायद ये लोग आ करके अपनी मनमनी यहां नहीं कर सकते थे पर चुकि हमारे यहां कोई सेंट्रल एड्मिस्टेशन नहीं था यानि केंद्रिय प्रशासनिक तंत्र नहीं था केंद्रिय सेंट्र नहीं था नो सेना नहीं थी एसी तमाम सारी चीज़ें जो भागोलिक प्रस्थितियों के अनसार में एक रूपता दिखाई देनी चाहिए थी भागोलिक विबनता के बावजूद भी वो नहीं थी इस वज़ा से इन लोगों ने अपनी मनवर्जी यहां पर करी और क्यूंकि ये ओध्योगिक यूग से आये थे ओध्योगिक विकास भी यहां पर यूरोप में अब तक हो चुका है नया जो प्रभुद्ध वर्ग है वो यहाँ पर जन्म ले चुका है नव जागरन जो है वो यहाँ पर होर चुका है तो इन सब चीजों को देखते हुए ये जो Britishers हैं और जो दूसरे व्यापारी हैं वो भारत में आकर के अपने आपको अन्य दूसरे से अवल दिखाना चाते हैं और व्यापार का लाब उठाना चाते हैं और इसी लिए इनके आपस में जगड़े होते हैं और वन बाई वन अब आप इसे एनिहाउ कह लीजे कि बाई लग हुआ है या फिर इसके पीछे अंगरे जोने अपनी कड़ी मेहनत करी है इनों ने इन सब के उपर अपना वर्चस जो है वो कायम कर दिया तेकिन इस वर्चस वो को कायम करने में सबसे ज़ादा तकलीफ जिस कह सकते हैं यूरोपी ए कंट्री ने दी है इन बिटिशल को वो यूरोपी कंट्री कोई दूसरी नहीं बलकि फ्रांसीसी है तो आप यहां पर ऐसे समझ करके चलिए कि तक्रीबन शुरुवाती जो दौर है यानि सत्रमे शताबदी का जो अंत है और जो अठारमे शताबदी का जो प्रारंब है इसमें फ्रांसीसीों से बिटिशल को कोई तकलीफ नहीं है और यहां तक काफी हद तक बिटिशल जो है वो दूसरे लोगों से अवल हो जुके लेकिन तक्रीबन 1720 से 1740 के दोरान अंग्रेज जो है वो फ्रांसीसी व्यापार से परिशान हुए क्यों? क्योंकि 1720 से लेकर के 1740 के बीच में जो फ्रांसीसी है इन में इनका जो व्यापार है वो तेजी से बड़ा फ्रांसीसी व्यापार में व्यापार में तेजी आई और इस तेजी के कारण जो प्रिटिशास है उनकी नींद उल गई उनको एक नया प्रतिदंदी मिल गया और ये प्रतिदंदता सिर्फ भारत में व्यापार को ले करके ही नहीं थी बलकि ये एक ऐसा समय है 1720 से 1740 की जब हम बात कर रहे हैं तो अठारवी शताबदी के प्रारंब से 18 शताबदी के मदि की तरफ हम चल रहे हैं और ऐसे में वहां यूरोप में आस्ट्रिया के उत्राधिकार को ले करके इनी दोनों कंट्रीस के बीच में 1740 से ले करके 1748 के बीच में आस्ट्रिया को ले करके युद्ध हुए आस्ट्रिया पर अधिकार ठीक है औस्ट्रिया पर अधिकार को लेकर के इन दोनों के बीच में, किनके किनके बीच में, फ्रांस और ब्रिटेन के बीच में, युद्ध जो होने शुरू हुए, तकरार जो होने शुरू हुए, और क्योंकि ये वो समय है, जो फ्रांसीसी है, ये भारत में आ चुके हैं, सभावत तो वहाँ पर भी पड़ेगा, जहाँ पर यह अपने आपको कॉनलाइज कर रहे हैं, जहाँ पर यह अपने आपको, अब जहाँ पर अपने व्यापारिक उपनिवेश वो इखटा कर रहे हैं, बना रहे हैं, इस्टैब्लिश कर रहे हैं, तो उसका असर कहां देखने को मिला, भारत में देखने को मिला, इनके इस प्रकार के युद्ध का असर जो है वो भारत में भी देखने को मिला, ये अपने व्यापार तक उसको ले करके आ गए, वहाँ आस्ट्रिया के अधिकार को लेकर के फ्रांसिसी और बिटिशर्स लड़ रहे हैं उसका असर आपको भारत में भी देखने को विल रहा है और भारत में भी इसी कारणों से या इन्हीं कारणों से अंग्रेजों और फ्रांसिस्यों के मद्ध जो है वो टक्राओ हुआ अब इन्हीं टक्राओं के बीच में इस कहानी का हल निकलेगा कि कैसे ये अधिकारी बन रहे हैं व्यापार इसे मैंने बताए कि शुरुवात में ये सब व्यापार करने ही आए हैं और व्यापार ही कर रहे हैं ऐसा नहीं कि व्यापार नहीं कर रहे हैं व्यापार ही कर रहे है लेकिन उसी व्यापार से किसी एक का वर्चस वो कायम हो जाएगा और वो वर्चस वो कायम हो जाने के साथ साथ क्योंकि भारत में वो वर्चस वो कायम हो रहा है तो इसमें ना सिर्फ ब्रिटिशस फ्रांसीसियों को हरा रहे हैं बलकि फ्रांसीसी भी कुछ हद तक अंग्रेजों को हरा रहे हैं, लेकिन अंत्ता जो विजय हुई है, वो अंग्रेजों की हुई, और इन सबसे इन दोनों ने ये सीखा, कि भले ही हम दूसरी जगह आके लड़ रहे हैं, लेकिन ये दूसरी जगह के लोग क्या कर रहे हैं, कह को हम लोग फ्रांस के गुलाम होते हो सकता है कि उतनी बुरी स्थिती ना होती हो सकता है उससे भी ज़्यादा अधिक बुरी स्थिती होती लेकिन इतना तो जरूर होता कि व्यापारिक यो ये युद्ध हुए हैं यहाँ पर इनको देख करके आपस में भी कि इन्होंने अंदाज़ा लगा दिया था कि इनमे में से जो भी विजेता बनेगा वो भारत के व्यापार को लीड करेगा और भारत के व्यापार को लीड करने का मतलब था कि ये भारत की जो उस समय की जो political या राजनीतिक जो स्थितियाएं उसमें उपर शासन करता मतलब आप इस पॉइंट को समझने का प्रयास कीजिए एक तो ये एक दूसरे को हराना चाह रहे हैं लेकिन इसी के साथ साथ वो युद्ध में सीख भी रहे हैं और इसी इच्छा से एक दूसरे को तीवरता से हराना चाह रहे हैं एक तो तीवरता हराने की य है कि हमारे country का विजय होना चाहिए और उसके लिए वो यहां पर भी लड़ रहे हैं लेकिन उसके लिए यहां आप सोच सकते हैं ना इस चीज को country to country war हो रहा है बाई दवे मान लेते हैं कि भारत और पाकिस्तान का युद्ध चल रहा है भारत का किसी दूसरी country के साथ में यु सकते हैं मान लेते हैं example के तौर पर भारत में भारत के बहुत सारे लोग कैनेडा में रहते हैं कैनेडा को mini इंडिया या mini पंजाब के रूपे भी जाना जाता है क्या भारत की अगर पाकिस्तान से कलको लड़ाई होने लगे तो क्या वहां भी शुरू हो जाएंगे वहां के जो पंजाबी लोग हैं वो आपस में लड़ने लगेंगे ऐसा तो नहीं होगा न लेकिन यहां हो रहा था उसके पीछे वज़ा थी उसके पीछे वज़ा यही है कि यह तो युद्ध हो उसकी खुननस में यहां पर एक दूसरे को जैलिस भरे नजर अपने लाब के लिए भारतियों का अपना खुद का अलग लाब है यह अपना अलग लाब लेकिन दिखाई क्या देगा वो अभी हम यहां पर समझने का प्रयास करते हैं तो दीखें मैंने आपको बताया कि ब्रिटेन और फ्रांस का यहां पर युद्ध हो रहा है और इस युद्ध की परणिती जो है वो दक्षण भारत में अपना प्रभाव किस तरीके से दिखाएगी यानि फ्रांसीसियों और बिटिशस का यह जो प्रभाव है यह भारत के दक्षण में किस प्रकार से प्रतिदंदता को रिप्रेजेंट करेगा और किस प्रकार से दक्षण में अपने वर्चस वो को कायम करेगा तो उसके उपर जो हम देखेंगे तो हमको देखने को मिलेगा साउथ में यानि दक्षण में अंग्रेज और फ्रांसीसियों के अंग्रेज और जो फ्रांसीसियों है इनके हमको युद्ध देखने को मिलेंगे देखने में तो ये लगता है कि ये अंग्रेज और फ्रांसीसी युद्ध नहीं है बलकि भारती राजाओं के अपने आपसी युद्ध है लेकिन इसको हम जब दूसरे चेश्मे से देखेंगे तो ये भारती राजाओं के युद्ध की आण में अंग्रेज और फ्रांसिस्यों के युद्ध दिखाई देते हैं इन्हें हम लोग करनाटक वार के नाम से जानते हैं या करनाटक युद्ध के तौर पर जानते हैं और ये तीन करनाटक युद्ध हुएं युद्ध अब प्रथम करनाठक युद्ध की स्थिति को हमें ध्यान से समझना होगा क्योंकि इसी से सेकेंड और इसी से थर्ड जो करनाठक वॉर हैं वो हमको समझ में आएगे 1746 से 1748 के बीच में सब्सक्राइब लड़ा गया और इस प्रथम करनाटक युद्ध हो रहा है और आस्ट्रिया पर ब्रिटेन और फ्रांस रड़ना चारे हैं आप समझ रहे हैं ये एक हस्यास्पत बात भी है और एक कह सकते हैं कि पॉलिटिकल चेंज भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा तो कैसे देखने को मिले ज़र देखी मैंने कहा कि करनाटक युद्ध होने वाला है नाम है करनाटक युद्ध और कारण है आस्ट्रिया यु के कारण के रूप में क्यों देख सकते हैं उसका reason है उसका reason यह है कि सितंबर 1746 में एक घटना घटी थुई Britishers ने British Commander Bornet के नित्रित्तु में सितंबर 1746 में सितंबर 1746 में British Commander Bornet के के नित्रित्तु में फ्रांसीसी युद्धपोतों को न सिर्फ पकड़ा बलकि डूपले जो की फ्रांसीसी गवर्नर था उस समय उस डूपले के कुछ ships को कुछ जहाजों को डुबा भी दिया और इस बात से जो डूपले है उसे मतलब एक challenge के रूप में उसने लिया उसने कहा कि ये एक normal बात नहीं है ये directly मुझे challenge किया गया है डूपले ने ये बात कई और इसी कारण डूपले ने भारत में डूपले ने मौरिशस था उस समय मौरिशस से सहायता मांगी जो कि मौरिशस में फ्रेंच गवर्नर के रूप में वाँपे लौब ओर्डिनिंग करके एक व्यक्ति था कमांडर था वो वहाँ पे था तो आप इस कहानी को समझे कि आस्ट्रियाई उत्रदिकार के दौरान में जब आप इसको ऐसे समझे जब अंग्रेजों ने फ्रांसीसी जो जो युद्धपो थे उस पे जब कबजा किया और उनके नावों को जब डुबा दिया गया तो यहां भारत में यहां भारत में उसका प्रभाव के इस प्रकार से पढ़ा कि डूपले ने मौरिशस में जो फ्रांसीसी गवर्नर था लौब ओर्डिने लौब ओर्डिने जो है यह मौरिशस में क्या है मौरिशस में फ्रांसीसी फ्रांसीसी गवर्नर है ठीक है इससे जो है सहायता मांगी और इस फ्रांसीसी गवर्नर ने अच्छा यह वो समय है जिस समय है साउथ में जो यह जो ब्रिटिशस हैं और जो फ्रैंसिसीज हैं इन्होंने अपनी जो फोर्टिफिकेशन से वो कर रखें पॉंडिचेरी मदरास इत्यादी जगहों पर अपने कबजे कर रखें जिसके बारे में हमने कल चर्चा करी थी शुरवात मैंने आपको मैप भी दिखाया था ठीक है जिसके बारे मैंने आप मदरास का इलाका है यह मदरास वाला है इसके लामा यह पॉंडिचेरी का इलाका है आपको देखने को मिल रहा है तो यह सब यह सब जो इलाके हैं इस पर कबजा किया जा चुका है और अभी हम क्या डिसकेशन कर रहे हैं अभी इन सब चीजों को पार करते हुए अभी हम डि विद्टिशकर जो है उसने पराजित करा दिया of system ? और बृतिशकर जब हार गए तो बृतिश कभजे में जो मदधरास था मद्रास और मदरास अंगरेजों का था अंगरेजयों का उकर अब कभजा हो गया किसका कभजा हो गया यह कभजा हो गया आपका listens मज़ेदार बात है अब स्वाभाविक सी बात है कि अंग्रेज जो है वो इन फ्रांसीसियों से अपना मदरास वापस चाहेंगे अपना फोर्ट वापस चाहेंगे लेकिन इससे पहले वहाँ यूरोप में एक्स लॉश शैपल की संधी हो गई ये एक इंपोर्टेंट पॉइंट है कि 1748 में 1748 में एक्स लॉश शैपल की संधी हो गई इसकी वज़ा से युद्ध विराम हो गया इसकी वज़ा से दोनों देशों के बीच में युद्ध क्या हो गया विराम हो गया रुख गया और जब युद्ध विराम हो गया तो सभाविक सी बात है जब नेशन्स ने लड़ाई करनी बंद कर दी है तो उनके जो भी अपनिवेशिक जगहें हैं वहाँ पर भी उनको अपने युद्ध जो है वो रोकनी पड़े यहां तो पर्सनल हो चुका था मामला पर्सनल कैसे हो चुका था डूपले ने मदरास उक्विपाई कर लिया था और ब्रिटिशर्स इस मदरास को लेना चाहते थे तो इस एक्स लॉशेपल की संदी में एक विशेज बात ये भी हुई क्योंकि ब्रिटिशर्स और फ्रांसिसीज ये जानते थे कि हमारे इस युद्ध का प्रभाव उन जगहों पर भी पड़ा है जहां जहां पर हमारे उपनिवेश हैं व्यापारिक उपनिवेश हैं तो उन्होंने संदी में ये भी कहा कि एक दूसरे ने इस दौरान जहां जहां एक दूसरे के अधिकार क्षेत्रों पर कबजा किया है वो उने लोटा दिये जाएं तो इससे पहले कि अंग्रेज अपनी इस हार का बदला फ्रांसिस्यों से लेते एक्स लोड शेपल की संदी के कारण मदराज जो है वो अंग्रेजों को लोटा दिया गया लेकिन ये कहीं न कहीं अंग्रेज भी अपमान महसूस कर रहे थी और जो प्रांसिसी हैं उनको भी इस बात का मलाल हो गया था कि इस संदी के करण ये अधराज जीता हुआ है सहाथ से निकल गया अंग्रेजों को इस बात की अंदर खुननस है कि अफ्टर आल तो हमने लूजी कर दिया था वो तो संदी हुई इसलिए हमें मिल गया तो हम अपनी हार का बदला तो लेंगे तो ये दोनों कहीं न कहीं भारत में इंटरनेशनली तो यहाँ पर पीस हो गया है लेकिन यहाँ पर इन्होंने क्या किया अपने इस रिवेंज फुल नेचर को यानि अपने इस बदले की भावना को जारी रखा और इसी बदले की भावना ने आगे सेकंड करनाठक वर को जन दिया जो की अगले ही साल शुरू हो गया 1748 में सार 1454 तक चला आप इस नाठक को चलिए यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं यह कहानी भी आपके लिए बहुत ही कह सकते हैं इंपोर्टेंट होगी और इस इंपोर्टेंट कहानी को समझने का प्रयास कीजीगा बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने आपको बताया की जब हैदरबाद स्वतन्त हुआ तो मैंने आपको बताया की वहाँ पर जब हैदरबाद के बारे में करनाटक के बारे में कहानी सुनाई करनाटक युद जिसे आप कह रहे हैं यह आपका 1749 से लेकर के 1754 तक चलेगा 1754 तक चलेगा दूसरा करनाटक युद और इसकी शुरुवात के बारे मैं आपको बता देता हूँ इसकी शुरुवात जो है मैंने बताया कि वो एक्स लॉश एपल की संदी हो गई है दोनों एक दूसरे से बदला लेना चाहते हैं लेकिन अफसर नहीं है अफसर जो है वो यहाँ पर मिलेगा अब अफसर करनाटक और हैदराबाद देंगे अब अफसर करनाटक और हैदराबाद कैसे देंगे जो आइसको देखिए ये एक point आपको यहाँ पर छोटा सा धियान रखना पड़ेगा और वो ये है कि जून 1748 में हैदराबाद का जो निजाम है निजाम मुल्क निजाम मुल्क जो है इसकी death हो गई इसकी मृति हो गई और निजाम मुल्क की मृतियों के बाद इसकी क्या हो गई मृतियों हो गई और इसी निजाम मुल्क की मृतियों के बाद हैदराबाद में ठ्यान रखेगा इसी निजाम मुल्क की मृतियों के परशाद हैदराबाद में उत्रादिकार को लेकर के आपस में इन ही के परिवार के लोगों में आंत्रिक कल्य हुई और किसके किसके बीच में हुई नासर जंग और मुझफर जंग के बीच में किसके किसके बीच में हुई नासर जंग नासर जंग और मुझफर जंग के बीच में अब यहाँ पर ध्यान रखने की बात ये है, कि ये कौन है, नासिर जंग जो है, ये निजामुल मुल का पुत्र है, इसका ये कौन है, पुत्र है, और मुझफर जंग कौन है, ये पौत्र है, पौत्र का मतलब समझते हैं न, पौता है, ग्रैंट सन है, मुजफर जंग चाहता है कि वो शासक बने और नासिर जंग ज्वाब अविक से बात है पिता की मुर्द्व के बाद यही बनेगा तो एक सिचुएशन यहाँ पर यह है उत्रादिकार के युद्ध को ले करके जो कि हैदराबाद में मैंने आपको बताई हैदराबाद में स्थिती क्या है नासिर जंग और मुजफर जंग के बीच में युद्ध चल रहा है यह यूँ कह सकते हैं कि एक उत्रादिकार को ले करके आपस में मिस्टनेर स्टैंडिंग चल रही है इसी समय जैसा कि आपने हैदराबाद में देखा इसी समय करनाटक में भी एक सिचुएशन है अप करनाटक की सिचुएशन को समझने का प्रियास कीजिए मैंने आपको बताया था ना वैसे तो करनाटक हैदराबाद निजाम शाही के अंतर गताता था लेकिन क्योंकि हैदराबाद ने अपने आपको मुगल केंदरी सत्ता से प्रिथक कर लिया था तो करनाटक ने भी अपने आपको प्रिथक कर लिया और करनाटक में जो नवाब थे वो थे अनवरुद्दीन लेकिन इस अन्वरुत दीन की नवाप शाही को चांदा साहब जो है वो पिलकुल बरदाश्ट नहीं करता था अब इस चांदा साहब कौन है इसके उपर चर्चा थोड़ी सी कर लेते हैं चांदा साहब लेकिन फिलहाल आपको दो चीजे देखने को मिल गई सत्ता जो करनाटक की है उसमें ततकाली नवाप और चांदा साहब के बीच में लेकर के जगड़ा चल रहा है और यहां हैदराबाद में नासिर जंग और मुझफर जंग के बीच में जंग चल रही है वास्तिविक रूप में ये जो चांदा साहब है ये जो हैदराबाद के शुरुवात के जो मैंने आपको बताया था जो नवाब थे दोस्तली ये दोस्तली का दमाद है ये चांदा साहब कौन है ये पहले के जो नवाब थे दोस्तली ये दोस्तली का क्या है ये दोस्तली का दामाद है ये जो दोस्तली का जो दामाद है चांदा साहब ये इस समय तो मराठों की कैद में पहली बात तो ये आपको समझने है मराठों की कैद में मराठा राजाओं की कैद में मुजफर जंग जो कि अभी शासक नहीं बना है जो कि अपने पिता जो कह सकते हैं निजाम मुल्बूल का जो बेटा नासिर जंग है उसकी खिलाफत कर रहा है मुजफर जंग जो है वो सहायता मांगने जाते हैं मराठो के पास में और यहीं मराठों के पास में ही मुजफर जंग की मुलाकाद चांदा साहब से होती है अब दोनों में यह कहते हैं न चोर-चोर मोसेरे भाई तो वो कुछ हमको यहां पर देखने को बिल रहा है यह भी सत्ता पाना चाहते हैं अपने शासक को हटा करके और यह भी सत्ता पाना चाहते हैं आपने शासक को हटा करके तो आगे चल करके कहानी यू ही कि मराठाओं ने चांदा साहब को छोड़ दिया और चांदा साहब और मुजफर जंग ने इन दोनों लोगों ने जा करके फ्रांसीसियों से मदद ली किन से मदद ली फ्रांसीसियों से तो अब आपको यहाँ पर यह पता चल जाएगा कि यह जो दो लोग हैं यह फ्रांसीसियों से साहयता लेते हैं और फ्रांसीसी गवर्नर उस समय कौन है मैंने आपको बताया उस समय फ्रांसीसी गवर्नर डूपले है तो प्रांशीसी गोवर्नर जो डूपले है वो इनको साहयता देता है साहयता देने के लिए राजी हो जाता है स्वभाविक सी बात है कि इस पक्ष को कौन ले करके जाएगा इस पक्ष को ले करके जाएंगे ब्रिटिशर्स यह अब अंग्रेजों के पक्ष में जाएंगे ठीक है यानि यह जो पक्ष है वो सहयता प्राप्त करेगा किस से अंग्रेजों से कौन सा पक्ष एक नासिर जंग वाला और दूसरा अनवरुत देन वाला ठीक है यहाँ तक कहानी आपको सब लोगों को अच्छी तरह के समझ मे आगे हाँ या नी अब इसके आगे जरह देखिए क्या कहानि गठी मैंने आपको बताया किस फ्रांसीसी गवर्णर जो है इनकी सहायता करने के लिए त्यार नंवरुद्दीन की उपर इन लोगों के पक्ष में तो इन लोगों ने मिल करके फ्रांसीसियों की सहायता से नवाब अनवरुद्दीन के ओपर आक्रमण कर दिया और ये जो आक्रमण हुआ इस आक्रमण को या इस युद्ध को हम लोग बोलते हैं अंबर का युद्ध क्या बोलते हैं इसको अंबर का युद्ध इस अंबर युद्ध में या अंबर के युद्ध में अंबर एक जगा है इस अंबर के युद्ध में नवाब अनवरुद्दीन हार गए ठीक है 1749 में ही युद्ध हुआ और 1749 में इस युद्ध को यह हार गए और यहां से इस यु मुहोंमद अली जो है ये डर करके भागा और भाग करके South में दिरुचिरा पल्ली में एक किले में छिप गिया मिरिचना पल्ली में जाकरके ये क्या हो गया चुप गया अब यहां से देखे कहानी बदल जाएगी इसाई जगह से आसे कहानी प्रिचना परली में ? यह किले में जाकर के एक छुप गया या वहां पर रुख गया तो इसका बेटा भाग गया तो यह जो गद्धी है वो क्या खाली हो गई और यह किसको को मिल गई चांदा सहाब को मिल गई किसकी सहायता से मिली यह मिली फ्रांसीसी गवर्णर डूपले के सहायता से स्वाभाविक सी बात है कि इन सब इस्थितियों को ध्यान में अगर देखा जाए तो फ्रांसीसी जो पलड़ा है वो भारी होता हुआ हमको यहां पर नजर आता है ठीक है फ्रांसीसी पलड़ा जो है वो हमको भारी होता नजर आता है नासिर जंग जो है उस मैंने बताया कि सा खायता ली और उसने करनाटक के ऊपर आक्रमड़ कर दिया और चांदा को पराजित कर दिया लेकिन यहाँ पर भी एक घटना घटित होती है 1750 में अगर हम बात करें तो नासिर जो है उसकी हत्या हो जाती है 1750 में 1750 में नासिर जन चंकी मृती हो गई तो भले ही यहाँ पर चांदा साहब को इसने पराजित किया तो करनाटक तो चांदा साहब के पास ही रहा यहाँ पर एक करेक्टर को मैं और लेकर के आऊंगा जो की फ्रांसीसी करेक्टर है फ्रांसीसी अधिकारी है जिसका नाम है बुसी ये डूपले ने बुलाया और बुसी को हैदराबाद पर अपॉइंट कर दिया हैदराबाद में जो भी सेन प्रणाली थी अब क्योंकि हैदराबाद किसको मिल गया है देखे है हैदराबाद में नासे जंग जो है अभी आगे लीड करेगा तो ये जो स्थिती है इस स्थिती में यहाँ पर एक व्यक्ति आ चुका है जिसका नाम है बुसी वो फ्रांसीसी सेना का एक सेन्ने अधिकारी है सेना पती एक तरीके से कह सकते है उसने जो है वो हैदराबाद के उपर अपनी तैनाधी कर ली इन सब सिचुएशन में जब हमने देखा कि यहाँ पर जो करनाटक है वो लगभग लगभग फ्रांसीसीों की साहता से अपवर्ड हो चुका है और वो चांदर साब को मिल चुका है नासिज जंग जो की ब्रिटिशस की साहता ले रहा था उसकी देथ हो चुकी है यहाँ पर एक पॉइंट हमको देखने को मिलेगा और वो यह है अगस्थ 1751 में अगस्थ 1751 में रॉबर्ट क्लाइव जो है उसने करनाटक की राजधानी आरकाट के उपर आक्रमन कर दिया रॉबर्ट क्लाइव जो है वो अंग्रेजों जैसे यहाँ पर आप डुपले का नाम ले रहे हैं वहाँ पर आप ब्रिटिशर्स में किसका नाम ले सकते हैं रॉबर्ट क्लाइब का रॉबर्ट क्लाइब का क्योंकि इस समय भी आप देख सकते हैं कि जो तिरुचिरा पल्ली है उसमें ये मुहम्मद अली अभी भी चुपा हुआ है और अगर देखा जाए हैदराबाद उस हैदराबाद को ये मुहम्मद अली को दिलाना पड़ेगा तभी ब्रिटिशर्स की आपर विजय होगी लेकिन हो कैसे मुहम्मद अली को जो फ्रांसीसी जो सेना है उसने घेर रखा है या यूँ कह सकते हैं चांदा साहब की जो सेना है उसने घेर रखा है और वो इनको मार करके काम खतम करना चाते है लेकिन इनको बचाने के लिए रॉबर्ट क्लाइव ने एक खेल खेला और वो खेल ये खेला कि जो करनाटक है उसके उपर आक्रमण कर दिया गया, Robert Clive ने किसके उपर आक्टमन कर दिया, करनाटक के उपर आक्टमन कर दिया, तो जो सेना यहाँ पर बैठी हुई थी, इस सेना को यहाँ से मूव करना पड़ा, अपने राजजी को बचाने के लिए, यह जो चांदा साहब हैं, यह जो फ्रांसीसी हैं, इनको करनाटक की रक्षा करने के लिए, यहाँ से अपना घेरा हटा करके, यहाँ वापस आना पड़ा, और इस तरीके से अगर हम देखेंगे, तो यह एक, यह एक जब तिरुचिरा पल्ली से यहाँ से, जो अपना बेड़ा जब यहाँ से उठाना पड़ा, तब जो है, यह जो करनाटक है, वो बिडिशर्स के पास में आ चका, एक तरीके से यहाँ पर चांदा साहब हार गया, और जब चांदा यहाँ से हारा, तो हार करके यह तंज़ोर चला गया, तंज़ोर या तंज़ावुर चला गया, डर करके भाग गया हो, तंज़ावुर चला गया, और तंज़ावुर में ही इसकी जो है, वहाँ पर हत्या कर दीगी, डिथ कर दीगी, माड़ा ला गया, भाग क्या था यहाँ सी, सत्रा सो बावन में फ्रांसीसियों ने आत्मस्वारपड कर दिया 1752 में 1752 में फ्रांसीसियों ने क्या कर दिया फ्रांसीसियों ने आत्मस्वारपड कर दिया खीक है तो आप यहाँ पर क्या असर देख रहे हैं अगर हम यहाँ पर इस story को पढ़ने के बाद यहाँ पर अगर हम चले जिसमें हमने आपको यह पहला करनाटक युद्ध जिसमें हमने आपको बताया इस first करनाटक war में किसी को कुछ लाब हुआ बिटिशर्स या फ्रांसीस कोई लाप नहीं हुआ आपने अंग्रेजों को हराया और संधी होने के बाद अंग्रेजों का किला उनको वापस करना पड़ गया तो ना इन्होंने कुछ पाया ना उन्होंने कुछ खोया एक तरीके से यहाँ पर अगर आप देखोगे यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसमें भी यही हो रहा है इसमें भी एक तरफ जहां फ्रांसीसी जीत रहे हैं तो दूसरी तरफ जो हैं वो अंग्रेज भी जीत रहे हैं 1754 में फ्रांसीसियों और अंग्रेजों के बीच में संधी हो गई और फिर से ये तैं हुआ कि अब हम लोग भारत में जहां जहां जो जो शासन चल रहा है या आप सीधे तोर पर ऐसे समझेगे कि इस संधी के परणाम 1754 में इन दोनों के बीच में एक संधी हो गई 1754 की हुई संधी में ये कहा गया कि हम भारती जो राजा हैं उनकी उनका लाभ नहीं उठा करके इस तरीके जो ये युद्ध हुआ ये इस तरीके के युद्धब नहीं होंगे ये यू कह सकते हैं कि भारत में किसी प्रकार से पॉलिटिकल जो लाभ है वो नहीं लिया जाएगा अपनी व्यापारिक नीतियों ये युद्ध करने के लिए तो भारत में हमें किसी किसा आयता से लड़ना नहीं है और जो विजित प्रांथे वो एक दूसरे से धिरी दिरे करके वापस करे जाने शुरू कर दिएगे तो आफ्टर ओल ये वाला जो जगा है जिसमें आप देख सकते हैं हैदराबाद और करनाटक के माध्यम से प्रांस और जो ब्रिटिशस लड़े थे एक बार वो जीते एक बार ये जीते अंत में फिर संदी हो गई तो इसका भी कोई परिणाम एक तरीके से नहीं निकला अब जब यहाँ पर परिणाम नहीं निकला तो भाई तीसरा युद्ध हुआ करनाटक का तीसरा युद्ध चलेगा यहाँ पर अब अगला जो थर्ड वॉर है उसके उपर हम लोग चर्चा करेंगे लेकिन थर्ड वॉर के बीच में बैटल ओफ प्लासी भी आएगा पर हम बैटल ओफ प्लासी को अलग से पढ़ रहे होंगे पिलाल हम यहाँ पर थर्ड वॉर को थोड़ा अलग से पढ़ते हैं ठीक है जो तृतिय आंगल मैसूर युद्ध हुआ उसके उपर थोड़ी से चर्चा करते हैं तृतिय करनाटक युद्ध जो है तृतिय करनाटक युद्ध अब यह क्या है इसके उपर जड़ा चर्चा कर लेते हैं और यह कब से कब तक हुआ यह शुरूआ 1758 से और 1763 तक चला 1758 से शुरू हो करके 1763 तक चला और यह निरनायक हुआ यह कुछ तक क्या हुआ निरनायक हुआ अब यह निरनायक कैसे हुआ जैसे कि मैंने आपको बताया कि पहला वाला जो करनाटक युद्ध हुआ उसमें कोई निरनाय नहीं निकल पाया दूसरे वाले में भी कोई खास निरनाय नहीं निकल लेकिन तीसरा वाला जो है वो थोड़ा निरनायक हुआ अब ये निनायक किस प्रकार से हुआ है इसके उपर हम लोग थोड़ी से चर्चा करते हैं ठीक है निनायक ऐसे हुआ है थर्ड जो करनाटक वोर है इसके पीछे प्रमुक कारण किस चीज को माना जाता है इसके पीछे की प्रमुख वजह किया है इसके पीछे की प्रमुख वजह या ताथकाली कारण के अगर हम चर्चा करें तो यूरोप में सब्त वर्षी युद्ध हुआ यूरोप में सब्त वर्षी युद्ध हुआ जो की 1756 से चुरूआ 1756 और इस युद्ध का इंपक्ट भारत में 1757-58 में पढ़ना शुरू हुआ यही कारण है कि 1758 में हम लोग तीसरा करनाटक युद्ध देखने को देख रहे हैं अब यह जो सब्तवर्षी युद्ध हैं वो तो जैसे मैंने बता है ना कि फ्रांस और बिटिशस के आपस में जो युद्ध हैं वो चल रहे है एक्स लाश एपल की संदी यहां पर ब्रेक हो चुकी है तमाम सारी चीज़े हैं और यहां पर अब करनाटक युद्ध जो है वो फिर से परनिती ले करके आ रहा है क्योंकि वहां पर भी युद्ध जो है वो शुरू हो चुके तो यहां पर किस तरीके से युद्ध हो रहा है उसके उपर समझे बने बताया कि 1758 में इसकी जह है एक उस समय जो सेकंड करनाटक वॉर है उसके बाद जो मैंने आपको उसकी जो संधी मैंने जो बताई अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में हुई तो फ्रांसीसी जो है वो तो अपने आपको बिटिश से दक्षन भारत के जो हिससे हैं जो जीते हुए उसको किसी तरीक से री कैप्चर करना चाएँ उसको फिर से पाना चारें लेकिन बृटिशस एट टामीनवाइल क्या कर रहे हैं उसी समय बिटिश क्या कर रहे हैं और दक्षन भारत में अपनी स्थित्षी को एजड बनाए रख रहे और फ्रांसीसियों को कप्जे में करने का प्यास कर रहे और इसमें जो है बंगाल में जो छोटी मोटी जगहें जो थी क्योंकि यहाँ पर ये युद्ध में 20 साबित हो रहे थे फ्रांसीसियों से तो बंगाल में जो फ्रांसीसी कबजे थे उसके उपर भी इनोंने डेरा डालना शुरू कर लिया तो बंगाल में चंदरनगर है, ये चंदरनगर जो था, ये फ्रांसीसियों के कबजे में था, जिस पर अंग्रेजों ने कबजा कर लिया, और इसी तरीके से भारत में एक बार फिर से, जो की संधी पिछली हुई थी, कि हम यहाँ पर छेत्रों को ले करके लड़ेंगे छगड करने के लिए 1758 में काउंट दी लाली नाम का एक फ्रांसीसी गवर्नर भारत आया, कौन आया? डी लाली, ये गवर्नर जो है भारत आया और इसके नित्रत में पर से फ्रांसीसी जो सेना है, वो रियोगनाईस करी जाने शुरू कर दी, और इसने अपनी सेना को रियोगनाई में है, जो की किसके कबजे में है, जो की एक तरीके से अंग्रेजों का अड़ा है इस अंग्रेजों के अड़े पर इस लाली ने क्या कर लिया, अधिकार कर लिया क्यों तुमने हमारा छेतर जीता, हम तुमारा छेतर जीत ले रहे हैं, सिंपल सी बात है उधर मैंने बता है कि 1750 प्रप्लासी का युद्ध हो चुका है सिराजुत दौला को वो पराजित कर चुके हैं ब्रिटिश जो हैं बाइद वे 1759 में 1758 में इस तरीके कांड हो रहे हैं 1759 में ब्रिटिश अधिकारी जो है सर आयरकूट है वो मदरास पहुँचता है और वो फ्रांसीस्यों से युद्ध करके अपना जो जो मदरास का सेंट डेविट फोर्ट है ये वापस ले लेता है कौन वापस ले लेता है ब्रिटिश अधिकारी जो है आयरकूट आयरकूट जो है वो फ्रांसीसों से युद्ध करता है और अपना जो मदरास है वो वापस ले लेता है तो इनके हाँ से बंगाल का प्रांथ भी गया और इनके हाँ से ये आयर कूट आला जो प्रोविंस है वो भी चला गया अब इनी सब चीजों को ले करके एकदम आमने सामने का युद्ध हो जाता है और इस आमने सामने की युद्ध में ये जो फ्रांसीसी और जो ब्रिटिश है इनका आमने सामने का युद्ध हो जाता है और ये जो युद्ध है ये वांडी वाश नामा के स्थाल पर लड़ा जाता है जो कि 22 जन्वरी 1760 को लड़ा गया, 22 जन्वरी 1760 को वन्डी वाश का युद्ध हुआ, और इस वन्डी वाश के युद्ध में फाइनली ब्रिटिश कमांडर जो आयर कूट है, उसने लाली को जो हरा दिया, और इस तरीके से फ्रांसीसी जो है, वो ब्रिटिश से डिरेक्ली ह इस बार आप देख सकते हैं, कि इसमें जो इंडियन एडिमिस्टेशन है, उसका साथ नहीं लिया गया है, पूरी तरीके से खुद स्वयम ये युद्ध लड़कर के, इन दोनों ने आपस में एक दूसरे को हराया है, और इसमें ब्रिटिशन जो हैं, वो अपने आपको चंदर नगर इत्यादी हैं, ये सब जो है, वो अंग्रेजों के पास चले गए, फ्रांसीसियों को वापस दे लिये गए, पॉंडिचेरी जो की, जिसके उपर कबजा कर लिया गया था, पॉंडिचेरी ये फ्रांसीसियों की जगा है, और जो मैंने आपको बताया था, चंदी करी गई और इनसे कहा गया, कि आप फोर्ट नहीं बना सकते, या उसकी निगरानी नहीं कर सकते, या उसका रिनिवेशन वेद्टा, फोर्टिफिकेशन आप करी जिसकते, सिंपल सी बात है, ये इनकी इसाथ संदी करी गई, तो आप बस आपका ये व्यापारी को ठी अगिया प्यापार करिए चुप चाफ बस और आपको आगे प्रसार नहीं करना है और 9 सात जो जिनजी वगयरा कि इलाके है माही वगयरा कि इलाके है उसको जो है कपजा कर लिया बर इतुर minist Rajag fij जो आपको अपनी जो चीजें हैं वो प्रटिशुद को टक्कर दे रही थी और अब बृटिशंस ने लखी लिग्ली उनको भी हराखे खतम कर दिया है तो यह है हमारा थर्ड करनाटक वोर हमारा थे स्री करनाटक युद् फिक है तो अब होप कि वार печ कैर यह यह helemaal यह थ्यॉश यह है यह अच्छी तरीकल Evet यहां की जो राजनीतिक स्थितियां हैं उसका फायदा उठाते हैं लोग आपस में लड़ने का प्रयास करते हैं लेकिन वहां से बात जब नहीं बनती है तो फाइनली आमने सामने का युद्ध होता है और फ्रांस ब्रिटेन से हार जाता है और ब्रिटेन अभी यहां पर अप जो युद्ध है इन दोनों के बीच में अंग्रेजों और फ्रांस बीच में इसमें साबित हो चुके हैं ब्रिटेशस ठीक है इसमें अपने आपको साबित कर लिया किसने अंग्रेजों ने और जब यह साबित कर लिया है तो अब स्वाभाविक सी बात है कि यहां पर अंग अधिकारी बन रहे हैं व्यापारी कैसे अधिकारी बन रहे हैं इस चीज़ को हम लोग बंगाल पर अंग्रेजों की अधिकार या उसके जो प्रसार है उसके माध्य हम से समझने का प्रयास करेंगे ये एक युद्ध है और इसके बाद बैटल ऑफ बकसर जो होगा ये दो नड उद्ध दौला तो सिराजुत दौला जो बंगाल का नवाब है उसका इस्ट इंडिया कंपनी यानि की जो ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी में ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी अब यहां से जो इस्ट इडिया कंपनी का नाम लिया जाएगा वो ब्रिटिश इस्ट तो जब नवाफ सिराजु दौला गद्धी पर बैठा तो उस समय एक नीती प्रचलित थी या यू कह सकते हैं उस समय जो केंद्री सत्ता है मुगलों की उस समय 1717 की बात कर लेते हैं फरुख श्रीयर ने 1717 में एक फर्मान जारी किया था किसने फरुख श्रीयर ने और इसी फ आग्या पतर था जो इसने इशू किया था अब ये जो आग्या पतर इसने इशू किया है इसी वज़ा से इसको हम लोग क्या बोलते हैं इसी वज़ा से हम लोग इसको घरणित कायर के तौर पर इतिहासकार जानते हैं पहुत ही घरणित कार किया था इसने बिटिशर्स को य जो है इसने क्या देदी अनुमतिदी एक तो ये बात देदी और दूसरा एक चीज जार थी कि तक्रीबन कलकत्ता के अनतिस गाउं जो हैं उसको खरीदने की आग्या भी दे दी कलकत्ता के अनतिस गाउं कलकत्ता के ये खरीद सकते थे कौन? अंग्रेज खरीद सकते थे अब सिराजुत दौला जब गद्धी पर बैठा तो वो इस प्रकार के आग्या पत्र से क्योंकि ये मुगल सल्तनत ने पहले इनके साथ ब्रिटिशर्स के साथ में आग्या पत्र पर साइन कर रखी थी तो कोई भी नबाब आगे चल करके बंगाल के इस आग्या पत्र को हटा तो नहीं सकता था लेकिन ये आग्या पत्र सिराजुत दौला को बिल्कुल भी पसंद नहीं था स्वभाविक सी बात है कि इसकी जो शर्ते हैं वो ब्रिटिशर्स के साथ में और जो सिराजुत दौला के साथ में क्योंकि सिराजुत दौला इस शर्तों को मंजूर नहीं कर रहा है ब्रिटिशर्स को तो यह मंजूरी मिली ही है, तो इनकी ब्रिटिशर्स के साथ में इस अनुमति पत्र को ले करके काफी लड़ाईयां होती है, और इसी कारण से सिराजुत दौला जो है, वो ब्रिटिशर्स के ओपर कड़े नियम आरोपित करता है, व्यापारिक नियम जो है, जैसे कि इन्होंने कहा कि आपको कर्मुक्त व्यापार करने के अनुमति दी गई है लेकिन इन्होंने ब्रिटिशनस ने क्या कर लिया था कि जो कमपनी है भाई कर्मुक्त व्यापार जो है वो कमपनी को करने के लिए दिया गया था लेकिन कमपनी ने क्या किया न सिर्फ खुद के लिए कर्मुक्त व्यापार यहां पर किया बलकि कमपनी के जो अधिकारी थे जो कर्मचारी के जो निजी व्यापार थे उसको भी tax free कर लिया इसने आरोप लगाया कि भई कमपनी को कर्मुक्त व्यापार करने की बात करीगी थी कंपनी के व्यापारी यदि अगर निजी व्यापार चलाते हैं तो उसको हम टैक्स फ्री नहीं करेंगा उसका तो टैक्स दिना पड़ेगा साथी साथ इस पट्टे का अधिकार जो है बिटिश इस डे कंपनी ने भारती व्यापारियों को भी दे रखा था तो उन्होंने कहा कि आप अपने आज्या पत्र को दूसरे के साथ श्रीयर नहीं कर सकते हैं तो जो भारती थे उनको भी करमुक्ती कहीं न कहीं से मिल गई थी तो भारतीयों की तरफ से जो होने आली अर्निंग थी भारती व्यापारियों से होने आली जो अर्निंग थी वो भी राजकोश में नहीं जा पा रही थी वो जाती थी ब्रिटिशर्स के पास में ब्रिटिशर्स ट्रेट फ्रीर थे ही तो इन सब चीजों के उपर सिराजुद दौला ने आरूप लगाया और मना कर दिया कि ऐसी चीज नहीं होगी और ये मना ही बिल्कुल भी ब्रिटिशर्स को बरदाश नहीं होगी उन्होंने नवाब के इस तरीके की बातों को नजरनदाज किया और ये कोई एक वज़ा नहीं थी जिसकी वज़ा से सिराजुद दौला जो था वो ब्रिटिशर्स से नाराज था ये एक वज़ा थी, लेकिन ये एक मात्र वज़ा नहीं थी इसके लावाद दूसी वज़ाएं भी थी ब्रिटिशर्स ने अपने जो किले बंदी थी वो बिना नवाब की अनुमतिके करनी शुरू कर दी थी, कलकत्ता में उन्होंने मोर्चा बंदी करनी शुरू कर दी, और इस चीज को देख करके फ्रांसीसियों ने भी अपनी मोर्चे बंदी जो है वो शुरू कर दी, लेकिन नवाब ने जब कड़े शब्दों में दोनों को फटकार लगाई, तो फ्रांसीसी जो है वो फोटिफिकेशन करना रोग दिये, बिटिशर्स ने उसे आन सुना कर दिया, यह भी एक वज़े थी, इसके अलावा कलकत्ता के जो कार खाने थे, जब उसकी जाच करने के लिए सिराजुद दौला के सैनिक बढ़ गया, वो अंग्रेजों के उपर बहुत ज़़्दा बढ़ गया, और वो इस तरीके के यतन रूड़ने लगा, कि हम किसी तरीके से इन अंग्रेजों को अपने काबू में कर से गयाँ, तो वो यह चाहता था कि सिर्फ और सिर्फ ये व्यापार करें, केवल व्यापा कासीम बाजार जो फैक्टरी है उस फैक्टरी पर सिराजुत दौला ने कपज़ा कर लिया क्योंकि जब इसका निरिक्षिन करने की बारी है तो बिरिटिश्षीर निरिक्षिन नहीं करने दिया आप करने भी कैसे देते इसने और यह लोगा कर चुके थे तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर हुई और इन सब चीज़ों का परणाम यह हुआ कि अंग्रेजों के खिलाफ नवाव सिराजुद दौला ने सक्ती का रोब अपनाया ना सिर्फ कासिम बाजार की जो फैक्टरी है उसको इसने कपजे में कर लिया बलकि बाद में 20 जून 1756 को बीस चून 1756 को नवाब ने यानि नवाब सिराजुद दौला ने पोर्ट विलियम पर भी कपजा कर लिया किस पर पोर्ट विलियम पर कपजा कर लिया और ब्रिटिशर्स ने ब्रिटिशर्स को जो है इनोंने कैद भी कर लिया तमाम सारे अंग्रेजों को कैद कर लिया तो य यह सब चीज़ें जब हुई तो इससे बिटिशस बहुत ज़्यादा घबड़ा गए नवाब की इतनी बड़ी शक्ति को देख करके वह एकदम बहुखला गए और उन्हें अपना जान बचा करके भागने के लावा कोई दूसर रास्ता नहीं मिला तो बहुत सारे अंग्रेज क्या हो गए भाग गए और जा करके उन्हें फुल्टा द्वीप में फुल्टा द्वीप में शरन ली और इसी जगह से उन्होंने साउथ में जो ब्रिटिश के जो कह सकते हैं कॉलोनीस थी उनसे साहता मांगी तो उस समय जो रॉबर्ट क्लाइब है वो मदरास से साहता नो सेना भी गई है Admiral Watson की सहायता से तो Admiral Watson की जो नो सेना है और Robert Clive की जो सेना है ठीक है इन दोनों इन दोनों ने सहायता भेजी बिटिशर्स को और इस दोरान एक घटना भी घटित हुई और वो घटना ये घटित हुई कि राजा जो है सिराजुत दौला जब फोर्ड विलेन पर कबजा कर लेता है तो वहाँ सारी जो जगहें हैं इस दोरान एक घटना यहाँ पर घटित होती है कि यहीं पर ही एक काल कोट्री की घटना घटित होती है तकरीबन ये 20 जून 1756 वली जो घटना है इसी मैं आपको एड़ करते हुए बता रहा हूँ कि तकरीबन करीब 146 जो कैदी थे ब्रिटिश कैदी जो थे 146 लोगों को ठूस करके भर दिया गया तकरीबन 100 से उपर लोगों को जहां पर 15-16 लोगों की जगा हो 18-20 लोगों की जगा हो वहां तकरीबन जो है 146 लोगों को ठूस करके भर दिया गया जिसमें सांस लेनी की भी जगह नहीं थी थोड़ी दिर बाद इनके जो है अब गर्मी का समय है आप देख सकते हैं 20 जून मैंने आपको बताया है समय गर्मी का समय है तो इनके आपस में सांस फूलने के वज़े से बहुत सारे जो बिटिशन की मौत होगी जो पहरेदार थे वो इचीज देख रहे थे वो नवाब को बताना चाते थे लेकिन नवाब जो है वो सो चुके थे किसी की हिम्मत नहीं थी कि सोते हुए नवाब को जगाए और इनी सब अन्देशे में अंतता जो है कई सारे अंग्डेज जिनको ये मारना नहीं चाहता था अंग्डेज भाग चुके थे इनको तो कहल कयद करके रखा गया था जिनको शायद अगले दिन मुक्ती भी हो जाती लेकिन इनकी मुक्ती तUNG फैंडली दूसरी तरीके से हो गेए और कहा जाता है कि सहायता का इस्तेमाल करके ये लोग ये हुगली की ओर कूच कर जाते हैं अब अंग्रेजूं की बारी है बंगाल के नवाब से बदला लेनी की ठीक है और इसी सब का परणाम यहाँ पर यह होता है कि करीब 1757 में अब ये बैटल ओफ प्लासी नहीं हो रहा है लेकिन बैटल कत्ता के उपर कपजा कर लिया हुगली के उपर कपजा कर लिया और 9 फरवरी 1757 को नवाब और ब्रिटिशर्स के बीच में संधी हुई और संधी को बोला गया अली नगर संधी अली नगर संधी अब सोचिए जो नवाब यहाँ पर अभी ब्रिटिशर्स के उपर सेंगे मज सामने आ चुका है और इस संदी के शर्तों के अधार पर इस दोरान जो नुकसान हुए थे उसके हरजाने भढ़ने थे मुक्त व्यापार वाले जो जो चीजें चल रही थी वो सब फ्री ट्रेड पूरी तरीके से ले लिया और इस तरीके से सिराजुत दौला कहीं न कहीं सकता था वो सिराजुत दौला जो कुवत रखता था इन ब्रिटिशर्स को हराने की जब वो यहां पर हार गिया है तो वो भी अपमान की तरह पर देख रहा है अपने आपको और वो इनसे बदला लेने के लिए आतुर है लेकिन कुछ चीजें यहां पर बदल गई प्लासी के युद्ध के दौरान यहां पर कुछ चीजें यहां पर बदलती हुई नजर आई और वो क्या है वो यह है कि अपना सिराजुत दौला है वो ब्रिटिशर्स को पसंद तो नहीं कर रहा है साथी साथ ब्रिटिशर्स भी सिराजुत दौला को पसंद नहीं कर रहे हैं तो मुर्शीदाबाद में बेसिकली बिटिशर्स जो है वो changes लेकर के आना चाहते हैं लेकिन उसके बावजूद भी बिटिशर्स को यहाँ पर शडंत्र करना पड़ेगा क्योंकि इतनी आहसानी से मुर्शीदाबाद जो है वो इसके हाँ से नहीं लिया जा सकता है किसके हाँ से इस सिराजुत दौला के हाँ से तो इसलिए अंग्रेजों ने कुछ गदार ढोड़ निकाले और उन अंग्रेजों ने जिन गर्दारों को ढूड़ निकाला उन्हें से कुछ एक नाम में आपको यहाँ पर लिकर के देता हूँ जैसे कि एक गर्दार निकला एक काली कट का जो प्रभावी मैंने आपको यहाँ पर बताया था काली कट जो जगह दे रखी थी मारिक चन को मारिक चन मारिक चन इसको एक गर्दार के रूप में ढूड़ा इसके लावा एक सेट थे जिसका नाम था आमीर चन यह बहुत बड़े धनाध्य व्यापारी थे जो की मतलब इनका बिटिशनस के पक्ष में हो जाना यह काफी बड़ी बात थी इसके लावा एक साहुकार थे जिनका नाम था जगत सेट एक साहुकार है जिनका नाम है जगत सेट यह जगत सेट है यह भी बिटिशनस की तरफ मिल गया मीर जाफर मीर जाफर यह नाम तो पहले चाहता है कि नवाब सिराजुद दॉलाग हटा करके गर्दी पर बैठे पर उस वो हटा पाना इसके बसकी बात दी थी मीर बक्षी मीर बक्षी ये भी अंग्रेजों से जा मिला ठीक है और साती साथ नवाब के सेना का एक जनरल था जिसका नाम था राम दुरलब ठीक है राय दुरलब तो जो राय दुरलब है ये जो सिराजुद दॉला है सिराजुद दॉला की जो सेना है उस सेना का कमांडर है जनरल है ठीक ये मिल गया, और जब ये शारे लोग ब्रिटिशन के पक्षमे हो गए, तब अंग्रेजों ने सीधा युद्ध जो है, वो सिराजुद दौला के साथ किया, ये जो सीधा युद्ध है, ये प्लासी के मैदान पर लड़ा गया, कहाँ पर लड़ा गया, प्लासी के मैदान पर और ये लड़ा गया 23 जून 1757 को, 23 जून 1757 को प्लासी के मैदान में ये युद्ध लड़ा गया और नवाब ने अपनी सेना बहुत अच्छी तरीके से त्यार करी, जिसमें ये जो व्यक्ति है मीरजाफर और ये जो व्यक्ति है राय दुरलब जो है राय दुरलब इनकी जो सेना है, ये चलते युध में स्थिर हो गई, इनकी अगवाई में ही बल लड़ा जाना था, सिराज दौला का, इनकी अगवाई में ही युद्ध लड़ा जाना था और इनी की अगवाई वाली जो सेना है वो सेनाएं युद्ध में स्थिर हो गई जिससे की जो अफरत अफरीका था जो महाल वो बन गया सिराजुद दौला वहाँ से भाग निकला लेकिन उसको बाद में पकड़ करके माड़ लगे ठीक है तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो यह जो क्योंकि सेनाएं टथस ते यहाँ पर रह गई थी बैटल अफ प्लासी में सिराजुद दौला की जो है वो बुरी तरीके से जीतने के बाद में इसको नवा बना दे लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना है कि मीर जाफर और राय दुरलब ने टतस्थता दिखाई है लेकिन जो जिन लोगों ने बड़ी शिद्दत के साथ में सिराजुद दौला के साथ युद्ध लड़ा है उसमें भी कुछ नाम आपको याद रखने है जैसे कि एक नाम है मीर मदान मीर मदान और एक नाम है मोहनलाल मोहन मोहनलाल अब इनके जब देखिए पहले जब बैटल होता था था न तो अलग-अलग सेना की टुकडी डिवाइड किया थी थी उसके अलग-अलग कमांडर्स हुआ करते थे तो इन कमांडर्स ने तो धोखा दिया लेकिन इन कमांडर्स ने बड़ी वफादारी के साथ जो है सिराजुद दौला से युद लड़ा लेकिन अंदता जो परणाम था वो तो निगेटिव निकला अब मीर जाफर जो है वो क्या बन गया वो मीर जाफर गद्धी पर बैठ गया और जब मीर जाफर गद्धी पर बैठा तो ब्रिटिशर्स ने इसके साथ में जो भी चीजें इसली सिराजुद दौला से नहीं मिल पा रही थी वो सारी चीजें इनसे पानी जो है वो शुरू करनी लिक्र इस युद्ध के परणाम के सुरूप में इत्यासकार कियम पनिकर जी एक स्टेटमेंट कहते हैं कहते हैं कि ये जो युद्ध है बेसिकली अगर देखा जाए तो जो पैसे वाले जो बैंकर हैं बंगाल के और जो मीर जाफर हैं इन लोगों ने मिल करके इस बिटिशर्स को ये परमिशन दे दी कि आप बंगाल को लूठी है इस तरीके से केम पनिकर जी ने स्टेटमेंट कहें बैरहाल सुरुवात में मीर जाफर जब गद्धी पर बैठा तो जो जो चीजें बिटिशर्स ने कहीं थी वो वो चीजें ये पूरी करता चला गया लेकिन क्योंकि बिटिशर्स की जो मंसा है वो खतमी नहीं हो रही थी उनको तो ये लग रहा था कि मेरे ही ऐसानों के कारण जो मीर जाफर है जो मीर जाफर है वो गद्धी पर बैठाया गया है तो जितना चाहें हम उतना इसका दोहन कर सकते हैं उतना हम इससे अपनी बात मनवा सकते हैं धीरे धीरे करके मिर्जाफर को इन सब चीजों से यानि कि बिटिशर्स के इस एक्स्ट्रा डिमांड की वज़े से इस मिर्जाफर को तकलीफ होने शुरू कर जाती है और मिर्जाफर को तकलीफ होने का मतलब है कि बिटिशर्स को मिर्जाफर से तकलीफ हो जाती है तो जब अंग्रेजों को इन से मिर्जाफर से तकलीफ होने लगती है तो वो इसका जो है सैप्टिटूड ढूरना शुरू कर देते हैं और इसी दोरान जिस दोरान ये सारी घटना घटीत हो रही है मीर जाफर जो है क्योंकि अन्य तरीके से वो अब जिसे इसमें से एक संधी ये भी कही गई थी कि बंगाल का जो नवाब है उसको ये मानना पड़ेगा कि अंग्रेजों के जो दुश्मन है फिर वो चाहे देशी दुश्मन हो या फिर विदेशी दुश्मन हो वो सारे दुश्मन अवाब के भी होंगे तो अगर बिटिशर्स के तोर पर युद्ध करना पड़ा इस बात की भनक अंग्रेजों को लग गई है इसलिए अंग्रेजों ने डचों को पहले ही वेवस्थित कर दिया और अब डच जो है वो इनकी साहिता नहीं कर सकते थे फाइनली 1760 में घटना घटित हुई 1760 में रॉबर्ट क्लाइव ने रॉबर्ट क्लाइव को इंग्लैंड वापस भुला लिया गया और इसकी जगह पर एक दूसरा जो ब्रिटिश गवर्नर है वो भेजा गया और उसका नाम हुआ वैंसी ट्रेट और वैंसी ट्रेट ने क्या किया वेंसी ट्रेट ने क्या किया मीर जाफर का जो दामाद था उसको अपनी तरफ मिला लिया जिसका नाम था मीर कासिम मीर कासिम और मीर कासिम जो है वो वेंसी ट्रेट के कहने पर मीर जाफर की जगा गद्धी पर बैठ गया और मीर जाफर यहां से हटा दिये गए मीर कासिम भी शुरुवात में इसी तरीके से कह सकते हैं कि ब्रिटिशर्स का जो संदी हुई थी उसको माना लेकिन बाद में मीर कासिम भी जो है वो ब्रिटिशर्स के साथ में उसके भी विवाद होने लगे और जब ब्रिटिशन्स के विवाद मीर कासिम के साथ में होने लगे तो मीर कासिम भी अंग्रीजों से अपना जो है वो कही न कही मुक्त होना चाहता था और इसलिए ये अवद गया, वहाँ पे साहता मांगी और दिल्ली गया, जहाँ पर मुगल सल्पना अभी भी चल रही थी लोडगती लोडगती इसलिए, वहाँ पर उसने साहता मांगे तो जो सुजाउद दीन है वो अवद का नवाब था इस समय और दिल्ली का जो बादशाह था वो था शाह अलम और स्वभाविक सी बात है कि बंगाल की तरफ से, अगर हम बंगाल के नवाब की तरफ से देखें तो मीर कासिम जो है वो युद्ध रड़ रहा है लेकिन जब युद्ध हुआ ये जो त्रिकुठ जो बना यहाँ पर ये अंगरीजों के खिलाफ लड़ाई लड़ने लगा ब्रिटिशस के खिलाफ यहाँ पर ये लड़ाई लड़ी जा रही है Britishers की तरफ से जो ये लड़ाई लड़ी जा रही है इसको lead कौन कर रहा है इसको lead कर रहा है Major Hector ठीक है ये किसके नेत्रत में लड़ी जा रही है Major Hector के और इधर कौन है इधर सुजाउदीन है शाह आलम है और मिरकाशी इनकी सेना में अंग्रेज जो है वो, इनके उपर हावी हो जाते हैं, इनको पराजित करते हैं, इस युद्ध में अंग्रेजों ने किसी शड़ेंत्रकारी की सहायता नहीं करी, ली है, जबकि आप बंगाल में देख रहे हैं, जब हमने प्लासी का युद्ध लड़ा है, तो ये तमाम सारे जो, जो लूप होल्स हैं, उनके सहायता ली है, इन गर्दारों के सहायता ली है, और प्लासी का युद्ध जीता है, इधर, यहाँ पर अंग्रेज स्वैम अपने बलबू जो हैं, ये आत्म सारपड कर देते हैं, और ये जो मीर कासीम है, ये तो भगोड़ा हो जाता है, ये कौन हो जाता है, भगोड़ा हो जाता है, भाग जाता है ये, 1770 में इसकी जो है, गुमनामी में एक तरीके से मृत्य हो जाती है, बहुत गरीब स्थिती में, दिल्ली में इसकी डित हो जाती है, मतलब इसके बाद इसका करियर ही चोपट हो जाता है, भगोड़ा हो जाता है, और ये जो लोग है, ये मतलब लड़ाई हो रही थी बंगाल के साथ, अब क्योंकि इन्होंने साथ दिया था, तो ये स्वभावता हार गए, तो अवध और दिल्ली भी कप इस बात को समझने का प्रेस कि बिटिशर्स ने इस युद्धि से क्या सीखा, बिटिशर्स के पक्ष में क्या क्या चीज़ी आई, एक तो बिटिश जो नागरिक है, या बिटिश जो अधिकारी है, जो यहां पर रह रहे हैं, उन्होंने एक तो ये समझ लिया, कि हमारी जो और इस हार के बाद, या यूँ कह सकते हैं, बिटिशर्स की जीत के बाद, जो शेस भारत का हिस्सा था, जो छोटे मुटे प्रांथ थे, वो लोग भी अब ये समझ चुके थे, कि भाई, लगातार ना सिर्फ ये अंग्रेज, विदेशियों को भारत में पराजित कर रहे है बलकि साउथ से लेकर के, इस्ट और इस्ट से लेकर के, अब नौर्थ तक, बिटिशर्स ने भारतियों को भी पराजित किया है, बिटिशर्स ने को पराजित किया है, भारतियों को भी पराजित किया है, तो स्वाभाविक से बात है, कि यहाँ पर, इनका एक कह सकते हैं कि, diplomatically अगर इनके कह सकते हैं कि इनको बहुत जादा जो है बहुत फाइदा हुआ ठीक है तो अब इसी फाइदे ने इसी 1764 का जो ये युद्ध हुआ है इसने ही आगे चल करके बंगाल, बिहार और उडिसा की जो दिवानी है बंगाल की प्रशासनिक हस्तक शेप करने का अधिकार बिटिशस को यहाँ पर मिल गया था ठीक है और हम ये कह सकते हैं कि बंगाल बकसर का युद्ध जो है वो है एक ऐसा निरनायक युद्ध हुआ जिसने ब्रिटिश इस्ट इडिया कमपनी को ठीक है ना सिर्फ यापारियों के तौर पर बलकि अधिकारियों के तौर पर अपने आपको इस प्रकार से हमको यहाँ तक की कहानी में ये समझ में आ गया कि कैसे अंग्रेज जो है वो अधिकारी बने और स्वभाविक से बात है कि अब इसके आगे का जो इतिहास है वो governors की तरफ बढ़ चलेगा तमाम सारे जो governors आएंगे जिसमें हम लोग Warren Hastings वगरा की बात करेंगे तो यहां तक की चीज़ें आपको clear हो गई होंगी I hope, तो चलिए अब इसके बारे में इसके आगे जानते हैं तो चलिए अब फिर उसी के बारे में जानते हैं Warren Hastings और Cornwallis के बारे में लेकिन Warren Hastings और Cornwallis का जेतिहास से वो यहां पर important क्यों हो जाता है का क्या reason है उसका reason यह है कि जैसे अभी मैंने दो आपको युद्ध यहां पर बताये थोड़ी देर पहले इसमें से एक हमने आपको बताया क्या प्लासी का युद्ध ठीक है अब जब आपने प्लासी के युद्ध के बारे में पढ़ा और जब बकसर के युद्ध के बारे में पढ़ा दोनों में आपको एक विशेस अंतर देखने को मिला प्लासी का युद्ध जब अंग्रेज जीते थे तो इसमें भारती राजाओं का जो भारती राज्य जो है उनमें शड़ेंत्र करके जीते थे शड़ेंत्र के मादरम से मतलब भारती राज्यों के कुछ लोगों को राजाओं के खिलाफ मिला करके भड़का करके फिर ये युद्ध जीता गया था लेकिन जब यहां की बात कर रहे हैं बक्सर की हम बात कर रहे हैं तो बक्सर का युद्ध ऐसा युद्ध है जो अंग्रेजों ने अपने बल पर जीता अपने बल पर तो भाई दोनों में से confidence Britishers को किसमें जादा आया होगा तो अभाविक सी बात है बक्सर के युद्ध के बात और बक्सर के युद्ध ने मैंने जैसा कि अभी थोड़ी दिर पहले आपको बताया कि बक्सर के युद्ध है ये तैं कर दिया कि अधिकारी कौन बनेगा ठीक है तो अधिकारी जो है वो पॉलिस के समय में हमको ठीक तरीके से देखने को मिलता है क्योंकि वो कहते हैं ना कि एकदम से जब कोई चीज मिल जाती है अगर आपको कहीं पर लूट करने को मिल जाए बाइद वे ये एक अलग तरीके की बात है अनएथिक चीज है लूट करना लेकिन मान लेते हैं कि कोई इस जैसे विक्ती है अगर इसको लूट करने के लिए मिल जाए तो ये तो लूटने पर एक दम उतारू हो जाएगा समय वियर्थ नहीं करेगा गर तेजी से अपने लूट पाट का कारिकरम जारी रखेगा और उसके ही अंतरगत अपनी जो नीतिया इनको बनानी होंगी वो बनाएगी तो इसी लिए हम इनकी पॉलिसीज को यहाँ पर जरूर ध्यान देते हैं कि बकसर की युद्ध के बाद किस तरीके के चेंजिस हमको देखने को मिलते हैं इनके प्रशासन में देखे अब ये जो 1700 मैंने आपको बताया 1764 में जो बकसर का युद्ध हुआ और यहाँ से लेकर के 1770 तक बहुत सारी प्रशासनिक जो प्रस्थितियाँ वो बदली है और 1770 के बाद से यहाँ सब बैंकिंग प्रणाली वगएरा इन्टोड्यूस होनी शुरू हो गई थी और 1772 में अगर आप देखोगे तो वारेन हेस्टिंग्स को बंगाल का गवर्नर बना के भेज़ दिया गई देखिए अब इस इतिहास से यहाँ का जो इतिहास का क्रम है यह लगबग लगबग एक फेज को पूरा कर लेता है और इस फेज में आने तक हम लोग सीख चुके हैं कि कैसे जो कैसे जो विदेशी हैं वो कैसे यहाँ पर राज करने के लिए सोच पाए या फिर उनकी कंपनियों ने किस प्रकार से राज करने के लिए विचार रखा इस चीज को हम लोगों विए नई सोचा होगा कि हम आया करके यहां राज भी कर सकते हैं इनके राज और दूसरे विदेशी शासकों की राज में एक अन्तर है यह राज करते हुए भी ये company के रूप में चाहे भारत में राज कर रहे हों या फिर swim जैसे आगे जवम 1858 की करंती के बाद का भारत पढ़ेंगे तो वो British राज के नाम से जाना जाएगा तो चाहे उस रूप में हम लोग विदेशी मानते हैं जबकि दूसरे अटैकर्स भी भारत में आए और हमने उनको विदेशियों की संग्या नहीं दी है क्योंकि वो अल्टिमेटली भारत में आकर कि फिर जैसे नदी एक दूसरी नदी में जाकर के मर्ज हो जाती है और फिर वो उसी नदी का रूप ले लेती है जब यमुना आ करके गंगा में मिल जाएगी तो फिर यमुना का स्तित्व हो खटम हो जाता है वो गंगा ही बन जाती है इस लिए इनको हम विदेशी कहते हैं इसलिए हम इनको पोल्यटेंट کی रूप में मान सकते हैं तो ये जो व्यक्ति है, इसमें मैंने कहा आपको एक टर्म देखने को मिल रहा है, बंगाल का गवर्नर, तो आगे हम लोगों को यहाँ पे कुछ प्रशासनिक सुधार के जो करम हैं, वो भी देखने को मिलेंगे, प्रशासनिक जो व्यवस्था बलकि कहेंगे हम सुधार नहीं कहेंगे, व्यवस्था, जो कि पश्यमी प्रशासनिक व्यवस्था थी, हमारी जो भारती प्रशासनिक व्यवस्था थी, ट्रडिशनल वाली उससे डिफरेंट है, अलग है, परमपरागत जो व्यवस्था थी हमारे प्रशासन की उससे अलग है, यह पश्यमी परमपरागत यहां गवेर्नर आ रहा है है अब सिक्वाइए बंगाल के गवेर्नर से इसी बंगाल गवारेनरर जन्रल बन ऐसे जनरल में अधिकल ऑर भारत का और गोवर्नर इस फिर भारत के हाएं जन्रल से हम देखेंगे भारत का वायसराय बनते हुए भारत का वायसराय बनते हुए फिर उसके बाद एक बार फिर से हम भारत का गवर्नर जन्रल देखेंगे ठीक है भारत का गवर्नर जन्रल देख रहे होंगे फिर हम स्वतंत्र भारत का गवर्नर जन्रल देख रहे होंगे भारत का राष्टपति भारत का राष्टपति तो जिस इस्थिती में आज हम हैं कहीं न कहीं उस फेस की शुरुवात ये 1772 से हो रही है आप देख सकते हैं यही से क्रम शुरू हो रहा है और यह अलग-अलग समयों में अलग-अलग टाइम लाइन में आता चलेगा इतिहास के फेसे में जैसे हम आगे बढ़ेंगे इसको समझते भी चलेगे लेकिन अभी आप देख रहे हैं हम गवर्नर टर्म में आ चुके हैं यह गवर्नर भले ही एक प्रांत का है लेकिन है अभी बंगाल का गवर्नर है मदरास के गवर्नर है बंबई के गवर्नर है फिर उनकी मर्जिंग हो जाएगी बंगाल का गवर्नर जनरल बन जाएगा फिर वो भारत का गवर्नर जनरल बनेगा फिर वो भारत के वाइसराय के रूप में जाने जाएगे तो अब आप समझे चुके होंगे कि अगर हमें यहाँ तक आना है तो इसकी शुरुआत यहां से हो रही है इसलिए ये वक्ती इंपौर्टेंट हो जाता है और इसकी नीतियां इंपौर्टेंट हो जाती है और इसकी नीतियों को फॉलोँ करते हुए आगे की जो नीतियां बनेंगी वो भी बहुत इंपोर्टेंट हो जाएंगी चलिए 1772 जो है ये इस्टडिया कंपनी के लिए कह सकते हैं कि प्रमुख रूप से अगर देखें तो ये काफी जादा चुनोती भरा है बहुत सारी शक्तियां इसको मिल चुकी है और इतनी आसानी से नहीं मिली है मतलब कह सकते हैं कि बहुत कठनाई जो है इसको सामना करना पड़ा है कठनाई को सामना करते हुए पहले वासराय के रूप में अगर देखा जाए भारत में जो गवर्नर जो बन रहा है बंगाल का बंगाल का गवर्नर बन रहा है अब शक्तिशाली तो होई चुकी ये कंपनी लेकिन दिक्कत यह है कि जो अभी छेत्री शक्तियां है भारत में जो छेत्री शक्तियां है वो अभी भी जोर लगा रही है भई हमने 1764 तक बकसर के युद तक देखा कि इन्होंने चेत्री शक्तियों पर विजय प्राप्त कर ले लेकिन फिर भी अभी कुछ चेत्री शक्तियां ऐसी है जिन पर विजय प्राप्त करना अंग्रेजों के लिए टेड़ी खीर है भाई आपने अभी तो साउथ इंडिया को कबजे में किया है तो अभी आग देखोगे तो लगभग लगभग आपने ये एरिया उक्यूपाई किया है लेकिन अभी भी अगर देखा जाए इस एरिया के उक्यूपाई हो जाने के बावजूद भी अभी आपके पास में काफी बड़ा हिस्सा जो है वो भारत का बचा हुआ है और वो ये वाला इलाका है जिसमें आप या थोड़ा और अंदर भी जा सकते हैं इसको लेकर के हम जिसमें आप देखेंगे प्रमुक रूप से मराथे हैं मैसूर है अभी मराथे मैसूर वगरा को इन्होंने नहीं जीता हुआ है ठीक है और जो शुरुवात में उपर के जो प्रांथ है उनके हिस्से जो है अभी वो उन्होंने नहीं जीते हैं तो इस समय आप देखेंगे कि तमाम सारे मैस मतलब देखा जाए तो हैदराबाद के उपर ये बहुत अच्छे से कमांड नहीं है तो भई जो मैसूर का प्रांथ है मैसूर है इसके अलावा मराठों का जो राज्य है इसके अलावा राजपुताना राज्य है ठीक है ठीक है उपर का जो सिंध का प्रांथ है वो ये सब अभी थोड़ा जीता जाना मतलब इनके लिए टेड़ी खी रहा और ये आवद जैसे शासक नहीं है, ये बंगाल जैसे शासक नहीं है, ये करनाटक और हैदराबाद की जो आंतरिक लड़ाई वाले जो रूलर से वैसे नहीं है, इनको हराना आसान नहीं होगा बिटिशर्स के लिए, तो अभाविक सी बात है कि इसको जीतने के लिए भी एक स्ट्रेटजी की पड़ी होगी, निश्चित रूप से पड़ी होगी, अब देखना यहाँ पर यह है कि इन लोगों ने, अब यहाँ पर अंग्रेजों के सामने यहाँ पर कुछ परिशानिया आने वाली है, परिशानिया कैसे आने वाली है, ये परिशानिया, परिशानिया किस तरीके की जर तक्षिन भारत में मजबूत जो शासक थे उनके संग बनने धिरी धिरी शुरू हो गए मराठों की पांच अलग-अलग जो संग है वो भी लगभग-लगभग एक होते वे दिखाई दे रहे हैं मैसूर आपस में एक दूसरे से अंग्रीजों के विरुद जो है क्योंकि रीजन यह है कि चाहे वो हैदराबाद हो चाहे वो मैसूर हो मराठे हो या फिर दूसरे राजबुताना वगएरा जो लोग हो है वो सब घ्रणा कर रहे हैं Britishers से भले ही वो आपस में लड़ रहे हैं लेकिन वो घ्रणा भी कर रहे हैं Britisha ter तो ये चोटी सी चीज है जो उनको थोड़ा बहुत एक दूसरे के परतिस सजग भी कर रही है लेकिन वो एक अलग बात है कि इन चेतरी शास्कों में अपना वर्चस्ट बनाने की भी ओड है इतना ही नहीं 1776 में अगर आप देखोगे तो अमेरीकी जो जनता है उसने भी ब्रिटिशर्स के खिलाफ विद्रू हो कर दिया है तो भारत में जो दक्षण भारत का ये वाला जो इलाका है वो ताक लगाए बैठा है कि किस तरीके से हम अंग्रेजियों के उपर काबू पाएं अभी अभी हाली में जो घटना है घटी तुई है उससे पहले 1776 में अमेरिका इसके पीछे पढ़ी गिया है फ्रांसीसी अपने हार का बदला लेना तो निश्चित रूप से चाहेंगे भले 1760 में वांडी वाश का युद हुआ और उसके बाद उनको यहां पर अपमान जनक जो संदी करनी पड़ी वो उसके बाद वो खातम हो गए लेकिन कैसे न कैसे करके फ्रांसीसी इसका फायदा उठाना चाहते थे तो आप ऐसे समझेए कि बिटिश जो हैं वारेन हैस्टिंग्स के इस टाइम में 1772 का जो हम टाइम आपको यहां पर दिखा रहे हैं जब वो बंगाल की जिम्मेदारी नहीं है दूसरे प्रांद जो है के 1782 तक 1775 से लेकर के 1782 तक लगातार यह वारेन और बिटिश शक्तियां हैं वो इन छेतरी शक्तियों और तमाम सारे जो दूसरे जो रीजन्स मैंने आपको बताए उनसे लगातार यह लड़ रही हैं और इसी को भारत में हम प्रथम प्रथम आंगल मराठा युद भी बोल करते हैं और यह प्रथम आंगल मराठा युद में फसने के चक्कर में या क्योंकि काफी लंबे समय तक इस जगणों में जुटे रहना पड़ा बने रहना पड़ा और इसी के कारण जो है यहां पर यह जिस तेजी से इधर एक्सपेंशन कर पाया था उस तेजी से बाकी सन 1782 को एक संदी हुई जिसे सालबाई की संदी कहा गया सालबाई की संदी सालबाई संदी थीक है अब यह जो सालबाई संदी है इसके ओपर अगर हम थोड़ा सा फोकस करें हमको क्या चीज़े जानने को मिलेंगी सालबाई की जो संदी है यह एक मिड़वे लेकर किया आया ना तो ये जो छेतरी भारती शक्तियां थी न ये हार रही थी और नहीं Britishers जीत पा रहे तो ये हुआ कि न तुम जीते न हम हारे तो बीच का कुछ मध्यमार्ख निकाला जाए। आगामी 20 वर्ष तक इस तरीके से देखा जाए तो Britishers को इस संधी के माध्यम से इस सलबाई की संधी के माध्यम से चुटकारा मिल गया इन मराठों से मराठों से चुटकारा लेकिन ऐसा नहीं कि मराठे इतनी आसानी से शांत बैठ जाते लेकिन संधी का ये हिस्सा था तो ठी संधी के माध्यम से एक सुलह कर दिया था बस मात्र कि हम आपके एक दूसरे के जीते हुए जो एरिया है वह वापस कर देंगे एक दूसरी गोपर कर नहीं लगाएंगे इसे करके दो चार संधिया हुई थी हम सालबाई के बारे में आगे डिसकुशन करेंगे लेकिन अब डियूरिंग ये जो 20 years हैं 20 साल का जो ये समय बीत रहा है इस 20 साल में इन्हों ने क्या किया क्या ये दोनों अपने अपने काम में बिजी हो गए कि कैसे कैसे करके हमें अपनी जो एरिया है जो छेत रहे उसका विस्तार करना है तो ये अपने पडोसियों के साथ युद्ध करने में बिजी हो गए और उसी दोरान ये बिटिशर्ज जो हैं इन्होंने बंगाल में अपनी प्रेसिदेंसी की स्थिती को मजबूत करते हैं दक्षिन भारत में हैदर अली जो है उसने जरूर इनको परेशान किया इन फैक्ट ये सालबाई की संदी से पहले भ बहुत बार हराया और नजाने मतलब कई बार हराने के बाद अग्रेज जो है आतम सुनापथ करने के लिए तैयार भी हो गए और इस तरीके से हैदर अली ने उनसे मद्रास ले लिया करनाटक का हिस्सा ले लिया ठीक है करनाटक को पुरे कबजे में कर लिया और अब ये एक पतलब तालबाई की संदीच चल रही है उसके बावजूद भी ये जो हैं ये नहीं मान रहे है इनकी शक्ति जो है वो बहुत जादा बढ़ जा रही है अब इनको ब्रेक करने का वारेन हेस्टिंक्स ने क्या-क्या तरीके निकाले हैं उसके उपर अगर हम थो अब गुंटूर जिला मिल जाने से हैदरली की शक्ति में निजाम की जो शक्ति है वो थोड़ी सी कम होगे इस तरीके से थोड़ा प्रभाव तो हैदरली पर पढ़ा परन तो अभी भी वो वीर्ता से आगे की ओर बढ़ रहा है 1781-82 के दौरान मराठो ने संधी समझोता किया तोड़ा सा शांती आई लेकिन जुलाई 1781 में जो जनरल आयरकूट है वो भारत में आता है यहाँ पर जो ब्रिटिश कमाने वो समाल रहा है ब्रिटिश सेनाओं को ले करके वो पोर्टो नोवो में हैदर अली को बुरी तरीके से पराजित कर देता है और इसके पास में जो मदरास का एरिया था इसके पास में जो मदरास का एरिया है वो मदरास छीन लिया गया तो यह इतियास भी आपको छोटा सा point यहां पर समझे गया है, मैं आया होगा, कि आयरकूट ने इस चत्राई से जो है, वो पोर्टरोवो में हैदर को हराया, और हराने के बाद में वहां से जो मदरास का एरिया है, वो छीन लिया, तो इस इस्थिति में देखा जाए, तो 1784 में, 1784 में फिर से एक बार क्या हुआ, संधी हुई, और इस संधी में एक दूसरे के जो जीते हुए इलाके थे, वो दे दिये गए, उसका रीजन क्या था, उसका रीजन यह है, कि 1782 में भाई हैदर अली की मृत्य हो गई, 1782 में हैदर की मृत्य हो गई, और हैदर की मृत प्रतियू के बाद जो टीपू सुल्तान है उसका बेटा टीपू सुल्तान ये जो है लगातार ब्रिटिशर्स को युद्ध पे युद्ध देता रहा तो भले ही एक जगा पर कह सकते हैं कि ब्रिटिशर्स को ब्रिटिशर्स ने थोड़ा सा नुकसान पहुंचाया हो इस उसे के लोटाने पड़े बराबरी के करन और यहां तक कि स्थिती में 1784 तक की इस स्थिती में यह सिद्ध हो गया कि डेफिनिटली जो ब्रिटिशर्स हैं definitely, इन ये जो लगातारी जो प्रस्थितियां आई है, जो परिशानियां आई है, इन से क्या result निकला, क्या सिध्ध हुआ इससे, क्या सिध्ध हुआ, अगर हम ये देखें, क्या सिध्ध हुआ, तो एक बात तो यहां से बहुत अच्छी तरह के से प्रूफ हो जाती है, और वो ये बात तो हमको यहां से सिध्ध होती हुआ दिखा लिए, अगर कमजोर नहीं होते, जब आपके पास में इतना बड़ा बंगाल था, आपके पास में मदरास था, आपके पास में एडवांस टेकलोजी थी, जबकि उतना हैदर अली और मैसूर के जो से कह सकते हैं कि, जो ट जो हैं उतने capable नहीं थे, कि वो भारतियों को जीत पाएं, लेकिन दूसरी और एक और सिध्ध चीज भी हुई, एक चीज तो ही सिध्ध हुई, लेकिन दूसरी एक और चीज भी सिध्ध हुई, क्या भारती जीत गए, नहीं, तो इस बात ने ये भी तैं कर दिया, इस बात को चलाने के लिए, चलाने हे तो, भारतिय भी सक्षम नहीं है, भारतिय भी सक्षम, ये चीज हमको यहां से देखने को मिल रही है, क्योंकि भाई, वो आपने आपसी लड़ाई जगड़े से ही फुरसत पान ही पा रहे हैं, तो अब हावी एक सी बात है, कि यहां पे जो लड़ाईयां लड़ी, बिटिशर्स के साथ में, 1789 में फिर से युद्ध हुआ, दोनों के बीच में, अंग्रेजों और पराठों के बीच में, 1789 में फिर से युद्ध होना होना जो है, वो टिपू सुल्तान के साथ में होना शुरू हो गया, युद्ध लगातार कई, दि प्रवासा फायदे में आ गए हैं ठीक है आपको मालू में श्री रंग पत्नम की संधी हुई और इस संधी के माध्यम से जो अपना जीता हुआ खिला है वो टीपू सुल्तान को प्रिटिशस को देना पड़ गया ठीक है तो 1792 में 1792 में टीपू जो है वो हारा और टीपू के ह माध्यम से तीपू सुल्तान को अपने राज्य का जो आधा हिस्सा है अपने राज्य का आधा भाग ये किसको देना पड़ गया अंग्रेजों को देना पड़ गया अब आप सोचिए और इतना ही नहीं यो ये युद्ध हुआ ना जो ये युद्ध हुआ इस युद्ध का बात है कि इस संधी ने भी टीपू सुल्तान को काफी अंदर तक जगजोर दिया होगा लेकिन हां थोड़ा बहुत यहां कह सकते हैं कि अब जो बिटिश का पढ़ला है वो अंग्रेजों के लिए आरी हो गया ठीक है यह पॉइंट हमको यहां पर क्लियरली समझ में आ जाता है अब यहां पर थोड़ा सा Lord Villagerly के बारे में समझने का पैयास करेंगे अब दिखिए Lord Villagerly 1798 में भारत का गवर्णर्जनरल जो है वो बन करके आया अब इसमें जो गवनर्ट चनल ची जो बात है उसको किस प्रकार से समझा जा सकता है, उसको किस प्रकार से दिखा जा सकता है पहली बात तो जिस समय लौड विलेजली भारत आ रहा है 1798 से 1805 तक की इसका जो एक आरिकाल है कि वो भी समय है जिस समय फ्रांसीसियों के साथ में बिटिशर्स को बहुत कह सकते हैं कि मारा मारी है तरीके की जिन्दी की मौत जैसी लड़ाई है लेकिन इससे पहले इससे एक साल पहले 1798 में आ रहे हैं इससे एक साल पहले के अगर हम बात करते हैं तो 1797 में प्रिटिशर्स जो हैं वो भारत की जो दो बड़ी शक्तियां है मैसूर है और मराठा मैसूर के जो शासक है उनको और जो मराठा शासक है मराठा इन दोनों लोगों को लगभग लगभग शांत कर चुके 1797 तक कि अगर हम बात करते हैं शीड़ हो चुके हैं लगभग कमजोर हो चुके हैं शक्तियां और इन शक्तियों से इन शक्तियों का पूरा काम तमाम करने के लिए देखिए जब लॉड वेलेजली भारत आया तो उसके विचार कैसे हैं लॉड वेलेजली के आने से पहले काम किया जाए इतना ददा में इंतजार नहीं करना चाहिए तो वो जो शेस बचा हुआ जो भारत का प्रसार अगर हम अंग्रेजी राज्य के प्रसार की बात करते हैं तो अंग्रेजी राज्य के प्रसार में अंग्रेजी राज्य के प्रसार का ये दूसरा फेज आप समझ सक इनका मिला जुला जो समय हमने आपको दिखा था इसके ठीक पहले तक जिसमें मैंने आपको बता दिया कि 1772 तक जो है वो टीपू सुल्तान से संधी हो चुकी है और वो अपना आधाराज जो खो चुका है तो ये जो समय है जो शेस जो प्रसार का समय है उसमें बिताने का समय है लौड वेलेजली के टाइम में अब लौड वेलेजली अपने प्रसार को बढ़ाने के लिए तीन उपाय करता है मतलब जिसको बोलते हैं शाम, दाम, दंड, भेद उनमें में से तीन उपाए ये ले करके आता है एक उपाए के रूप में जो सबसे प्रसिध है इसका वो है सहायक संदी आपको मालूमी होगा इस संदी के बारे में नाम जरूर सुना होगा आपने लौड वेलेजली की सहायक संदी ना सिर्फ ये सहायक संदी पर ही डिपेंट रहा बलकि इसने कुछ राजाओं के खिलाफ खुला युद्ध भीर किया तो फिर युद्ध का परिचे देना पड़ेगा हमें और तीसरा जो point था वो ये था कि जो पहले से जो राज्य जिनके ँपर काबु किया जाचुका है जिनके ऊपर कब्जा किया जा चुका है उन कबजे किये हुए राज्यों के साथ में जो अधीन राज्ये हैं यह जिनको हमने अपने कबजे में कर लिया है उनके साथ जो है उनको जो उनके राज्यों को जो हडपा जाए तो तीसरा पॉइंट हमको क्या मिला अधीन राज्यों का जो भी अधीन शासक हैं शासकों की राज्यों को रपना वैसे राज्य हडपना की जो रीती है उसका सही तरीके से जो पालन आपको देखने को मिलता है उसका बहुत तेजी से जो प्रसार करने का आपको जो एंगल दिखाई देता है वो आपको लाड रोजी के समय में दिखा रहे ता, लेकिन उसमें से कुछ हिस्सा जो है, वो इसके अंतर भी आता है, अलाकि लॉड वेलेजली की ये वाली जो नीती थी, ये सब से जाधा इंपॉर्टेंट थी, वेलेजली की प्रसार नीटियों में यह लौड़ वीलेजी की संदी सह्क छनद अब ये सहायक संदी क्या है अगर हम इसके बारे में बात करें सहायक संदी सबसीडरी एलाइन्स के रूप में इसको जाना जाता है मतलब आप कREY जानते हैं कि सबसीटी जो है वो खिस्व प्रकार से नाम पर इनके राज्यों की ऊपर किस प्रकार सवायकषंदी के माध्यं से उसमें एक तो है वार्षिक अनुदान गले शासकों दवारा ब्रिटीर्स को ठीका है प्रिटिस रेजीडेंट अपने या रखना अनिमार मुप से जो दरबार है दरबार में दरबार में ब्रिटिश रेजिडेंट रखना रिटिश रेजिडेंट रखना ये अनिवार रहे है और साथ ही साथ एक बात यहाँ पर ये भी कही गई कि दूसरी जो यूरोपीय शक्तियां है यूरोपी शक्तियां या जो अन्य जो यूरोपी शक्तियां है आप उनसे सैन सहायता या कोई दूसरी सहायता नहीं लेगे शक्तियों से सहायता न लेना खास कर सैने सहायता तो आप नहीं ले सकते हैं दूसरे से इसके अलावा दूसरे शासकों से भी आप किसी भी प्रकार की संधिया समझोता अगर आप करते हैं तो उसके लिए जो गवर्नर यहां पर पॉइंटेड है उस गवर्नर से आपको पूछना पड़ेगा तो समझ में आ रही है बात हाँ OF दूसरे राज्यों के शासकों से आपको कोई भी बात करनी है कोई भी जुभी बात करनी है कोई भी संधि करनी है तो आप क्या करोगे इसमें governor general से decision जब देदेगा वो तभी मतलब permission देदेगा तभी governor general जो है governor general उससे permission लेना पड़ेगा उससे आग्या अनुमत ही लेनी पड़ेगा ये कुछ शर्ते ती जो सहायक संधी वाले राज्यों को माननी पड़ती थी और इसके बदले britishers इन राज्यों को क्या देते थे इसके बदले सेन्य सुरक्षा के नाम पर यह लिया जाता था परशिकन उदान इसका मतलब यह हुआ कि हम तुम्हारे राज्य की रक्षा तुम्हारे ही पैसे से तुम्हारे ही सानिको से करेंगे अब देखी इसमें कई अजीब अजीब चीजें थी इन्होंने कहा कि जैसे मालेते हैं कोई भी राज्य जो सायक संदी को एकसेप्ट करता है 1798 में हैदराबाद ने 1798-80 के बीच में हैदराबाद ने सायक संदी को एकसेप्ट किया और जब हैदराबाद ने संदी को accept किया तो हैदराबाद की जो सेना है वो अब बिटिश सेना हो जाएगी लोग भारती रहेंगे लेकिन बिटिश हुकूमत या बिटिश कमांडर के अंतरगत ही वो उसको संचालित किया जा सकता था जो नवाब की जो सेना है नवाब के आदे जो सेना थी वो सेना आप अंग्रेज सेना हो गई वो सेना आप कैसी हो गई अंग्रेज सेना हो गई भाले ही इसमें सेना नी जो है वो हिंदुस्तानी है लोकल है लेकिन वो अंग्रेजी बिटिश आर्मी के रूप में जानी जाने लगी और उसको मेंटेन करने के लिए जो सेना होगी वो Britishers की होगी और उसका खर्चा भी राज्य को उठाना पड़ेगा तो सेने खर्चे भी Britishers के ये जो है राज्य को उठाने पड़ते हैं जब ये खर्चे उठाने के अलावा सुरक्षा के नाम पे कई प्रकार के आपको अनुदान देने पड़ते थे और ये वार्शे का अनुदान जब राज्य नहीं दे पाते थे तो कई राज्यों को अपने राज्य का कुछ हिस्सा दे करके उस अनुदान को चुकाना पड़ता था हर एक राजा जो की इस प्रणाली के अंतरगत आता था उसे अपने दर्वार में एक ब्रिटिश रेजिडेंट रखना पड़ता था और इसी ब्रिटिश रेजिडेंट के माध्यम से ही सारी चर्चाएं होती थी या यूं कह सकते हैं इसके उपस्थिती में ही सारी चर्चाएं तो ये एक तरीके से सीधे तोर पर प्रशासनिक कारियों में पूर्ण हस्तक शेप करने का तरीका था और स्वभाविक्सी बात है आप ऐसे समझ लीजे कि आप कोई गुपत बात कर रहे हैं और उस गुपत बात में अपने दुश्मन को सामिल कर रहे हैं तो फिर वो बात गुप्त कैसे रही, कि कोई भी चीज में ये शामिल होते थे, बगाएर इनके नहीं हो पाता था, इनफेक्ट, अब आप देखिए, दूसरी यूरोपी शक्तियों से सायता नहीं ले पाते था, ऐसा है, खास तोर पर, जो जैसे अब भी हम थोड़ा आगे बात करेंगे, अक्सर जो भारती जो छेत्री शक्तियां थी, जो अंग्रेजों से घ्रना कर रही हैं, या इनके की बनी हुई है ब्रिटिशर्स की, आगर हम यूरोप में इनकी स्थिती की बात करते दो, बहुत बुरी स्थिती में, और उस समय ये भारत को संचालित यहाँ पर कर रहे हैं, बदिक्कत यह है कि 1760 में जो स्तंदी हुई है, उसके कारण ये फ्रांसीसी बंदे हुए थे, ल ना आप सेवा में रखेंगे, ना ही आप उनको कोई सहायता देंगे, ना लेगे, आपका उनसे कोई connection नहीं रहेगा, क्योंकि जो कुछ करना है वो हम आपके लिए करके देने के तैयार है, दूसरे राज्य के शास्कों से बाचीत नहीं करेंगे, इन फैक्ट ब्रिटिशर् में सबसे पहली बात तो यह है, कि राज्य के अपनी स्वतंतरता था को बैठे, अब आप सोचिए, राज्य कैसे स्वतंतर हो सकता है, जब वो अपनी खुद की नीती नहीं बना सकता, जब वो अपनी खुद की राजस्व प्रणाली राजस्व प्रणाली जो है वो लागू नहीं कर सकता जब उसकी खुद की सेना नहीं हो सकती है जब वो दूसरे लोगों से संधी नहीं कर सकता है जब अपनी मर्जी से दूसरे लोगों की सहायता ना तो ले सकता है न दे सकता है तो आप किस मामले में स्वतंत्र हैं और इन सब चीजों पर अंग्रेजी चैंप लगा हुआ है अप लगा हुआ है इसका मतलब यह हुआ कि पूरी तरीके से इस और हां राज्य के राजा आप ही रहेंगे भई राजा आप ही है जनाब राजा अंग्रेज नहीं बन रहे है तो यह तो देखने में एक तरीके से किसी भी राज्य को अंधर ही अंदर पूरी तरीके से खोकला क क्योंकि उसके अंदर कुछ नहीं बचा बुरी तरीके से और इसके दूसरे इंपक्ट भी हुए इसके दूसरे इंपक्ट किस तरीके से हुए सबसे पहले तो आप इस चीज को समझिए कि जब इस तरीके की प्रथा शुरू हुई तो इसमें अब जो अर्थवेवस्ता है वो बहुत बुरी तरीके से चीज सकते हैं प्रभावित हुई राजस सुरक्षा के नाम पर राजस सुरक्षा के नाम पर संधी के नाम पर व्यापार के नाम पर जनता यहाँ पर पूरी तरीके से निर्धन हो गई निर्धन जनता पूरी तरीके से जनता जो है वो निर्धनता छिलने लगी क्योंकि राजस्व देना था तो दे तो राजा थोड़ी जा था सेन अधिकारी जो थे उन्होंने सेन अधिकारियों के अगर हम बात करते हैं याँ पर तो भई सेना किसकी है सेन अधिकारी जो है अब आप सोचिए सेन अधिकारियों में जो सेना है सेना का जो जो छोटा भागे छोटा हिस्सा जो है जो जाकर के सामने लड़ रहे हैं वो वो तो सब भारती हैं लेकिन अगर हम इनकी बात करते हैं जो सेना पती है या फिर घोड़ी की सेना के प्रधान है हाथी की सेना के प्रधान है पैदल सेना के प्रधान है तोप खानी के युद्ध के जो हत्यार हैं, उनकी सुरक्षा के जो अधिकारी हैं, इस तरीके से तमाम सारी जो पद हुआ करते थे, उस सारे पदों पर बिटिश सैन अधिकारी आ गए, तो ये सैन अधिकारीों का जो वंशानुगत, जो एक कह सकते हैं, सिस्टम था वो खातब हो गया, और बेरोजगारी में ये बुरी तरीके से प्रभावित होगे, इतना ही नहीं, ऐसी सैन लोगों को सैना में शामिल नहीं किया गया, जो बिटिश स्के खिलाव क भी बगावत कर सकते थे, लोगों को बेरोजगारी भी जिलनी पड़ गई, ठीक है, और इसका असर क्या हुआ, प कहा है कि सहयोगियों को ये एक ऐसी प्रथा है जिसमें जो ब्रिटिश सहयोगी है ब्रिटिश सहयोगी वो है जो जिनके उपर ये प्रथा थोपी गई है जिनके उपर लादी गई है प्रथा ब्रिटिश सहयोगियों को बकरे की भाती तब तक खिला पिला करके बढ़ा करने की यह वो प्रथा है, जब तक कि वो जिबह न कर लें जिबह के लिए तयार ना हो जए मतलब आपने पूरी तरीके से खोगला कर दिया अब क्या यह राज्य विद्रोह कर सकता है विद्रोह करने की स्थिती में है आपने धीरे धीरे करके ये सारी चीजें उससे क्या कर ली चीन ली अब ये राज्य विद्रो करने के स्थिति में नहीं है आप जब चाहे इसके राज्य को चीना जा सकता है अरपा जा सकता है समाप्त किया सकता है प्रिटिश पॉलिसी पूरी तरीके से इंप्लिमेंट की जा और ऐसा किया गया 1789 से लेकर के एटीन हंड़िट के बीच में 1789 से 1800 के बीच में अगर हम यहां पर कुछ प्रशास्कों की बात करते हैं तो 1798 से लेकर के 1800 के बीच में हैदराबाद राज्य को कबजा कर लिया गया है और हैदराबाद राज्य जो है यह अपना आधा हिस्सा जेदेता है किसको प्रिटिशनस के पास चला गया इसके अलामा अठारा सो एक में आवध यह राज्य भी प्रिटिशनस के काबो में चला गया अवध इसके ओपर भी इस सायक संधी जो है वो आरोपीत करनी गई इसी तरीके से मैसूर करनाटक सूरत इन लोगों के ओपर भी ये संधिया जो है वो आरोपीत करी गई लेकिन हाँ यहाँ पर एक नाम हम फिर से लेना चाहेंगे मैसूर के लिए मैसूर का सासक अभी भी टीपू सुल्तान है और टीपू सुल्तान इसके लिए राजी नहीं है टीपू सुल्तान के ऊपर भी ये संधिया आरोपीत करी जा रही है लेकिन टीपू इसके लिए तयार इन फैक्ट 1792 में जो अभी मैंने थोड़ी दिर पहले जो आपको संधी बताई थी 1792 में इसने अपना आधा राज्य जो है वो देना पड़ गया था वो अपना आधा राज्य खो करके अभी भी बहुत ज्यादा पस्ता रहा है और किसी तरीके से बिटिशन से बदला लेना च कर रहे हैं कि अरब देश से सहायता प्रदान वहां पर उन्होंने दूत भेजे हैं कि हमें सुरक्षा चाहिए सांती क्या ना मैं सहायता चाहिए अफगानिस्तान से सहायता मांग रहे हैं लेकिन इस सहायता के बारे में अंग्रेजों को पहले से पता चल जाता है और इससे पहले कि ब्रिटिशर्स के खिलाफ ये फ्रांसीसी जो है, वो इनकी सहायता कर पाते। इससे पहले कि टीपू सुल्तान के पास फ्रांसीसी सहायता पहुंचती। अंग्रेजों ने इसके ऊपर युद्ध आरुपित कर दिया, और 1799 में एक युद्ध हुआ ति इसके उपर बर्बस इस सहायक संदी को आरुपित करने की बात कही है। लेकिन टीपू सुल्तान ने इस सहायक संदी को एकसेप्ट करने से मना कर दिया। उनुने कहा कि आंग्रेजियों की ये जो सहयों की संदी है ये दूसरे सहयों की निजामों या फिर राजाओं के द्वारा जो एकसेप्ट करी गई है उस तरीके की चीज मैं नहीं कर सकता मैं पेंशन लेकर के जीने की बजाए, एक राजा या नवाब की रूप में जीने की बजाए, मरना या फांसी पर लटक जाना बहतर पसंद करूँगा, और यही कारण हुआ कि टीपु सुल्तान जो है वो, फाइनली फिर उसकी मृत्यू होगी, और 4 मई 1799, 4 मई 1799 को वीरता पूरवा को लड़ते लड़ते, उसको मृत्यू प्राप्त होगी, तो जीते जीते टीपु सुल्तान के, तो यह नहीं हरा पाए, टीपु सुल्तान को कह सकते हैं, मजबूर नहीं कर पाए, इस सायक संदी को लाधने के लिए, लेकिन इसकी मृत्यू के बाद में, जिन पर पेंशन लाद दी गई, और धिरी-धिरी करके राजे जो हडप लिया गया, तो मैसूर पूरी तरीके से अब क्या हो गया, कमजोर हो गया, इस संदी में, यहां पर जो संदी हुई, इस संदी में, मतलब इस हार के बाद में, इसके जो जीते हुए प्रांत, टीपु सुल जिसे टीपु सुल्तान और हैदर अली ने जिन राजाओं से हडप करके मैसूर राज की विर्धी करी थी, और साथी साथ, जो यहां का जो नवाब बनाया गया, उस नवाब को पेंशन के उपर लागू कर दिया गया, और वो पूरी तरीके से राज्य को सौप देने के पर एक नई संधिलाद दी गई, और से पेंशन दे करके राज्य का जो राज्य था, वो हडप लिया गया, और पूरी तरीके से जो टीपु का, यह जो मैसूर राज्य है, वो समाप थो, तो मैसूर से लेकर के करनाटक तक, मालाबार तक, ठीक है, मैसूर से लेकर के मालाबा तक 1947 तक यह जो मद्रास रेजिदेंट है वो बना रहा है ठीक है क्योंकि इसके बाद ही occupy किया गया था अब बारी आई मराठा संगों की मराठा संगों की अगर हम बात करते हैं तो मराठा संगों में पांच बड़े संग थे ठीक है मराठाओं के संग में अगर हम देखे तो पांच जो है वो क्या थे उनके कह सकते हैं ग्रूप थे और यह पांच ग्रूप कौन कौन से हैं पुना में पेश्वा बड़ाओदा में गायगवार्ड उनको मैं लिख दे रहा हूं पुना में पेश्वा ठीक है पुना के पेश्व गायकवार, ये बड़ोधा में जो आपको गायकवार संग जो देखने को मिलता है, बड़ोधा, बड़ोधा में गायकवार, ये नाम आपने जरूर सुने होंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसके अलामा आपने ग्वालियर में सिंधिया सुना होगा, ग्वाल पढ़ता है, इınd YOU, पंच है, पेश्वा, गयाकवार, सिंधिया, होलकर वो नाकपुर नाकपुर में जो भोसले हैं, यह पांच लोग मिल करके यह मराठा संग बनाते थे, मैसूर राजितो चला गया मैसूर का तो काम तमाम हो गया मैंने भी थोड़े दिर पहले बताया अब बचा रहे गया मराठा संग जो की कमजोर हो चुका था लेकिन फिर भी जब ये यूनाइट हो जाते थे तो ग्रिटिशर्स के लिए उनको लाले पड़ जाते थे अब इनके उपर भी एक एक करके साहयक संधी आरोपित की जानी थी इसमें सबसे पहले जो है अगर देखा जा तो पेशिया पेशवा, फिर सिंधिया, फिर भोसले, इनके उपर ये संधिया वो आरोपित की गई, पेशवा, फिर सिंधिया, ठीक है, और फिर जो नादपूर के जो भोसले हैं, इनके उपर ये साहिक संधिया आरोपित कर दी गई, लेकिन जब इंदौर के होलकर के उपर ये साहिक संधि इंडिया कमपनी जो है इसके जो शेर होल्डर्स थे शेर होल्डर्स इनको ये आभास हो चुका था कि बिटिश जो प्रसार की जो नीती है इस तरीके से जो ये युद्ध हो रहे थे इस युद्ध के जरीए जो प्रसार की नीती अब आप मैंने बता है ना लॉर्ड विलेजली जो अपती सहयक संदी आरुपित कर रहा है वो इतना उसको युद्ध करना पढ़ रहा है उसको युद्ध करना ऐसे नहीं कि आप सीधे भेज दे रहे हैं और वहां से सामनेल एक्सेप्ट करी ले रहा है लेकिन सामनेल को हराना पड़ रहे हैं युद्ध करिए डारिक्ट युद्ध करने आपको सीधे-सीधे वार करना कोई संदिनी बीच में आपको शुरुवात में बताया था तो वो जो सीधा हस्तक शेप हो रहा है उसकी वज़े से एसीडे कंपनी के शेर होल्डर्स को नुकसान हो रहा है और जो रेकॉर्ड्स बने उसमें यह कहा गया कि 19806 तक 1805-6 के आसपास तक लगबक 310 लाख पॉंड का नुकसान जो हो चुका था यह करजा हो चुका था 310 लाख पॉंड का करजा यह कंपनी के ऊपर चड़ चुका था करजा और और करजा देने के स्थित में अब शेर होल्डर्स नहीं थे तो स्वभाविक सी बात है यह जो सहायक संदी की जो नीती थी इसको बंद करना ज़रूरी था और इसी दौरान यह जो होलकर्स से युद इस तरीके से यह प्रसार का दूसरा हिस्सा था जिसमें मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से अंग्रेजों ने लॉर्ड वेलेजनी ले इनको कमजूर कर लिया बस देखा जाए तो गायकवाड और होलकर ही बचे रहे गए पाकी पूरे मराठाज यह वो तोड़े जा चु इस भारत को अगर आप देखने का प्रयास करें तो आपको यहां पर भारत में क्या दिखाई देने वाला है अब आप खुद ही देख लीजिए आपने मैसूर का राज्य पूरा गमा दिया है आपने पूरा बड़ा सा जो मराठा प्रांथ है वो गमा दिया है इसके पहले य हिस्से हैं यह आपने कवर कर लिया है यह वो पूरा हिस्सा है जो अब जो अब ब्रिटिशर्स के पास में है यह वो हिस्सा है पूरा थोड़ा सा सिंदका प्रांथ है और पश्मी भारत का जो प्रदेश है उसके उपर थोड़ा सा यह सारे हिस्से जो है वो जीते जा चुक ये संधी का प्रभाव थोड़ा सा कम हुआ तो कुछ राजी फिर से थोड़े से सोतंतर हुए उसको पहले फिर से कैसे काबू किया जाएगा उसके लिए लाड अलाओ जी की जो राज्य हडप नीती है उसके बारे में हमको पढ़ना होगा अलाओ जी की राज्य हडप नीती ने इस खोखले भारत को ये भारत खोखला हो चुका है मैंने बता है कि सहायक संधी ने इन राज्यों को पूरी तरीके से खोखला कर दिया भारत को खोखला कर दिया है आपके पास में कुछ बचा नहीं है और इस खोखले राज्य को पूरी गिराने का काम लाड हलोजी करेगा तो उस समय भारत पुनर जीमित होगा तो आपको थोड़ा सा महसूस होना शुरू होगा कि 1857 की जो क्रांती है उसकी परणिती जो हो रही है उसके लिए जो प्लैटफॉर्म त्यार किया रहा है प्लैटफॉर्म में आधा काम त्यार हो चु है और हम एक विस्थरिच चर्चा करेंगे कि 1857 की जो क्रांती है वो चलिए इसके बाद अब हम मूव करते हैं लार्डल होजी की अधिग्रहन नीती इसके बाद अगर हम आगे की बात करते तो लगवाकट ठाहर सो तेरा से लेकर के ठाहर सो बाइस तक लॉर्ड है श्टिंग्स के काल में कुछ के सकते हैं कि तीसरा प्रसार का समय अपने थर्ड स्टेजिजेज में आया और जो मैंने आपको बताया था कि जो कुछ राज्य छूट गए थे जैसे कि उसमें सिंध का राज्य है पंजाब का राज्य है थोड़े बहुत जो परांतिस तरीके के छूट गए थे उनका एक्सपेंशन भी बाद में होता है लेकिन 1848 में फिर आप देखोगे यहां पर डलहोजी का जो है वो कारेकाल इसके लिए जाना जा रहा है वो है अधिग्रहन की नीती ठीक है तो अधिग्रहन क्या है अब हम इसके अधिग्रहन के बारे में समझेंगे ठीक है अधिग्रहन की नीती और यह सारी चीज़े जो मैं आपको बता रहा हूं यह एक्सपेंशन ऑफ ब्रिटिस इस्टिया कंप आप विले है सिध्धान्थ के रोप ने आप उसको डेखे नाम से इसका परशय मिलता है जो राज्य के स्वभावि कुत्राधिकारी कीद हम्रत्य HA chance तो अगर किसी स्वाभावी कुत्राधिकारी की मृत्यू हो जाती है या वो नहीं होता है या वो एपसेंट है तो उसके स्थान पर किसी भी दर्टक को या फिर किसी दूसरे रिप्रेजेंटेटिव को या की एप्रूव किया गया हो ब्रिटिश गौर्रमेंट की तरफ से और अप्रूव नहीं किया गया है तो हम उसे एकसेट नहीं करेंगे और आपका राज्य जो है वो ब्रिटिश राज्य में मिला लिया जाएगा या उत्राधिकारी उत्राधिकारी उत्तराधिकारी उसकी मृत्यू हो जाए या फिर वो ना हो मतलब जन्म ही ना हुआ हो इस केस में आपका आजाएगा इसके अलामा अगर जो भूतपूर्व जो शासक हैं उनके जो अधिकार हैं उनके जो मतलब उनके शासन के अंतरगर जिस प्रकार की चीज़ें आती हैं उन उसे ब्रिटिश गवर्मेंट नहीं किया है तो फिर उसके राज्य को भी मिला लिया जाएगा जैसे कि इनी सब चीजों का प्रयोग करते हुए 1849 में सबसे पहले सतारा को ने क्या कर लिया 1849 में सतारा सक्षिन भारती प्रांथ था ये सतारा महारास्ट के पास में उसको इसने नागपूर को विलाय कर लिया 1853 में जहांसी का विलाय कर लिया 1854 में उसने नागपूर खा लिया ऐसे तमाम सारे राज्यों को इन सब तरीके के आरोपों को लगाते हुए वो धीरे-धीरे अपने राज्य के अंत्रगत मिला लिया फिर चाया वो करनाटक हों सूरत हों यहां कि करनाटक तंजोर और जो आपका सूरत वाला प्राण्त है तो इसी तरीके से दूसरे राजभी आ गये बहитанर प्हयां सूरत भी चला गया तंजोर भी अंगज़ा गया हÔर की जो राजाओं की उपाधी है उन उपाधियों को उसने क्लिया इन उन्हुपाधीयों को स्सक्राइब secondo, सक्ता है वो खतम होती चली जारी ह। पेश्वा बाजी राओभ दुति जो थे विटूर के राजा बनाए गए थे उनकी मृत्यू के बाद उनका जो दत्तक पुतर था जनका नाम था नाशाहिब पेश्वा Sing पेश्वा, बाजीराव, बाजीरावदुती, जो की बिठूर के राजा बनाए गये थे, इनका दत्तक पुतर था, दत्तक पुतर समस्ते न, गोर लिया हुआ, दत्तक अडॉप्टेट सन था, दत्तक पुतर जो थे, नाना सहेब, उनका जो है, उनकी पेंशन बंद करा दी खेंदें, उनकी पेंशन बंध कर दी गई, ठिक है, उनसब लोगों की पेंशन बंद कर दी गई, तमाम सारे ऐसे शासक थे जो भूतपूर अधिकार से जो जिनके ऊपर अधिकार था, राज्यों का उनकी पेंशन बंद कर दी ठीक है बनारस की बात करते हैं तो बनारस के राजा का भी इसी तरीके से सारा पॉइंट समाप्त कर दिया गया अवद की एक छोटी सी बात जरूर यहां पर रही अवद को ले करके थोड़ा सा यह परिशानी में जरूर रहा हम ठारों सतावन की क्रांथी की तरफ बढ़ने वा की वो अंग्रेजों के सहयोगी रहे थे इस कारण से उन्हें उनके उपर आप व्यपकत सिध्धांत लागु नहीं कर पा रहे थि और जो राज हड़ैंप के कारण जो उत्रादिकारी वाला तो थोड़ी बहुत परिशानी हुई लेकिन उस परिशानी का उसने क्या हल निकाला उस परिशानी के तौर पर हम यहाँ पर दूसरा पॉइंट लिख सकते हैं तो एक तो पॉइंट हमने आपको बताया कि स्वभावी कुत्रा अदिकारी के ना होने या मृत्य हो जाने पर वो स्म throwish कमपनी उसके चलाया जाएगा यह चीज वहां पर लगाए अब वॉई दलि शाह जो है वहां के यह राजा हुआ करते थे वॉई दलि साख पर कुषासन का रौप लगाया गया और कुषासन का रोप लगा करके 1856 में उशासन का रोप लगा करके वाजी दली शाह का जो राज्य था वाजी दली शाह इनका जो राज्य है वो हडप लिया गया ये बात भी सही है कि वहाँ की जो जनता थी वो इनके शासन से परिशान थी लेकिन ऐसा भी नहीं है कि जब इनका राज्य हडपा गया और जब वहाँ पर ब्रिटिश शासन आ गया तो उससे कुछ फाइदा हुआ तो बेसिकली हमको यहाँ पर यह समझ में आता है कि यह राज्य जो हडप लिए गए थे वास्तुरी कुरूप में यह कोई ने राज्य नहीं थे यह कोई ने राज्य नहीं थे यह थे ओलरी कंपनी के शासन की अधीन लेकिन यूँ कह सकते हैं कि जो थोड़ी बहुत भी एंट सिर्दर का खर delivery को खोखला किया गया फिर उसके बाद उसे गिरा दिया गया फिर उसके बाद लाड होजी की जो नीतियां आई है उसने पुरी तरीके से उने ध॥़स्त कर दिया है पहले ही वह पूरे राज्य नहीं कर सकते थे लेकिन अभी क्या है कि अब धीरे-धीरे विद्रोह करने की भी कई न कई से उनके अंदर यह हो रहा है कि एनिहाओ हमें इनके अगेंस्ट में काम करना है तो फिर इसके लिए हमको मूव करना पड़ता है 1857 के विद्रोह की तरफ ठीक है और जब हम 1857 के विद्रोह की तरफ मूव करते हैं तो हमें इसके बहुत सारे आस्पेक्ट्स हैं बहुत सारी चीजें हैं जिसके ओपर हमें ध्यान देना पड़ता है ठीक है तो हम जब 1857 का वि विद्रोंब के बारे में बहुत सारी बाते कई जाती है फिर अब अगर हम इसे के आरंब की बात करते हैं यह इसका विद्रोज की जो शुरुबात элем इसकी बात करते हैं तो वास्त्विक रूप में यह जो प्रारंब है यह कंपनी की जो सेना थी इस प्रारंब की बात यहां पर मैं लिख रहा हूं इस चीज को आप जरूर अंडरलाइन करेगा कि इस तरीके से इसका आरंभ हुआ है, इस तरीके से उसका आरंभ हुआ हो वही उसकी, मान ली जाए कि हाँ यही कारण ही था, प्रमुख और अंत कारण भी यही था, आखिर क्यों हुआ होगा विद्रो, तो कुछ सामान्य कारण के उपर अगर हम प्रकास डालें, तो हमें पता चलता है कि ये सिपाहियों का आसंतोष था ये जो आपनिवेशिक जो कह सकते हैं कि जो शासन है यानि कि बिटिश आपनिवेशिक शासन जो है उसके चरित्र और उसकी जो नीतियां थी उसका जो विदेशी शासन हो रहा है यहां पर उसके प्रती जो लोगों की आके घुना है उस घुना ने इस विद्रों को जन्म दिया था तेश में जो शोशण हों सबकर दिया गया था कि जो भी परमपरागत जमीदार वगरा हैं, मुखियां हैं गाउं के, ये सारे लोग वन भाई वन धीरे-धीरे करके निर्धन होते चले जा ले थे, इतनी घटिया राजसो संबंधी नीतिया थी, और इतने घटिया कानून और शासन को समालने वाली जो नीतिया थी इनकी, कि इ जब आप कंपनी का शासन शुरू कर देते हैं, और अब आप 1857 में आ गए, 1857 में आ चुके हैं, तो अल्मोस्ट आप देख रहे हैं, अगर हम इसको 1864 लिग दें, तो लगबग 100 वर्ष हो जाएगा, तो एक जो लगबग 100 वर्ष का जो समय है, और उससे भी पहले आप चले के इंप्लिमेंटेशन किये हैं, जो मैंने आपको बताए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सिपायों का, मतलब शोषण हो रहा है, क्योंकि इनकी ब्रिटिस सेना आई थी, जो मैंने बताया था, सहयोग की नीती लेकर किया आया था, वेले जलीक, तो वो सब क्या था, उससे तमाम सारे सिपाही बेरोजगार हो गए थे तब रोजगार हो गए थे सँपाईयों के प्रती जो है वह एक स्टेटस मिलना चाहिए था वह रैपो नहीं मिलता था उपनिवेशिक जो शासन है उसकी तमाम सारी ऐसे चरित्र थे जो कुर्चरित्र के अंतरगत गिंने जा सकते उनकी विदेशी की भान को भणा कर दियाय निषियों कर दियाय सब को राजय सुसंभने नीटियों से अपनी कानुन प्रनाली धता थी और यहां के लोगों के उपर अत्याचार करने थी मिलाकर करके 1857 की जन्म लेती है जिस समय हम यह पूरा का पूरा चीज़ें कवर कर रहे होंगी उसके बारे में अगर हम समझने का प्रयास करेंगे तो लगबग यह जो सौ साल का जो अंतराल है और इन सब चीजों की वज़े से एक और चीज है इन यह जो जितनी भी चीजह हमने बताई है इन अकाल पे भारत के लोगों का इस अकाल के उपर प्रभाव था किस प्रकार से था आप 1790 से लेकर के तक्रीबन 1857 के बीच 12 बड़े अकाल 12 बड़े अकाल और ये अकाल प्राकृतिक जरूर है लेकिन इनके बने रहने की जो वज़ा है उनके बने रहने की वज़ा जो है वो कई न कई ब्रिटिश अधिकारी है क्या इन अकाल से अंग्रेज मरे नहीं अगर ये प्राकृतिक होता तो सभी का बराबर से नुक्सान होता लेकिन इसमें गरीब ही मर रहा था अमीर नहीं मर रहे थे इसका मतलब उन्होंने ऐसी नीतियां बनाई थी जो नीतियां इन लोगों के लिए हितकारी नहीं थी तो हम इस दौरान ये समझने का प्रयास करेंगे कि जब इसका विशलेशन किया गया कि आखिरकार ये 1857 की करंती के क्या कारण रहे होंगे तो कुछ विशलेसक हैं और विशलेसक भी अलग-अलग प्रकार के हैं जैसे कि जो पनिवेशिक इतिहासकार हैं वो 1857 के विद्रोह को एक धार्मिक, सांस्कृतिक या संघर्ष के रूप में देखते हैं चित्रित करने का प्रयास करते हैं अपनिवेशिक अगर हम इतिहासकार की बात करते हैं अपनिवेशिक इतिहासकार का मतलब यह जो ब्रिटिश इतिहासकार है जिल लोगों नियापशासन किया था, वो इसे 857 के क्रांती को क्या कहते हैं ? अपनिवेशिक इतिहासकार. ये क्या कह रहे है भारत को इतिहासकार ? 857 की क्रांती के बारे हम बोलते हैं, कि ये एक धार्मिक कह सकते हैं assim, उसके originate होने के धार्मिक reason थे। यह धार्मिक संगर्ष था यानि इसे ये सौतंता संगराम नहीं मानते हैं नहीं इसका उस्रूप में चित्रण करते हैं और करेंगे भी क्यूँ? है ना सिंपल सी बात है हम यही सच्चा ही है इसके अलावा हम यह जानने का प्रयास करेंगे कि 1857 की जो क्रांती हुई है उसके राष्ट्रवादी जो इतिहास कारें उनका क्या मानना है उन्होंने लेखन की किस प्रकार कि सीमायता है करी है आ Taharosa Sn겠습니다 की क्रांटी के विद्रो रो की वास्तविक कारण जो थे वो क्या थे के इसके उपर हम समझने का प्रयास करेंगे क्याल हमको यह समझना पड़ेगा कि क्या सच में ये जो क्रांती है ये चर्वी लगे कार्थूसों के कारण और केवल उसी तक ही सीमित थी मतलब चर्वी लगे कार्थूस आपको मालू में के 800 ताउन की क्रांती जो है कलकत्ता के बैरकपूर से चर्वी लगे कार्थूस के कारण शुरू हुई थी तो क्या ये सच में इतना गंभीर मामला था कि इसने सैनिकों में चाये वो हिंदू या मुस्लिम हो उनमें धर्म विद्रो लेकर किया है और उनने इनके अंदर ये डर पैदा कर दिया कि आपका धर्म खत्रे में है कि एक चर्वी लगा कार्तुस इतना जादा कुछ कर सकता था तो 1857 का जो विस्तार है वो हमें समझना यहां पर जरूरी है उसको हम जानने का यहां पर प्रयास करेंगे इन सारे आस्पेक्ट से आपको यह पॉइंट समझ में आ रहे होंगे 10 माई 1857 को मेरट की जो बंगाल प्रेसिडेंसी थी उसमें बंगाल नेटिव इंफेंट्री जो है उसमें कुछ जो सैनिक थे उन्होंने विद्रो किया और 11 माई को यह लोग दिल्ली पहुँच गये थे आपको सब यह सारी चीज़ें आपको मालूम है तो वास्तविक हुआ है ना 10 माई 1857 से यह मेरट से प्रारम हुआ लेकिन अगर इससे पहले देखें तो यह अब उसके बाद अगले ही मतलब 11 माई को यह लोग दिल्ली पहुँच गे, ग्यारा मही को ये लोग कहां पहुच गे, दिल्ली पहुच गे, लेकिन आपको मालूम है कि इस से पहले ये विद्रोज ये कलकत्ता से शुरू हुआ था, कलकत्ता की जो बैरकपूर छावनी है, थीके, वहां से ये विद्रो शुरू हुआ और फिर वो मेरट पहुंचा और मेरट से वो सीधा जो है वो दिल्ली पहुंच गया दिल्ली जब विद्रो पहुंच गया तो वहाँ पर आपको मालूम है ये जो कलकत्ता में बैरकपुर में जो क्रांती हुई थी ये मार्च में आपको उते हुए दिखाई देती है, मार्च 1857 में, और इसमें आप मंगल पांडे जी का नाम बिल्कुल ले सकते हैं, मंगल पांडे, ठीक, मंगल पांडे ने चर्वी लगे कार्थूसों को उसमें रोयल एलन फिल्ड जो है करके गनाई थी, जिसमें कार्थू उगर था, वो मुसलिम्स के लिए अपवित्र था, इसलिए उसका इस्तेमाल ये लोग नहीं कर सकते थे, और ऐसा माना गया कि जानबूच करके इन चर्वीयों का प्रयोग किया था, जिससे इनका धर्म भरस्ट हो और फिर हमेंने इसाई धर्में कर सके, पर यह बड़ा अंतिमत्याचार नहीं था, और अगर था, तो इतना बड़ा विद्रो विद्रो नहीं, मतलब उस पे मुझे देखने को मिलता है, और अगर ऐसा था भी, तो जब ये विद्रो किया गया, तो अनत्ता इन सैनिकों ने उसी चर्वी लगे कार्तूस को निकाल करके उसी से ही प प्रूरी हो जाता है, तो मेरट में जो सैनिक विद्रो है, वो दिल्ली पहुंच गया, सैनिकों ने भादुर्शाह जफर को क्या कर दिया, भादुर्शाह, भादुर्शाह जो जफर है, जफर नाम का टाइटल है इनका, और इसी नाम से कविताय भी लिखा करते थे, करने लगे, यानि जो सेना, जो इसमें सैन निशक्ति का इस्तेमाल होना था, उसको सेंटरली अगर देखा जया, तो इनके बेटों ने लीट करना चुरू के, जो की बहुत जादा योग्य नहीं थे, बिलकुल निकम में टाइप के थे, तो दिल्ली के बाद अगर हम देखे तो एक ही महीने के अंदर, तमाम सारे उत्तर भारती जो प्रांथ हैं, उसमें ये विद्रोह पहुँच गया, जैसे की कानपूर, लखनओ, बनारा, सिलहाबाद, बरेली, जगदीशपूर, जहांसी, ये तमाम सारे जो गंगा, यमना, दो आपके जो रीजन्स थे, उसमें ये विद्रोह अच्छी तरीके से पहुँच गया, गंगा, यमना, दो आपका जो छेत्र था, दो आप छेत्र, इन छेत्रों में ये विद्रोह पहुच गया, अब ये छेत्र कौन कौन से है, जिसमें ऐसे आप कानपूर लिख सकते हैं, कानपूर, लखनओ, पैजाबाद, जगदीशपुर परेली आनबादुर खान यहीं के थे ठीक है तो यह तमाम जगहों पर इस तरीके के विद्रो हमको देखने को मिले और तमाम सारे लोग यहां पर जुड़ गए पर क्या यह उस समय का संपूर्ण भारत है क्या आप यह विचार करते हैं 1857 की क्रांतिक एक्सपेंशन अगर इन छेत्रों में हो रहा है तो क्या इसने वास्त्रीक रूप में उत्तर भारत को कवर कर लिया है आप कहेंगे नहीं जब उत्तर भारत को कमप्लेट नहीं के तो संपूर्ण भारत को कमप्लेट करने की तो इससे बाहर है आप देखे पंजाब इसमें शामिल नहीं है बिहार इसमें शामिल नहीं है तो ये इसका विशलेशन जरूरी हो जाता है समझना जरूरी हो जाता है कि ऐसा क्यों हुआ कि इसको मतलब इस तरीके के विद्रो को क्या सफलता है क्यों रही ये इतनी तक ही सीमित क् इसके अलग-अलग विश लेशक हैं जो इनके बारे में बोलते हैं जैसे एक इतियासकार है जिन का नाम है अनुरुध्ध देश पांडि ठीक है एक इतिहासकार का नाम में लेखना चाहूंगा का विशार क्या है कि आखिर ये करांती की होंगे क्यों यह क्रांती haven जो है उन्होंने बताया एक उसका प्रतीक हिंदु मुस्लिम एकता का प्रतीक क्यों बताया है क्योंकि आप देख पा रहे होंगे कि इस में मुगलों की जो सहल कूल नीती है सहल कूल नीती के बारे में आपने सुना होगा अकबर के द्वारा इसको बहुत जादा प्रयोग किया गया था सहल कूल नीती का मतलब यह हुआ कि दूसरे धर्मों के साथ तहानो भूती पूर्ण तरीके से उन्हें अपने साथ मिला करके किसी कारे को अंजाम देना या फिर उसके उपर शासन करना है उसका बिलीव लेना तो यह मुगलों की जो सहल कूल नीती है वो यहां पर हमको देखने को मिल रही है और ऐसा एकता जो है ना तो इससे पहले इस तरीके की हिंदो मुस्लिम यूनिटी देखने को मिलती है और नहीं इसके पाद शायदी कभी देखने को मिली होगी हाँ जरूर एक बार जब अठारस जब 1905 में बंगाल विभाजन हो रहा है तो उस समय थोड़ा लेकिन वो छेत्री है अलाकि हम छेत्री इसे भी कह सकते हैं कि बहुत बड़े रीजन को कवर नी करें परन्तु फिर भी कानपूर लखनो बनारस आवद का जो रीजन है पूरा वो अलाहबाद बरेली क्या नामें आपका फैजाबाद जगदेशपूर जहांसी यह काफी बड़ा इलाका हो गया तो हम कह सकते हैं कि हाँ यहाँ पर इस तरीके की नीतिय को प्रयोक किया गया और सारे लोग अब आप सकुदी सोचिए यह हिंदू आप खांसी में हिंदू है कानपूर में नानज साहब है हिंदू है ठीक है इलाबाद में लियाकत अली है मुस्लिम है परेली में खानबादुर खान है खांसी में राने लक्ष्मी बाई है उमर सिंग है आपके जगदिशपूर में इंदू एं थो हिंदू मुसलिम एकता हमको परियप्टमेंश्रा में देखने को मिल रहे हैं और इस सबका लीडर कौन है इनस बका लीडर जो है वो अससाथ जफर है मुगल बाशचा है। अन्ति विचार भी लिख देता हूं इसके संबंद में जॉन केन इनका जो है किस प्रकार का मानना है किस प्रकार के इनके विचार है अगर हम इसके उपर गौर करने तो इन्होंने बताया है कि क्या कारण हो सकते हैं क्यों जो है यह 877 की करांती हुई होगी तो उन्हें बताया कि basically इसके एक कारण नहीं है, कई कारण है, कई बाते हैं जिसकी वज़र से ये 1857 की क्रांती जो है, वो हो सकी थी या हुई थी, उसमें नोंने बताया कि जो देशी लोग हैं, उनकी जो धार्मिक भावना हैं, उनका आहत हुई, देशी लोगों की, देशी मतलब यहां के जो लोग हैं, देशी लोगों की, हानी लोगों की, धार्मिक भावना का, धार्मिक भावना, ये आहत हुई, मतलब इसको चोट पहुँचाईए, और definitely ऐसा हुआ था, जब चर्वी लगे कार्तूस जो है, वो आपको देखने को मिलते हैं, इसके अलावा वे दूसरी चीज़ों को भी दोशी मानते हैं, वे कहते हैं कि ब्रिटिशस की जो नारी सिक्षा की नीती है, नारी सिक्षा, आप इसमें ब्रिटिशस कह लीजिए, या उच्चवर्ग जो अंग्रेजों के पक्ष में थे, वे सब लोग नारी सिक्षा को ले करके बहुत भरस्ट हो चुकी थे, खाताम हो चुकी थे, हिंदू पुनर, हिंदू विधुवा पुनर विवाह भी यहां आया, है ना, रिफॉर्म जब हुए, हिंदू विधुवा, पुनर विवाह, अब देखे, दोनों चीज़े हैं, एक पक्ष जो है भारत का, वो हिंदू पुनर जागरण काल के उपर चर्चा कर रहे होंगे, तो वो पुनर जागरण के प्रती आक्रोष था लोगों का, और उनके पीछे ये मानते थी कि बिटिशस का शड़यंत रहे कि यहां के लोगों को भ्रमित करके, ये समझा करके कि इससे तुम्हारा डेवलेप्मेंट होगा, और तमाम सारे लोगों को अपना भारती नेता बना करके, यहां पर अपनी चीज़ों को इंप्लिमेंट करवा रहे हैं वे, ये बिटिशस का मानना था, तो वो विद्रो भी यहां पर निकल करके आता है, ऐसा जॉन केन बता रहे हैं, इसके अलामा जेल में जो लोग कैद थे, उनमें जाती जो कह सकते हैं व्यवस्थाती, उसका ध्यान नहीं रखा जा रहा था, उसका उलंगन किया जा रहा था, और बेशक चर्वी लगे जो कार्थूस हैं, चर्वी लगे कार्थूस, कार्थूस, ये जो है तातकाली कारण तो थे ही, ये वो कारण हैं जिनको जो है, ये एक इतिहास कार हैं, टॉन केन, इसको उन्होंने रेज किया है, यहां ये एक कारण था, जिसकी वज़े कि धर्मसभा थी पति करके एक तिहास का रहे हैं द्रुकत्त के धर्मसभा यहाज्स ने यह सारा जो है वो काम किया था यानी उसकी उसकी एक साज़िश्ट थी उस धर्मसभा कर लगता था कि हिंदूओं के प्रति ये जो British अस हैं ये अत्याचार बहुत जादा कर रहे हैं एक काम करते हैं हम लोग जो है क्योंकि चर्वी लगा कार्थूस है तो धर्मसभा ने इसको बहुत जादा धार्मिक जो है उसको रोल दिया और रोल दे करके धर्म से प्रेजित हो करके इसको लाया गया था तो यह एक तरीके से यही मानते हैं कि धर्मिक विद्रोर्य यह हिंदू धर्मिक विद्रोर है इसी तरीके से इतियास कार है जिनका नाम है डरलिमसन, विलियम डरलिमसन, विलियम डरलिमसन के किताब है The Last Mughal, 1857, यह इनकी एक बुक है, इसमें इन्होंने 1857 की करंती के बारे में बोलाए, अब यह 1857 की करंती के बारे में क्या बोलते हैं? यह बोलते हैं कि जो तमाम सारे मतलब इन्होंने जो दस्तावेज 1857 की करंती से समंदित, बहुत सारे दस्तावेज इन्होंने पढ़े, बहुत सारे दस्तावेज पढ़ने के बाद इन्होंने यह किताब लेखी, उसमें उन्होंने देखा कि जितने भी दस्तावेज हैं, उसम प्रवाद करने वाला व्यक्त कारण है या धारक है ठीक है तो ये इस चीज को बताने का प्रयास करते हैं बतलब हम इसको यहाँ पर लिख सकते हैं कि जब उन्होंने कई सारे डॉकुमेंट्स में जिहाद शब्द का इस्तेमाल देखा तो मुजाहिद और जिहाद शब्द का इस अंदाजे में पहुँच गए कि शायद यह मुस्लिमों के द्वारा अपने जिहाद के लिए लड़ा गया एक युद्ध था जिसको आप धार्मिक युद्ध के तौर पर देख सकते थे तो कोई धार्मिक हिंदू युद्ध के खिलाफ हिंदू का शडंत कह रहा है कोई इसा हुआ है वैसा हुआ है लेकिन यहां तो हिंदू और मुस्लिमें एक साथ लड़ा रहा था लड़ा रहा था एक साथ इतियासकारों और अधिकारी जो भी डिफरेंट डिफरेंट अधिकारी थे उन्होंने जो विचार है इस विचार में मतलब 1857 की मुख्य क्रांती मु मतलब भले इसमें हिंदूओं का भी नाम लिया गया लेकिन बेसिकली तमाम सारे जो अपनिवेशिक इतियासकार थे अपनिवेशिक जो इतियासकार हैं और जो उस समय के ब्रिटिश अधिकारी हैं उन्होंने क्योंकि देखा कि लीडर जो है वो कौन है वो ब्रिटिश मुगल रिडर है और वो मुस्लिम है और पड़ी संक्या में मुसल्मान इस बात को लेकर के इसमें शामिल हुए हैं कि हमारे धर्म को यहां पर आड़े हाथ लिया जा रहा है तो मैंने जैसा कि बताया कि इसमें यह जिहाद और मुजाहिश चब्दों का इस्तेमाल बार-बा हो ही रहा था तो बृटिश ने यह रहल निकाला या फिर अधिकारी ओने यह रहल निकाला कि अभी तो करांटी को पहले दबाना है लेकिन उनके मन में बात घर कर गई है कि मुसल्मानों ने ही यह करी और इसका परणाम यह हुआ कि 1857 की करांटी जब समाप्त हुई और उसक आधिकारी के तोर पर जो मुस्लिम काम कर रहे थे जिन जिन जगहों पर भी उनको जो है नौकरी से निकाल दिया गया उनके दमन के लिए तमाम तरीके के नीतियां बनाई गई, उनको आविश्वास मतलब एक तरीके से आविश्वास में ले लिया गया, कि ये विश्वास के योग्य नहीं है, तो ये एक तरीके से एक result हमको 1857 की क्रांति का इस जगा पर देखने को मिल जाता है, लेकिन इसमें ये ऐसा नहीं है कि आगे हमेशा से चलता रहा, अब देखिया 1857 में बिटिशर्स का ये मानना कि इसमें मुख्य भूमी का जो है मुसल्मानों निभाई है, और उसके बाद उनके बिटिश विरोधी जो नीतियां है, मुसलिम विरोधी जो नीतियां बिटिशर्स की हैं, वो भरोसे के लाइक है, जब तक उन्होंने ये विश्वास ने थे, तो इसमें बिटिशर्स को मुसलमानों के ऊपर विश्वास होना तभी शुरू हुआ, जब इसमें सरसयर एहमत खान का रोल सामने आता है, तो कुछ भारती विश्लेसक भी आपको यहाँ पर समझने पड़े सबसे पहले सरसयर एहमत खान का नाम आएगा भारती विश्लेसक अगर हम इनकी बात करेंगे, तो सबसे पहले किसका नाम आएगा, सर सयर एहमत खान ठीक है, इनकी बात करेंगे, 1858 मुनोंने किताब लिखी है असबाब बगावते हिंद ये किताब लिखी है जिसमें बगावत की जो वजए हैं या बगावत के लिए जो कारण हो सकते हैं उस कारण में इन्होंने ब्रिटिश नीतियों का कारण जो है वो ब्रिटिश नीतियां बताईे है जो समय की ब्रिटिश नीतियां है उन नीतियों की वज़े से ये विद्रो हुआ था ना कि ये कोई धार्मिक विद्रो और फखलाना डिकाना कुछ इस तरीके कए स्पस्ट्रूप से उन्होंने का और पहले ऐसे ये कह सकते हैं कि व्यक्ति हैं जिन्होंने ये कहा है किया एक जन विद्रोह था यह एक यह एक जन विद्रोह था यानि जनता द्वारा किया गया विद्रोह है और जनता का मतलब ये प्रिटिश नीतियों के खिलाफ भारती जनत का विद्रो है ये चीज़ उनों ने बताया विद्रो के कारणों में तमाम सारी चीज़ें डिसकशन में आती हैं जैसे रास्टवादी ये बांगते हैं कि सौ वर्षों का जो ब्रिटिश शासन हैं ब्रिटिश नीतियां हैं ये उसके लिए जिम्मेदार थी यहां पर आप आर करमेशन मजुमदार जो है मैं यह बोलते है कि परमपरागत व्यापार है उद्योगं जो पतन है ठीक है भी दिख दे रहा हों में दूसरा चोशन कारी या शोसक ब्रिटिश नीतियां ब्रिटिश नीतियां इसके प्रति क्रिशी के प्रति यानि कि किसानों के प्रति एगरिकल्चर के प्रति क्रिशकों के प्रति भारतियों को प्रशासन में शामिल ना करना ये भी एक नीति ये भी कामिल ना करना ये भी एक कारण है और ये कारण है डेफिनिटली क्यों है ये कारण क्योंकि आपने देखा कि बड़े उच्छ पदों पर इनको आसिन नहीं उन्हें दिया था अगर सेना में भी थे तो सैनिक बन करके रहते थे जो फ्रंट लाइन में जाकर के लड़ते थे ठीक है और इसके अलावा जो थोड़ा बहुत धार्मिक जो चीज ये मानते हैं वो ये मानते हैं कि जो ब्रिटिश मिशनरीज वगारा थी उन्होंने मतलब उनके जो कार रहे हैं उनके द्वारा तमाम प्रकार के सामाजिक धार्मिक जो शोशन है वो उत्पन्न हुए थे ब् भारती जनता का इनके प्रतिरोश ये सब कारण जो है वो रमेशन मजूमदार जी के द्वारा ये माना जाते हैं इसके अलावा अगर हम दूसरे अगर हम विश्लेशक की बात करते हैं या फिर अन्य भारती विश्लेशकों की बात करें तो इसमें एक नाम जो है वो सकतें को कि तुरेंद्र नाथ सेन कि कि विभन्न का रख जैसे की भारतियों में रोष होना भारत में तमाम सारे आध करोश कि जो भारत में जो राजे महाराजे थे राजे महाराजे या फिर जो दूसरे कह सकते हैं नवाब वगएरा छो थे नवाब्स वगएरा जो थे इनका व्यभार कैसा था ये नवाब्स या सिपाही जो है इनके अलग-अलग कारण थे मतलब उन्होंने क्या बताया है ये लड़ाई लड़ रहे हैं तो हमको यहाँ पर यही समझना है कि इन्हों ने ये जो कारक जो बताएं है डिफरेंट डिफरेंट जो कारक बताएं है क्यों ऐसा विद्रो हुआ होगा ये तो विद्रो राजे माराजे क्यों लड़ रहे हैं इसमें नवापस इसमें क्यों इं यह कहीं न कहीं ब्रिटिश के खिलाफ सारे लोगों का एक ही मैंने बताया ना जब आप आपने जब ब्रिटिश कंपनी ने जब प्रसार करना शुरू किया तो प्रसार पूरे भारत पर एक साथ नहीं हो रहा अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग नीतियों को लागू करक एक repetition जो मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल रही थी तो राष्टवादियों ने बड़ी संख्या में सिपाहियों की भागेदारी को जो है वो यहाँ पर accept किया है लेकिन अगर हम इसमें जो माक्स्वादी विचारधारा वाले जो इतिहासकार हैं उनके विचारों को देखें तो थोड़ा सा हम को यहाँ पर अंतर जो है वो देखने को मिल जाएगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग इन्होंने इसको किस तरीके से देखा है किस तरीके से बताया है वे कहते हैं कि यह ایک प्रकार का व्यापक किसान अंदोलन हैं तो देखें माक्स्वादी जो है इसे किसान अंदोलन के रूप में लेकर व्यापक किसान अंदोल ने इसी प्रकार से पीसी जोशी जी जो है वो बोल रहे हैं 1857 जो है उन्होंने इस बात से इंकार किया है पूरी तरीके से कि ये सामंतों की ही केवल लड़ाई है मतलब अगर हम पीसी जोशी जी का नाम लें जैसा कि मैंने आपको यहां पर बताया ये ये सामंत, नवाब, राजे, महराजे इनकी लड़ाई से इन्होंने इंकार किया है किस बात से इंकार है कि केवल ये सामंतों की लड़ाई है ये सामंतों की लड़ाई नहीं है लड़ाई से इनका मानना है कि दूसरे तत्व भी इसमें शामिल थे जिसमें किसानों को भी इन विपिन चंद्रा जी को जरूर पढ़ते होंगे विपिन चंद्रा जी ने इस विचार को इस पर रूप से कहा है वास्तवीक रूप में सैनिक वर्दी में किसान ही है जो अब यहाँ पर लड़ते हुए हमको दिखाई दे रहे थे जो प्रतनी दित्व के तौर पर हमको देखन वास्तों में ये वास्तों में ये सैनिक रूप में सैनिक या भेश में या रूप में किसान है जो अब तक जो अब तक अपनी मिटी से जुड़े रहे कुछ ऐसा स्टेटमेंट है एग्जेक्ली मुझे नहीं आदा रहे अपनी मिटी से जुड़े रहे मैं आपको बताओं विपेंच चंद्रा जी की जो बुक है वो मैंने कवर करी है पूरी की पूरी MCQs के माध्यम चोरों समय भी हमने इन विचारों के उपर डिसकेशन किया था ठीके आरसी मजूमदार जो पीछे हैं यहां पर आरसी मजूमदार का मैंने नाम लिखा था इन्होंने भी सामंत का जो है कह सकते हैं कि सामंतों का विद्रो हुआ होगा ऐसा करने से ने मना किया है यहां आरसी मजूमदार जी का हम वीर सावरकर जी के एक स्टेटमेंट से एक कंपेरिजन करते हैं वीर सावरकर जी ने क्या खा वीर सावरकर या फिर आप इन्हें विनायक दामोदर सावरकर भी कह सकते हैं विनायक दामोदर सावरकर इन्हों ने इसे प्रथम भारती स्वत्तंत्रता संग्राम कहा है लेकिन इसका विरोध किया है आर्सी मजूंगदार जी ने और पड़े कह सकते हैं कि कटाक्ष करते हुए ये विरोध किया है वे कहते हैं कि भाई देखिए ऐसी बात है कि ना तो ये प्रथम है उनका मानना है कि इस तरीके के विद्रो अठारस उस्तावन से पहले भी हो चुके थे जो की आदिवासी जंजाती विद्रो के रूप में थे तमाम जगहों पर बह की जगहों के जो राजया तो नला की तरफ से लड़ा रहे थे तंद आम सारे ईसे राजपूर सा सक थे तमाम सैसे गायक्वाड और ये सब लोग ते जो राज्याओं की तर राजरी नमपने लिए लड़ा रहाए कोई अपने फ इरम के पीष्य। पुराना राज को वापस वो कोई अपने जमीदारी के लिए रहा है को यह भारत की आजादी के लिए राज्य नहीं था अपनी अपनी जो दिमांड थी उसको पूरा कराने के लिए उसको वापस पाने के लिए लड़े गए यह विकल्प हमको देखने को मिलते तो आर्सी जफर जीनत महल यह लोग जो है मजूमदार जी ने कहा है कि यह लोग तो अंग्रेजी प्रशास्कों से खुदी मिल रहे थे उनसे बातचीत करके जो है किसी साजे हल पर पहुंचना चाते थे तो मेरी ख्याल से आपको यह जो यहाँ पर पूरा का पूरा जो अठारो सो सता उनको हम एक तरीके से नहीं लिख सकते तो इस पर व्यापक आप पूरी मतलब जो चर्चा कर सकते थे वो की है मैंने आपके समक्ष और उमीद करते हैं कि आप इस चीज को अच्छे तरीके समझ पाए होगे अब हम लगबग आधे इतियास पर पहुँच चुके हैं और उसके बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा यह ज़रूर देखना चाहेंगे कि किस तरीके से सोशल रिफॉर्मस जो है वो आये थे 1857 के पहले के रिफॉर्मस किस प्रकार से थे 1857 के बाद के रिफॉर्मस किस प्रकार से हुए इन सब चीजों करने के बाद हम फिर से जो है इस इतियास को कंटीनिव आगे करेंगे तो चलिए शुरुआत करते हैं अब आगे अब इसके बाद अगर हम देखें तो कुछ सामा और सांस्कृतिक जागरन जो है वो इंपोर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इसके दो फेजेज हमको देखने को मिलेंगे एक फेज तो हमको देखने को बिलेगा 1857 से पहले जूझ यह उपर हमारा discussion रहेगा जिसमें पहला नाम आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे पहला नाम यहाँ पर राजा राम मोहन राय जी का है ठीक है और मैं आपको बता दूँ कि राजा राम मोहन राय के लिए अलग से भी मैंने चर्चा की है मुद्दे की बात प्रोग्राम में उनको हमने डिटे कहा जाता है बहुत सारे इस तरीके के कह सकते हैं कि ना मियों के टाइटल स्क्रीकमां कि रूप में इने आधनिक भारत का पुनर्यवार्ण का पिता कहा लिजी एक संपन परिवार में जन्म लिये थे पावजूद उसके भी इन्होंने समाज में उस समय जो संपन वर्ग था ना वो एक तरीके से dictatorship जो कह सकते हैं वो ruling power जो थी उसके पास आ गई थी जो कि बिटिशास का भी उनको साथ मिलता था और हम बड़े दरजे के हैं हम ब्रामण हैं हम उच्चवर्ग से हैं ये तमाम प्रकार के एहम की बातें जो हैं इनके समाज में रहती थी ठीक है इस्त्रियों क हे द्रिश्टी से देखा जाता था उनके पढ़ने लिखने की विवस्था नहीं थी रूड़िबादिता अपनी चरम सीमा पर पर थी तो जो 19th century है उन्नीसवी शदी के अगर हम बात करते हैं जो उन्नीसवी शदी का प्रारंब हो रहा है उसकी अगर हम बात करें तो उसमें तमाम प्रकार से changes हमको देखने को मिले थे बहुत सारे कह सकते हैं कि जबर्जस तरीके से बौधिक और सांस्कृतिक विकास जो हमको देखने को मिलता है जिस पर पश्यमी या आधुनिक पाश्चात्य जो संस्कृत है उसका प्रभाव भी देखने को मिलता है तो एक तो यह बौधिक जो कह सकते हैं विकास का काल है यह बौधिक चिंतन हमको यहां पर बहुत जादा देखने को मिलते हैं संस्कृतिक विकास का काल है यह आपको यहां पर देखने को मिलेगा और इस सब क्याधार पर हम इसको पुनर जागरण का काल कह सकते हैं पुनर जागरण का भी काल कहलाता है उनर-जाग्रन इसले कहलाता है क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम पहली बार इन सब चीजों के बारे में जानने वाले थे बीच में हम खो बैठे थे अपनी सब्दा अपनी संस्कृति को भूल गए थे कि उनकी तरफ यह जो है वो शुरू कर देते हैं लेकिन साथ ही साथ यहां पर उन्होंने इन सारी चीजों को इन सारी चीजों में जो वेस्टन यानि की पश्चात्य जो संस्कृतियां हैं उसका मिला विया उसको मिलाना भी एकसेट किया ठीक है उन्होंने फिर से एक तरीके से कह सकते हैं इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए फिर से भार्थी संस्कृत में प्रान फून करे के जान फून करे किंगे इनसाप में जो सबसे पहला नाम को मल्टी कह सकते हैं कि रोल में काम करते हुए देख सकते हैं एक साथ वह बहुत सारी चीजों में सुधार ले करके आना चाहते हैं चाहे हो राजनेतिक शेत्र हो धार्मिक शेत्र हो चाहे हो महिला सुधार का छेत्र हो मतलब किसी भी तरीके से जहां कहीं पर भी वह एक आवा सफीज के साथ मिक्स करके देखना चाहते हैं मिक्स करके ले करके सामने चलना चाहते हैं ठीक है अपनी संस्कृति को मानते हैं कि पाशात्र संस्कृति से ही उसका पुनरत्थान हो सकेगा ऐसे चीज़ों मना जाते हैं उनको सबसे बड़ा जो कस्ट है न वो इस चीज़ से भा लोगों का यह उसको दूर करना चाहते हैं अब इन सब चीजों को दूर करने के लिए उसे महसूस करना बहुत जरूरी है तकरीबन एक दर्जन से अधिक उन्होंने भाषा इसी उद्देश से सीखी जैसे कि आप देख सकते हैं इन्होंने संस्कृत को फार्सी को अर्बी को अ हिंदू साहित्य की अगर हम बात करते हैं जैस संस्कृती को समझने का प्रयास करते हैं तो संस्कृत भाषा कि उन्होंने बनारस से सीखी अच्छा इनके पिता जो है वो अमीर थे तो पढ़ने के लिए शुरुवात में हर जगह उपर भेशते तो उन्होंने सीख रहे हैं जानी पड़ी कठीनाई उनको नहीं उठानी पड़ी कठनाई जो ठानी पड़ी है आप सुछित तालाब से कीचड को हटाना और इसमें शुद्द पानी भरना जैसा काम है आसान नहीं है अ बहुत ज़्यादा कठिन काम है भले या तालाब की मचली हैं तो भी तो हिंदू साहित्य संस्कृति और मतलब इस सब चीजों को उन्होंने बनारत से क्या सकते हैं अच्छी तरीके से पढ़र लिख रहे हैं तभी जो है रिफॉर्म्स भी वो कर पा रहे हैं अच्छी तरीके से तमाम सारी जो कह सकते हैं उनके विचार हैं जो हम यहां पर प्रकट करना चाहेंगे थोड़ा बहुत आपके समक्ष में जैसे अठारसो नौ में उन्होंने एक किताब है गिफ्ट टु मोनोथेसिस्ट का मतलब है एकेश्वर वादियों का उपहार तो एकेश्वर वादियों का उपहार अब आप यहां पर यह समझने का प्रयास कीजिए जब हम राजा राम मोहन राय की बात कर रहे हैं राजा राम मोहन राय जब हम इनकी बात कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि ये पास्चात्य जो संस्कृति है उसको अपनाने के लिए आतुर है और इसका अर्थ ये कताई नहीं है कि वो जो भारती संस्कृति है भारती जो संस्कृति है उसको वो एक्सेप्ट नहीं करना चाते है या फिर उसको बताते हैं कि गलत है यह कहते हैं कि भारती संस्कृति में और उसरोडिवाधिता को हम मिटा सकते हैं पाशौतर संस्कृति के एक तरीके से यह डिटर्जेंट का काम कर रही है मिलेगा तो जो गंदगी है वो हट जाएगी यह वो बताना चारा और इसलिए वोस्पक्ष में हैं कि यह जो वेस्टर जो कहा सकते हैं कि जो चीजें हैं वह आमरे संस्कृति में वाल्व हो UP स्थ खूले दिल से उनके दरवाजे खूले हूए है पाश्यात्र संस्कृति को एक्सेप्ट करना इसका ये कता है अर्थ नहीं है कि वो भारती संसकृति की निंदा कर रहे हैं बलकि इसी को सुधार नहीं करके निया नहीं ला रहे हैं सुधार रहे हैं तो इस लिए उनको आजड़ी भारत का पर्थम नेता के रूप में जाना जा रहा है तो इसमें उन्होंने जैसे की भारत में पहुदेव वाद जो है बहुँ जादा बढ़ गया था और इसी लिए वो एकेश्वर वादियों का उपहार नाम के किताब लाते हैं इसमें उन्होंने जो देवी देवता हैं उसके उपर विश्वास के विरुद्ध एकेश्वर और इन सब तरकों के पीछे उन्होंने वैदिक सिध्धान दिए ऐसा नहीं है आपने वेदों में भी इस तरीके की चीज़ें उपनिशद हैं इन सब चीज़ों में आपको वही देखने को मिलता है लिए मिलता है की नी मिलता है सिंपल सी बात है मिलता है बहुत सारा बहुत कई जगहों पर मिलता है तो इस इन सब चीज़ों को वह लेकर के सामने आ रहे हैं इतना ही नहीं 1814 में पहली बात तो इदर उधर से पढ़ाई करने के बाद में जब वो कलकत्ता वापस आए तो उन्होंने एक मंडली जो है मलब शुरुआत करी जिसमें तमाम सारे युवा समू है युवा समू एक उन्होंने बनाया युवा लोगों के समू जिसमें आकर के लोग discussion कर रहे हैं यही युवा समू आगे चल करके आत्मी सभा के नाम से जाना गया ठीक है इसी को आगे चल करके आत्मी सभा के नाम से जाना गया और इसमें जो है एक एश्वरवाद की उपर discussion हो रहा है रूड़िवादी जो सिध्धान्त हैं उनको दूर करने के जो प्रयास है उनके उपर आपस में डिस्केशन हो रहा है बहुत सारी चीजें इस तरीके के रिफॉर्म प्रिफॉर्म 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 प्रिफ एक आपका है कठोप निश्ड इन सारे उपनिशदों का उन्होंने क्या किया इन्होंने ये जू बांगला भाषा है इसमें अनुवाद किया, क्योंकि आप इसको समझिए, यह संस्क्रत में है, बंगाल के लोग उसको समझ नहीं पा रहे हैं, बंगाल में रुड़िवात्ता बहुत ज़ादा हो चुकी थी, उसको रिफॉर्म करने के लिए उन्होंने इसका कन्वर्जन जो है, वो संस्क्रत से बंगला भाशा में कराया है, लोगों को समझाने का प्रयास किया है, एक केश्वरवाद और उसके दार्षनिक सिध्धानतों को लोगों को समझाने का प्रयास किया है, बहुत अच्छी तरीके से, 1820 में उन्होंने Precepts of Jesus नाम की एक बुक लिखी है, इसकी उपर भी हम थोनी से चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि जब हम बात कर रहे हैं कि क्या उन्होंने सारी बुराईयां भारतिय समाज और भारतिय वेदों प्रिश्दों और हिंदू संस्कृति में ही देखी हैं तो ऐसा न नहीं, इन्हें कट्टर कहेंगे या फिर यूं कहेंगे कि अंग्रेजों के चमचे हैं और जो ब्रिटिश की जो चीज़ें उसको लाकर के हम लोगों को समझाना चाह रहे हैं तो ऐसी चीज़ें और यह भी मैं बता दूँ कि यह सब कारण भी कई ऐसे हुए जो आगे चलकर हैं यह सुधार का काप नहीं है वास्विक रूप में यह भटक गए हैं ऐसा लोगों ने कहना शुरू किया आप सुचिए पैराल 1820 में प्रिसेप्स ऑफ जीजस में उन्होंने लिखा कि न्यू टेस्टेमेंट जो समुदाय है उसमें जो दार्षनिक जो चिंतन हैं जो उस गई उन्होंने का चमतकार और जो धोंग इसमें लिखे हो गए उन चमतकार और धोंग को इस न्यू टेस्टामेंट से अलग अगर आप कर देते हैं और उसमें नैतिक और दाश्निक संदेशों के पर अगर आप फोकस करते हैं तो इसाई धर्म भी काफी पवित्र हो जाता ह अब एक तरीके से इसाई धर्म में उन्होंने कमी निकाल दी और जब इसाई धर्म में कमी निकाल दी तो वो लोग इनके पीछे पढ़ गए इसी तरीके से उन्होंने कुछ कमिया जो हैं वो इसलाम में निकाली तो मुस्लिम लोग इनके पीछे पढ़ गए तो ऐसे समाज म के नाम से जाना गया और उस ब्रह्म समाज में भी एक्टिव नहीं हो पाए राजा राम रोह मोहन राय के बाद उसके बाद देवर नाथ टैगोर जब आएंगे तब उसको फिर से जो है शुरू किया जाएगा तो 1518 में ब्रह्म समाज की स्थापना करी उन्हों और इसका भी मूल उद्यश क्या है एकेशवर वादी चिंतन एकेशवर वादी चिंतन वह भी तरक के आधार तरक शील्ता तरक शील्ता इसमें जो है कि आधार पर आपको यह केश्वर ओधी चिंतन करना है इसके लाबाव वेद और उपनिशद जो हैं उपनिशद इनकी आधार पर आपको चिंतन करना यह इनको शुद्ध मानते व्यों को एकसेप्ट कर रहे हैं आपका आ कहां कहसे कि वह हिंदु धर्म का विरोध कर रहे हैं जब उसके माध्यम से जिस तरीके की गलतियां आप लेकर के आएंगे तो उसे तो सुधार वह करेंगे किसी भी बुद्ध जीवी का यह कार्य है यह कि उस समय के लोग शायद इस चीज़ को नहीं समझ रहें पूर्थी पूजा का उन्होंने पुर्जोर विरोध किया है और इस समाज ने इस प्रम समाज ने पूर्थी पूजा के खिलाब भी बहुत सारे काप किये पूर्थी पूजा क्योंकि एकेश्वर वादी है जब आप एकेश्वर वादी हो जाते हैं तो मूर्थी पूजा तो 1818 में उन्होंने सतीप्रथा का विरोथ किया अब नारी दश है उसको ले कर possessions कि चिंतित रहते हैं सतीप्रथा हो सिख्षार के बारे में हो उनके समाज में सिठान के बारे में हों किसी भिधर्मकाॉ हिंदो मुस्लिम सभी 1818 में उन्होंने शास्त्रों का सहारा लिया है और शास्त्रों का सहारा लेते हुए सती प्रथा में पूछा है कि भाई कहां शास्त्रों में सती प्रथा के बारे में लिखा गया है अब क्यों इस चीज़ को कर रहे है चमसान जा जा करके जो सती हो रही है महिलाओं के समर्थकों की तैयार करना ये सब काम उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से किया है 1929 में इनके प्रयासों से अगर देखा जाए तो सतीपृथा भी समाप्त हो गई 1729 में सतीपृथा को समाप्त भी कर दिया गया महिलाओं के काफी कह सकते हैं कि कट्टर समर्थकों में से एक है इस तरीके कुछ महिलाओं के सुधार वाले कारे भी इनों ने किये हैं और डेविड हेर नाम के एक व्यक्ति है जिनकी उन्होंने सहायता करी है कलकत्ता में ये घड़ी साज हुआ करते थे लेकिन ये हिंदू कॉलेज की स्थापना करना चाते थे तो 1817 में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की जो है वो स्थापना भी डेविड हेयर ने करी है और इनों ने इनको बताया मतलब राजा रामोहन राय ने डेविड हेयर के जो यांत्र की और वॉल्टियर के दर्शन की जो पढ़ाई की जिसको वो लाना चाते थे जिसको रूडिवादी लोग अनेकसेप्ट करना चाते थे उसको यहाँ पर लागू करने में उन्होंने साहता भी दिये 1825 में उन्होंने विदान्त कॉलेज की स्थापना करी बांगला व्याकरण की माध्यम से बांगला व्याकरण की रचना करके जो वेद उपनिशद हैं उसको ठीक तरीके से लोग पढ़ सकतान सके सीख सकें समझ सकें इन सब चीज़ों के लिए उन्होंने यह सारे जो है वो काम की आठारो सो पच्चेस में वेदान्त कॉलेज को भी इस्टैब्लिश किया था तो यह तमाम सारे हेनरी विवियन डिरोजियो इनका जो यंग बंगाल आंदोलन है यंग बंगाल आंदोलन यह बहुत जादा फेमस है यंग बंगाल आंदोलन जो है यह काफी जादा प्रसिद्ध है अब इसकी प्रसिद्धी के कई सारे कारण हो सकते हैं उनके उपर भी अगर हम चर रहाए तो 19 सदी के अगर हम बात करें तो 19 सेंचुरी में फर्स थर्ड से लेकर के फोर सेंचुरी के लास के जो तो तीन साले हैं और जो फोर्थ डेकर जेक तीसरा चौथ डेकेड तीसरे दशक के अंतियम वर्ष और Тоq Das district जो शुरुवाती वर्ष उसमें बंगाल में कुछ परिवर्थन कारी प्रिकृती जो है वो पैदा होते होते वे ये राजाराम मोहन राय के कार्यों का एक तरीके से असर है जो यहाँ पर हमको देखने को बिल रहा है लिकिन ये जो सुधारवादी लोग है ये राजाराम मोहन राय से भी उनकी अपेक्षा में भी उनसे भी अधिक आधनिक है उनसे भी अधिक आधनिक हैं मतलब राजा राम मोहन राय से भी राजा राम मोहन राय जो हैं उनसे भी अधिक कह सकते हैं यंग है या फिर आधनिक हैं और इसी वज़े से इसी वज़े से एक term यहाँ पर क्वाइंड होता है या एक शब्द जो है वो सर्जित हो रहा है जो की यंग बंगाल कहरा है यंग बंगाल अब बात यह है कि इन यंग बंगाल के अंदर आने वाले जो परिवर्तन है यह इसका प्रेरक कौन है इसका नेता कौन है तो इसका नेता जो है वो एक एंगलो इंडियन है और यह एंगलो इंड और मजे की बात यह है कि यह काफी युवा विक्ति है थारती नहीं है लेकिन एंग्लो इंडियन है 1809 में इसका जन्व हुआ है और 1826 से लेकर के 1831 तक यह हिंदू कॉलेज इस्टैब्लिश हुआ था उसका यह सिख्षक रहा 1836 तक हिंदू कॉलेज का हिंदू कॉलेज का सिख्षक थे अब आप सोचे कितना युवा है ऐसी कर्णती से प्रे रिध थे इनके विशार क्रांति कारी है प्रभावशाली सिक्षक है है यह एक तो हैंड़ी डे रोजीयन थे, इनके जो अनियाई हैं, इनके जो अनियाई हैं, ये कहलाते थे, इनके जो अनियाई थे, ये कहलाते थे, डेरोजियन, ये डेरोजियन कहलाते थे, और इनी डेरोजियन को ही यंग बंगाली कहा जाता था, यंग बंगाली, और इनी के द्वारा जो कारे किये गए, वो एक आंदोलन कारीकार थे क्रंति कारीकार थे उस पूरे एवेंट को हम लोग क्या बोलते हैं यंग बंगाल आंदोलन बोलते हैं कि आधुनिक भारत का पहला राष्टवादी कवी जो था कोई तो वो यही था कविता के माध्यम से काफी दारा प्रेणा इनकी जो है देखने को मिल प्रथम राष्टवादी कवी माना जाता है यह चीज भी हमको यहां पर ठ्यान रखने हैं आधुनिक भारत के प्रथम राष्टवादी कवी के रूप में भी इनको जना जाता है तो फाइनली कह सकते हैं कि फिर जब इस तरीके की चीज़ें होन लेगी तो बंगाल में कॉलेज के लोगों ने 1831 में इन्हें जो है वो निकाल दिया था और लगबग 22 वर्ष की आयो में जो है इनकी मृत्य हो गई थी एक चीज मैं यहाँ पर लिखना चाहता हूँ 36 नहीं यहाँ पर 31 है 1831 ठीक है 1826 से लिकर करके 1831 क्योंकि 1831 में तो इनकी टेथ होगी 1831 में हैज जा इनको हो गया था तो हैजे के कारण इनकी मृत्य हो गई थी और इसी साल इनको जो है स्कूल से भी निकाल दिया गया छोटी उम्र में इतना बड़ा प्रभावम को देखने को मिलता है पर इतने ही रिफॉर्मस नहीं थे यह वो समय था जिसमें जैसे मैंने अभी आपको राजा रामुहन राय के बारें बताया इसी तरीके से एक भहुत ही महान नाम आपको देखने को मिलेगा इश्वर चंद ठाकुर यह सब भी उसी समय के सोशल रिफॉर्मस हैं सामाजिक सुधार करता है आपने ब्रह्म समाज का नाम सुना आभी थोड़ी दिर पहले मैंने ब्रह्म समाज के बारें बताया ठीक 1828 में बना तो 1828 में ब्रह्म समाज जो बना है वो शितिल पढ़ गया था राजा राम वो फिर से किया है देवेना टैगोर जी ने यह रविना टैगोर जी के पिता है इन्होंने इसे पुनर जीवित किया है 1843 में 1843 में ब्रह्म समाज को क्या किया इन्होंने ब्रह्म समाज को ब्रह्म समाज को पुनर जीवित किया है पुनर जीवित यह चीज भी आपको यहां ये रूप में ये नोंने 1839 में 1849 में एक सभा ऐस्टाब्रिश की थी 1839 में जिसका नाम था तत्व बोधिनी तत्व बोधिनी सभा के द्वार एक पत्रिका निकाली गई थी जिसका नाम था तत्व बोधिनी पत्रिका तो तत्व बोधिनी पत्रिका या तत्व बोधिनी सभा जो है वो इनके तरह establish करी गई थी लेकर क्या थी पांगला भाशा में ये पत्रिका जो है लॉंच करी गई थी जिसकी वज़े से लोग जो है सुधार वगयरा करना ये हमको यहाँ पर देखने को मिलता है इन सब मामलों में देवेना ठाकुर का बड़ा योगतान है और दूसरे रिफॉर्मस जो है अपने वो कौन है वो इश्वर चंद विद्यासागर है इनकी बात भी कर लेता हूँ थोड़ी सी इश्वर चंद विद्यासागर इनका नाम जो है अगर हम कहें राजरा मोहन राय से कम है तो बिल्कुल नहीं है लेकिन एक बिसीक अंतर है वो संपन्न परिवार में पैदा हुए थे और इश्वा चंद विद्या सागर जो है वो 1820 में एक गरीब परिवार में जन्म लिए थी बस इतना अंतर है बाकी जिस तरीके से तमाम प्रकार की प्रतिभा के धनी ये हैं वो थे उसी प्रकार से ये भी है अलाकि 1851 में 1851 में इन्होंने संस्कृत कॉलेज में संस्कृत कॉलेज में संस्कृत की पढ़ाई इन्होंने करी हुई है संस्कृत कॉलेज में प्रोफेसर भी बन गए हैं और तमाम प्रकार से संस्कृत जो है वो लोगों को पढ़ा रहे हैं वहां के प्रिंसिपल है साथी साथ जो western जो education है और जो culture है उससे ये प्रेरित भी है पाश्यात्य जो संस्कृती है उससे भी काफी आदा प्रेरित है पर्टिकुलर इनके सभाव की बात करें तो बहुती सीधे सज्जन धोती कुर्टा पहनने वाले समाने से वस्तर धान करने वाले यह कोई ठाट संस्कृत को दूसरे लोग एक्सेप्ट करें लेकिन बंगाल में संस्कृत उतनी तरी तेजी से फैल नहीं पा रही थी अब दिखिए राजाराम मोहन राय ने संस्कृत के वेद पाठाधी को बंगाल तक पहुंचाने के लिए क्या टेक्निक क्या उन्होंने वेदों को राजार संसक्रत संसक्रत बंगाली वर्नमाला इने संस्क्रत को समझने के लिए अ producer को समझने के लिए बंगाली जो वनमाला है इसका विकास इनों ने किया कि आप बंगाली भाषा में संस्कुत को समझें और उसको पढ़िए रिफॉर्म 1855 में विद्वा-पुनर्विवाह के लिए उन्हें आवाज उठाई और जब उन्हें आवाज उठाई तो बहुत सारे प्रांत बंगाल नाकपूर मदरास पंबई ऐसे तमाम सारे प्रांत थे जहां पर विद्वा-पुनर्विवाह के लिए आवाज उठी इन्होंने विद्वा-पुनर्विवाह की बात हो नारी सिक्षा की बात हो इक है बाल विवाह बाल विवाह को रोकने की बात हो इक तती प्रथा को रोकने की बात हो कुछ भी ऐसी चीज़े तो उनको उन्हें ने इस्टैब्लिश किया है गराल अगर हम बात करें तो 1855 में विद्वा-पुनर्विवाह के लिए उन्होंने जोरदार तरीके की आवाज उठाई और इसके बाद मैं आपको बताओं ये 18179 पहले की बात है साथ दिसंबर सन 1856 को पहला विद्वा-पुनर्विवाह हुआ और सब बड़े खुश थे मतला पहली बार ऐसी चीज़े होने जा रही ती या हुई थी उसके बाद भहुत सारे विद्वा-पुनर्विवाह हुए विद्वा-पुनर्वाह के लिए जो उन्होंने कारे किया साथ उसका असर किस प्रकार से देखने को बिला 18 कि बादो पाद्विवा 155 के बीच में तकरीबन 25 बुद्वा-पुनर्विवा Calvin समय उन्होंने बाल विवा को रोखने के लिए भी आवाज उठाई थी 1850 में पाल विवा के खिलाफ जो है आवाज उन्होंने उठाने शुरू करी पालिकाओं की सिक्षा के लिए नारी सिक्षा के अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने इसके लिए भी बहुत सारे काम किये हैं लगभग मतलब यह क्योंकि निरिक्षा के पद पर थे तो उसकी हैसे स से इन्होंने तमाम सारे विद्ध्यालियों के स्थापने करी थी 35 बाली का विद्ध्यालियों के स्थापने की ए तकरीवन तो सकता है कुछ कम जाधा भी हो तो तकरीवन 35 बाली का विद्ध्यालियों की स्थापना तो नहीं तब ही कर दिया रक्षक के तोर पर इग्जामिन के लिए स्कूल बनवाएं यह एक स्कूल जो है उन्होंने पूरी तरीके से अपने पैसे से स्टैब्लिश जो है वो करवाया था 1849 में 1849 तो आप देख सकते हैं कि नारी स्कूल सिखशा के लिए समाजसुदहर का कारे जो है अठी तरीकिस कि यह लेगा काफी बड़ा रोल पिस और और यही नहीं समाज सुधार को में बहुत सारे नाम ऑर आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे आ समाज अभ्यासुदեंगे फ़िया तमाम सारे छोटे छोटे सुधारक हैं जिनके नाम हम यहाँ पर आपके समख शिल्ठना चाहेंगे, जैसे, सबसे पहले अगर हम बात करेंगे, तो बंबाई में बाल शास्त्री जविरकर है, बाल शास्त्री जविरकर पहले ऐसे व्यक्ति है जिन्होंने ब्राम्भन बाद जो है उसका विरोद किया है ठीके पाल शास्त्री जावीरकर ये नाम हम को यहां पर ध्यान रखना है पाल शास्त्री जावेरकर पंबई इन्होंने मुख्यरूप से जो ब्रामध बाद था नहों से कक्तर ब्राह्मंद वाथ है उसका इन्हों क्या किया है विरोध किया इसकी साहित्तिक साथ्रिकान साब्ताहिकी के निकाली डर्पन और दरपण जो सापताहिक पत्रिका थी उसमें मतलब नाम के अनुरूप देखो अपने समाज को समझो सीखो क्या कर रहे हैं और क्या होना चाहिए क्या उसमें के जो भी मतलब कहते न उच्च वर्ग जो था वो अपने आपको बहुत मतलब एक तरीके से अन्य वर्गों का है तुम्हारे इन सब चीजों का विरोध इसमें जहें देखने को मिलता है कि इसके अलावां 1849 में महरास्ट में और नाम को और उनकी जो पत्नी थी उन्होंने उने में उने में पाली का विद्याले जो है फोले बाली का विद्याले तो यह भी नारी दशा में सुधार का एक तरीके से कह सकते हैं कि एक रूप है 1850 में विष्णु शास्त्री पंडित हैं उन्होंने विद्वा पुनर्विवाह के लिए काम किया विष्णु शास्त्री पंडित विष्णु शास्त्री पंडित 1850 में इन्होंने कह सकते हैं कि एक विद्वा पुनर्विवाह के लिए एक नहीं के समाज की स्थापने के विद्वा पुनर्विवाह समाज इन्होंने इस्टाब्लिश किया है रिफॉर्म्स के तौर पर यह हम देख सकते हैं महारास्ट में एक नाम आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सुनने को मिलता है हरी गोपाल देश्मुख ये लोग हितवादी के नाम से जाने जाते है इसके अलामा दादा भाई नरोजी पार्सी धर्म सुधार संगठन के संस्थापक के तौर पर देखे जाते है तो ऐसे तमाम सारे सोशल रिफॉर्मस थे जो आपको सामाजिक और सांस्कृतिक पुनर जागरण के तौर यहाँ पर देखने को मिलते हैं जो हमने ये सब देखे यहाँ पर नई तरीके की नीतियों हमको वहाँ पर समझने को मिलती है आपको यह रिफॉर्मस का जो समय है वो भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा स्पस्ट हुआ हुआ अब हम चलेंगे इसके आगे आगे अगर हम अगर हम दूसरे सुधारों की अगर हम बात करते हैं जैसे कि मैंने आपको यहां पर बताया कि सामाजिक और सांस्कृतिक जागरण जो है आपको जो देखने को मिल रहा है यह 1858 से पहले का है अगर हम यहीं प पॉइंट हमको वहां पर भी देखने को मिलेंगे रास्टवादी जो भावनाई है वो विक्सित यहां पर हो रही ही सबसे पहली बात तो यह है क्योंकि 1858 की जो क्रांती हुई ना भलही पूरे भारत को अपने चपेट में नहीं ले सकी उसके जो भी परिणाम थे में डिसक करें अगर हम 1858 के जो परिणाम है वो क्या है अब आप सुचेंगे कि सर उन परिणामों के यहां डिसकेशन करने से क्या फाइदा है अलाकि वहां भी करना चाहिए था छूट गया एक तो बात यह है दूसरी बात यहां पर भी डिसकेशन करना इसलिए थोड़ा सा जरूरी ह कि क्यों यह सुधार हमको देखने को मिल रहे हैं वो इन परिणामों की वज़ा है 1858 के परिणाम से एक तो यह समझ में आ गया कि जो ब्रिटिश हैं इनके खिलाफ आवाज उठाई जा सकती आवाज उठाई जा सकती एक बात यह सोचने को मिल गई दूसरा पॉइंट जो हम हिंदू मुस्लिम जो एकता है उसको भी आप अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं अगर इस्तेमाल करेंगे तो ब्रिटिश को नुकसान कर सकेंगे या हम उनके खिलाफ वाज उठाई ब्रिटिश आविजित नहीं है यह हमको समझ में आ गया और निश्चित तोर पर अब कई सारे जो राज्यत है उन्होंने एकजुट होकर के कारे करने की प्रोर्ति जो है वो सीख ली थी जिससे प्रारमभिक जो रास्ट्रवाद है वो उदित होना शुरू हुआ उदित होना शुरू हुआ और इस चीज को कोई परिभाशित करता समझाता लोगों को सिखाता तो वो लोगों को समझ में आता यह भावना वहां विक्सित हो गई और इसी से ही 1858 के बाद के रिफॉर्म जो है वो सामने आता इसी लिए मैंने कहा 1858 के बाद का जो रिफॉर्म ह यह पहली तौर पर अगर हम देखें तो यह वास्तिक रोप से राष्टवादी भावनाओं के विकास का समय है राष्टवादी भावनाओं की विकास का समय है यह एक ऐसा समय आ चुका था जहां पर राष्टवादी जो भावनाओं है वो विक्सित हो रही थी नई आर्थि शक्तियां आर्थिक शक्तियां यह इसको समझने की कह सकते हैं कि नया दौर था यह नया दौर इस नया दौर में आर्थिक विकास चाहिए था लोगों को आर्थिक विकास चाहिए था और वो पॉलसी जो ब्रिटिश की ती वो काम नहीं आएंगी या अगर आये भी तो उसमें कुछ सुधार होना चाहिए शिक्षा का प्रसार यहां पर होना शुरू हुआ शिक्षा का प्रसार है वो यहां पर बढ़ गया च्छो की 1858 के पहले के जो उनर जागरन के जो लोग थे उन्होंने सिखाया था आधुनिक जो पश्यमी सभ्यता है, उसकी संस्कृति को भारती संस्कृति के साथ मिल करके आगे चलाना चाहिए, यानि कि आधुनिक पाश्चात्ति संस्कृति और जो भारती संस्कृति है, उसको मिल करके काम करना पड़ेगा, ये बात यहाँ पर लोगों को समझ में आप आने लगी थी, ये चीजें जो हैं वो धिरी-धिरे करके स्पस्ट हो रही थी, क्योंकि उन्हें लगना लगा था कि इसकी जुरुरत है, और भारती समाज में ब्र ये इन्ही विदेशी नीतियों के कारण से, इन्ही विचारधार के लोगों के कारण से, लोगों के अंदर इन सब चीजों के विरोध में भी चेतना जो है वो जगने लगी थी, लोग इसका पालन्द करने लगे थी, केशवचंसेन कहते हैं, यह समाज सुधारक P pense자를 क 뽑алоके सम का थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा रिश्चीत रूप से यहां पर आरे समाज ब्रह्म समाज जो है वो केश्व चंसेन ले करके चलेंगे जबकि हमने इसको 1857 की क्रांती से पहले राजा रामुहन राय के दर होते हुए देखा था लेकिन उसमें केश्व चंसेन जी का रोल हमको इंपोर्टेंट्ली समझ में लगता है इसी तरीके से राम कृष्ण राम कृष्ण परमहन्स और उनके शिस्य विवेकानन इनके जो सुधारवादी विचार है उनका प्रभाव हमको यहां पर देखने को मि इनकी जो सुधारवादी विचार है वो हमको देखने को मिलेंगे आरे समाज के माध्यम से इसके अलावां 1857 की क्रांती के दौरान जो टिशर्स के मन में मुसल्मानों के खिलाफ जो यह विचार गये थे उन विचारों को सही करने का जो काम किया था वो कहीं न कहीं सर सयद एहमद खान ने किया था तो सयद एहमद खान सयद एहमद खान जो है इसमें एक विशेज भूमिकाने बाते हैं और इनका जो अलीगड़ आंदोलन है यह सब जो आस्पेक्ट्स हैं 1858 के बाद के सामाजिक और धार्मिक सुधारों के अंतरगत किने जाएंगे इसी तरीके से सुसाइटी यह तो एक तरीके से रिलीजियस रिफॉर्मर्स के तौर में सामाज जो धार्मिक जो सुधार है धार्मिक सुधार के रूप में आप आया थे इसकी अलामा भी अगर देखा जाए तो पार्सी सुधार है सिख सुधार है स्त्रियों की दर्शा के बारे में बात क इसलिए इन सब चीजों को मैं आपर समझा रहा हूं अब कुछ-कुछ जैसे कि केशवचन सेंज जी उस समय के समाज की दशा का वरणन किस प्रकार से कर रहे हैं विश्वास कर लिया है कि हम तो अपंग है जबकि वो कभी बहुत उच्च हुआ करते थे इसे संपूर्ण विश्व में एक उच्च इस्थान रखने वाला जो रास्ट है वो अपनी जो महांता है उसको खो करके हींता में जीवन जीना शुरू कर दिया है ऐसा कि केशवचन सेंजी कहते है विवेका नंजी ने भी उस समय के समाज की दुरदशा का वरणन करते हुए बोला है कि यह जो समाज है ना मतलब एकदम चितरों की भाती है बटा हुआ टूटा हुआ तितरे बिखरे लोग है आपर महाड मांस के लोग एकदम कृषका है शरीर के लोग जिसमें कोई जोश नहीं है ओजस्व नहीं है तेज नहीं है शरीर में दम नहीं है अस्वस्थ ह यह सारी चीजें उन्होंने करी हैं क्योंकि हमको 1858 की क्रांती में के बाद में सुधार के क्रम्म में हमको समझनी है कि उनके भी इस तरीके के विचार्ज हैं उस सुधार को लेकर के आते हैं इसी क्रम में सबसे पहले हम समझेंगे ब्रह्म समाज के बारे आपको मालू में ब्रह्म समाज की स्थापना ने करी और उसके बाद 1843 में देवर्नाथ जिने उसमें रिफॉर्म रए वो किये थे तो सबसे पहले राजाराम मोहन राए राजा राम मोहन राए उसके बाद अगर आप देखोगे तो देवेंदरनाथ जी ने इसको फिर से कह सकते हैं कि पुनर जीवित किया और अब 1858 के बाद इसे पुनर जीवित करने का काम जो है वो 1806 में केशव चंद्र से इंजीने की वास्तविक रूप में ये जो संस्था है कि धर्मिक समाजिक सुधार को आगे बढ़ा रही है धर्म के आधार पर समाज सुधार को लेकर किया रही है और वैदिक संस्कृति को एक्सेप्ट कर रहे हैं और उसमें जो मलिंता है उसको हटाने का प्रयास कर रहे हैं इसमें जो दूसरे धर्मों के जो अच्छे गुण है उसको लाने का प्रयास कर रहे हैं जो तार्किक द्रिष्टिकोंड है उस तार्किक द्रिष्टिकोंड को के तौर पर लोगों को धर्म को अपनाने की बात करते हैं यहां पर वेदों और उपनिशदों के आधार पर इसमें सुधार समाज में सुधार की बात करी जाती है मानव बुद्धी के वारा जो है वो धर्म को अपनी कसोटी पे कसे जब उसे समझ में आए तो उसे एकसेप्ट करें अंदविश्वास कर्मकांड जाती प्रथा बाल विवाह इस तरीके के जो कारे हैं उसको समाप्त करें और जो अच्छे-च्छे कारे हैं जैसे कि विद्वा समाज के जो है वो उद्देश रहे इनके समयाठ केशव चंसेंजी के समय और मजे की बात तो यह है कि यह इस बात को समझने का प्रयास करते हैं कि यह जो वैदिक ग्रंथ हैं क्या यह अनुलंगनी नहीं है जहां इसी लिए तो मानव बौधिक तार्किक्ता की बात कर या रही है आपने तर्क से आपको तारकिक रूप से लगता है कि इसमें बात गलत है तो आप उसका उलंगन कर सकते हैं किसी भी आरे भाई आतफ इस चीज़ को ऐसे समझें आ हमारी लिए आज का हमारा जो संविधान है वो भी तो हमारी लिए पवित ग्रंथ की डार करते क्या हम संविधान करते हैं अरुक hakk बाते जब समय की अनरूप काड़ नहीं कर रही हैं तो हम उसमें परिवर्तन करते हैं तो सो देट वो होता है किसके मानव बौधिक तारकिक्ता के बल पर ही होता है तो हम अपने वेदों में भी कर सकते हैं अपने धार्मी क्रंथों भी कर सकते हैं ये समझाना चाहते हैं और इसी से ही समाज का ल्यान निकलेगा, इसी से ही जो कुरीतियां हैं उसको हम लोग दूर कर सकेंगे, ये चीज जो है वो ब्रह्म समाज लेकर, इसी तरीके से अगर हम दूसरी संस्था की बात करते हैं, ब्रह्म समाज के साथ साथ, तो महाराष्ट में जो धार्मिक सुधार हुए हैं महाराष्ट में धार्मिक सुधार इसकी भी बात कर लेते हैं महाराष्ट के धार्मिक सुधार के गरम बात करें तो यह थोड़ा अठारसो सतावन से पहले जैसे ये भी 1813 से पहले काथा लेकिन 1813 के बाद में भी इसने रिफॉर्म के तोर पर काम किया था उसी तरीके से 1840 में जो परमहंस मंडली इस्टैब्लिश हो रही है 1849-14 में ये परमहंस मंडली जो है वो महरास्ट में काफी हद तक धार्मिक सुधारक के कारियों को अंजाम देती लोखितवादी का नाम मैंने आपको बताया था गोपाल हरी देशमुग जो है जिनको लोखितवादी बोला जाता है वो इसके कटर कह सकते हैं कि विचारक थे प्रचारक थे और जो हिंडू कटरपन्थ है उसके उपर इन्होंने मतलब मराथी भाषा में आगर देखा लिया तो इसका बहुत इन्होंने कह सकते हैं कि जो हिंडू कटरपन्थ है उसका जो है इन्होंने विरोध किया है और उन् अक्रामक शब्दों का इस्तेवाल उन्होंने किया है, समाजिक समानता क्यों बात करते हैं, और वो ये कहते हैं, सबसे बड़े, सबसे बड़ा आरोप तो उन्होंने पुरोहित वर्ग पर लगाया है, उन्होंने कहा है कि पुरोहित वर्ग जो है न ये मतलब बिल्कुल इतने हैं मंत्रों को और रट करके रटे रटा है मंत्रों को जा करके उससे अपना सौधा बाजी कर रहे हैं तो और अहेंकारी बहुत हैं हम तो ब्रामन हैं हम तो पंडित हैं ऐसा करके तो वो जो एक वो जो एक अशुद्धता है ब्रामन होना अशुद्धता की बात नहीं है पंडित होना शुद्धा की बात ने लिए उसको ले करके एहम करना कटरवादी होना दूसरों को अनक्सेप्ट करना ये जो चीजें थी वो उनके लिए एक तरीके से मतलब ठीक नहीं थी जिसके खिलाफ इन्होंने काम किया इस संस्था में दूसरे लोग भी थे जैसे महादेव गोविंद रानाडे भी हैं महादेव गोविंद रानाडे वो भी इसी कह सकते हैं परमहंस मंडली से जो है वो जोड़े हुए थे तो उन्होंने भी इस माध्यम से काफी सुधार की इसके बाद यगर हम दूसरे समा सुधारकों की बात करें तो इसमें राम कृष्ण परमहंस राम कृष्ण परमहंस और विवेकानन जी की बात आएगी विवेकानन जी की बात आएगी इन्हों ने भी अपने विचार यहां पर प्रकट किये हैं और उससे समाज को सुधारने का जो पुर्जोर प्रयास है वो किया है 1834 से लेकर के 1886 तक के जीवनकाल के समय में प्रमंजीर जो हैं वो एक संथ चरित्र के विक्ति हैं तुम लोग को मालू में एक संथ चरित्र के विक्ति हैं थोड़ा सा भाव है वो यहां पर देखने को विलता है परन्तु भक्ति भाव का मतलब अंध्भक्ति वाला भाव नहीं है और मजे की बात तो यह है कि आप समझे जब आप हिंदुत्व का प्रचार करते हैं जब आप हिंदुवादी होते हैं और जब भी आप किसी मतलब केवल हिंदुवादी की बात नहीं कर रहा हूं मैं केवल एक किसी पर्टिकुलर धर्म को अपनाने की जब बात करो जब आप मुस्लिमों के साथ मुस्लिम और जो इसाई जो दर्वेश हैं उनके साथ डिबेट करते हैं साथ साथ रहते हैं यहनी कि इसाईयों के साथ और जो जो इसलामी जो दर्वेश हैं उनके साथ इनका उटना बैठना है और जबकि आप बात कर रहे हैं रामकृष्ण परहमंस की काल तक पहुचने के वास्तविक मार्ग क्या है उसको समझने का प्रयास किया और लोगों को समझाने का प्रयास किया है और वे कहते हैं कि इश्वर तक पहुचने का जो मार्ग है वो मनुष्य की सेवा से निकलता है और मनुष्य तो किसी भी धर्म को अपना सकता है ऐसा नहीं है क उसका निराधर करेंगे उसके धर्म का निराधर करेंगे तो मनुष्य इश्वर का एक रूप है यह प्रमान्स जी के विचार है और इनी सब विचारों को जो accept कर रहे हैं वो कौन है विवेका नंजी है कि वो विवेका नंजी है तो आप देख सकते हैं कि यह एक मैसेज है एक तरीके से कि आप इंदुवादी होते वे भी दूसरे धर्मों को पराबर सम्मान दे सकते हैं विवेका नंजी के अगर हम बात करते हैं तो उसमें उन्होंने जो इनकी सिक्षाएं है अपने जो परमहंजी की सिक्षाएं है उनको उन्होंने क्या किया है स्विकार किया है उनकी जो सिक्षाओं को उन्होंने क्या किया है स्विकार किया है उनका जो सबसे बड़ा जो message है वो ये है कर्म हीन अगर आप कर्म से हीन है तो आप मतलब मतलब व्यर्थ है आपका जीवन कर्म से हीन कर्म से हीन व्यक्ति का जीवन व्यर्थ है व्यर्थ है कर्म से हीन व्यक्ति का जीवन ये कहना चाहते हैं और बिल्कुत सही है ये जो पाखंड कर रहे हैं ये जो रटी रटाए चीजें कर रहे हैं ये जो नया सीखना नहीं चा रहे हैं आडंबर कर रहे हैं ये कर्म हीनता ही तो है कर्म तो आपको नया पत पर चलने का मार्ग प्रशास्त करती है नई चीजों के एकसेप्ट करने का मार्ग प्रशास्त कर एक साथ मिल करके दो मानव धर्म कौन है हिंदुत्व और इसलाम अगर इनका सयोंग हो जाता है तो एक बहुत पड़ी आशा है इस बात की कि हमारा जो समाज है उसमें सुधार आएगा पड़े समाज विकार के रूप में वो दोनों धर्मों का आपस में टक्राव देखते हैं वह कहते हैं कि इनका सयोंग एक मात्र आशा है अगर हमें अपनी मात्र भूमी को बचाना है चर्मकांड पुझा पाथ अंद विश्वास इसकी अलामा जो ठोंग हैं दुनिया भर के इससे बहुत प्रिभित है वो गरीबी से पिडित हैं कमजोरी से पिडित हैं समाज की पिडित हैं जो कह सकते हैं कि अलब जो इस त्राइखे की बधाली है समाज में बना राखी गई है उससे बड़े पिडित है और इसी सब चीज़ों में रिफॉ'REम करने के लिए उन्होंने 1870 आप आन्वे में राम क्रिश्न मिशन के स्थापन की थी किस के स्थापन की राम क्रिश्न के जो गुरू थे उनके विचारों को ध्यान में रखते हूं यह उनके विचारे स्वामी जी का ये कहना है कि आप स्वस्थ होने पर उनके बहुत विचार है व्यक्ति को स्वस्थ होने के लिए प्रयासरत रहना चाहिए क्योंकि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मानसिक्ता या मन का विकास होगा मन ग्रसित है व्याधियों से तो आपको सिक्षा जो है असर नहीं करेगी तो इस तरीके के सुधार भी लाने का काम पूराम कृष्ण परमांजी और उनके जो शिस्से हैं वो करने का कारे करते हैं इसके लिए अगर हम बात करें तो स्वामी दयानन जी की बात आई में इञहोंने बहुत सारे समासुधार के कारे किए थे जो की आरसमाज के माध्यम से किए गए आरसमाज पभाविक सी बात है कि आरस अभिता को एकसेप्ट कर रहे होंगे लेकिन यहां पर भी ये एकसेप्टन्स भी उसी तरीके से है जैसे आधुनिक जो ब्रह्म समाज था उसी तरीके से ये आधुनिक आर्यसमाजी था 1875 में उन्होंने आर्यसमाज की स्थापना की तो जो भी जूठी शिक्षाएं हैं जो की पुराणों में भरी पड़ी थी उस समय पुराणों से ये बहुत मतलब पुराणों की जो जूटी कथाएं हैं जूटी जो कहानिया हैं पुराणों में जो सिक्षाएं लिखी गई हैं और उसका प्रचार करने वाले जो स्वार्थी और अज्यानी जो पुरोहित वर्ग थे उनसे उनको इन्होंने भरस्ट कहा है धार्मिक भरस्टाचार से लिप्त कहा है उन्होंने वेदों की ओर आने के लिए उन्होंने बात करी है वेदों से ये प्रेरित होने की बात करते हैं वो कौन कर रहे हैं, आरे समाज के संस्थापक, स्वामी सेनन सरस्थी जिकर, इसी तरीके से एक हम और संस्था का नाम लेना चाहेंगे यहाँ पर, यहैँ थियो सोफिकल सोसाइटी, थियो सोफिकल सोसाइटी की इंपोर्टेंस इसले हो जाती है कि आप जैसे इधर के जितने भी सुधार आप देख रहे हैं ये भारत में होने वाले सुधार है भारती धर्म में भारत में होने वाले सुधार है भारती समाज में होने वाले सुधार निपकी Theosophical Society जो है ये विदेश में established, USA में मैडम लाच्सकी मैडम लाच्सकी और कर्नल अलकाट उनके द्वारा established किया गया था और ये Theosophist थे ये धार्मिक सुधार है धार्मिक पुनर कह सकते हैं इसको reconstruct करना फिर से बनाना, reform करना धार्मिक पुनर सुधार का जो कारे है या धार्म पुनर स्थापन, पुनर स्थापन कह सकते हैं पुनरस्थापन का जो कार्य है धार में पुनरस्थापन का कार्य जो ये कर रहे हैं और ये विदेश में कर रहे हैं भारती धर्म को establish करना उसका प्रचार प्रसार करना उसकी अच्छी चीज़ों को देश दुनिया में ले करके जाना ये थियो से इवकल सोसाइटीज वाले लोग कर रहे हैं लेकिन शुरुवात में इन लोगों ने मैंने जैसे का कि USA में establish किया फिर उसके बाद ये लोग भारत में आ जाते हैं 1886 में मदरास में अडियार जगह है यहां पर इन्हों ने अपना जो है इसको स्थापित किया इसका जो कार्याले है इसको establish किया और जो हिंदुत्व है जान रखना यहां पर इसमें एनिवेसंट भी बार में जुड़ जाती है अठारत सो टिरानबे शायद पांबे यह ऐसे हैं आठारत स तारान में जो है एनिवेसंट भारत आती हैं 1093 भारत आती है कौन एनिवैसेंट गुर्ण दो असकी प्रकार की कार है उसमें जुड़ जाती है उन्होंने इसका प्रचार-प्रसार जो वो करना सुरूओ कर दिया अब यह जो प्रचार है यह किन चीजों का प्रचार कर रहे है यह शकार कर रहे है अगर इनकी पार्सी जो रम तर सो और इनको रिस और रहे हैं इनको सुधार हैं इसको से प्रुचार प्रसार कर रहे हैं इसकी सिख्षा को जो है देश में फैला रहे हैं और इसकी धार्मिक पुनर स्थापना का कारे कर रहे हैं कि धार्मिक जो पुनर स्थापना है इनका कारे कर रहे हैं इनका मानना है कि इस इनको जो है फिर से स्थापित किया जाना चाहिए एनी बेसन ने धार्मिक पुनर स्थापना के लिए ही या कह सकते हैं हिंदु तो धार्मिक पुनर स्थापना के लिए एक कॉलेज की इस्टाबलिश्मेंट भी किया ठीक है एनी बेसन के अगर हम बात करते हैं तो एनी बेसन ने बेसन ने बनारस में पनारस में केंद्री ये विद्याले के स्थापने की थी इससे को बाद में चल करके बदन मोहन मालवी जी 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 जो थे उसको इन्होंने बहु के रूप में रिकंस्टॉक्ट कर आया था पुरुश स्थापित करवाई ठीक है तो ये कुछ points है जो आपको थियोसोफिकल सोसाइटी से related है जो ध्यान रखने चाहिए सुधार के point के रूप में आपको इन सब points का जो है वो ध्यान रखना चाहिए इसके बादर माँ अगले जो सुधारवादियां अगर उनकी बात करते हैं तो इसमें सर सयद एहमद खान का नाम आएगा और सयद एहमद खान का नाम आएगा और आप इसको अलिगड़ अंदोलन से देख सकते हैं जोड़ करके अलिगड़ अंदोलन जोड़ करके देख सकते हैं अब देखिए सर सयद एहमद खान की भूमिका यहां पर इसलिए important हो जाती है कि उस समय कैं। समाज, उसमें जो उचवर के मुसल्मान हैं पश्मी को मुसलिम समाज सुधार में इन चीजों को समझने का प्रयाज जो है वो सरसयद ऐहमद खान ने किया है पर यह चीज संभाव कब हो सकती थी जब मुसल्मानों को भी आधनिक सिक्षा की जो है वो प्रदान की जाए परंतु एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे थे तो इन चीजों का एक्सेप्ट करने का काम जो है वो सबसे पहले किस ने किया है वो सयद एहमद खान जी ने 1857 का जो महा विद्रोव हुआ उसमें आपने देखा कि हिंदू मुसल्मान एक साथ है थे और इसका प्रभाव यह पड़ा कि जब ब्रिटिशर्स ने इनको इसके लिए साजिष करता माना मुसलिम्स को जब शाजिष करता माना उसके बाद प्रभाव यह हुआ कि 1857 की करांती के बाद ऐसे नियम बनाए गये जो जो मुसलिमों के विरोध में थे या मिसलिम विरोधी नीती जो है वो जब लेकर के आन लेकर तो उन्हें भी accept मतलब लगने लगा मुसलिम को भी लगने लगा कि हमें भी इस चीज का विरोध हम तभी कर सकते हैं जब हम अपने अंदर सुधार लेकर के आएगे तो आधुनिक जो विचार है वो उभरने शुरू हो गये थे और 1863 में कलकत्ता में मुखम्दन लिट्रेरी सोसाइटी के स्ट्याबलि庶्मेंट किया गया इसका 1863 में कलकत्ता में मुखम्दन लिट्रेरि बहुंदन Literary Society जो है Literary Society और इस सोसाइटी ने इस तरीके की चीजों का अच्छी तरीके से परचार प्रसार किया जिससे कि जो reforms है वो अच्छी तरीके से किये जा सके चीजों को समझा सा सके और इसमें जो प्रमुक जो सुधारक रहे इसके जो प्रमुख प्रचारक रहे वो सरसयद एहमद खान जी ने इतनी सी बात आपको समझ जागी सरसयद एहमद खान जी ने तकरीबन 1898 तक इन सारी चीज़ों में बहुत अच्छा युगदा दिया आधुनिक वैज्ञानिक विचार के आधार पर पुरान को एकसेप्ट क करना यह सिखाने का प्रयास उन्होंने मुस्लिम जो उच्छ वर के मुस्लिम है यह किसी वर के जो मुस्लिम है उनको उनको बताने का प्रयास किया है कि आधनिक व्याग्यानिक्ता का प्रभाव हमें समाज में एक अच्छी स्थिती जो है लाने के लिए बहुत आवश्यक है बहुती ज़दा ज़रूरी है उन्होंने घोषना करी कि मतलब तमाम जैसे हिंदू में वेदों के अलावा तमाम सपोर्टिव रिलिजियस टेक्स्ट हैं उसी तरीके से धार्मिक जो ग्रंथ हैं वह हैं उसी तरीके से इसलाम में भी कुरान के अलावा दूसरे भी धार्मिक लेख हैं लेकिन वो क्या घोषना करते हैं वो घोषना करते हैं वो बोलते हैं कि इसलाम एक मात्र जो है किताब है इसलाम में एक मात्र जो किताब है जो इसलाम को परिभाशित कर सकता है जो इसलाम को सही तरीके से समझा सकता है एक मात्र जो प्रमारिक जो पुस्तक है एक मात्र जो प्रमारिक जो पुस्तक है वो एक मात्र प्रमारिक पुस्तक कौन सी है वो है कुरान और जितनी भी दूसरी किताबे हैं दूसरी अन्य जो भी ग्रंथ है उस सब उन्होंने उसको गौड बताया है सेकेंडरी बताया है वही ये और इस चीज को भी आप तार्खिक व्याज्ञानिकता के आधार पर जो है वो इन्होंने साबित करने का प्रयास किया उस चीज 1875 में इन्होंने एंगलो मुहमजन ओरेंटल कॉलेज की स्थापना की इसकी स्थापना की अलिगाड में आपर एंगलो मुहमज़न कॉलेज ठीक है एंगलो मुहमज़न कॉलेज जो है वो स्थापनिशन ओर ने किया है और इसी के माध्यम से इसी एंगलो जो औरियंटल और इसमें जो पाशात सब्धा के आधार पर पढ़ाई हो सकती थी तो पाशात सब्धा जो है उसको भी यहाँ पर अपनी संस्क्रत के साथ विक्सित करने या मिलाने का उन्होंने प्रयास किया है उसके पार इनके प्रयास सिर्फ इसी चीज़ के रहे कि वेस्टन जो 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 एजूकेशन है वो इसमें involved वो इन फैक्ट जैसे इंदू religious reforms हुए थे उसी तरीके से Muslim religious reforms करते समय इन्हों ने भी इस चीज का ध्यान रखा कि दूसरे धर्ब के विचार भी हमारे में शामिलो सामप्रदाइकता का जो जो सामप्रदाइक एकता जो है उसको भी विक्सित करने का इन्होंने प्रया चात्र यहां पर मिलने शुरू हो चुके थे और कहते हैं कि इस समय तक हिंदू के चात्रों के संख्या लगभग 75 हिंदू जो चात्र है वो भी पढ़ते थे यह बड़ी बात है उस समय जिस समय चीजों को एक्सेप्ट ही न किया जा रहा हूँ शायद इस संख्या में कुछ गड़बड़ी हो सकती है एक बार देखने की बात है 65-64 है अब 75 है कुछ इसी तरीके से मैं अबलिक लगा के लिख दे रहा हूँ शायद 64 या 65 है या फिर 75 कुछ इसी तरीके से अल्मोस्ट मतलब जो मेरा मन कर रहा है शायद 75 नहीं है अब 65 नहीं है फिर 75 नहीं है 64 जो हिंदू है उसमें शामिले मुस्लिम चात्र भी है उसमें इसको इसको आप एक बार चेक कर सकते हैं इसका रिफरेंस जो है आपको मिल जाएगा विपिन चंटा जी की किताब वहाँ पर भी आप देख सकते हो इसके अलावान उसमें यह भी सिख्षक थे साथ जो भारती सिख्षक थे उन साथ भारती सिख्षकों में दो हिंदू सिख्षक थे और इन दो हिंदू सिख्षकों में से एक संस्कृत का सिख्षक भी था तो इस सम चीजों के माध्यम से हम देख सकते हैं कि अभी तक उनकी जो भावना है वो सामपरदाइक का वाली जो चीजी है वो नहीं फैला रही है लेकिन धीरे-धीरे क्या होने लगा कि अब क्योंकि ब्रिटिश के को विश्वास भी उन्हें दिलाना था और इन्होंने जो कॉलेज इस्टैब्रिश किया था इससे जो मुस्लिम समाज था वो सिक्षित होना शुरू हो रहा था तो ऐसा वो कोई काम नहीं करना चाहते थे जिससे कि ब्रिटिश सरकार जो है वो इनके स्कूल के उपर किसी प्रकार का प्रभाव डालती और अगर स्कूल के उपर प्रभाव पड़ता तो डेफिनेटली कहीं न कहीं जो मुस्लिम सिक्षा है उसका जो एक मात्र जो साधनिया विक्षित हो रहा था वो फिर प्रॉब्लम में आ जाता तो उनके सामने एक डेलेमेटिक स्टेज आई उस समय राष्टवादी जो कह सकते हैं कि विचार हैं वो भी होने शुरू हो चुके थे राष्टवादी आंदोलन भी होने शुरू हो चुके थे दुबारा से क्योंकि अब 1857 की करन्ति के पास अपके मूँ तो खोली चुके लोगों ने सीख लिया था तो जो राष्टवादी आंदोलन कारी हैं वो इन्हें अपने साथ ले करके आना चाहते हैं लेकिन इनको भय होने लगा इस चीज का कि अगर कहीं इसका असर यह हुआ कि हमें यह स्कूल बंद करना पड़ गया तो फिर क्या होगा इस दर से इस भ संप्रदाइक नहीं हुआ करते थे वो संप्रदाइक और अलगाववाद को प्रुट्साहन भी देने लगते हैं और अंत में वो मुस्लिम संप्रदाइवाद की भी बात करना शुरू करते हैं जब यहां पर नाम आया है इस तरीके का तो एक नाम यहां पर मुहम्मद कह सकते हैं कि एक तरीके से राष्टवादी कवी के रूप में इनको भी जाना जाता है प्रारंभिक रूप में जो इनकी कविताएं हैं शुरुवात में जो इनकी कविताएं हैं वो जो हैं एक आधुनिक राष्टवादी हैं या देश्भक्ती वाली दिखाती हैं लेकिन बाद में ये भी जो है मुस्लिम अलगावाद की बात करने लगे तो उसके समर्थक होने लगे तो यह बैसिकली इस तरीके के चेंजेस हमको यहां पर देखने को मिले तो रिफॉर्म्स तो हैं हलाकी लेकिन इस तरीके के चेंजेस हमको यहां पर देखने को मिल जाते हैं इसके अलावां अगर हम बात करें तो फिर इसमें कुछ जो पार्सी सुधारों में किस प्रकार काम को सुधार देखने को मिल रहा है उसमें एक छोटा सा पॉइंट में आपको यहां पर एड़ करना चाहूंगा समझाना चाहूंगा बंबई में तकरीवन उनिस्वी सती में या उनिस्वी सती के आरम में अगर हम देखें 1851 में मजदयासन तोड़ा सा टफ नाम है मजदयासन शायद यही है में भी सम्थिंग कुछ इस तरीके से तो रहमानी मजदयासन सभा को इस्टैब्लिश किया गया तो यह एक तरीके से इसका मतलब क्या है रिलीजियस जो रिफॉर्म्स है उसको करने वाली एक सोसाइटी रिलीजियस रिफॉर्म सोसाइटी है तरीके से एक सभा ही इसमें तमाम सारे सुधारवादी लोग है इसमें नौरोजी फार्दूनी का नाम आता है नौरोजी पारदुन जी का नाम आता है, दादा भाई, दादा भाई, नौरो जी का नाम आता है, ये भी इसमें जुड़े हुए हैं, समा सुधारक हैं, इसमें एसेस बंगाली का भी नाम जुड़ता है, एसेस बंगाली ये भी इसी सभा से जुड़े हुए हैं, तमाम सारे और लोग है जो इस समास से जुड़े हैं जो पारसी धर में रूरी वाद था पारसी धर में जो रूरी वाद है इस रूरी वाद को दूर करना यह इसका विशेस लक्षी इसी तरीके से कुछ शिक्क सुधार भी हम देखने को मिले सिख सुधारों की अगर हम बात करते हैं तो उसमें 19 सदी के लगभग लगभग अंत के आसपास अमरसर में खालसा कॉलेज की स्टाप इस्टापना किया गया तो उससे जो है यह जो सिख धर में जिस प्रकार के जो रिफॉर्म थे वो लेकर के आएगा और इसमें सबसे अकाली जो कह सकते हैं कि आंदोलन है अकाल अकाली आंदोलन की वाता है अकाली आंदोलन के आने की मुख्य वज़ा यह है या प्रमुह कारण जो है अकाली आंदोलन के लाने का जो प्रमुह कारण है वो यह है कि इसमें जो गुरुद्वारा प्रवंधन है गुरुद्वारा प्रवंधन में एक प्रकार से शुद्धिकरण लाना चाहते हैं गुरुद्वारा प्रवंधन में शुद्धिकरण इसका उद्धेश है ठीक है उसके लिए जो जमीन है उसके लिए जो दान किये जाते हैं उसका मिस्यूज ना कोई कर पा रहा हो, इसके लिए कानून थे और उसके बाद में उन कानूनों में सुधार भी लाया गया, 1920-1925 के बीच में तुमाम प्रकार के संशोधन वगरा लेकर के आए गए, जो अकली अंदोलन के रूप में जाने जाते हैं, तो यह कुछ रिफॉर् संस्था के खिलाफ आवाज उठाने की बात इनी सवी संस्थाओं के द्वारा करी गई या अलग-अलग धर्मों के जो संस्थाइं स्टैब्लिश हुई, ठीक है, इस्तित्व है, या इस्तित्व की जो मुक्ति है, उसकी बात यहाँ पर करी गई है, समाज में उनको बराबर इत्रण किया है, यह आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, अब हम इसके बाद इसके आगे की जो चीजें हैं उसके उपर चर्चा जारी रखें, इन सुधार आंदलोनों के बाद में तमाम प्रकार के जो धार्मिक सुधार हमने देखे और तमाम सारे जो चीजें देखें, उसके बाद में अब हम जो अगला क्या सकते हैं, इसी में पॉइंट एड करेंगे, वो होगा बंगाल का विभाजन का, तो अब हम बंगाल के विभाजन के विशय पे अगर हम बात करें, तो यह विभाजन क्यों हो रहा है, या क्यों देखने को मिल रहा है, इसके पीछे क्या रीजन्स हो सकते हैं 1905 में बंगाल को दो टिकड़ों में भाजित किया गया है रीजन क्या है उस समय जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो यह सुधारवादी आंदोलन हुए भाई इसके कई सारे इंपैक्ट मैंने थोड़ी दिर पहले आपको बताए उन इंपैक्ट में से एक रिजल्ट जो इंडियन की तरफ से गया वह यह गया कि देश में अत्यंद तीवरता से सुधार की अवशक्ता लोगों को महसूस हो गई लोगों ने अपनिवेशिक जो जड़े थी उसको खोदने का प्रयास करना शुरू कर दिया था भले अब देखिए दो चीजे हैं अगर हम ब्रिटिश पॉइंट ऑफ यू से देखते हैं ब्रिटेन के प्रयंट पॉइंट ऑफ यू से देखते हैं तो हमको यह सौन में आता है कि 1857 की क्रांति के बाद 1858 का एक्ट आता है जिसके माध्यम से जो इस्ट इंडिया कंपनी है इसका जो कह सकते हैं कि इसका जो यूज है वो खतम हो गया इस टिड़े कंपनी जो है वो समाप्त हो शुरू हो जाता है प्रिटिश क्राउं के शासन शुरू हो जाने के कारण यहाँ पर तमाम तरीके के जो एक्ट से हैं वो यहां पर शुरू हो जाते है भारत के लिए भारत सच्चिव को स्टैब्लिश कियाता है, पद स्टैब्लिश कियाता है, कंपनी के डारेक्टर वगरा कि जो पद हैं, वो सारे समाप्त हो जाते हैं, भारत की जो प्रिशासनी प्रणाली है, उसका नियंत्रन जो है बिटेन की संसत के हाथों में चला जाता है ऐसी तमाम सारे परिवर्तन हमको देखने को मिलें लेकिन भारत में किस तरीके के सुधार परिवर्तन देखने को मिल रहे हैं कि क्योंकि बिटिशस तो यहां से नहीं गए हैं लेकिन क्यों नहीं गए हैं क्योंकि अभास हो रहा है आप उस लेवल पर जपम पहुँचेंगे तब हम जाकर के उसको उससे टक कर ले सकेंगे और उसे हटा सकेंगे इसलिए भारत के अंदर एक तरीके से एक तो सुधारवादी जो कह सकते हैं प्रवृति प्रवर्टी है उसका विकास हुआ जिसके बारे में अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा इसके अलामा एक और चीज है सुधारवादी प्रवर्ति के अलामा धीरे धीरे इन सुधारवादी प्रवर्तियों से क्या होना शुरू हुआ भारतियों की मांग बढ़नी शुरू हुई भारती जो थे उनकी मांग बढ़नी शुरू हुई इस चीज में जो क्योंकि 1857 की क्रांती का एक करण ये भी था कि प्रशासनिक जो पद है उस पे भारतीयों को नहीं रखा जाता था तो क्योंकि भारतियों को नहीं रखा जाता था, इसलिए भारतियों ने डिमांड यहां पर अब करनी शुरू कर दी दी, कि हमें भी प्रशासनिक हिस्सेदारी चाहिए, प्रशासनिक कार्यों में हमें क्या चाहिए, हिस्सेदारी चाहिए, तो देखे, प्रशासनिक कार्यों म प्रशासनी कार्यों में जब हिस्सेदारी का प्रभाव यह देखने को मिला कि धीरे-धीरे एंडियन्स जो है वो डेवलेप होते जा रहे हैं Britishers को भी लगा कि अगर हम इनको development के phase में नहीं लाएंगे तो फिर इस तरीके की करांती जल्दी हो सकती है इंडियनेशनल कॉंग्रेस को establish किया गया उसमें mediator की भूमिका जो है वो निभाई की धार्मिक और सामाजिक क्योंकि हमने थोड़ी देर पहले पढ़ी इसके अलावा दूसरी सुधार्वादी प्रृति प्रशास्निक है इन सब ने कहीं न कहीं ब्रिटिश कार्यों में हस्तक शेब जो है वो जारी रख अब इनका प्रभाव जो है कहीं न कहीं राश्ट्रुवादी भावना से प्रेरित था और राश्ट्रुवादी भावनाओं से जो प्रेरित था भावनाओं से प्रेरित भारत है इस भारत का जो केंद्र था वो बंगाल होता जा रहा था यानि रास्टवादियों का केंद्र क्या होता जा रहा था बंगाल यानि बंगाल में रास्टवादी और आपने देखे भी जो पीछे पुनर जागरण के जो कारी हुए हैं वो आपको बंगाल में बहुत सारे होते हुए देखने को मिल रहे थे तो 1905 तक बंगाल जो है वो कह सकते हैं कि इस तरीके से जो ये राष्टवादी है इन राष्टवादियों का अड़ा होता चला गया इस समय तक तमाम सारे जो उग्र राष्टवाद जो है उसका उदय हमको देखने को मिलता है तमाम प्रकार की जो परस्थितियां है अब तक जो है इनकी विक्सित हो चुकी थी और 20 जुलाई सन 1905 को इनी सब चीजों को ध्यान में रखते हुए लॉड करजन जो तातकालिक करी तब करी 20 जुलाई 1905 को 20 जुलाई 1905 को भारत का जो गवर्नर जनरल था लॉड करजन उसने ये देखा कि ये जो राष्टवाद है ये बंगाल में ज्यादा ही पनप रहा है इसे ब्रेक करना होगा इसे तोड़ना होगा और इस समय तक इसने ये प्लानिंग बना ली इस को तोड़ने का एक तरीका है बंगाल का विभाजन कर दिया जाए बंगाल का बंगाल का विभाजन किया जाए और इस विभाजन को नाम दिया गया इस विभाजन को उसने कहा बंगाल का हम प्रशासनिक विभाजन कर रहे है ये बंगाल का प्रशासनिक विभाजन कर रहा है लेकिन वास्त्रिक रूप में जो बात नहीं थी इसके अंदर वो ये थी कि बंगाल को जो राष्टवादी भावना है उस राष्टवादी भावना को तोड़ना पड़ेगा इस राष्टवादी भावना की प्रमुख विशेस्ता ये थी कि इस राष्टवादी भावना से जुड़े जितने भी लोग थे उनके अंदर धर्म जाती आधि को लेकर के जो भेदभाव थे वो लगबग समाप्ति की ओर थे या इसका ध्यान नहीं देते थे जो लोग राष्टवादी भावनाव से प्रिते उनकी बात करी जा रही है तो धार्मिक एक्ता यहाँ पर देखने को मिलती है क्या देखने को मिलती है धार्मिक एक्ता और जब हम धार्मिक एक्ता की बात करते हैं तो तब भी भारत में दो बड़े धार्मिक संप्रदाएं हैं, एक तो आपका हिंदु और एक आपका स्लाम या मुस्लिम कह सकते हैं, यह क्या मुस्लिम शिक्षित हो रहे हैं तो इस लिए इस धार्मिक एकटा को हमें चोट पहुंचाना पड़ेगा और इस उद्देश से उसनी क्या कर दिया प्रशासनिक विभाजन का नाम देते हुए इनकी धार्मिक एकटा को भंग करने का काम किया और इस तरीके से इसने बंगाल को विभाजित जब किया, तो बंगाल दो भागों में कैसे विभाजित हुआ, एक तो हमारा पूर्वी बंगाल हुआ, एक हमारा हो गया पश्वी बंगाल, पश्चमी बंगाल, पश्वी बंगाल की उसने राजधानी जो है वो कलकत्ता रखी कलकत्ता ही रखी और जो पूरी बंगाल था इसकी राजधानी जो है वो धाका रखी खाका जो है इसकी राजधानी रखी नवाब सलिमुल्ला खान जो है वो यहाँ पर रासन कर रहे है पूरी बंगाल में तक्रीबन 3.1 करोण जनसंख्या थी उस समय अगर हम देखें यहाँ पर 3.1 करोण की जनसंख्या थी वो आपका यहाँ पर रहती है लेकिन तक्रीबन 5.4 करोण की जनसंख्या है वो आपका पश्य मंगाल में आपको देखने को में और इस 5.4 करोण की जनसं देखने में उसने यही कहा कि वही प्रशासन के दौर पर बहुत बड़ा है इसका विभाजन किया आवश्यक है उसने इस प्रकार का विभाजन किया लेकिन वास्तविक रूप में विभाजन जो है वो कैसा दिख रहा है हिंदू-मुसल्मान डिवीजन के तोर पर आप देख से अब बंगाल में जो जिसको राष्टवाद का केंद्र माना जाता था उस समय तक वहां का जो ग्रहसचीव है बोल रहा है भारत का जो समय ग्रहसचीव है रिशले करके एक विक्ति था जो भारत का ग्रहसचीव है उसने 6 दिसंबर 1904 को एक घोश्चना करी थी वक्तव्य बोला था जिसमें उसने बोला कि ये जो बंगाल है ये संप्रदाए रास्टवाद का राष्टवादियों का केंद्र बनता जा रहा है और ये जो बंगाल की एक जुटता है ये अपने आप में एक बहुत बड़ी शक्ती है और अगर हम इसे ब्रेक नहीं करेंगे तो हम आगे कंटीन्यू नहीं कर पाएंगे या फिर हमारे लिए हार ही हमारे पक्ष में रहेगी और इसने कहा कि हमारे तमाम सारे उद्देश्यों में ये भी एक उद्देश्यों होना चाहिए कि शासन के जो भी विरोधी हैं जो की खास तोर से बंगाल के रास्टवादी हैं इन शासन के विरोधियों को तोड़ना है हमें किसी भी तरीके से इनको कमजोर करना है यह हमारे प्रमुखुद देश्चों में से होना चाहिए जिसका रिजल्ट जो है आपको 1905 में लॉड करजन के दार देखने को मिल रहे अब इस विभाजन का तीवर विरोध किया गया बट नेचरल है कि इसका विरोध किया जाएगा ठीक है इसका विरोध जो है वो किया गया तीवर विरोध हुआ और जब यह विरोध हुआ तो इस विरोध में तमाम प्रकार की चीज़ें जो है शामिल हो गई जैसे की विरोध में अगर हम देखे तो इंडियन नेशनल कॉंग्रेस ने भी इसका विरोध किया भारत में जो रास्ट्रवादी जो लोग थे अच्छा उस समय तक इंडियनेशनल कॉंग्रेस जो है ना उस समय जग जो इंडियनेशनल कॉंग्रेस है पर वना चाहते हैं, सुधार वगएरा, कुछ भी है, तो सब मतलब लड़ाई जगडा करके नहीं, नियम के आधार पर वो चीज़ों को करना चाहते हैं, बहुत ज़ादा चीज़ों को फैलान नहीं चाहते हैं, मतलब एक तरीके से ये भी कहा जाए, कि नरम पंतियों को बिटिश शासन से कोई तकलीफ है, तो सिर्फ इतनी ही, कि वो उनकी इच्छा के अनुसार शासन करें, बिटिश शासन से तकलीफ नहीं है, बिटिश शासन के तरीके से तकलीफ है, जबकि आगे जो गरम पंथी आएंगे उन्हें तरीके से के साथ साथ उनसे भी तकलीफ होगी तो नरम पंथी है यहाँ पर इंडिनेशनल कॉंग्रेस ने जो है क्या किया इसका विरोध किया और जो बाकी जो उग्र राष्टवादी यहाँ पर थे यह उग्र राष्टवाद के जो लोग थे राष्टवादी जो विचारधारा के लोग थे ऐसा नहीं कि नरम पंथी राष्टवादी नहीं है तो यह राष्टवादी विचारधारा के जो लोग थे इन्होंने भी इसक इस आंदोलन में बहुत सारे लोग व्यापक रूप से शामिल हो रहे हैं, रमीदार शामिल हो रहे हैं, व्यापारी शामिल हो रहे हैं, छात्र तक शामिल हो रहे हैं, इसमें तमाम सारे नगरों के जो गरीब जनता है, आम जनता है, इस्त्रियां हैं, कि सब समाज, बहुत सार पीरा करने कलें, उन्हें समझ में आ रहा है कि ये लॉड करजन ने क्या कर रखा है, वो ये कहते हैं कि अगर आपको विभाजन करना ही था, इन विरोधियों का कहना अगर आपको विभाजन करना ही था, तो थोड़ा बहुत इस प्रकार से कर सकते थी कि भाषाई आधर पर वि लोग है। परिणाम क्या हुआ अंतता है आपको डेखने को मिलेगा कि इन लोगों ने विरोध का स्वरूप जो है वो धारण कर लिया पुरी तरीके से और इसके विरोध में तमाम सारे लोगों ने आंदोलन जो छेड़ा उस आंदोलन को स्वदेशी आंदोलन या बंग भंग आंदोलन कहा गया जो आंदोलन हुआ उसे क्या कहा गया इस आंदोलन को नाम दिया गया स्वदेशी आंदोलन स्वदेशी आंदोलन या फिर आप इसे बंग भंग बंग भंग आंदोलन कह सकते नहीं कि बंगाल के विभाजन में जो आंदोलन चल रहा है, उसे आप बंगभंग आंदोलन के रूप में जान सकते हैं, इसमें शुरुवात में अगर देखें तो जो नरम पंथी लोग हैं, वो भी इसमें शामिल हैं, जिसमें सुरेणनाद बनर जी का नाम है, कृष्ण कुम कृष्ण कृमार मित्र, यह सब जो नरम पंथी जो विचार्धारा के लोग थे, ब्खी लीडर यही थे, ठीक है, इन सब लोगों को क्या कर लिया जाएगा, इन सब लोगों का यहां पर विरोध जो है, वो देखने को मिलेगा, दर्ज होते हुए गए, weapon rinse, अब अगर हम इसको देखें, तो वास्तविक रूप में सारे लोग एखटे हुए हैं, 7 अगस्त 1905 को, क्योंकि घोशना देखो, मैंने आपको बताया कि घोशना करी गई है, 20 जुलाई 1905 को लाड़ करजन ने विभाजन की घोशना करी है, अभी 16 अक्टूबर को विभाजन होगा, अभी हुआ नहीं है, भजन होगा, लेकिन इसके विरोध में 7 अगस्त 1905 को, 7 अगस्त 1905 को लोग आंदोलन करने के लिए एकत्रित होते हैं, और एकत्रित जो है कहा हो रहे हैं, कलकत्ता में, कलकत्ता में, टाउन हॉल में, कलकत्ता में, टाउन हॉल में, ये एकत्रित होकर क को इसके खिलाब जो है वह आंदोलन शुरू करएंगे तो वास्त्री प्रूप t कब हो ना था विभाजन हो ना था विभाजन वह वह कब हुआ अ Japanese in लेकिन कब हुआ 16 अक्टूबर 1905 को बड़ी भीशन तरीके से इसमें जो है लोगों ने अपना विरोध जो है वो दर्ज किया है तमाम तरीके से लोगों ने अपना विरोध इसमें दर्ज किया है विभाजन जब हुआ तो लोगों ने इसी दिन शोक मनाना शुरू कर दिया शोक सभाएं की गए बंगाल विभाजीत हो गया बंगाल तूट गया कोई चीज विभाजीत होती है तूट जाती है खुशी का दिन तो है नहीं इस समय शोग दिवस बनाये गया लोगों ने दिनों दिन उपवास रखे प्रत रखे उपवास रखे नंगे पैर चल करके जा करके जो हिंदूत होए वो नंगे पैर उसे उन्होंने गंगा में जा करके डुपकियां लगाई गंगा में ठीक है यह अपना विरोध का क्या है सारा तरीका है लेकिन इससे आपको लगता है कि बिटिशर्स को कोई आप शोग मनाएंगे तो बिटिशर्स को कोई फाइदा पड़ेगा उपवास रखेंगे तो बिटिशर्स को कोई फाइदा होगा नंगे पाउ जाएंगे तो उनसे बिटिशस को कोई मतलब कोई उनके उपर असर पड़ेगा उनके उपर असर नहीं हमारे अंदर असर पड़ेगा हमारी unity जो है unity ही तो break कर रहे थे unity ही तो strong करनी थी हमारी को हम सब लोगों ने मिल करके यह सब काम करने जो है वो शुरू किये उदर रविन्ना टैगोर जी का गीत जो है आमार सोनार बांगला यह जो है पेमस होना शुरू हो गया रातो रात इसी गाने को ले करके 1971 में जब मुक्ति दिवस बांगलादेश का हुआ तो उसने अपना इसको राष्टगान बनाया आम ले हुए निकलता था इससे राष्टवी एक्ता की भावना होते थी इस अक्टूबर को लोगों ने रक्षा बंधन दिवस मनाया रक्षा मिसलिम एक्ता के रूप में हिंदू मुसलिम एक्ता जिसको ये ब्रेक करना चाहते थे ये मूर्ख लोग उसी को यहाँ पर रक्षा बंदर दिवस के रूप में आए गया हिंदूों ने मुसलिम्स के हाथ में और मुसल्मानों ने हिंदूों के हाथ में जो है वो राखी में एक कह सकते हैं कि सभा का आयोजन किया उसको जो है Federation Hall कहा गया सब लोग आकर करके उसमें जुड़े बंगाली एक जुटता को रिप्रजेंट करने के लिए Federation Hall मतलब और लोग जो है उसमें उस भाशण में जो है वो शामिल हुए, आनन्दबोण के गया ठीक है और इसमें आगे कुछ और भी अगर चीजें देखी जाएं तो जैसे की बंगाल विभाजन का विरोध जो है वो आंदोलन के रूप में विक्सित हो चुका है अब आंदोलन में कुछ चीजें शामिल कर ली गई मतलब तमाम ऐसी चीजें शामिल करी गई जो स्वर स्वदेशी सब्द लिखना चाहिए विरोध किया जाना शुरू किया गया और यह तैंकिया गया कि हम ब्रिटिशस का साथ लेंगे ही नहीं लेंगे ठीक है तो स्वदेशी जो है एक स्लोगन के रूप में जो है बहुत तेजी से चल पड़ा और इसका परणाम यह हुआ कि जो विदेशी चीजें थी उसका बहिशकार किया गया तो आप इसे स्वदेशी आंदोलन के रूप में या विदेशी बहिशकार के रूप में भी दे सकते हैं इसमें जो विदेशी वस्तुवें हैं मतलब लोगों ने क्या किये स्कूल्स में जाना बंद कर दिया आपने जगह से लोगों ने resign देना शुरू कर दिया colleges में जाने बंद कर दिये bank में जाना बंद कर दिया जो भी आपको समझ में आता है कि चीजें हो सकती है जिसमें हम British सरकार की read तोड़ सकते हैं उसको जो है धिरे-धिरे करके बंद कर गए और इन सब जगहों पर जो स्वदेशी चीजें हैं उनको विक्सित किया जाना शुरू कर दिया गया फिर वो मतलब माचिस की तीली से ले करके कुछ भी मतलब कपड़ा मिले establish कर ली गई तमाम प्रकार की कपड़ा मिले कपड़ा मिले लगाई गई माचिस के कार खाने लगाएगे माचिस के कार खाने आप सुचेंगे कि ये छोटी सी चीज भी हाँ बिल्कुल स्वदेशी मतलब सारी चीजें होनी शुरू हो गई साबुन साबुन के कार खाने साबुन बनाने के कार खाने इसके अलामा जो आपके प्रकार के banks हैं या फिर वीमा एजनसीज हैं ये सब भी स्वदेशी यहां पर विक्सित हो गए स्वदेशी banking प्रणाली स्वदेशी bank और जो स्वदेशी जो वीमा companies हैं इन सब को यहां पर स्थापित किया जना शुरू कर दिया गया और इसके against में जो है जो विदेशी जो ची किया गया कलकत्ता में और कलकत्ता में ही इसी समय राश्ट्री कॉलेज को भी स्टैब्लिश किया गया 15 अगस्त 1906 को कलकत्ता में स्कूल कॉलेजेज भी बंद हो रहे हैं तो यहां पर स्कूल कॉलेजेज भी इस्टेबलिश हो रहे हैं रास्ट्री सिक्षा परिशद रास्ट्री सिक्षा जो परिशद है उस रास्ट्री सिक्षा परिशद का भी विकास किया गया उसका भी डवलप्मेंट किया अब उसका भ इस रास्टी कॉलेज के नैस्टाल कॉलेज के जो प्रिंसिपल हुए उभुंद घोश ‫ पहले जो प्रिंसिपल थे इसके प्रिंसिपल ये जो पहले प्रिंसिपल थे वो अरविंद ठीक है तो इस तरीके की चीजें रही जो हमको यहाँ पर थोड़ी सी दिखाई दी इस तरीके की रखी तो ये बंगाल विभाजन के असर हुए इसके असर के रूप में तमाम सारे जो चात्र हैं तमाम सारे जो चात्र कह लीजिए आप इस्तरियों को कह लीजिए मुसलिम्स को कह लीजिए जनता के जो दूसरे वर्ग हैं उनको सब को कह लीजिए इन सब लोगों ने बहुत उग्र तरीके से इस आंदोलन में इस बंगाल विभाजन का विरोध किया मुस्लिम में दो फड़ हमको जरूर यहां पर देखने को मिलते हैं कुछ मुस्लिम्स हैं जो रास्टवादी मुस्लिम्स के तौर पर देखने को मिल रहे हैं और कुछ मुस्लिम्स हैं जो अंग्रेजों के हाथ के विकाउ टट्टू है मौलाना अब और रास्टवादी विचारधारा से जुड़े थे और इस बंगालवी बाजन के फिरोध में जो है वो शामिल थे लेकिन वहीं पे कुछ ऐसे भी मुसलिम दल थे जो इस विभाजन के कह सकते हैं कि पक्ष में थे जैसे कि उनमें एक नाम यहाँ पे है धाका के नवाब अभी जो धाका के नवाब साहब हैं इनको बिटिशस ने तकरीबन 14 लाख रुपे की पित्ती सहायता प्रदान की थी और यह इनहीं की सहायता से वहाँ के नवाब भी बने हुए थे तो स्वभाविक सी बात है यह उन बिगड़े हुए मुसल्मानों में से थे जिन्होंने इस बंगाल विभाजन का तमर्थन किया और बंगाल विभाजन के विरोध में जो आंदोलन हुआ उसका जो है इन्होंने विरोध किया तो यह तो एक ऐसी बात हुई लेकिन बिटिशर्स ने क्या किया जब इस तरीके के आंदोलन खड़े हुए तो दमनकारी नीति का पालन करते हुए पूरी बुरी तरीके से इस आंदोलन को उन्होंने तोड़ने का प्रयास किया सबसे पहले तो उन्होंने वंदे मातरम, वंदे मातरम उनको गाली की तरह लगने लगा, वंदे मातरम पे उन्होंने प्रतिबन लगा दिया, वंदे मातरम पर प्रतिबन लगाया, अब ये ब्रिटिशास जो है, वो किस तरीके से इसको कुचल रहे हैं, उसमें से एक तो यही बच्चे जो थे स्कूल जाने वाले उनको उनको शारिरिक दंड दिया गया 1906 से ले करके 1909 के बीच में तक्रीबन 550 मुकर्द में जो थे वो आंदोलन कारियों के खिलाफ लगाए गए थे 1908 में 1908 में 9 भारती जो नेता थे और ऐसे भारती नेता जिनका प्रभाव जो है वो देश की जनता पर पढ़ सकता था रास्टवादी नेता के रूप में जाने जाते थे ऐसे 9 नेताओं को देश निकाला कर दिया गया ये 1908 में तक्रीबन दिसंबर की बात है 1907 में आपको मालूम होगा लाला लाजपत राय जी को देश निकाला कर दिया गया और इनको मांडला जेल में भेज दिया गया लाकि छे मेने बाद इनको वापस बुला लिया गया था 1908 में बहुत ही प्रसिद नेता थे पाल गंगाधर तिलक उनको ग्रफतार करके भेज दिया गया निश निकाला कर दिया गया 1908 में पाल गंगाधर तिलक इनको 6 वर्ष तक जो है बहुत ही ज्याती रूप से कह सकते हैं कि इनको सजा देते हुए इनको 6 वर्ष की कैद दी गई बहुत ही और इन सब चीजों से मतलब कोई भी दिगने नहीं पाया तो दमन बुरी तरीके से किया गया इस राष्टपादी आंदोलन का यह जो विरोध में आंदोलन हम लोग ने पंगाल के विरोध में शुरू किया था इन सब से जब इस तरीके की चीज़ें शुरू हुई तो इससे समझ में आ गया कि यह ब्रिटिश जो हैं आत्मसम्मान तरीके से जो हम लोग आंदोलन कर रहे थे बहुत साधरन तरीके से जो आंदोलन कर थे इससे मानने वाले नहीं हैं इनके लिए हमें क्रांतिकारी विचार लाना पड़ेगा तो क्रांतिकारी राष्टवाद का यहां पर उदै होता है और क्रांतिकारी राष्टवाद के उदै होने के कारण जो है क्रांतिकारी राष्टवाद के उदै का एक उदारन में आपको दे सकता हूं कि बारिसाल सम् में 22 जुलाई है शायद समय जहां तक जो मुझे यादा रहा है हम डेट को थोड़ा यहां पर छोड़ देते हैं कभी कुछ डेट जो हैं वो नहीं यादा तो यहां पर ऐसा है कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यह हुई कि 1906 में 1986 में युगांतर नाम की एक पत्री का के द्वारा एक प्रकाशन निकाला गया एक प्रकाशन लाया गया 22 अप्रेल था याद याद आगी 22 अप्रेल 22 अप्रेल को युगांतर जो समाचार पत्र था यह करांतिकारी समाचार पत्रों में से एक है समाचार पत्र ठीक है ये जो युगांतर समाचार पत्र है, इसने स्टेटमेंट दिया, 906 में, उसले लेगा कि समस्या का समाधान जो है, वो किसी और के पास नहीं है, जनता के अपने हाथों में है, ये स्टेटमेंट बहुत काम आया लोगों की, ये जो समस्या है, इस समस्या का समाधान, समस्या का समाधान इसके हाथ में है जनता के हाथ में इसको लोगों ने क्रांतिकारी विचार के रूप में लिया और आगे और क्रांतिकारी जो है वो घटनाए घटितोनी शुरू हो गई इससे पहले अगर हम देखें बंगाल विभाजन से पहले भी एक क्रांतिकारी संगठन का नाम याद आता है 1904 में विनायक दोमुदर सावरकर ने अभिनव भारत नाम की एक गुप्त क्रांतिकारी संस्था चलाई थी विनायक दामोदर सावरकरजी के दौरा चलाए तो यह चीज हमको यहां पर ध्यान रखनी है कुछ इस तरीके करांतिकारी संगठन और भी हुए विदेशों में कुछ करांतिकारी संगठन जो है वो खोले गए 1905 तक के तमाम सारे समाचार पत्र ऐसे थे जो करांतिकारी विच इस तरीके के तमाम प्रकार के समाचार पत्रों का भी कह सकते हैं करांतिकारी विचार धारा को बढ़ाने में काफी युगदान रहा 1907 में बंगाल के अच्छा करांतिकारी गत्विदिया बढ़ गई परिणाम भाई आपने क्या किया देखी परिणाम देखी कितना किस तरीके से जब रास्टवादी सुधारवादी कारिकरम हुए तो लोगों ने पढ़ना लिखना शुरू कर दिया हिंदो मुसलिम एकता एक होनी शुरू हो गई इन्होंने बंगाल विभाजन कर दिया बंगाल विभाजन हुआ तो हमने बंगाल विभाजन का विरोध किया बंगाल विभाजन के विरोध में फिर से हिंदो मुसलिम शक्तिया एक होनी शुरू हो गई छेतरी शक्तिया एक हो तुमाम ऐसे काम किये की बिटिश अधिकारियों की हत्या कर दी कि 1907 में बंगाल में एक लेटिन गवर्नर की लेटिन गवर्नर के उपर जो है आक्रमन किर दिया गया उनको जान से मारने का प्रयास किया गया 1908 में खुदी राम भोस ने प्रफुल चाकी ने एक बग्गी के ओपर आक्रमन किया उस बग्गी में एक जसाब बैठे हुए थे हलाकि वो बालवाल बजगे तो खुदी राम भोस जो है वो तो खैर भाग निकले इसी तरीके से तमाम सारे क्रांतिकारी संगठन थे जो विद के दरा स्टैब्लिश किये तो बेसिकली हमको यहाँ पर यह समझ में आता है कि जिस तरीके से अंग्रेजों ने अपना रुख कड़ा करते चले गए उसी प्रकार से भारतियों ने भी अपने रुख को आगे वो बढ़ा दिया तो इन सब का भारती राश्ट्री कॉंग्रेस पर किस प्रकार से असर पड़ा वैसे तो आप सब लोगों को मालूम है इंडियनेशल कॉंग्रेस जो है 1885 में भारती राश्ट्री कॉंग्रेस का गठान हुआ इसको इस्टैब्लिश किया गया एक इटावा के रिटायर कलेक्टर थे रिटायर कलेक्टर तायर ठीक है तो एओ हुम जिनका नाम था क्या नाम था एओ इनके द्वारा इसको इसको इस्टैब्लिश किया गया था जो इसकी पहली अध्यक्षता हुई थी 1885 में ये करी गई थी WC बनर जी जी के द्वारा और 201885 में इस्टैब्लिश जो इंडेनेशन कॉंग्रेस है मैंने बताए इंडेनेशन कॉंग्रेस का काम क्या है इसमें जो नेता हुआ करते थे ये राष्टवादी जो समस्याइं है जो रास्ट की जो प्रेशर कितना है इसी वज़े से कहा जा सकता है कुछ लोग कहते हैं कि इसको जो है सेफ्टी वॉल सिद्धान के तहर इसको इसको इस्टाब्लिश किया गया था और जब हम लोग एग्रेसिव होने लगे तो 1906 में इनोंने मुसल्मानों को बढ़का करके एक संगठन बनवा ही लिया कॉंग्रेस से अलग करके कॉंग्रेस को बड़ा नुकसान हुआ 1905 में बंगाल विभाजन होता है और 1906 में कॉंग्रेस से अलग हो करके मुस्लिम लीग का कर दीके 1905 में जब यह विभाजन का समय है उस समय के अगरम बात करना है तो 1905 में इसके अध्यक्ष बने 1905 में उत्हे गोपाल क्रिष्ण गोखले और इन्होंने विभाजन की बहूत कड़े शब्दों में निंदा कर दी तो एक तरीके से जो एक दबा हुआ उग्र राष्टवाद्यू था वो उसको उठने का मौका मिल गया और इसी कारण से 1906 में अगला अध्यक्ष कौन बनेगा इसको ले करके काफी खीचा तानी हो गई अध्यक्षपद को ले करके इसमें जो है काफी ज़्यादा खीचा तानी हो गई और अध्यक्षपद को ले करके जब खीचा तानी हो गई तो इस खीचा तानी में बाद में जो राष्टा निकला है जिसे अध्यक्ष बनाया गया वो हुए दादा भाई नोरोजी दादा भाई नोरो जी अब दादा भाई नोरो जी की अध्यक्षता में कुछ भाषण जो है वगएरा दिये गए और जो ये भाषण दिये गए दादा भाई नोरो जी की अध्यक्षता में उन्होंने बताया कि हम लोगों को यह जो Congress जो अधिवेशन हुआ है Congress अधिवेशन के उद्देश के रूपे उन्होंने क्या उद्देश का वर्णन किया है उन्होंने का है कि हमारा उद्देश ऐसा होना चाहिए कि हम एक ऐसे स्वाशासित राज्य को establish करें जो Great Britain जो की उपनिवेशी शासक है हमारे यहां जिस तरीके का उसके यहां पर एक श्वाशासन है जिस प्रकार का जिस प्रकार का स्वराज उसके यहां है वैसा ही स्वराज जहां हमें अपने हां establish करने है बड़ी समर्थन की बात हो गई है जिस तरीके से Britain एक स्वराज को feel करने वाली जो संस्था है स्वराज जहां पर है खुद का शासन जहां पर है हमारे यहां नहीं है तो हमें भी इसी तरीके की संस्था बनना है इसी उद्देश के साथ हम आज के दक्ष्टा शुरू करते है और उसके अनुसार जह आगे काम को यह जो भाषन दिया गया इससे जो उग्रराष्टवादी लोग तो थे वो और ज़ाधा प्रेरित हुए और जब वो और ज़ाधा प्रेरित हुए तो कॉंग्रेस में और ज़ाधा फूट पड़ गई आपस में ही कि एक पक्ष पूरी तरीके से उग्र राष्टवात उग्र कह सकते हैं राष्टवात ये पक्ष में हो गया और दूसरा जो था वो नरम पंथ में था नरम पंथी विचार में था जो उग्र राष्टवादी हुए ये गरम पंथी कहला है और ये फिर ये जो मामला है ये काफी अधिवेशन में ये गरम दल और नरम दल का भाजन हो गया और गरम दल और नरम दल के भाजन में कॉंग्रेस की वर्चस्वता जो है वो नरम दल के हाथों में नहीं गरम दल जो है वो extremist activities के लिए वो अलग तरीके से वो काम करने लिए अब इन सब चीजों को देखते हुए Britishers को एक बार फिर से मौका मिला और उन्होंने बाटो और राजकरो की नीति का पालन किया और इस नीति का पालन करने के लिए 1907 के बाद धीरे धीरे इस प्रकार की कोशिसे करी जाने शुरू कर दी गई जिससे की लगे कि हम आपके लिए कुछ सुधार ले कर गी और इसी पहला क्या किया गया मौरले मिंटो सुधार लेकर किया इस मौरले मिंटो सुधार में कहा गया कि आप जिस तरीके की डिमांड्स रख रहे हैं उस डिमांड्स में से कुछ डिमांड्स को हम लेकर किया हैं जिससे कि जो प्रशासनिक गलतियां हैं उसको थोड़ा सा सुधार आ जा सके और ये भी कि उनका प्राथमी कुद्देश का प्राथमी कुद्देश यहां पर क्या है वो ये है कि ये जो आपस में जो फूट पड़ी है सूरत अधिवेशन में इसका लाब उठाये जाए नरम पंथियों की और ब्रिटिश जो है वो जुख चले अगर नरम पंथिय तो किसी को एतराज भी नहीं होगा तो इस तरीके की नीतियों का पालन करने के लिए 1909 में इस चीज लेकर क्या थे वाइदवी 1909 तक यहां ब्रिटिश के खिलाफ जो इंडियन्स है उनकी डिमांड क्रियेट होने लगी थी कि हमको प्रशासन में सुधार के लिए भारतियो की जो रिप्रेजेंटेटिवनेस है या निकि उनका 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 जो प्रतनिधित्व है उसको बढ़ाया जाए और इस इस डिमांड को इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया 1909 में इस डिमांड को एक्सेप्ट करने के दो तीन तरीके रखे गे सुधार हुआ अच्छा इसके अलामा 1911 में भी एक काम इन्होंने किया हलाकि उसपे हम बात में बात करेंगे लेकर 1909 में जो माले मिंटो रिफॉर्म आया है इसमें Imperial Legislative Council जो है Imperial Legislative Council और जो प्रांतिये परिशद हैं जो regional जो councils हैं प्रांतिय परिशदे जो हैं उसमें जो चुने हुए सदस्य हैं उनकी संख्या बढ़ा दी गई इसमें imperial legislative council और imperial legislative council और साती सात वो जो प्रांतिय परिशद है प्रांतिय परिशद प्रांतिय परिशद इनमें सदस्यों की संख्या क्या कर दी गई सदस्यों की संख्या को बढ़ा दिया गया बढ़ा दिया गया ठीक है सदस्यों की संख्या को बढ़ा दिया गया और अधिकांश जो लोग हैं वो अप्रत्यक्ष पद्यति से चुन करके यहाँ पर आने शुरू हो गया अधिकांज जो लोग थे अधिकांज जो लोग थे वो अप्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष तरह से चुन करके आए ठीके समझ में आ रही कि नहीं बात काउंसिल अब जेको इसको थोड़ा सा थोड़ा उस तरीके समझाने का प्रयास करें जैसे कि जो काउंसिल के मामले हैं लेजिसलेटिव काउंसिल जो इंपिरियल लेजिसलेटिव काउंसिल के मामले में परिशदों जो प्रांती परिशदों के द्वारा और प्रांती इन सदस्यों को उसमें कुछ सीटें जो है रिजर्व करी जाने शुरू कर दीुल और कुछ सीटें जो है वो जमिदार थी जागीरदार थी उनके लिए बharaat में रह रहे है ऑंने अगर बात करें ज rumor ली बात करते हैं तो इन 68 सदस्यों में से 36 जो है वो अधिकारी होंगे पांच जो है वो नामजद अधिकारी होंगे ठीक है ठीक है यह पांच नामजद होंगे पांच नामजद नामजद मतलब जिनको नॉमिनेट किया गया हो लेकिन यह अधिकारी नहीं होंगे प्रिटिश अधिकारी नहीं होंगे किसी भी तरिक है ये आईंगे और जो 6 बचे हुए जो 27 सीटे हैं 27 सीट्स उन 27 seats में चुने हुए लोग आएंगे जिन में से 6 जो हैं वो बड़े जमिदार के रूप में आएंगे दो ब्रिटिश पुझी पती के रूप में आएंगे ऐसा करके तो ये जो है आपका ये मौरले मिंटो सुधार है दूसरा इसी मौरले मिंटो सुधार में जो मुसलिम्स हैं मुसल्मान जो हैं मुसल्मानों के लिए मुसल्मानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की जो मांग थी उनकी पृथक निर्वाचक मंडल की जो मांग थी उसको स्विकार कर लिया गया तो आप देखिए वास्त्रिक रूप में अब ये प्रथक निराचक मंडल की मांग कौन से मुसलिम कर रहे थे बेसिकली ये मुसलिम लीग के जो सदसे थे मुसलिम लीग ठीक है मुसलिम लीग के जो सदसे थे वो इसकी डिमांड कर रहे थे मुस्लिम लीग भी तो इंडियंस थे ना उस समय और यह वाली जो टिमांड थी यह जो उपर वाली हमने डिमांड बताई एंक्सांपल के तोर पर ये वाली जो demand थी, ये Congress की तरफ से करी जा रही थी, कह सकते हैं कि जो Congress को उसमय नरम दल लिड कर रहा था, ठीक है? तो नरम दलियों की बात मान ली, जो की उग्ररास्टवाद के खिलाफ थे, और उस समय उग्रास्टवाद सही दिशा में जा रहा था, उन्होंने muslims की बात मान ली उन muslimानों की जो muslimली की सदस्ज से थे जो रास्ट विरोधी हो रहे थे जिनको सिर्फ अपने संपरदायवाद से ही कह सकते हैं लेना देना था कहने को इन्होंने भारतियों की बात मानी लेकिन ये वो भारती थे जो शायद एक तरीके से देखा जाए तो भारत के पक्ष में नहीं है मतलब यूँ नहीं का जा सकता है कि ये भारत के पक्ष में नहीं जाना चाते लेकिन इनकी गत्वीदियां जो है वो भारत के पक्ष में नहीं जा रही है ये था इनका सुधार और इस माध्यम से आप देखिए बड़ी आसानी से इस मांग ने हिंदू और जो मुस्लिम एक्ता है उसमें संप्रदायवाद का विश्घुलने का काम किया और इस काम ने गरम दल को अंग्रेजों के करीब ये अंग्रेजों के करीब आ गए लाने का प्रयास हुआ इसमें और गरम दल नरम दल को अंग्रेजों के करीब लाने का प्रयास किया गया और गरम दल को नरम दल से दूर करने का प्रयास किया गया इस एक्ट के मध्यम से, हाला कि एक्ट लाने के बाद नरंदल के लोगों को ये महसूस हुआ, ये ठीक नहीं है, ये अच्छा नहीं है, जो हमें रेप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए था उस तरीके का है नहीं, फाइदा उठाने का काम किया गया है, लेकिन बहराल वो कर भी क् होते थे, तो ये है, मैंने बताया ना कि, फूट डालो और राजकरों की नीति का पालन यहीं से होना शुरू होता है, तो इसी प्रकार से होना शुरू है, तो बेसिकली ब्रिटिशस के तरफ से अगर इस एक्ट के उद्देश के हम बात करते हैं, तो इसमें राष्टवाद राष्टवादियों की जो एक जुटता है, राष्टवादियों की एक जुटता जो गरम दल और नर्डल के रूप में देखने को मिल रही थी, उसमें फूट डाला जाए, नरम दल को प्रभावित करके अपने पक्ष मे लाया जाए, ब्रामित किया जाए उन्ने, बिसिकली भ्रमित करने का यह काम किया गया था ना भ्रमित किया ज़या यही जो है इस मौरले मिंटो सुधार का जो है वो उद्धेश था बिसिकली ठीक है तो आई होब कि आपको यह वाला पॉइंट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा गरमदल और नरमदल वाला और इसके बाद जो है यह आपका एक मौन्टेंग्यू चैन्सफोर्ट रिफॉर्म आता है क्योंकि 1909 वाला जो यह सुधार था यह 1909 वाला सुधार काम नहीं किया लोगों ने इसे रिजेक्ट कर दिया तो इसलिए अब हम लोग को मौन्टेंग्यू चैन्सफोर्ट रिफॉर्म के बारे में समझना होगा देख के बाद आने वाला जो यह जो मौन्टेंग्यू चैन्सफोर्ट सुधार है क्या यह वास्तविक रूप में कुछ सुधार लेकर करके आएगा फिर से एक बार मैं आप लोगों को याद करा देना चाहता हूं कि सुधार कौन ला रहा है ब्रिटिश गवर्मेंट जो है वो इ कुछ बिगड़ अगया है लेकिन वास्तविक रूप में यह सुधार नाम जो है यह केवल इंदुस्तानियों के लिए था और वो भी जो की उदारवादी थे उदारवादी या फिर आप इन्हें यूँभी कह सकते हैं जो की उग्र रास्तवाद जिनके अंदर नहीं था उनके लिए लिबरल्स जो थे उनके उनको अपने पक्ष में करने के लिए ब्रिटिशर से लेकर के आये थे लेकिन कहीं न कहीं वो लिबरल्स भी इनसे संतुस्ट नहीं थे इनके सुधारवादी प्रोग्राम से वो भी संतुस कि नहीं अपे बढ़िशह सबको तो खो नहीं सकते मैंने आपको बताया कि दो तरीके के चीजb इसकर है एक जो लिबरल्स थे मैंने का एक अग्री राष्ट्वादी थे और दूसरे जो है वह हम कह सकते नरं पंती थे थे नरं पंतीयों को नरं जो पंती थे उनको अपने कंट्रोल में करने के लिए साथ ही साथ एक जो संपरदय में Muslim संपरदय का जो एक पूरा रूप हमको देखने को मिलता है जो Muslim League वाला है मुसलिम लीग वाला उसको संतुस्ट करने के लिए पर क्योंकि ये दोनों ही भारती हैं जो कि बिलीव कर रहे हैं ब्रिटिश जो कानून आ रहे हैं उसमें उन्हें लगता है कि इससे कुछ सुधार हो सकते हैं या होने के पक्ष में आए हैं लेकिन वास्तिविक रूप में ज परमदल में जो मांसिकता जो अंतर जो पैदा हो रहा है उस अंतर को यहां पर और बढ़ा किया जा सके हैं लेकिन विरोध होना था क्योंकि इन्होंने देखा कि यार सही में एकसेप्ट नहीं किया नहीं सकता है बहले इनकी तरफ से कुछ बहुत जादा विरोध नहीं इतनी नाम मातर की थी कि उससे कोई खास फर्क नहीं पढ़ने वाला था और सुधार चाहिए था अच्छा सुधार चाहिए था सुधार के रोप में दिखावा नहीं चाहिए था इस क्रम में Montague चैंसफोर्ट रिफॉर्म आता है इसके शुरुवाद कुछ इस तरीके से हो रही है कि 20 अगस्थ सन 1917 को ब्रिटेन की जो कॉमन सभाय है इसको कहते हैं एट याद रखना है आपको 20 अगस्थ 1917 ब्रिटेन के हाउस आउफ कॉमन्स में इसमे वहाँ पर इसको बोल सकते हैं जो आम सभाज इसको बोला जाता है house of commons ठीक है उसमें जो है montague ने गोशना करी ठीक इसी को हम लोग बोलते हैं ये अगस्त गोशना के रूप में जाना जाता है इसको क्योंकि अगस्त में आई इसी को आप अगस्त गोशना के रूप में जान सकते हैं या फिर आप इसे Pontegu घोषणा की रूप में जान सकते हैं Pontegu घोषणा की रूप में जान सकते हैं इसने घोषणा करी घोषणा की रूप में एक प्रस्ताव जो है वो House of Commons में लेकर के आया जा रहा है जिसमें जो है ये कहा जा रहा है कि हमको कुछ सुधार के रूप में कुछ कानून पेश करने चाहिए और इनकी इस बात को मानते हुए ये कहा गया कि भाई ठीक है प्रस्ताव के अनुरूप एक ड्राफ्ट तयार करिए वो ड्राफ्ट तयार हुआ और उस ड्राफ्ट की तयारी में दो लोगों का नाम आता है एक तो भारत मंत्री है ये मॉन्टेग्यू कौन है ये भारत मंत्री थे उस समय भारत मंत्री का जो पद है वो बनाया गया था मैंने आपको बताया ठारा सो अठावन का जो एक्ट आया था उसके द्वारा और भारत में जो ब्रिटिश जो कार्री हो रहे हैं उसके एक तरीके से रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर वो ब्रिटेन से जो है जो यह विक्ति यहां पर आ रहा है वो यह यह भारत मंत्री है यह ठीक है उसके लावा गवर्नर जेनरल भी है यहां पर जो व वायसराय हैं अब इन दोनों के साजहा दिमाग से एक प्लैनिंग करी गई है या फिर एक कह सकते हैं कि एक योजना बनाई गई है 1918 में इसकी घोशना करी गई फिर ना यानिकि जो पहले इन्होंने बात कही उसको ध्यान में रखते हुए इन दोनों कि ये घोशना हुई है 1918 में 1918 में इसी को भारत में अब इन्होंने इस सुधार में जो भी सुझाव दिये इनी सुझावों के आधार पर एक एक बनाया गया जो 1919 में भारत आया जिसे बोला गया भारत परिशद अधिनियम 1919 या मॉन्टेग्यू चैंसफोर्ड रिफॉर्म तो यही है हमारा मॉन्टेग्यू चैंसफोर्ड रिफॉर्म इसका नाम जो है क्या है मॉन्टेग्यू चैंसफोर्ड चैंसफोर्ड सुधार वास्त्विक रूप में क्या है आरत परिशद अधिन प्रप्रणियम उन्नीस सो उन्नीस ही है और कुछ नहीं अब यही नाम आपने 1909 में भी पढ़ा था बस वो नाम यहां पर चेंज हो गया था वो मौरले मिंटोर्स रिफॉर्म था और ले और मिंटो के द्वार लाया गया था अब इसमें क्या किया गया जो 1919 में जो विधान स उसे सदस्यों की संख्या जो है वो बढ़ाई गई तो क्या-क्या सुधार हुआ है जो प्रांतिय विधान परिशद जो है प्रांतिय विधान परिशद इसका जो है इसका आकार बढ़ाने की बात की गई इसका आकार बढ़ाया गया आकार बढ़ाना मतलब सदस्यों की संख क्या पर जादा करी क्योंकि पिछली बार मैंने आपको बताय था और यह भी कहा गया कि इसमें अधिकांश जो सदस्य चुने करके आएंगे इसके जो चुन करके आने की बात के पिछली बार जो है ना बहुत कम लोग जो है वो चुन करके आये थे और उनमे में जो लोग आये थे वो उसमें से नॉमिनेटेड जो मेंबर्स थे वो थोड़े जाड़ा थे इस बार इसलिए यही का आगया कि वही चुन करके थोड़े ज़्यादा लोग आएंगे ज़्यादा तर लोग जो होंगे वो उनका election होगा elect हो करके यहाँ पर आएंगे ऐसी नहीं आएंगे लेकिन जो बड़ी बात हुई जो इस कानून में जो सबसे बड़ी बात हमको देखने को मिली वो देखने को मिली दोहरी शासन व्यवस्था जिसको डायर की कहा जाता है दोहरी शासन व्यवस्था ठीक है दोहरी शासन व्यवस्था अब ये जो दोहरी शासन व्यवस्था था जिसे डायर की कहा जाता है जिसे द्वैध शासन भी कहा जाता है इसी को आप द्वैध शासन बोलते हैं द्वैध शासन ये एक खतरनाक रूप में वो सामने आ रहा है जिसमें दिखाने को ये कहा जा रहा है कि देखिए आपका ज़्यादा involvement हो रहा है आप इसमें चीजों को involve कर रहे हैं आरक्षित विशय आरक्षित विशय का मतलब हो गया इसको इंग्लिश में आप बोल सकते हैं इस आरक्षित विशय में जैसे जो वित्त है finance से समबन्दित जो चीज़े हैं कानून से समबन्दित जो चीज़े हैं व्यवस्था से संबंदी जो चीजे हैं, ये सब जो हैं, ये किसके अंतर गताएंगी, ये आपके आरक्षित विशय के अंतर गताएंगी, इसकी अलावा दूसरा जो था, उसको बोला गया हस्तांतरित विशय, ठीक है, अब दूसरा विशय कौन सा हुआ, हस्तांतरित, हस्तां कमिंत्रित विशय जो थे इनमें कहा गया इनमें कुछ विशय रखे गए जैसे कि आप इसमें स्वास्थ रख सकते हैं जनख्ल्यान रख सकते हैं और इसमें टो भी लोक कल्यान की जो चीजेएं प्र हम्हिनुज या फिर इस्थानिय स्वशासन नगर खानी स्वशासन वाला खानी वसाशन इस तरीके की जो चीजें होंगी यह आएंगी हस्तानांत्रिष विश्य में अब इसमें देखें चेंजेस किस प्रकार से आखिर इसका अर्थ क्या होगा और इसमें गलत क्या था रक्षित विश्य है यह सीधा गवर्नर के प्रत्यक्ष नियंत्रण में थी यह इसके लिए पूरी तरीके से गवर्नर अपनी शक्ति का प्रयोग कर सकता था और जिस तरीके का चायो उस तरीके का इन विशियों पर वो कानून बना सकता था इसमें जो कह सकते हैं कि गैर सरकारी लोग थे वो हस्तक शेप नहीं कर सकते थे किसी प्रकार की कोई मना ही नहीं कर सकते लेकिन वहीं पर अगर हम अस्तानंत्रित विश्यों की बात करते हैं तो इसमें क्या होता था इन विश्यों में जो उत्तरदाई जो मंत्री हैं क्योंकि विधाई का के प्रती उत्तरदाई है, तिक इसके ये किसके अंतर कता रहा है, विधाई का, विधाई का के प्रती उत्तरदाई, उत्तरदाई मंत्री, और इसमें ज्यादातर भारती थे, ये वो सब्जेक्ट है जिसमें भारती थे, अब भारती ये स्वास्त के उपर कानून बढ़ना चाहते हैं बिल्कुल पर आएगा और अगर कुछ ऐसी चीज होती है मान लेते हैं अब यह सब चीज़ें सोचके नेखिए कितनी बड़ी बात है यह सारे विशह भारतियों के हाथ में यह विशह मान लेते हैं गवर्नर के हाथ में ठीक है अंगरेजों के हाथ में कोई बात नहीं है एट लिस्ट यह वाले विशह विशह तो भारतियों के हाथ में आए लेकिन देखने में तो यह अच्छा लग रहा है वास्तविक रूप में बड़ा गंभीर था क्यों गंभीर था क्योंकि इस वर्ग मे या वित्त से रिलेटेड कोई भी विशह है तो वो किसके अंतरगत आ जाता था मतलब आप कानून बताईए कि हमें यह यह चीज़ें लानी है उसके पैसा सेंक्षन कराने के लिए फिर आप डिपेंड हो जाईए तो अल्टिमेटली यह डिपेंडेंसी इनके अंतरगत बनी तो जो हुआँ नहीं ही रही देखने में ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर हमारा जरूर कह सकते हैं कि एंवलमेंट बढ़ा है लेकिन वास्तवीकरूप में कोई इंवलमेंट बढ़ा नहीं था है , इसके अलमा अगर मन्तरियों के द्वारा कोई ऐसा निरमान लेते हैं वित् से नुकसान पहुचा सकते हैं मंत्रियों ने उसको बनाया है तो मंत्रियों त्वारा जो निर्णे लिया गया यह जो मंत्री है न क्योंकि उत्तरदाई है इसलिए इनकी जो निर्णे हैं इनके द्वारा जो भी निर्णे लिया जा सकता था उस निर्णे को गवर्नर जो है कर सकता है तो यह एक बात थी इसकी अलावा सदनों की बात कर लेते हैं केंद्र में दो सदन एक उच्छ सदन एक निम्न सदन जो उच्छ सदन है जिसे आप legislative assembly बोल रहे हैं उसमें 144 में से जो निचला सदन था उसमें 144 सदस अधसे होते थे जिसमें से 61 जो है वो नामजद होते इसमें 60 सदस्च होते थे, जिसमेंसे 26 जो है, वो नाम्जत थे, नाम्जत का मतलब नॉमिनेटर नेटर इसमें तो कहने का मतलब इस्ट्रक्चर है, यह फिर इतना ज़्यादा अच्छा नहीं था कि हम यह कह सकते हैं कि ये कोई सुधार के रूप में लाए गया और इसमें तो एक और बड़ी बात करी गई थी वो ये थी कि जो सामपरदाइकता का भेदभाव पैदा किया गया था 1909 के एक्ट के द्वरा वो यहाँ पर भी पैदा किया गया कैसे पैदा किया गया ना सिर्फ मुसल्मान ना फिर ना सिर्फ मुसलिम बलकी सिख इसाई एंगलो इंडियन एंगलो इंडियन ठीक है इत्यादी वर्ग जो थे ये जो वर्ग थे इनके लिए भी प्रथक निर्वाचक मंडल प्रथक निर्वाचक जो मंडल था उसको कर लिए यानि कि एक तरीके से जो डिवीजन का पेनेटरेशन था विभाजन की जो स्थिती थी वो और गंभीर करी गई और ज्यादा उस कह सकते हैं कि डिवाइड किया गया यह अच्छी बात नहीं थी किसी भी एंगल से अगर आप देखोगे तो यह अच्छी बात नहीं थी किहने को यह मान्टेग्यू चैन्सफुर्द रुफान है relatively इं खतरनाक से सरकार के पास में प्रांती सरकार के ऊपर जो भी आप देख सकते हैं प्रांती सरकार करें दो इस इसक्रामामलो में केंद्र के पास में अबाध नियंतरन आ गया पूरी तरीके से बाध्रहिट जो एक परीक करनियांतरन आ गया 1920 में अगर हम बात करते हैं अचहां, इन में मैंने बताई चुन करके आएंगे वो जो चुन करके जो लोगों के पास जो मत का जो अधिकार था ना, वो मत का अधिकार बहुत कम लोगों के पास था मत का अधिकार मिला लेकिन मत का अधिकार सीमित था 1920 में जो मतदान हुए 1919 के एक्ट के आने के बाद 1920 में जो मतदान हुए उसमें निचले सदन के लिए जिसमें 144 सदन से थे उसमें वोटर्स जो थे वो तकरीबन 9,9,000 के आसपास थे और वहीं उच्च सदन के लिए वोटर्स की संख्या मात्र 17,000 के आसपास थी यहनि पूरे देश में से केवल 9,000,000 या 17,000 लोग जाकर के वोट कर रहे हैं बाकी की लोग क्या कर रहे हैं उनको वोट देने का अधिकार नहीं था इस तरीके के जो प्रावधान आये इस तरीके का जो सुधार आया इन सुधारों को लोगों ने रिजेक्ट कर दिया बिल्कुल अनेकसेप्ट कर दिया क्योंकि ये भी सुधार के नाम पर एक तरीके से चल ही थे रास्टवादी इससे बिल्कुल संतुस्ट नहीं थे अगस्त 1918 में इंडियन नेशनल कॉंग्रेस ने इसके लिए एक विशेश सत्र जो है वो बंबई में बुलाया जिसकी अध्यक्ष्टा हसाम इमाम ने करी और इस प्रस्ताव को पूरी तरीके से निराशा जनक और अशंतोज घोशित किया और कहा कि हमको इस एक्ट के बजाए अपना स्वशासन चाहिए तो स्वशासन की जो मांग थी वो कई नहीं कई ब्रिटिशस खुद ही बढ़ा रहे थे वई 1905 से जो स्वशासन चल रहा है उसमें एक लॉलीपॉप की तरह 1919 का एक्ट दे दिया आपने हमें तो चाह कि हम मान जाएंगे लेकिन हम मानने वालों में से नहीं थे 1919 में फिर से आप कान पकड रहे हैं और कह रहे हैं अच्छा आपकी बार हम सुधार ले करके आ रहे हैं तो इस बार तो बिलकुल खातम भाई बहुत हो गया तुम बेवकूस समझ रहे हो क्या हमें तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए उन्होंने स्वशासन की डिरेक् भी नरम पंथियों में अउदारवादियों में कुछ लोग ऐसे थे जैसे कि सुधार वादियों में एक नाम है सुरेंद्रनात बनर जी और कॉंग्रेस के दूसरे वधरनेता वगरा थे वह इस प्रस्ताव के पक्ष में थे उनको लगता था किसे हम धिरे-धिरे करके चीज पूरी होंगी, लेकिन इट विल टेक लॉंग टाइम, बहुत लंबा समय लेने वाला था है, सब चीज इतना बरदाश करने की छमता, अब रास्टवादियों में नहीं बची थी, सो उन्होंने कॉंग्रेस से निकल करके एक कॉंग्रेस लिबरल एस्सोसियेशन इस्टाबलिश किया, ठीक है, कॉंग्रेस, कॉंग्रेस लिबरल, लिबरल एस्सोसियेशन, यो है, ये सुरेंदरनाथ बनरजी और अन्ने लोगों ने बनाया, ठीक है, यह चीज़ हमको ध्यान रखनी है जो कि इसके पक्ष में थे कि ठीक है हम कर लेंगे थोड़ा बहुत मैनेज लेकिन इसका कुछ खास हुआ नहीं और आगे चल करके यह जो लोग उधारवादी कहला इनके मेंबर्स जो है वो उधारवादी कहलाते हैं उधारवादी और इन उधारवादियों का आगे चल करके कोई खास अस्तित्तो बचा नहीं तो बेसिकली हमने यह सीखा कि मॉन्टेग्यू चैंसफोर्ड रिफॉर्म जो था वो पूरी तरीके से ब्रिटिश सुधार के नाम पर ब्रिटिश के द्वारा भारतियों के सुधार के नाम पर एक प्रकार का चल था अब क्यूंकि यह चल था तो इस चल के पीछे कि जो मंशा है वो लोगों को समझ में आ गई थी और इसका विरोध होना तैं हुआ और होना ही था भाई थोड़ी बना सकते हैं आप इतनी देर तो विरोध किस प्रकार से हो रहा है जगा जग रुकता है वो फैलानी शुरू करी प्रिटिश सरकार की जो वास्तुविक मान सकता है वो एक से दूसरे में फैलानी शुरू करी वो ऐसे भी आने आपको बताये कि इससे पहले जन जागरण हो चुका है तो अब आप इस तरीके से किसी भी चीज़ को दबा नहीं सकते हैं त रूल अटेक्ट, रूल अटेक्ट 2019 में आया कब आया, नाइन टीन हन्डेड, नाइन टीन, नाइन तीन, 1919 में इस एक्ट के आने के पीछे एक वजह तो मैंने आपको बताया कि ये जो मॉन्टेग्जू ट्रैंसफोर्ड रिफार्म था, मॉन्टेग्जू, जेम्स फोर्ड, जेम्स फोर्ड उधार एक तो भाईया ये था एक करण तो ये है कि इसका लोगों ने विरोध किया और इस विरोध को ब्रिटिश जो कह सकते हैं सरकार है वो तो कैसे ही स्विकार कर सकती थी करी नहीं सकती थी है न इसलिए और दूसरा इस दौरान 1919 से पहले के कूछ ऐसे घटनाए घटित हुई जिसकी वज़ा से बहुँ सारे लोग छेतरी ये भारतीय जो थे वो भारत के छेतरीर lug जो अलग-अलग खेतरों के जो लेख थे उननोंने अलग-अलग जगों पर छोटे पोटे अंदोलन किया जैसे की कमपारण 1918 में आंदोलन, मिल मजदूरों का था यह आंदोलन और 1918 में ही खेडा आंदोलन यह सब हुआ और इन सब में भी ब्रिटिशस को हार मैसूस हुई इससे पहले आप 1919 में यह एक्ट लेकरके जो आएं हैं इसको भी लोगों ने रिजेक्ट कर दिया इसमें भी आपको हार मैसूस हो रही है इसके पहले थोड़े बहुत ठीक ठाक कारे किये गए थे जैसे कि 1911 में 1911 में बंगाल जो है जो विभाजित हुआ था उसको एक किया गया था उसमें जो है बंगाल को एक करने के परशाद जो है वो बिहार उड़ीसा और बिहार अलग-अलग थोड़ी सी वह बढ़वारे किये गए थे आशा क्या धार पर तो उन सब चीज़ों को हटा दिया जया तो बाकी सब यह यह सब इन लोगों ने गड़ बड़ सर्वर किया है तो बिटिशर्स को बिटिशर्स को न सिर्फ मॉन्टेग्यू चैंसफोर्ट सुधार का विरोध जिलना पड़ा तो कह रहें यहां की जंता विरोध करना सीख गई है कोई भी चीज लाओ इने पसंद नहीं आती है विरो यहां बूझके कर रहे है अब लौ जो बनाय जा रहे है आप वही लौ जब आप अपने देश में लागू करते हो सही होते हैं वही कानून तो आप यहां पर भी तो अब Britishers को एक ऐसा कानून चाहिए था, जो इनकी आवाज को रोक सके, लेकिन ऐसा तो दुनिया में कोई कानूनी नहीं था, फुद के उनके देश में नहीं था, तो अपने देश में तो हमें कान खोल के रखने पड़ेंगे, आँखोल के रखनी पड़ेंगी, इस देश के लोग जो हैं, जो जाग चुके हैं, अब इनके लिए हमें अपनी आखें बंद करने पड़ेंगे, और अपने कान भी बंद करने पड़ेंगे, हमें इन्हें ऐसे एक्ट से परचित कराना पड़ेगा, जो वास्तिक रोपे सारे एक्ट को नल एन वॉइड कर देता है, कोई क दिखाना चाते हैं, कि हम तुमारी डिमांड्स को ध्रेदरे करेंगे पूरा कर रहे हैं, और दूसरी ओर, अगर कोई विरोध कर रहा है, तो सरकार जो है, वो दमन करने के लिए लोगों का तयार है, उक्रांतिकारियों को फांसी दी जा रही है, लोगों को जेल भेजा जा है, अबुलकलामाजाद जो थे, उनको जेल भेज दिया गया, सरकार जो है, वो कानून का शासन यहां पर लागू करना चाती है, लेकिन वो जबरन कानून का शासन लागू करना चाती है, तो यहां पर एक ऐसा कानून लाया गया, सरकार ने एक ऐसा कानून बनाया, जो कानून के शासन के सिध्धानतों के प्रतिकूल है कानून के शासन के प्रतिकूल अरे भाई यह जो रॉलेट एक्ट है ना इसके बारे में यही का जा सकता है रॉलेट एक्ट रॉलेट एक्ट क्या है रॉलेट एक्ट वास्विक रूप में कानून के शासन के प्रतिकूल है व लेकर के आ गए है और उन्हों ने यह भी कहा कि अगर कोई भी व्यक्ति जो सुधार से संतुस्ट नहीं है इसको क्यों लायगया उसका उदेश ही है जो सुधार एकसेप्ट कर लो सुधार को एकसेप्ट नहीं जो करेगा जो जोद करेगा उन राष्टवादियों को के खिलाफ इस रॉलेट एक्ट का प्रयोग किया जाएगा और रॉलेट एक्ट का प्रयोग किया गया मार्च 1919 में सरकार ने केंद्रिय विधान परिशद में इस कानून को पास किया मार्च 1919 केंद्री विधान परिशद केंद्री विधान परिशद द्वारा इस कानून को पास किया गया और आपको मैं बताऊं कि उस समय केंद्री विधान परिशद में जितने भी भारतिय इतने भी आपके भारतिय सदस्य थे सदस्य इन सब ने विरोध किया एक एक भारतिय सदस्य के विरोध एक भी यहाँ पर यूनिटी देखनों को में लिए चाहे वो उधारवादी हो चाहे वो उग्रवादी हो विचारधारावला हो कोई भी हो सबने विरोध किया क्योंकि ये थो ऐसा एक था ना जिसमें कहा गया कि हम सुनेंगे नी जेल में डाल देंगे और जो सदस्य करेंगे तैं हो जाएगी ये तो कोई भी विरोध कर सकता था कोई भी कितना भी छोटी थोड़ी से पुद्धी उसके अंदर होगी तो ऐसे कानून का समर्थन तो वो करी नहीं सकता है चाहे वो निजी स्वार्थ की यहां पर बात आए चाहे किसी भी तरीके की तो इसका परणाम यहां पर क्या है कि सब ने विरोध किया उसके बावजूद भी इस एक्ट को मार्च 1919 में पास कर दिया गय 1919 में इसको पास कर दिया गया और इसी लिए इस एक्ट को बिना अपील बिना वकील और बिना दलील क्या कहा गया इसे बिना अपील बिना वकील और बिना दलील वाला बिना दलील वाला कानून क्या कहा गया इसे बिना अपेल बिना वकील और बिना दलील वाला कानून कहा गया यह है रॉलेट एक्ट इसमें कैदी जो है उसको अदालत में प्रत्यक्ष उपस्थित करने के लिए जो कानून था ब्रिटेन में वो जो नागरिकों को दिया जाता था उसको पुरी तरीके से खतम कर दिया गया उसकी स्वाधिनताय समाप कर दिया उसकी जो बुनियादी जो मांग होती है कि भाई अगर आप गिरफ्तार किये जा रहे हैं तो आप के पक्ष रखने के लिए आपका वकील होना चाहिए सब समाब बिलकुल कुछ नहीं मिलेगा बिलकुल खतम कर दिया जाएगा सरकार ने रॉलेट एक्ट से इस प्रकार की अदम में शक्तिया जो है वो प्राप्त करनी किसी को भी गिरफ़तार करनी इसे इसे काला कानून के संग्या दिगई इसकी आलामा इसे आतंक वादी अपराध अधिनियम के रूप में जाना गया के रूप में जाना गया कि ब्रिटिशर्स हमारे यहां के जो उग्र राष्टवादी थे ना उनको आतंगवादी कहते थे मतलब अगर आपने उग्र राष्टवाद दिखाया तो आप आतंगवादी हो जाते थे इस तरीके की चीजें जो है ब्रिटिशर्स के द्वरा यहां पर लेकर किया जाती थी इसके विरोध में देश्व्यापक कह सकते हैं कि विरोध होने शुरू हुए परवरी 1919 में गांधी जी सहित तमाम सारे लोगों ने इसका विरोध करने के लिए आवाज उठाई और 6 अप्रेल सन 1919 को देश्व्यापी हरताल हुई देश्व्यापी हरताल 6 अप्रेल 1919 को ठीक है 6 अप्रेल 6 अप्रेल 1919 को देश्व्यापी हरताल हुई अलाकि ये जो हरताल थी भारतियों के तरह जो करी जा रही थी ये पूरी तरीके से प्लैंड थी और ये प्लैनिंग के पीछे जिस व्यक्ति का दिमाग था वो एक नए नेता के रूप में भारत में आया था नए रास्ट नेता के रूप में भारत में इंटर्डूज हो रह दिल्ली में इसकी बागदोर जो है स्वामी श्रद्धा नंजी ने समाली ती गरफतार कर लिए गए गांधी जी भी गरफतार कर लिए गए उनके तमाम सारे साथी जो थे वो गरफतार कर लिए गए बहुत सारे नेताओं ने गरफतारी दे दी बहुत सारे नेता गरफतार हु और त्याग्रह दो शब्द का प्रयोग किया था उसी असहयोग और सत्याग्रह का उनों ने यहां पर पूंता प्रयोग कर दिया पूंता राष्ट के लिए पहली बार राष्ट के लिए इस्त्रेगे का प्रयोग होते वे देखने को मिल रहा है भारत से अंग्रेजों को खिला के डॉक्टर सैफुद्दिन किचलू और डॉक्टर सत्यवरत पाल किरफ्तार हो गए और उनकी गिरफ्तारी ने तो एक दम पंजाब में आग की तरह काम कर दिया घी में आग की तरह काम कर दिया और इसके विरोध में आपको मालूम है यह जन सभा हाजित करी गई थी जलिया वाला बाग में, बात करेंगे हम जलिया वाला बाग की, लेकिन बीच में गांधी जी का नाम यहां पर आया है, आपको मालूम है रॉलेट एक्ट के, रॉलेट एक्ट यही है, यही रॉलेट एक्ट है, तो हम थोड़ी सी बात यहां पर गांधी जी के बारे में करेंगे, और पूरा एक जो time tenure है उसके उपर हम discussion करेंगे इसको अलग-अलग भागों में भी हम बाट के बात करेंगे ये इधियास का ये वाला जो समय है पूरी तरीके से mixture है अब ये mixture कैसे है इसको भी जरद देख लेते हैं ऐसे है कि अब आप देखिए यहीं पर ही आपको यहीं पर ही आ गांधी यूग जो है वो 1915 से शुरू हो जाएगा जब गांधी जी अफ्रीका से वापस लौट रहे हैं भारत में ठीक है इसी दौरान हमको जो है 1919 का जो कह सकते हैं जलिया वाला बाग है इधियास का वह भी फेस हमको जलिया वाला बाग यह जो फेस है वह भी हमको यहां में अबियरा ब इसी में 1923 में आप देखेंगे की एक अलग से कौंग्रेस से अलग होके पार्टी बन रही है जिसे आप स्वराज पार्टी कह रहे है अब इसे आप Congress के रूप में, अब ये हिस्सा जो है, वो Congress का है, ये हिस्सा गांधी जी का है, ये हिस्सा अंदोलन का अलग से है, जिसमें गांधी जी इन्वाल्व, अनलब ड्रेक्ली इन्वाल्व नहीं है, ठीक है, ये गांधी जी है, ये इसमें गांधी जी बाद में इन् तिस तक चलेगा अब यहाँ पर यह गांधी यूग नहीं है उसके बाद 1930 से जो है फिर से गांधी यूग शुरू हो जाएगा फिर से गांधी जी यहाँ पर एक्टिव हो जाएंगे यहाँ पर भी गांधी जी एक्टिव हैं यहाँ पर भी यहाँ पर भी करते करते 1947 तक अब गांधी जी का योगदानी हा रहेगा तो हम इसको different phases में convert करके पढ़ेंगे लिकिन शुरुवात में सबसे पहले जब हम गांधी जी को लेकर करके आ रहे हैं तो सबसे पहले हम उनके परिचय के बारे में पढ़ेंगे गांधी यूग की जब हम बात कर रहे ख़एंगे गांधी जी के बारे में थोलबी से शुरुवात करते हुए आजे सीधा हिस्टरी में इसको जोडने का परियास करेंगे इस पूरे किरिए में उन्होंने किस तरीके का योगदान दिया है उसको समझने का प्रियास करेंगे सकता नहीं है अब हुआ यह कि गांधी जी जो है बदेख सकते हैं आपकी उन्हों ने क्या किया भिए इसके बाद अगर इसके बाद देखा जा जाय तो सीधा सीधा वो ब्रिटें से उन्होंने ब्रिटें całुN चले गए अफ्रीका से वह फिर भारत लोटे लेकिन यहां वाला पसा रहे हैं तो जो चीज यहां पर सीखी है इस जगा पर जो चीज सीखी है उन्होंने उसका implementation भारत में हो रहा है अब वो implementation किस प्रकार से हो रहा है उसको समझने का भी प्रयासम को करना चाहिए जो राष्टवादी है राष्टवादी जो देश भक्त हैं वो मतलब चाह रहे हैं कि जल्दी से जल्दी जो है भारत आजाद हो लेकिन परंपरागत तरीके से अगर देखा जाए तो वहां पर उसका असर नहीं होते हैं वह देख रहा ह में थे तो नसलवादी जो भेदभाव हैं उसके खिलाफ उन्होंने जम करके आवाज उठाई ती और इसी कारण से इसी नसलवादी भेदभाव है जो भेदभाव जो है उसके खिलाफ आवाज उठाई उन्होंने के खिलाफ आवाज उठाई गांदीजी ने कहां पर सौथ अफ्रीका में अवाज उठाइए इसके खिलाब और वहीं से वह एक अंतरास्टी ख्याती भी उनको मिल रही है अभी भारत में लोग उतना आदा परिचे नहीं है लेकिन अफ्रीका के लोग बहुत परचित हो गए उनसे इन सब चीजों को लेते हुए कैसे आंदुलन किया जाए वहाँ पर नसलवादी बेदवाओ का एक उधारण है कि भारत से जो मजदूर ये साउथ अफ्रीका जाते थे रोजगार के चक्कर में जो भी मजदूर या फिर जो भी इस तरी के लोग जाते थे उनको वहाँ पर मत देने का अधिकार नहीं था अब आप सोचिए भारत से भारत से साउथ अफ्रीका जाने वाले जो भारतिये मजदूर थे उनको वहाँ पर मत देने का अधिकार नहीं था और यदि अगर उन्हें यदिकार चाहिए भी होता था तो इसके लिए उन्हें क्या करना पड़ता था इसके लिए उन्हें कर देना पड़ता था इसके खिलाफ गांधी जी ने अवाज उठाई टैक्स देना पड़ता था इसके खिलाफ यह ऐसे नहीं चलेगा इस तरीके से अगर आप करोगे तो फिर काम नहीं चल पाएगा सो उन्होंने क्या किया 1893 से लेकर के 1914 तक सत्य और अहिंसा का प्रयोग किया यह प्रयोग उन्होंने यहाँ पर किया इसी को आप सत्यागरह का प्रयोग कह सकते हैं इसी को आप सत्यागरह का प्रयोग कर सकते हैं और इससे आधारिज जो सत्यागरह था उसमें कह सकते हैं कि उन्होंने अब बलब सारी चीज़ें सीखी भी है कि सत्यागरह किया खुद भी सीख रहे हैं और लोगों को भी बता रहे हैं यह कोई किताब में पढ़ने वाली चीज नहीं थी कि गांधी जी ने कहीं से पढ़ा था और उसको इंप्लिमेंट कर रहे थे यह तो सीखने वाली चीज थी उनके अनुसार अगर हमें बात करूँ कि भई ये आदर्ष सत्याग्रही क्या है क्या है आदर्ष सत्याग्रही एक क्वेशन आपके सामने भी आमें आरक देरो भई आदर्ष सत्याग्रही क्या है आदर्ष सत्याग्रही क्या है अगर ये प्रश्ण आपके सामने आए तो आप क्या जवाब देंगे उसके लिए सबसे पहले इस शब्द की के निर्माण को समझना पड़ेगा सत्य और आग्रह सत्य और आग्रह दो चीजों से मिल करके बन रहा भईये सत्य और आग्रह और जहां आग्रह है वहां हिंसा है क्या जहां आग्रह है जहां रिक्वेस्ट है जहां पुलाइटनिस है जहां साधुवाद है वहां हिंसा नहीं हो सकती है कैसे होगी कैसे होगी हिंसा हिंसा होने के लिए धुनों तरफ गर्म महौल होना चाहिए है वोना चाहिएगी नहीं हिंसक कैसे होगी देखि आग्रह आग्रह करना है सत्यका और स्वभाविक सी बात है जब आप किसी से कोई चीज का आग्रह कर रहे हैं सत्य का अग्रह आप किसी से कर रहे हैं आपके अंदर उस सत्य को रखनी की छमता होनी चाहिए आप किसी से कोई चीज मांग रहे हैं तो उसे रखनी की छमता थोनी चाहिए मैं चाहता हूँ कि मुझे एक गाड़ी दे दे कोई कुई भी बोल दीए अपने इसाफ से जो आपकी limit के बाहर हो जो आपकी limit के बाहर हो है वो कहते है न हाथी लाना असान है पालना कफिन है तो यह वहीं हाथी है सत्य करने को कोई भी कर सकता है लेकिन आप इसे रख नी पाएंगा असान है तो सत्याग्रह करिए, सत्यका आग्रह करिए और सत्यका आग्रह करिए request करिए और वो भी सत्यका करिए मतलब आप सोचिए दोनों टम एक दूसरे से एकदम बिंधे हुए हैं ऐसे जिसको समझोगे आप तभी implement कर पाओगी ये उनकी अपनी खुद की philosophy है आपको लगते हैं ने गांधी जी ने कैसी ये काम कर दिया मतलब यह कैसे किया या बहुत सारे लोगों को लगता है कोई महत्रपून योगदान नहीं है या उसके उपर तवाम सारे question mark लगाते हैं लोग तो question mark आप तभी लगाते हैं जब आप इन शब्दों का нуж इस्तेमाल करना ही नहीं जानते हैं या जानते ही नहीं है इन शब्दों के बारे इंट इन फैक्ट में तो यह कौँँगे कि आप इन शब्दों के बारे में कुछ भी नहीं जानते है तो सत्य और शांती कायर हैं इसलिए जो बल्शाली होता है आपको लगता है कि उन्होंने कहा कि अहिंसा कायरों और कमजोरों का अस्त्र नहीं है आप देखें इस स्टेट्मेंट को आप दो तरीके से पढ़ सकते हैं फिलोसफी है ना इसलिए एक तो अर्थ ये निकल सकता है कि अहिंसा जो है ये कायरों और कमजोरों का अस्त्र नहीं है कुछी को लगे कि कोई कायर है तो उसके पास में कौन सा अज़ार होगा अहिंसा का कोई कायर है तो उसके पास कौन सा अज़ार होगा सत्य का ऐसा नहीं है एक अर्थ तो ये निकल इसे धारण करने वाला ना तो कायर होगा और ना ही कमजोर होगा देखिए दूसरा अस निकल आया आप ये न सोचें कि किसी ने अहिंसा नामक अस्रधारण किया है तो वो कायर है कमजोर है इन फैक्ट दूसरा सोचिए जिसने ये अस्रधारण किया है उससे ज्यादा निडर उससे ज़्यादा मजबूत और उससे ज़्यादा बलशाली कोई नहीं है किताबी ग्यान है सरी इस पे इतना दा लेक्षर बर दीजिए पुरा किताबी ग्यान है जब पालन करेंगे तो आप भी नहीं कर पाएंगे पेलो हो कि मैं ऐसे विचार है येस डेफिनेटली बिल्कु सही है सच बात है ये एक ऐसे आउजार है ना मालूम है किसी के उपर प्रहार करने के लिए आपको मालूम है ये जो ये जो अहिंसा है ये जो सत्य है ये केवल निडर लोग ही अपना सकते हैं उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि ये केवल निडर लोगों का अस्त्र हो सकता है उन्होंने कहा कि अब देखे बहुत सारी चीजें हैं मतलब हिंशा को हिंशा को अगर आप कायरता से तुलना कर रहे हैं जी ने हिंसा और कायर्था की तुलना करते हुए भी एक प्रश्ण चिन उठाया और उसका भी उत्तर दिया और उन्हें का कि एक तरफ है भाई हिंसा एक तरफ है हिंसा कौन करेगा जो अपने आपको बहुत समस्ता है कि हम तो शक्तिशाली हैं हम किसी को भी मार सकते हैं तो एक तो ये है कोई हिंसा कर रहा है ठीक है मतलब मैं आपको बात पता रहा हूँ आप एक मच्छर बिना डरे तो आपका महलूम है कि आपका वो कुछ नहीं विगाड़ पाएगा तो आप उसके तुलना में बल दिखाते हैं और उसे मारतेते हैं ओए इतना बड़ा मच्छर हो तब खालत कराप जाएगी यह तो कल्पना करने की बात है हिंसा और एक तरफ हिंसा है और एक तरफ है कायरता एक तो यह कह रहे हैं कि आहिंसा जो है वो कायरों का अस्त्र नहीं है आहिंसा कायरों का अस्त्र नहीं है आहिंसा निडर लोग अपनाते हैं बहादुरों का अस्त्र है और दूसरी तरफ जनता कह रही है कि बहादूर तो वो है जिसको हिंसा मतलब तक्ती होगी तभी तो हिंसा कर पाओगे ये प्रचलन है उस समय का लेकिन जब प्रशन उठे कि आपको हिंसा और कायरता में से किसी एक को चुनना है तो क्या चुनेंगे गांधी जी कहते हैं फिर भी मैं कायरता नहीं चुनूँगा तब मैं हिंसा चुन लोगा और इसी स्टेट्मेंट को लेकर कि कई लोग कोट भी कर देते हैं कि कहीं न कहीं भी नहीं सकता अगर हमें देश को आजाद कराने में कायर्था का साथ लेना हो और देश को आजाद कराने में हिंसा का साथ लेना हो तो हम हिंसा का साथ ले लेंगे लेकिन हिंसा ही एक मात्र हतियार नहीं है मेरे पास उससे भी बड़ा हतियार है अहिंसा अहिंसा को वह हिंसा से बड़ा हतियार मनते हैं 1920 में यंग इंडिया नाम की पत्रिका में एक कोट लिखा जाता है अहिंसा गांधी जी का कथन है अहिंसा हमारी प्रजाती का धर्म नहीं है, statement को ध्यान रखिएगा, होट important है, अहिंसा हमारी जाती का धर्म नहीं है, और किस प्रकार से नहीं है? उसी प्रकार से नहीं है, जिस प्रकार? जिस प्रकार, या आहिंसा हमारी जाती का धर्म उसी प्रकार नहीं है, जिस प्रकार हिंसा पशु का धर्म है, और अगर आप हिंसा कर रहे हैं, तो आप भी पशुई है, कहते हुए मुझे बिल्कुल भी शर्म नहीं आएगे, क्योंकि ये विचार तो गांधी जी के भी हैं, और ये गांधी जी के ना भी हो, मेरे खुद के भी हो, तब भी ठीक है, कायरता और हिंसा मेरे अगर आच्चुनाव करना चाहते हैं, तब ही इसी में कागिया है, कि भई अहिंसा जो है हमारी जाती का धर्म नहीं है, माफ कीजिएगा, अहिंसा नहीं आपर हिंसा, हिंसा शब्दिल मुझे लिखना चाहिए, ये एक थोट, ये मतलब को मिटा देता हूँ, अब ये सही स्टेट्मेंट, कई बार हो जाता है, इसको री चेक किया मैंने, और मुझे पता चला कि मैंने थोड़ा गलत लिख दिया, हिंसा हमारी जाती का धर्म नहीं है, जिस प्रकार हिंसा पशु का धर्म है, इस स्टेट्मेंट को आप ऐसे भी कह सकते हैं, अगर हमें अहिंसा वाले स्टेट्मेंट के तरह से लिखना है, अहिंसा हमारी जाती का धर्म है, जिस प्रकार से हिंसा पशु का धर्म है, ये स्ट स्टेटमेंट को कोई जस्टिफाई करना चाहे तो कायरता से अगर तुलना करता है तो भई हिंसा को अपना लेंगे उस स्थिती में लेकिन उस स्थिती में विशेस है तो आप आपको कुछ फिलोसफी समझ में आ रही होंगी शायद मुझे जो विचार थे मैंने बवताने का अंतर नहीं होना चाहिए इसमें बिल्कूल भी किसी प्रकार से अंतर नहीं होना चाहिए अगर आप इसमें अंतर करते हैं किसी प्रकार से तो भई सिंपल सी बात है आप उसका पालन नहीं कर पा रहे हैं पालन नहीं कर पा रहे हैं और पालन नहीं कर पा रहे हैं तो फिर त बहुत ही दिक्कत वाली चीज़ है सिंपल सी बात है आप देखे यहाँ पर जब ये statement को लिखिए ये वाले statement को लिखिए इन दोनो statements की जब आप आपस में तुलना करते हैं तो तुलना करने में क्या पाते हैं कि कहीं न कहीं इस तरीके की चीज़ों को समझाने का प्रयास किया जा रहा है इस प्रकार की चीज़ों को समझने का प्रयास किया जा रहा है ठीक है न अब एक question ये आ रहा है कि क्या आपको लगता है कि जो सामराज जवाद है जो सामराज जवाद है और जो सामराज जवादी शक्तियां हैं सामराज जवादी जो शक्तियां हैं यह सामराज जवाद और सामराज जवादी शक्तियां जो है या इसके खिलाव इनके खिलाव आप आहिंसा का प्रयोग करेंगे या फिर आप कैसे जीतेंगे कैसे जीतेंगे आप इस सामराज जवाद से और इस सामराज जवादी शक्तियों से कैसे जीत पाएंगे तो उन्होंने statement दिया कि इन से जीतने के लिए हमें लाखों लाख मूख जनता जो है उसकी शक्ति प्रेरित करेगी लाखों लाख लाखों लाख मूख जनता लाखों लाख मूख जनता से इसको प्रेरित किया जा सकता है या उसकी शक्ती से सामराज जवाद को पराजित किया सकता है यह गांधी जी के विचार है जो मैंने आपको यहाँ पर बताया समझाया लेकिन अब हम आपको इसके आगे यह बताने का प्रयास करेंगे कि किस तरीके से गांधी जी जब भारत में आए, गांधी जी भारत कब आए, 1915 में, और 1915 में आकरके उनकी activities जो है, वो किस प्रकार से भारत में active हो रही है, उसके उपर भी हमारी थोड़ी सी चर्चा होगी, 1915 में जब भारत लोटे थे, वो 46 वर्ष के थे, एक वर्ष तक उ जो है वो मतलब देश में क्या चल रहा है कौन से लोग रह रहे हैं क्या उनके परिशानी है कॉलोनेरिजेशन जो है वो किस परकार से यहां परत्याचार कर रहा है जब तक आप उसको फिल नहीं करेंगे कैसे उसके खिलाफ आवाज उठाएंगे केवल अपनी अपनी आवाज रह जाएगी छेत्री रह जाएगी तो पूरे भारत में उन्होंने एक साल तक भ्रमण किया और एक साल तक भ्रमण करने के पशाथ उन्होंने उन्नीस सो सोलह में, नाइंटीन हंडेट सिक्सटीन में, साबर मतु में, साबर मती आश्रम, साबर मती, आश्रम जो है वो स्थापित किया, कैसे अश्रम किया? साबरमती आश्रम इस्थापित की और जब ये साबरमती आश्रम इस्थापित हुआ हुआ तो इनके बहुत सारे मित्र इनके बहुत सारे अनियाई इसमें भाग लेने के लिए आए और उन लोगों ने आहिंसा को सीखा सीखा समझा उसे और उसे व्यवहार में लाया अहिंसा अहिंसा जो है ठीक है यानी यहाँ अहिंसा और जो सत्याग्रह है सत्याग्रह सत्य और अहिंसा का आग्रह जो है उसे समझनी का प्रयास किया समझा और उसे जीवन में उतारा जीवन में उतारा यह उतारनी का प्रयास को, उसे सीखा के कैसे जीवन में लाया जा सकता है, व्यवहार में कैसे लाया जा सकता है, और जब इन सारे लोगों ने, बहुत सारे लोग इनके साथ जुड़ गए, बाबू राजेन प्रशाद जुड़ गए, जे बी कृप्लानी जुड़ गए, आप अब रणन करें, तो सबसे पहले समस्या हो जाएगी, यह जो आपका चमपरण अंदोलन है उसमें, बिहार के, बिहार का चमपरण, अब बिहार के चमपरण में किस प्रकार से अंदोलन हुआ है? बिहार के चमपरण के समस्या यह थी, वहां के जो नील के किसान थे, नील की खेती करते थे, और उनसे कहा गिया, निलहों द्वारा यह कहा गिया, कि तीन बटे भीज भाग में, तीन बटे 20 भाग में खेत के तीन बटे 20 भाग में नील की खेती होगी नील की खेती करेगा किसान जबरन करेगा जो निलहे होते थे जो मतलब जिनको ये जो लोग इन किसानों से नील की खेती करवाते थे निलहे नील का व्यापार करने वाले निलहे जो थे वो इनको सही दाम नहीं देते थे मनमाने दाम पर बेचना ठीक है और मनमाने दाम पर खुद बेचते थे और जो बिहार के किसान वेगर थे जो किसान था उस किसान से मनमाने दाम पर खरीते थे सस्ते दाम पर यूँ कह सकते हैं कि सस्ते दाम पर खरीते थे तो उचे दाम पर बेचते थे तो किसानों को कोई फाइदा नहीं होता था और किसानों का खेत बहुत इसमें नील की खेती जब आप लगातार करते हैं तो खेत बहुत खराब होने लगता है और नील की खेती में जो नील है नील का प्रोडक्शन जो है वो बहुत टफ होता था आपको मालूम यही किसान खेत करेंगे अपना खेद क्माएंगे उससे फूल निकाल करके उससे पुलाया जाएगा रोंदा जाएगा हौद में वो पैर से उसको रौंदते थे उनके पैरों में गरम पानी में डाल गए उनके फफोले पड़ जाते थे तमाम प्रकार के रोग ग्रसित हो जाते थे, मर जाते थे लोग लेकिन इने कोई फर्क नहीं पड़ता था चंपरण में ये हालत बुरी हो गई और जब हालत बुरी हो गई तो तमाम सारे लोग इस बिहार में इस चंपरण में विजिट करने गए गांधी जी के साथ में जिसमें गांधी जी है पाबू राजेन प्रशाद जी है इसके अलावा आचारे जेवी करपलानी जी है आचार जेबी क्रपलानी जी है जेबी क्रपलानी ठीक है महादेव देशाई जी है महादेव देशाई इस सारे लोग जो है वो वहाँ विजिट करने जाते तंपरण में विजिट करने जाते ठीक है नरहरी जी है ये सब लोग 1917 में कहा जाते हैं चम्परण जाते हैं चम्परण और जब ये महाँ वहाँ चम्परण में जाते हैं तो चम्परण जिले का जो कह सकते हैं जो जिला के जो अधिकारी वगएरा है अधिकारी गण अधिकारी गण ये अधिकारी गण जो है इन सब लोगों को धंकी देते हैं, कि भई यहां से चले जाओ, यहां कुछ गड़बर नहीं है, चले जाओ यहां से, हाथ पर न तुड़वाओ अपने, ऐसे धमकी बरे शब्दों का इस्तेमाल होता है, उन्हें यहां से जाने के लिए विवस्ट करे जाते हैं, वहां पर इन्होंने, गांधी जी ने और इनके साथियोंने, जो की सीख रखा है वहां से, सत्य और हिंसा का आग्रह है, यहां पर उन्होंने इसका पालन किया, उन्होंने कहा कि हम जेल भरेंगे, भर दीजे जेल, जितना भरना है, ठीक है, जो करना है कर लीजे, लेकिन, यह जो इनके जो चहर छोड़ने के जो आदेश थे, तहर छोड़ दीजे, पुड़ने के आदेश, इस आदेश का इन लोगों ने क्या किया, उन्लंगन किया, और इस आदेश के उन्लंगन में इन सब को क्या हो गई, जेल हो गई, लेकिन उस समय तक, क्योंकि 1916 है आप देख सकते हैं, 1917 तक अभी रॉले टेक नही मैनर से मांग करने के लिए, इसी को अनके उपर मुकदम उकदम सब चलाएगा, जेल डाला गया, मुकदम चलाएगा, सब कुछ हुआ, लेकिन ये सब अगर हो रहा है, तो लोगों के पास में मुकदम लड़ने का अधिकार है, वकील रखने का अधिकार, अपनी बात कहने का अधिकार है, तो अंतता जो है, इसमें सरकार जो हार गई, सरकार, सरकार की हार हो, और इन लोगों को जेल से भी रिहा करना पड़ा, और इस तरीके से जो जबरन नील की खेती कराई जा रही थी, इसको भी, इसके लिए भी जाच के आदेश जो है, वो दे दिये गए, जाच जो आंदोलन हुआ, ये पूरी तरीके से कैसा हो गया, सफलता, इसमें जो है, कानी जी को मिल गई, यहाँ पर भी एक तरीके से उनका नाम जुड़ा, और चुकि ये जो आंदोलन था, ये किसान वर के लिए था, तो नेता और किसान के बीच में जो पिछले आंदोलनों में दूरियां बनी हुई थी, उस दूरी को कम किया जा सका, भले एक छेत्र विशेस में ही सही, अब जो है, नेता और किसान के बीच में दूरियां कम हुई, इस तरीके से बिहार का जो चंपरन आंदोलन है 1917 में, ये जो है क्या हो गया, सक्सेस्फुल हो, ठीक है, ये चीज को ठ्यान रखनी है, ठीक, अब इसी तरीके से ये जब सक्सेस हो गया, तो कुछ और भी छेत्री आंदोलन है, जो गांधी जी के द्वारा चलाए गए, या जिसमें गांधी जी के जो बाते हैं, उसको लोगों ने सीखा समझा और उसको इंप्लिमेंट किया, और उसमें उन दूसरी बात करते हैं, तो एहमदाबाद, मिल आंदोलन है, और ये आंदोलन किस प्रकार का है, कि आयंदाबाद के जो मिल मजदूर थे, ये 1918 का है, एहमदाबाद में मिल मजदूरी जो लोग कर रहे थे, मिल में मजदूरी कर रहे थे, वो मिल में मजदूरी करने वाले जो लोग हैं और यानि जो मिल मजदूर हैं वो और जो मिल के जो मालिक हैं उनका आपस में डिस्प्यूट उस पे आपस में जगडा हुआ या विवाद हुआ विवाद किस चीज को लेकर के हुआ उसके उपर हम चर्चा करेंगे लेकिन इससे पहले समझिए यह 1917 के आसपास नाइटीन हंड़ेट सेवेंटीन के आसपास वहां गुजरात में प्लेक की जो है वो विमारी फैल गई थी हमदाबाद में भी प्लेक की विमारी फैली और बहुत बुरी तरीके से फैली और बहुत सारे जो मिल के मजदूर थे वो प्लेक की विमारी से ग्रसित होने लगे लीव पे जाने लेगे छुट्टी पे जाने लेगे तो उनका काम जो मतलब कम हो रहा था उनका काम जो आ रहे थे मजदूर उनसे करवाय जा रहा था एक तरीके से मजदूरों के वर्कलोड जो है वो बढ़ गए दूसरा जो मजदूर छुट्टी पे गए कंपनी का एक मिल का या एक पूरे जो कह सकते हैं और गनाजेशन होता है उसका करतव योना चाहिए कि उसके मजदूर स्वस्थ होंगे तभी तो सही तरीके से काम कर पाएंगे और अगर वो बिमार होते हैं तो कुछ खर्चा जो है वो कंपनी को उठाना चाहिए पजाए उन कंपनियों उन मजदूरों की आर्थिक सहायता करने के जो छुट्टी पे ते उनका न सर्फ सेलरी काठी गई बलकि बहुत सारे लोगों को काम से निकाल दिया गया और उसका जो वर्कलोड हुआ और मिल मजदूरों के जो मालिक हैं उनसे कहा कि जब तक आप 35 प्रतिशत 35 प्रतिशत जो है मनलब डिमांड थी मिल मजदूरों की 35 प्रतिशत वेतन में वर्धी करी जाए मजदूरी में मजदूरी में मजदूरी में वर्धी करी जाए कितनी करी जाए या की जाए 35 प्रश्रत की वृद्धी करी जाए अन्य था तो वो नहीं कर रहे थे कांधी जी ने कहा कि भाई या तो एक काम करो या तो जैसा मिल मजदूर कह रहे हैं वैसा करो और डिमांड अपनी मत रखो और अगर डिमांड रखे हो तो फिर जब तक टिमांड पूरी ना हो जाए हरताल कर दो और यहां हरताल का मतलब क्या हो गया हरताल का मतलब हो गया काम रोग दो लेकिन उन्होंने सक्ष चेतावनी दी कि अगर हमारी इस बात को मानना है तो किसी भी प्रकार से हरताल के दौरान इंसा नहीं होनी चाहिए इंसा ना हो इंसा नहीं होनी चाहिए इन्सा के बगेर आप इसी को बोलते हैं सत्याग रहे अब ऐसे किसी के कहने से कोई कैसे वहाँ लाठी बरस जाएगी वहाँ डंडे चल जाएगे तो आपको पहले खुद करके दिखाना होता है आपको मालू है इसके लिए गांधी जी नहीं क्या किया इस आंदोलन को सही करने के लिए सबसे पहले गांधी जी आमरण अंशन पर आमरण अंशन पर बैढ़ गए अब आप सोचिए आमरण अंशन पर व्यक्ति स्वैम बैठ गया है जिसका इस मिल से कोई लेना देना नहीं जव ना तो इस मिल में कोई मज़ूरी कर रहा है अच्छे कासे वकील अपने चलाते बढ़िया चप्पू चल सकता था उनका तो लेकिन वह व्यक्ति हमारे लिए आमरण अंशन पर बैठा है तो क्या हम मिल में काम करना तक नहीं बंद कर सकते हैं इतना ही तो मांग रहा है वह व्यक्ति और क्योंकि आंदोला इनके थूँ चल रहा है तो इनका एक भी व्यक्ति को हिंसा नहीं करनी है लोगों ने इस बातों को फॉलो किया और अंततह मिल मजदूरों को मानना पड़ा और 35 प्रश्चत की जो व्रद्धी है इस मांग को मान लिया गया इस तरीके से अगर हम देखें तो ब्रिटिस सरकार की नीतियों और ब्रिटिस टटूओं की जो नीतियां थी इसी तरीके से इसी समय ये गुजरात का है? गुजरात में एक और जगह है खेडा गुजरात में खेडा अंधोलन भी हुआ ये भी गुजरात में है और ये भी 1918 में हुआ 1918 में अब देखिए उस जगह तक हम दीरे-दीर पहुँच रहे हैं इतिहास थोड़ सा मिक्स है इसको अलग-अलग टुकणों में पढ़ना पड़ेगा वही मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ खेडा आंदोलन जो 1918 में चला नाइटीर हंडेटीन में जो खेडा आंदोलन चल रहा है इसमें जो किसान है उनसे जबरन जो है अपनी मनमाफिक हेती कराई जाती है उचित दाम नहीं दिये जाती है किसानों के उपर भिभिन प्रकार के अत्याचार हो रहे है और किसानों का जो फसल है वो पुरी तरीके से चोपट हो जा रही है अब फसल चोपट हो रही है फसल जो है वो क्या हो रही है फसल खराब हो रही है लिकिन सरकार जो है सरकार जो है वहाँ पर वो किसानों से फसल चौपट है हमें उससे मतलब नहीं है पूरा लगान पूरा लगान वसूल रही थी सरकार पूरा लगान वसूल रही है कैसे भी लाके दो मुझे इससे मतलब नहीं है अब किसान परिशान है कैसे लाके दें लगान तो हम तब देंगे जब फसल होगी बिकेगी पैसा आएगा लगान देंगे फसल ही नहीं हो रही है कैसे देंगे कैसे देंगे बताइए गांदी जी के सामने समस्या पहुंची गांदी जी ने कहा छूट नहीं तो लगान नहीं उन्होंने क्या कहा उन्होंने किसान से कहा उन्होंने किसानों से कहा किसानों से क्या कहा गया है जब तक जब तक लगान में तूट नहीं लगान नहीं बहुत से बादुदी रिलाक्सेशन दो भई और फिर इसमें भी आंदोलन शुरू हुआ और बाद में सरकार ने वालू में क्या का सरकार ने का अरे नहीं नहीं ये सब के लिए नहीं है भई जो लोग दे सकते हैं वो दे लगान जो नहीं दे सकते हैं उनके लिए छूट है जबरंज किसी से नहीं मांगा जा रहे सरकार नहीं का सरकार नहीं का मतलब सरकार बिस बात को मान गई कि ठीक है भई सरकार जिसके पास नहीं है तो वो नहीं देगा पर जिसके पास है वो स्वेच्छा से लगान की बात यहां पर आ गई सरकार का यह जवाब आया यही वो आंदोलन था जब कई सारे युवा किसान जो है वो गांधी जी से मिलते हैं और इन ही गांधी जी के युवा किसानों में एक व्यक्ति था, जिनका नाम था सरदार पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल, अब उस समय वो सरदार नहीं है, लेकिन अब क्योंकि नाम लिखा है अभी मैंने तो सरदार लगा दिये, तो वल्लभ भाई पटेल जी के मुलाकात युवा वस्था में उस समय गांधी जी से हुई थी, और गांधी जी तो 40 साल के उपर के थे वाई, और ये 3-4 साल और जोड लीजिए, 40-46 साल के हो रहे हैं, उनके विचारों से प्रभावित हुए, तमाम सारे अन्याय उनके होते चले जा रहे थे, मैंने कहा था, उसमें स ये भी थे, सादार पटेल जी भी थे, उसमें इनकी मुलकात होती है, गांधी जी और दूसरे जो भी लोग हैं, वो इनसे मुलकात करते हैं, इनके जो विचार हैं, उनसे प्रिरित होते हैं, गांधी जी के ये सब जो हैं लक्ष वो तो हैं ही, गांधी जी के तीन और इंसा तो हो ही हो रास्ट्र में लेकिन तीन और लक्षों को वो प्राप्त करना चाहते हैं वो तीन लक्ष क्या है उन तीन लक्षों में एक है हिंदू-मुसलिम एक्ता हिंदू-मुसलिम एक्ता और जब वो हिंदू-मुसलिम एक्ता के लक्ष को प्राप्त करना चाहते हैं त क्या घंक और नहीं सिर्फ कि अन्य धर्मों से बन्ती है बलकि समस्त-धर्मों का समन्वय है देखे क्या विचार हैं आप और खुद जो हैं हिंदुवादी हैं ये भी बात है और ऐसा नहीं कि अपने हिंदु धर्म को त्याग न चाहते हैं या दूसरे धर्म को अपनाना चाहते हैं ये हिंदुवादी हैं हिंदु समर्थन में हैं लेकर इसका मतलब ये नहीं है कि सिर् भारत में तीन प्रमुगबादे क्ा है तो एक प्रमुगबात ये नुसरा पुंदर प्रमुग बात है तो एक प्रमुगबाद विरोधी संगर्ष ह Arri agriculture संघर का सबसे निर्धन सबसे निर्धन सबसे निर्धन यक्ति भी इस देश को अपना सके और जब मालूम है constitution जब बनने लगा समविधान जब बनने लगा समविधान सभा के कुछ लोग गांधी जी से मिलने के समविधान सभा में गांधी जी शामिल नहीं है लोग मिलने गए उनसे तो गांधी जी ने इस विचार को वहाँ दोराया और बोला है अच्छा सम्विधान वो होगा जिससे इस देश के निर्धन से निर्धन व्यक्ति को भी उतना ही लाब हो इन कानूनों से जितना अमीर से अमीर व्यक्ति को लाब हो यानि अमीर और गरीब के बीच का अंतर ना रहे बहुत बड़ी फिलोसफी है और सच में ये देश तभी पूर्ण होगा अभी जब तक ये पूर्ण नहीं है तब तक ये अपूर्ण ही है एक तो ये है उनका और नका ये उँच नीच क्या है उँच नीच नहीं होगा उँच नीच का भेद भाव अगर है तो सपनों के भारत में दिक्कत है अंतर है अगर अमीर और गरीब में तो अंतर में दिक्कत है समुदाय वाद नहीं होना चाहिए समुदाय वाद ना हो उच नीच रहित भारत हो ना कोई उचा हो ना कोई नीचा हो ऐसा और इसके अलामा तीसरी और इंपोर्टेंट बात जो उन्होंने कई है देश की स्त्रियों की दिशा के बारे में देश की स्त्रियों की दिशा देश की स्त्रियों की दिशा ये उनके तीसरे सपने में इसे एक है, उसमें सुधार हो, उसमें क्या हो, सुधार हो, पुरुष और इस्त्री के बीच में जो अंतर है, पुरुष और इस्त्री के बीच में जो समाजिक अंतर व्याप्त है, समाजिक अंतर, समाजिक अंतर जो व्याप्त है, इस समाजिक अंत इतकारी हो इस विचार से हमें अलग होना होगा यह उनके सपने का भारत है तो अब आप सोच सकते हैं कि क्या फिलोसफी हैं गांदी जी की यहां सत्य और अहिंसा की ही बात नहीं है सत्य और अहिंसा आपको मालूम है आप क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकता आप किसी की कुछ नहीं करना है आपको कुछ भी नहीं करना है सिर्फ सच बोलना भरे कठीन है बहुत कठीन है इन सिर्फ सच बोलना है लेकिन बोल सकते हैं कठीन बोलना आपको लगता है कि जूट बोलना आपको लगता है कि आसान है लेकिन उसमें कितना काम है हुद काम है इतनी सरल से हतियार उठाए उनों लेकिन वो सरल उतने इतने ही सरल नहीं है जितने भगवान शिव का धनुष देखने में लगता है धनुष उठाएंगे प्रतिंचा चढएंगे निशाना लगताएगा श्रिव का धनुष ए अचूछ खोगा पहले उठाओ तो उठा ही नहीं पाओगे, उठ जाएगा तो अचूक निशाना होगा ही, अगर मैं तुलना कर दूँ, सत्ति की भगवान शिव के धनुष से एक ही है, वो कहते हैं सत्यम शिवम शुन्दरम, सत्ति ही शिव है, शिवी सुन्दर है, तो सत्ति ही शिव है, तो यह है, अब देखे, मैंने आपको बताया कि इस तरीके से उन्होंने यह उनिस ओठारा में यह घेडा अंदूलन और एंदाबाद अंदूलन किया, उसके बाद आपको वही याद चलना पड़ेगा, उननीस सो उननीस में रॉल एट एक्ट के पास, रॉल एट एक्ट, मैंने बताया कि रॉल एट एक्ट में किस तरीके से उन्होंने आंदूलन की शुरुवात करी अप्रेल में, लेकिन उससे पहले फरवरी उननीस सो उननीस में उन्होंने एक सभा बनाई, पादीजी ने एक सभा बनाई, और उसमें इसके जो सदस्य थे, जो इस सभा जो उननीस सो रॉल एट का विरोध करने के लिए जो सदस्य थे, उन्स सदस्यों को कानून जो है उसको वापस लेने की बात उन्होंने कही है, उन्होंने कहा है कि जो सभा बनी है, जो सभा बनी है, ये सभा कारे करेगी, कि रॉल एट कानून, रॉल एट जो कानून है, उसे वापस लिया जाए और जो भी इसके सदस्य होंगे वो पहले से सोच ले वो पहले से समझ ले कि हम गिरफ़तारी करें देंगे गिरफ़तारी और जेल जाने की शपत लीजिए शपत लीजिए जेल आपको जेल डाला जाएगा आप जाईए जेल वहाँ से आंदोलन चलाईए पुरा देश भर दीजे उसमें इसी आंदोलन के माध्यम से उन्होंने खादी खादी को इस आंदोलन का प्रतीक बनाया लोगों को सिखाया कि अपने हाथ से ये दूसरों के गुलाम हम क्यों है क्योंकि अपने हाथ से काम नहीं करना चाते हैं अपने हाथ से काम करिए अपने हाथ से स्वयम मतलब कह सकते हैं कि जब आप किसी कारे को करेंगे दूसरों के उपर डिपेंड नहीं होंगे, हमारा देश दूसरों के उपर डिपेंड हुआ, शुरुवात में अगर अपनी समस्या का हल छेतरी शास्कों ने खुद निकाला होता, ब्रिटिशर्स या दूसरी सामराज जवादी जो शक्तियां यहां आई थी, उनको अपने माम राजनीती में आएं और इस राजनीती में जो उन्होंने का इसी में मजे की बात में आपको बताओ, इसी रॉलेट टेक्ट में उन्होंने एक नया तरीका अपनाया है, उसमें उन्होंने कहा है कि आप लोग, आप लोग जितने भी कह सकते हैं कि रास्टवादी हैं, रास्टवादियों से कांधी जी ने कहा, मालूम है क्या कहा? कांधी जी ने कहा है, गाउ जाओ और इस एक्ट के विरोध में लोगों को बताओ, जगाओ, जेल भरो, खादी का प्रयोग वहाँ पे करके दिखाओ, रास्टवादी लोग गाउ गए, क्यों गाउ जाने की बात क कि असली भारत वहीं है नी बड़ी बात कि पहले की आंदोलग को याद की निए और 1905-2 गुल का डूल याद कर लिजी क्यों से पहले कैसे इन से पहले शब्राइब बात्चीत हो रही है गों ना सभाय वहाँ हो हला हो रहा है चर्चा हो रही है इसके अलावा जो है विरोध के लिए विदेशी वस्तरों की होलिया जलाई जा रही है बड़े-बड़े कारखाने खुद के लगाये जा रहे हैं किसानों के लिए क्या कर रहे हैं देश में किसान ही किसान है कितनी फैक्टरिज लगा लेंगे कितने बैंक खोल लेंगे आप कितनी माचिस के कारखाने खोल लेंगे पताया था ना मैंने किसानों को जोड़िए किसानों को मुख्यधारा में लाइए उन्हें राजनीती में लाइए उन्हें जगाईए जब जागेगा भारत तब जीतेगा भारत ये गांधी जी ने इस तरीके से शुरुवात की और इस रॉलेट एक्ट में जब लोग बहुत ज़ादा गिरफतार हुए और मैंने बताया कि जब डॉक्टर जब डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू जो है उन्होंने गिरफतारी दी जब डॉक्टर सत्यवरत जो पाल है इन्होंने गिरफतारी दी जब इन लोगोंने गिरफतारी दी तो पंजाब के जो लोग थे वो इन नेताओं से बहुत प्रेम करते थे उन्होंने का आप बहुत हो इसके खिलाफ व्यापक का रिवाई करने के लिए जलिया वाला बाग में एक आम जनसभा लगाने की बात की उसी में जलिया वाला बाग अत्या खांड हो गया तो जलिया वाला के बारे में भी जरूरी हो जाता है फिर जानना हम लोगों का स्वभा भी कसी बात है ये क्यों घट ना घटित हुई इसके पीछे क्या कारण रहें और किस प्रकार से ये मतलब कह सकते हैं कि एक कुकरत्य के रूप में जानी जाती है आए उसके बारे में जानते हैं जलियावाला बाग जलियावाला बाग यह एक हत्याकांड है इसको हम हत्याकांड का नाम देंगे और देना भी चाहिए मैंने जैसा कि बताया कि रॉलेट एक्ट जो आया था जिसका भारत में जो केंद्रिय विधान परिशत थी उसके सभी भारती सदस्यों ने जब विरोध किया विरोध करने के बावजूद भी उसे पारित किया गया उसे सक्ती से लागू किया गया बहुत सारे लोगों ने गिरफतारी दी इसमें जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है तो ये जो सरकार है ब्रिटिश सरकार जो है उसने आंदोलन को समाप करने के लिए या कह सकते हैं कि बुरी तरीके से कुछ चलने के लिए अपने प्रयास जारी रख रही थी और इसी प्रयास का यह नतीजा था जलिया वाला भाग हत्याकान तमाम सारे शहर थे जैसे कि मुंबई, एहमदाबाद, सूरत, पतना, दिल्ली यहाँ पर निहत्य जो लोग प्रदर्शन कर रहे थे ऐसे निहत्य प्रदर्शन कारियों पर लाठी चार्च की गई उन पर गोलियां चलाई गई बुरी तरीके से जैसा कि मैंने आपको पहले बत Will, 1919 वाली जो डेट है, इसमें क्या हुआ था? व्यापक हरताल का आवाहन क्या गया था? आवान है न, तो ये जो व्यापक हरताल का आवान हुआ था, इसी आवान का विरोद जो है प्रnes सरकार करना चाहती थी और तमाम सारे जो बड़े नेता थे उनको ग्रफतार करके जेल में डाल दिया गया था और अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको यहां पर बताया कि डॉक्टर सेफ उद्दिन किचलू और डॉक्टर सत्यवाल सत्यवत प्राथ पाल जो कि पंजाब के बहुत जाने माने नेता थे इनको ग्रफतार करके जेल में डाल दिया गया अब जो पंजाब की जनता है वो इस बात से बहुत ज़ादा कह सकते हैं कि असंतुस्ट हुई और वो अपने नेता को की तुरंट जो है कह सकते हैं कि उनकी मुक्ती चाहते थे इसके लिए अब दिक्कत यह थी कि रॉल एटेक लगा हुआ था आप जनांदोलन नहीं कर सकते थे एक जगह खटा नहीं हो सकते थे किसी को शक भी हो गया तो आपको बिना वज़ा जेल में डाल देगा और पता नहीं कौन-कौन सी धाराएं लगेंगी मैंने का बिना अपील बिना वकील बिना दलील का कानून है तो आपका कहीं कुछ बोलने का वो नहीं है कि आप बोल सकते हो कि पंजाबी तेवहार था उसको मनाने के लिए खटे हुए थे अप्रल में तेरह अप्रल अब उस तेवहार को मनाने के लिए लोग माहें खटे हुए तो जन्वादी जो नेता बचे रह गए थे शेस उनको लगा कि ये एक अच्छा उफसर है यहां पर लोगों को बुलाना पढ़ेगा और यहीं पर अगर हम संगठित हो करके एक भाषण देदें और इतनी ही सी जनता को अगर हम प्रिरित कर दें तो काम बन सकता है तो इसि उदेश से 13 अप्रख needle 19 19 को जब सहारी करी गया ज़िया पर यह आयोजन हो रहा थाव उससमें पणजाब का जो तत्कालिन कमांडर था पुलिस कमांडर था जन्रल डायर वो जनता को मतलब वहाँ पर रोकने के लिया आया ठीक है रोकने का in the sense हम यूँ नहीं कह सकते हैं कि वो ये चाहता था कि जनता उसके कहने से चुपचाप चली जए एक तरीके से उसने मौका समझ लिया कि ये वो सही मौका है जिसमें हम यहां की जनता को बुरी तरीके से दंडित कर सकते हैं जनता के बीच में आतंक पैदा कर सकते हैं डर भय व्याप्त कर सकते हैं जिससे की ये इस तरीके की चीज़े ना हो तो जलिया वाला बाग जो है ना वो तीन तरीक तीन तरफ से कह सकते हैं कवर था एक तरफ से आने और जाने की रास्ता थी उसमें भी छोटा सा गली आ रहा था गली थी तो ऐसा मतलब नहीं हो सकता था कि वहां से अगर तेजी से भगा रहा जाए किसी को तो लोग भाग सकें और यह अपने पूरे दलबल के साथ आया था मतलब मतलब छोटे-छोटे से हत्या कांड किया यह भी मैं आपको बता दो निर्मम तरीके से हत्या कांड में यह था कि पहले उसने हवाई फायरिंग करवाई उससे भगदर मच गई तमाम सारे लोग भगदर से ही मच गए फिर जो है उनके उपर लाठियां चार्ज हुई गोलियां बरसाई गई भाग से आदेश्ट दे करके लोग निकल नहीं पा रहे थे लोगों ने कुए में कुदना शुरू किया एक महिला थे अपने बच्चे को बचाने के चक्कर में अब लोगों का उस समय सेंस काम नहीं करता है वह कुदी तो लोगों को लगा किया यहां पर हम बच सकते हैं शायद थी निर्मम हट्याकांड फुए एक इतना ही नहीं इसका अत्याचार यहीяж सिर्फ नहीं रुका उसके बाद इसने अनोDER लाद लं अन्योर में अन्यों कि पूर शेहर में पंजाब मे पूरे मार्शल लगा दिया गया इतनी निर्मम हट्याकांड करने के परशात लोगों के उपर बुरी तरीके से लाठियां परसाई गई मारा गया उन्हें चोटे-चोटे बच्चे हों मतलब क्या इस तरी क्या व्रद्ध नौजवान बच्चे पुरुष सबको एक तरफ से उसने गोलियों से भूज़ डा बहुत सारे लोगों की मौथ हो गई उधारवादी एक वखील हैं जिनका नाम है श्रिस्वामी अयर उनको नाइट की उपाधी दी गई थी श्रिवस्वामी अयर श्रिवस्वामी अयर ये एक उधारवादी वखील हैं उधारवादी थे और इन्हें अंग्रेजों ने नाइट की उपाधी दी थी जिसको नाइट की उपादी मिल जाती है उसके नाम के आगे सर लग जाता था पहले जैसे इसको इनका नाम लेंगे सर शिवस्वामी आईए तो इन्होंने मतलब ये जो हत्याकांड हुआ और जो पंजाब में हत्याकांड उसके बाद चला मार्शल लौ के नाम पर उसकी उन्होंने व्याख्या करी है पहुत ही पंजाब के जो अत्याचार है उसके बारे में उन्होंने का कि एक तो जलिया वाला बाग हत्याकांड हुआ मतलब एक तो ये काम किया इसने हत्याकांड जबर्जस तरीके का यह हत्याकांड हुआ और मालू में उसके बाद कोई जांचायोग नहीं बठाए गया तब तक जब तक ही भारत की तरफ से बहुत विरोधी किया गया और जांचायोग बना भी तो छे महिने बाद इस हत्याकांड के हंटर और उसमें भी जनरल डायर को मतलब दोशी माना गया और दोशी मानते हुए से सजा क्या दीगे कि भारत से वापस चले जाओ यह सजा दिली थी एक तरीके से उसको बचाने की सजा थी यह ठीक है यहाँ पर हम बात करते हैं अत्याकांड हुई एक तो उन्होंने यह बताया उसके बाद उन्होंने जो चीजें बताई है लोगों पर सारजनिक तौर पर अगर देखा जया लोगों पर कोड़े बरसाए गये बुरी तरीके से तक्रीबन पांसो चात्रों को प्रोफेसरों को गिरफतार करके उनके उपर लाठियां बरसाई गई उनकी नजरबंदी करी गई पांस से साथ साल के जो स्कूली बच्चे थे उन्हें स्कूल जाने के लिए बोला गया और वो स्कूल जाते थे और उनसे मतलब बच्पन से ही ऑपनिवेशिक जो सामराज्य है उसको सलामी करने के लिए बोला जाता था मतलब वो जंडे होते थे जो इनके ब्रिटिश के जंडे होते थे उनके सामने सलामी करने के लिए उन्हें मजबूर किया गया था डाक वगरा के उपर सेंसर लगा दिया गया था कि खबर इधर से उधर ना जाए तेजी से वैसे भी बहुत जादा मीडियम आफ कम्मुनिकेश करना शुरू कर दिया उन्होंने बादशाही मस्जिद पर तकरीबन 6 माह तक ताला ही पड़ा रहा और इसलामिया समू का एक कॉलेज था उसमें 6 बड़े बच्चों को बुरी तरीके से मारा गया कोड़े बरसाए गए सजा दी गई उन्हें और उनका गुनाह क्या था कि ए लोगों को सड़क पर रेंग कर चलने के आदेश दिये गए उनकी संपत्ति कुर्क कर ली गई पानी बिजली सब जो है हटा दिया गया समाप्त कर दिया गया जिन घरों में पंखे बगारा लगे होते होते उनके घरों के पंखे उतरवा करके जो यूरोपी थे यानि कि का बुरा दौर मतलब जिसको आप कह सकते हैं आप मैसूस नहीं कर सकते कि क्या लूट पाठ हुआ होगा तो जलिया वाला बाग तक ही सीमित नहीं है उसके बाद भी बुरी तरीके से था बहुत ही बुरे कह सकते हैं कि दौर से उस समय के पंजाब के लोग गुजर रहे थे इस सत्याकांट के साथ साथ ठीक है जो मार्शल लौ लगा था उस मार्शल लौ में भी मार्शल लौ जो लगा था उस मार्शल लौ में भी बुरी तरीके सत्याचार किये थे हिंदू मुस्लिम एक था अब हिंदू जो थे वो छुआ छूट को मानते थे उस तरह के चीज़े रहती थी तो यह जानते थे उस चीज़ को तो उस चीज़ से उस चीज़ का यह फाइला उठाना चाहते थे कैसे इन्हों ने कहा कि हिंदू और मुसलिम जो है वो एक साथ पानी पीएंगे हिंदू और मुसलिम और उस समय तक जो हिंदू है वो मुसलिम के हाथ से पानी नहीं जाएगी एक साथ उनके हाथ बांदे जाएंगे और हथकड़ी का तो यह था कि एक ही रस्षे में नजाने कितने लोग बांद करके छोटी-छोटी जगवों पर ठूस ठूस के बढ़े जाते थे बड़े-बड़े से जैसे पिंजड़े नहीं होते हैं पिंजड़े लोहे की सल करके जो रवीन नाथ टैगोर जी थे रवींद्रनाथ टैगोर इनको भी नाइट की उपाधी मिली हुई थी इन्होंने भी नाइट की उपाधी जो है वापस कर दी हमारे लोगों को मारते और हमें सम्मानित करते हैं यह कैसा सम्मान साथी साथ गांधी जी जो थे उन्होंन स्क Recordseker चलते उन्होंने अपना जो केशर एहिंद की उपादी थी केशर एहिंद इसकी जो उपादी को भी उन्होंने वापस कर दिया था और उन्हीं यह उपादी यूज दौरान दी कई ती जिस दौरान प्रतर मैं उन्हों हमने ब्रिटिश की जो है वो सहायता करी तो इन सब के चलते जो है गांधी-जी ने भी यह उपाधि वापस कर दी तो ये था जलियावाला खत्याकांड का कह सकते हैं कि एक विशेस जो हमने पताया कि किस तरीके से इस हत्याकांड में मतलब एकदम बुरी तरीके के स्थिती जो है जो अपनाई गई है वो हमने दिखाई आको अब इसके बाद कि अगर हम चीजों में आगे बढ़ते हैं तो हमें यहां पर इसी समय ही एक विशेस आंदोलन देखने को मिलेगा, जिसको हम लोग खिलाफत आंदोलन कह सकते हैं, खिलाफत, खिलाफत, आंदोलन, ये भी गांधी जी के योगदान का एक बड़ा हिस्सा हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा, खिलाफत आंदोलन में, और खिलाफत के साथ-साथ ही यह आपको देखने को मिलेगा, असएयोग, domo, साती षाथ, अस्योग आंदोलन हमको दोनों चीज़ यहाँ पर देखने को मिलेगी, यह तरल रास्टी आंदोलन है, उसको यहाँ पर एक नई धारा मिलने वाली है, एक नई दिशा मिलने वाली है, किस तरीके से दिखे इस समय तक 1919 तक की जगर हम बात करते हैं 1919 से लेकर के 1922 तक की चीजों को हम cover करने वाले हैं आपर और 1919 तक ऐसा हो चुका था 1919 तक ऐसा हो चुका था पहले मैंने आपको बताया था कि जो मुस्लिम्स थे जो मुस्लिम्स थे वो आधुनिक सिक्षा आधुनिक जो सिक्षा है उसको प्राप्त नहीं करना चाहते थे वो अपनी जो इसलामिक रोडिवादी सिक्षा थी उसी के उपर बिलीव करते थे लेकिन इन चीजों को समझना शुरू कर देते हैं और वो भी दिरे-दिरे सिक्षित होते चलते तो एक सिक्षित मुसलमानों के नई पिढ़ी जो है वो जो पारंपरिक जो मौलवी और धर्म शास्त्रियों वाला जो एक भाग था उससे अलग निकल करके उससे आगे बढ़ करके जो अधिक मात्रा में अंग्रेजी और रुणिवादी जो लोग हुआ करते थे उनसे आगे निकले और उन्होंने जो है जो आधनिक सिक्षा थी उसको अपनाया तो यह वो दौर है जिसमें मुसलिम आधनिक सिक्षा को क्या कर रहा है अपना रहा है अपनाने अपनाया इन्हों था है ना लखनो 처घता और जब लखनो outa हुआ था तो इस में भी हिंदो मुस्लिम एकता हम को देखने को मिलेए यहां हिंदो मुस्लिम ईकता जो है वह हम सुमस्तिता है वह को यहां पर देख ने को ब्लीं। रॉलेट एक्ट जब आया और रॉलेट एक्ट विरोधी जब यहां पर आंदोलन चलाए गए तो भी मैंने देखा बताया भी थोड़ी देर पहले ही आपको किस तरीके से हिंदो मुस्लिम एक्ता जो है वहाँ पर रेप्रेजेंट होती है राजनितिक आंदोलनों में दोनों लोग मिल करके भाग लेते हैं अची तरीके से उधारण मैंने आपको बताया इसके कुछ उधारण आपको रिकॉल करा देता हूं जैसे कि तमाम सारे जो रादितिक गतवीदियां है उन गतविदियों के ख्षेत्र में हिंदो और मुस्लिम की एक्ताम को देखने को मिली थी साथी साथ मैंने आपको बताया इसका एक एक ऐखामपल बहुत अच्छा मैं आपको देना चाहता हूं मुसल्मानों ने दिल्ली के जामश्जिद में दिल्ली के जामश्जिद मे Jak六 os स्वामी शिधानंद को बुलाया श्रिधानन्द को बलाया स्वामी ठीक है और मालूम ह만 किसली यह दिल्ली जमह मस्जिद मीं भाष्ण देने के लिए और आपको मैं बता दूँ कि स्वामी शिधानंद जी जो थे ये कट्टर आर्रेवादी थे कट्टर आर्रेवादी अब आप सोचिए ये एक्ता का ही तो प्रमाण है जिस समय आप ये आंदोलन चला रहे हैं रॉलेट एक्ट के विरोध में तो मुस्लिमों ने स्वामी सुद्धनन्द को आमंत्रित किया है जामा मस्जिद में उप्देश देने खेली इतना ही नहीं एक और घटना हमको यहाँ पर याद करनी चाहिए एक तो घटना ये थी दूसरी घटना इस राष्ट्री एक्ता की हίνदो मुस्लिम राष्ट्री एक्ता की दूसरी घटना की बात करें तो अमरित सर में जो अमरित सर कह सकते हैं कि जो तीर्थ है शिखों का उसमें अगर हम बात करते हैं तो अमरित सर में जो स्वन मंदिर है उसकी चाभी थी स्वन मंदिर की चाभी जो है वो सिखो ने मालू में किसको दी थी इसकी चाभी उनकी निग्रान में इसको सुरक्षित किया था तो ये एक तरीके से ये जो हिंदू मुसलिम एकी करण था इसी एकी करण को दफनाना चाहती थी ब्रिटिश नीतियां जो थी हिंदू मुसलिम एक ही बेड़ी में बांधे जा रहे थे मैंने बताया सड़क पर रिंगते हुए ने चलाया जा रहा था एक ही साथ खाना पिना उनका चल रहा था तो ये सब चीजें थी जो राष्टवादी आंदूलन को और जादा बढ़ा रही थी अच्छा वो सजा दे र अच्छा ही हुआ कि ऐसी सजा दी गई मतलब ये तो नहीं का जा सकता है लेकिन हमने उसमें अच्छाई निकाल ली मुसीबत में भी हमने एकता बनाय रखी ब्रिटेन और उनके जो सहयोगी अच्छा ये जो खिलाफत आंदोलन है इसकी अगर हम प्रिष्टवूमी के बात क मतलब थ्रेश को जो है वो अपने कब्जे में कर लिया था मुसल्मान जो थे वो इसके विरोधी थे बुरी तरीके से आलोचक थे कि तुम्हारी जो गवर्मेंट ये सब घटना हुई तुर्की में तो उससे पहले जो ब्रिटिश प्रथानमंत्री थे उन्होंने शायद उस उसमानिया सल्तनत है उसके खिलाफ कुछ काम नहीं करने वाले हैं लेकिन हम जो विरोधी हैं हमारे हम उनको जरूर पर रस्त करेंगे तो एक आश्वासन दिया गया था लेकिन वो आश्वासन जो है वो यहां पर टूड गया था तुर्की की जो उसमानिया सल्तनत थी तुर दमन कर रखा था उनके ओपर काफी अत्याचार कर रखे थे वहां के जो सुल्तान थे उनके सुल्तान को लोग खलीफा के समान समझते थे और जो भारत के मुसलिम्स थे वो भी उनको खलीफा की दिस्टी कौन से समझते थे और उनके जो मतलब धर्म के मामले में जो उनके निर अच्छी तरीके से मानते थे और इन सब चीजों का विरोध करने के लिए भारत में शीगरी जो अली ब्रदर्स हैं अली बंधू जिनको आप कहते हैं अली बंधू मुहम्मद अली शौकत अली मुहम्मद अली और शौकत अली इन्हों ने डिवांड रखी कि जल्द ही वहां प इतनत में तो विरोध जेली रहे हैं ऊप़र से भार्त में जो मुस्लिम अजमल खान बी इसमें शौकत अली नहीं मुहम्मद अली शौकत अली नहीं मौलाना आजाद थे उसमें शामिल इसके अलामा हकीम अजमल खान भी इसमें शामिल हैं हजरत मोहानी भी इसमें शामिल हैं तो तमाम सारे जो जो बड़े मुस्लिम नेता थे उन्होंने ये बुरी तरीके से धंकी जो है वो दे डाली और जगे जगे पर मुस्लिम एक्ता जो है वो देखने हमको देखने को मिल जाती है तमाम सारे मुस्लिम जो है वो जुटने शुरू हो जाते हैं अब इसमें ट्रडिशनल मुस्लिम जो हैं पढ़े लिखे मुस्लिम जो हैं दोनों को भी यहाँ पर एक होने का उसर मिलता है कि After all, यह धार्मिक मामले पे एक जा करके हो जाते हैं। दिल्ली में नवंबर 1919 के अगर हम बात करें, तो अखिल भारती खिलाफत आंदोलन। अखिल भारती खिलाफत आंदोलन यहां पर होता है, 1919. इसमें बुरी तरीके से विरोध जिताए जाता है। तो उस समय जो दूसरे राष्टवादी नेता थे, खास कर से तिलक जी, तिलक, गांधी जी, इन्हों ने देखा कि मुस्लिम्स जो हैं, वो ब्रिटिशन्स का जबज़स तरीके से विरोध कर रहे हैं। और मांग भी मतलब यूँ देखा जाए तो बहुत जादा ऐसी कोई आपोजिट मांग नहीं है, अपने धार्मिक निता को चाते की मुक्ति में रहे। तो एक अवसर इन लोगों को दिखाई दिया, कि यदि अगर शेस भारत के लोग मुसल्मानों के द्वारा चलाए जाने वाले इस खिलाफत आंदोलन और जो अत्याचार के खिलाफ है, उस आंदोलन में अगर अपना साथ दे दें, आफ्टर ओल परेशान हम किस्से हैं, ब्रिटिश उपनिवेशी अत्याचार से, तो उनने ये सही अवसर दिखा, उन्होंने 1920 में घोशना कर दी, कि खिलाफत का अगर प्रशन उठेगा, तो इसमें अगर हम देखें, तो इससे पहले क्या मामले थे, अभी तो ये खिलाफत चाहिए, है ना, हमें अपना क्या चाहिए, सम्विधान चाहिए, जैनि कि सम्विधानिक जो मुद्दे हैं सुधार वोज हमें चाहिए, या फिर जो पंजाब में अत्याचार हुए थे, पंजाब अत्याचार, पंजाब अत्याचार, इसके खिलाफ हम लोग लगातार आव आज उठा रहे थे सम्वेधानिक सुधार लाने के लिए हम लोग लगातार आवाज उठा रहे थे गांधी जी वेगरा जो थे पंजाब में अभी मैंने बताए जली अलबाग हत्या कांड हुआ तो इसके खिलाफ यहां पर अवाज उठाई और अब जो है मुसल्मानों के खि समंदित है खलीफा से खिलाफत शब्द जो है वह निकल करके आ रहा है कि जो खलीफत मांग है उसी को खिलाफत मांग बोला गया यहां पर तो खिलाफत मांग के साथ में इसको एड़ कर दिया गया यह यह जो प्रसन है वह है ऐसा नहीं कि इसके लिए हम अलग से जो तरीके कराई कि यदि अगर तुर्की के साथ शांती संधी इस प्रकार की नहीं हुई कि भारतिय मुसल्मान जो है उनको संतुस्टी मिले तो मैं आप सब लोगों को चितावनी देता हूं असयो गांदोलन शुरू कर दूंगा असयो गांदोलन छेड़ देंगे हम बुरी त तरीके से खिलाफत के नेता बन गए अब गांधी जी खिलाफत के नेता कैसे बने गांधी जी खिलाफत के नेता बन गए कैसे बन गए अगर हम इसकी बात करते हैं तो क्या हुआ यहां पर मैंने आपको बताया कि इन्होंने घोशना करी क्या घोशना करी इन्होंने घोशना करना पड़ेगा तुर्की के साथ समझोता करें और समझोता भी ऐसा होना चाहिए कि जो भारती मुसल्मान है भारती मुसल्मान भारती मुसल्मान वो संतुस्ट हों संतुस्ट हों और अगर संतुस्ट नहीं होते हैं अगर भारती मुसल्मान संतुस्क नहीं हुए तो फिर उन्होंने चेतावनी दी कि मैं असहयोग आंदोलन शुरू कर दोंगा असहयोग का मतलब आप समझते हैं असहयोग आंदोलन नया आंदोलन था भाईये अलग गांदी जी के पास में सत्य और अहिंसा के नएने रूप देखने को मिल रहे थे असहयोग आंदोलन शुरू कर देंगे और गांदी जी इस तरीके से खिलाफत के नेता बन गए लेकिन उधर से सरकार का जवाब क्या आया सरकार का जवाब आया सरकार ने क्या किया जो रॉलेट एक्ट था रॉलेट कानून उसको जो रद करने की जो मांग थी वो नहीं की रॉलेट कानून रद नहीं करे पंजाब अत्याचार जो हुआ था पंजाब अत्याचार इसकी भरपाई करने की बात करी गई इनों ने उससे भी इंकार कर दिया मना कर दिया मतलब ढकार गए स्वाशासन की मांग करी गई थी स्वाशासन की मांग इस मांग को भी लिया किसका असयोग आंदोलन का अब ज़रा देखिए यहाँ पर असयोग आंदोलन में अब यहाँ पर विशेश चीज होने वाली है खिलाफत आंदोलन जोरों पर चल रहा है वो भी गांधी जी के सयोग से तिलक जी के सयोग से यहाँ पर एक घटना घटित हुई है सितंबर 1920 में एक यहाँ पर और पॉइंट में आपको याद करा दना चाहता हूँ जून 1920 में इलहाबाद में एक सर्वदली सम्मेलन हुआ कब हुआ जून 1920 इलहाबाद यहाँ पर क्या हुआ सर्वदली सम्मेलन शुरू हुआ अब दीखे गांधी जी ने अभी छेत्री आंदोलन चलाये थे तमाम सारे गांधी जी अभी जो आंदोलन चला रहे थे वो छेत्री आंदोलन थे और वो जो छेत्री आंदोलन थे उससे उनको काफी लाब भी हुआ था और जो वहां के जो जो आम जनता थी किसान जिसको आप कह सकते हैं वो भी इनके साथ अच्छी तरीके से जुड़ पाई थी तो 1920 में जून 1920 में लहाबाद में एक सर्वदली सम्मेलन हुआ हिंदू मुस्लिम सम्मेलन जितने भी जिस प्रकार के विचारधरा संप्रदाय जो लोग थे वो इसमें शामिल हुए और उन्होंने असहयोग आंदोलन के लिए प्रण किया मतलब यहीं पर असहयोग जो आंदोलन है अंदोलन उसको लाने की तयारी जो है वो की गई तो शुरुवात में सर्वदली जो सम्मेलन हुआ उसमें इसको एकसेप्ट किया गया य 1920 को खिलाफत जो आंदोलन था खिलाफत जो आंदोलन है उसने असयोग आंदोलन में साथ देने का प्रण कर लिया साथ देने का प्रण अच्छा एक चीज और है यह जो सरवदली सम्मेलन हुआ था ना इस सरवदली सम्मेलन में एक बात और निकल करके सामने आई कि जो स्कूल हैं college हैं जो अदालते हैं इन सबने जो भी सरकारी स्कूल है सरकारी वो फिर school हो college हो या फिर अदालत हो आधिका बहिशकार किया गया बहिशकार ये चीज़ करने का भी निरने लिया गया खिलाफत आंदोलन ने भी 31 आगस्त 1920 में इनके साथ मिलकर करके आंदोलन चलाने की बाश्यूरू करी सितंबर 1920 में कलकत्ता में इंडियन नेशनल कॉंग्रेस का विशेस सत्र विशेस सत्र का आयोजन यहां पर हुआ और इसने भी इस आंदोलन की जो प्रिश्टभूमिये वो तयार करी गया लेकिन इससे पहले एक लॉस हुआ 1 अगस्थ सन 1920 एक अगस्थ को 64 वर्ष के आयों में तिलक का निधन हो गया तो यह आपको ध्यान रखना है कि 1 अगस्थ जो है 1920 यह वो डेट है जब तिलक का निधन हुआ तिलक जी का निधन यह तकरीबन 64 वर्ष के आयो में हुआ था और इसी दिन असहयोग शुरू हुआ असहयोग प्रारंब असहयोग प्रारंब जो है उसकी डेट अगर आप से पूछी जा तो आप ये डेट बताएंगे लेकिन क्योंकि पूरे इसको राष्ट व्यापिया अंदोलन के तौर पर ले जाना था तो अलग-अलग शेसंस के माद्यम से अलग-अलग समयों पर अलग-अलग लोग इस पर जुड़ते चले गए और अगर हम कहें कि गांधी जी है इसमें चितरंजन दाज जी है मोतिलाल नहरू जी है उन सब लोगों ने ये जो एक बड़ा लॉस हुआ है तिलग जी के निधन के रूप में इस लॉस को पूरा किया कौन-कौन से लोग बड़े इसमें शामले आए गांधी जी तो थे ही गांधी जी चितरंजन दाज जी और मोतिलाल नहरू जी ये भी जो है इसमें शामिल हुए और इन लोगों ने फिर सांदोलन में और ज्यादा वास्तिक रूप में देखा जा तो इस तरीके के आंदोलन को शुरू करने के लिए motिवेट जो गांधी जी को किया था वो भी जी तिलग जी नहीं किया था अपील हुई इसमें कि जब तक पंजाब और खिलाफत मतलब पंजाब की भरपाई जब तक नहीं होगी और खिलाफत आंदोलन जो चलाया गया था खिलाफत की जब तक भरप एक तो यहां पर यह कहा गया एक मांग यह रखी गई कि पंजाब के खिलाब जो अत्याचार हुआ है पंजाब अत्याचार और दूसरा यहां पर खिलाफत खिलाफत जो हुआ है यहां पर इन दोनों की भरपाई भरपाई ना होने पर ना होने पर या ना होने तक हम कह सकते है ये आंदोलन जारी रहेगा हमें ये पूरा कराना है एनिहाव बिडिश्ट गॉर्मेंट को हमारी ये डिमांड पूरी करनी चाहिए अपील करी गई इसमें तमाम सारे लोगों से ये अपील करी गई कि आप सरकारी काम जो है वो करने बंद कर दीजे सरकार का पूरी तरीके से ये उख करिए कर देना बंद कर दीजे फैक्टरी जाना बंद कर दीजे स्कूल कॉलेजेस बंद कर दीजे जहां जहां भी तमाम सारे लोगों ने इसका साथ दिया बहुत सारे लोगों ने नौकरी से त्याक पत्र दे दिया बड़े बड़े लोग जो थे इसमें उन्होंने अपनी बड़ी बड़ी मुटी मुटी जो कमाई बिटिश गवर्मेंट से उनको मिल ले थी सब चीजें छोड़ करके रास्वादी आंदोलन में जुड़के गांधी जी के अन्रोथ पर ऐसे समानने बात नहीं है और जब ये अन्दोलन धीरे धीरे बहुत बड़ा रूप लेने लगा तब दिसंबर 1920 में नागपूर सेशन हुआ कॉंग्रिस का और उस नागपूर सेशन में गांधी जी ने सिंगों की तरह दहारते हुए एक कह सकते हैं कि फिर से एक अपील करी एक घोशना करी कि ब्रिटिश सरकार अच्छी तरह के से यह जान ले इस बात की गांट बान ले ब्रिटिश सरकार की नियाए जो है जब तक हमको नहीं मिलेगा जब तक बिटिस सरकार अगर नियाए नहीं करना चाहती भारतियों के साथ तब तक भारती सरकार भारत के प्रतेक व्यक्ति का ये परम करतव ये हो जाएगा कि वो आपके खिलाफ आंदोलन करे और आंदोलन भी ऐसा योग चला लेना अपनी फैक्टरी लोगों ने अदालतों से स्तीफ़े दे दिये, स्कूलों से स्तीफ़े दे दिये, कॉलेजे से स्तीफ़े दे दिये जगे जगे जो सरकारी अधिकारियों के पर नगर पंचायत और फलान अडिकाना जगों पर लोग सक्री हुए थे वहाँ सब जगा स्थीफा दिया गया और इसी नागपुर सेशन में अगर हम बात कर रहे हैं नागपुर सेशन की नागपुर अधिवेशन जो 1920 में जो नागपुर अधिवेशन हुआ है इस नागपूर दिवेशन में Congress ने Congress ने अपना संविधां जह उसे संशोधित किया जो पोलिटीकल पार्टी यह उती हैं उनके अपने कुछ constitution होते हैं संविधान होते हैं नियमावली होती है जिसका का पालनोंने करना होता है उसमें कुछ संशोधन किये गए और बढ़े अच्छे संशोधन हूवे प्रांती कॉंग्रेस कमेटी को अब भाषाई आधार पर पुनर जीवित किया गया बड़ी बात थे ठीक है प्रांती क्या-क्या चीजें थी प्रांती Congress Committee प्रांती Congress जो Committee है उसका जो गठन होगा वो गठन अब भाशाई अधार पर भी होगा Committee का गठन भाशाई अधार पर भी होगा अब ऐसा क्यों किया गया इसलिए किया गया कि जो छेत्री रीजनल लैंवेज के जो लोग है वरनाकिलर लैंवेज के लोग हैं वो भी आंदोलन की थीम को समझें और उसमें शामिल हो सकें ऐसा ना हो कि वो इस यह जो कह सकते हैं कि जो धारा बहरे ही हो उस धारा से अलग हो करके कुछ काम कर रहे हो तो उस धारा में उनको भी शामिल किया जाए इसलिए ऐसा काम यहां पर किया गया था दूसरा क्या डिमांड यहां पर आई या दूसरा जो चेंजेज आये वो क्या थे कॉंग्रेस नित्रत्व जो था कॉंग्रेस नित्रत्व जो था लेनि कॉंग्रेस की जो लिडर्शिप थी उसमें 15 सदस्य जो थे, वो 15 सदस्यों की एक working committee बनाएगी, 15 सदस्यों की working committee यहाँ पर बन करके शामनी आई, 15 सदस्यों की working committee, working committee, मतलब working committee में 15 सदस्य जो है वो शामिल किये गए हैं, पहले ऐसा नहीं होता था, पहले कुछ लोग ऐसे काम करते थे, एक साथ यहां दोलन शुर अब ऐसा हुआ कि 15 सदस्यों की एक वार्षिक जो है वो कमेटी बनेगी जिसे हम वर्किंग कमेटी के रूप में जानेंगे इसमें चेंजेज होते रहेंगे और सर्वसम्मत इसे लोग इसमें आएंगे कॉंग्रेस जो संगठन है उसमें गांधी जी ने ये कहा कि गाओं कस्बों और मोहलों को इसमें ऐसा फैलाओ कॉंग्रेस को कि वो एकदम जो ग्रास रूट लेवल के जो जगहें है भारत की उसमें भी लोग शामिल हो सकें ग्रास रूट लेवल तक लोग यहां पर आ सकें इ ये बात इन्होंने यहाँ पर changes के रूप में लेकर किया इसके लावा Congress ने अपनी सदसिता जो सुल्क था सदसिता जो शुल्क है इसको कम कर दिया कम किया और ये वार्षिक सुल्क जो है कितना हो गया ये वार्षिक जो शुल्क था ये आपका 25 पैसे हो गया चार आना जिसको वर्तमान साय का जो 25 पैसा होता है वो अब ऐसा इसलिए किया गया था इतना कम शुल्क इसलिए रखा गया था कि आम जो मतलब लोग है वो भी Congress से अच्छी तरीके से जुड़ सके वो भी Congress के साथ उसके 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 जो आंदोलन है उसको आगे बढ़ा सके और इन सब चीज Congress का एक नया चरित्र जो है वो सामने आया और इस Congress के नय चरित्र की वजह से आम जनता जो थी वो भी अपने आपको राजनीती का एक सक्री व्यक्ति मान रही थी कि हम भी राजनीती में अक्टिव हैं हमसे भी राजनीती हो रही है हम भी समझ पा रहे हैं चीजों को कि क्या चल रहा है देश में और लोगों के अंदर एक अपने आप ही अंदर से एक स्वतंतरता की जो एक महक होनी चाहिए वो सामने आनी शुरूर कर चुकी थी एक एक मनोव्रत्ती जो थी एक टेंडेंसी जो थी गुलामी की गुलामी की मनोव्रत्ती से धीरे-धीरे अपने मन व्यक्ति मन से गुलाम होता है पहले यह जान लीजे व्यक्ति स्वयम गुलाम बनता है व्यक्ति मन से गुलाम बनता है कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति क गुलाम नहीं बना सकता, जब तक कि वो ना चाहे, तो ये एक अलग बात है कि हो सकता है, कि मैनिपलेट किया जा रहा हो, ब्रेन वाशिंग करी जा रही हो, डेफिनेटली व्यक्ति अपने दिमाग से ही एक दूसरे व्यक्ति का क्या बनता है गुलाम बनता है तो वो जो मनोवर्ति थी वो समाप थो रही थी गुलामी की मुरूदती हाँ कुछ लोग ऐसे थे जो कॉंग्रेस की इस तरीके की कारेवाही से खुश नहीं थे वे चाहते थे कि यार वही पुराना वाला धर्रा जिसमें हम मतलब जिसमें हम जो एक कानून का जो दायरा है उसके बाहर जाकर के कोई काम ना करें और यह तो कानून के दायरे के बाहर थी सारे काम जेल तो भरना था हमें तो वो लोग इसमें शामिल नहीं थे उसमें से जो लोग हैं वो हैं जी एस खपरडे जी एस खपरडे मुहम्मद अली जिन्हा और ये क्यों ही होंगे ये तो बिलकुल ही नहीं होंगे साती सात विपिन चंदरपाल विपिन चंदरपाल कॉंग्रेस के नए लोगों से कह सकते हैं ये नए कॉंग्रेस से नए कॉंग्रेस इने पसंद नहीं है और उनने कॉंग्रेस छोड़ दी इन्होंने क्या किया इस दौरान कॉंग्रेस छोड़ दी तो ये मैं थोड़ा सा ये पॉइंट बताना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं है कि सच में पूरा मतलब आप सोची ऐसे देश में हम लोग हैं ऐसी सिचुएशन में तो ब्रिटिशर्स को परियाप समय मिली ही जाता था कोई ना कोई था ही जो कोई विरोध करता था तो कुछ लोगों को वो सयोग करने के लिए ढोड़ी लेते थे लेकिन इस पार विरोध करने वाले लोग जो थे वो थोड़े जादा थे तो ये आपका यह जो असयो गांदोलन है, इस असयो गांदोलन को मैंने यहाँ पर आपको बताने का प्रयास किया, यह था असयो गांदोलन, और असयो गांदोलन बहुत शांदार चला, लोग के लोग जुरते चले गए, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक, तो यह तो अस 1929-1922 के बीच में एक नई हल्चल इस आंदोलन के दोरान हम को देखने को मिलिए अप वो नई हल्चल कैसी 1921-1922 में जो परीवरतन आये हैं उन परीवरतनों को जरा समझे और ये परीवरतन किस कारण से आये हैं ये सब असहयोग के कारण से आये हैं असायोग अंदोलन के कारण अब ये किस प्रकार के हमको देखने को मिल रहे हैं इसको भी जया समझी अब भाई असायोग का मतलब ये था कि हम जो सरकारी चीज़ें उसके खिलाफ से हम अपने हाथ खीच लें सरकार का स्योग ना करें उसके सरकारी स्कूल यो थे वो बंदों के मतलब बंद क्या हो गया लोग ने जाना बंद कर दिया उसकी जगह पर changes क्या देखने को मिले रास्ट्री स्कूलों का प्रवेश यो है वहाँ पर शुरू हो गया रास्ट्री रास्ट्री इसकूलों में प्रवेश यो है वो बढ़ गया और जैसे अब इसमें अलीगड मुस्लिम उनिवस्टी है अलीगड मुस्लिम उनिवस्टी है यह अलीगड मुस्लिम कॉलेज जो अगेरा हुआ करता था जामिया मीलिया इसलामिया जो युनिवस्टी है अलीगड में जामिया मीलिया इसलामिया युनिवस्टी जोकी अलीगड में थी अलीगड इसमें प्रविश बढ़ गए बाद में इसको ट्रांसवर करके दिल्ली कर दिया गया एक कॉलेज जो है अलीगड से दिल्ली आ गया ब बिहार विध्य पीट काशी विध्य पीट काशी विद्य पीट के confidence इसी तरीके के से घुजरात विद्या पीट इन तरीके के स्कूल वगिरा जो हो। जो ज्ञान है वो तो है यह भारती सिच्छा शंस्कृती पाश्चा सबता के साथ सारी चीज़ें मिक्स करके इंडियन जो थे वह अब यहाँ पर सिच्छक के रूप में अपॉइंट होने शुरू हो गया बिटिशर्स का जो मैंने का ना सरकारी स्कूल कॉलेजे से लोगों ने स्तिफा दे दिया था डॉक्टर जाकी रुसैन आचार नरेंदर देव लाला लाच्पतराय यह बड़े सिच्छक थे जिन्नोंने इसमें पढ़ बाबु राजिन प्रशाद, सहिफुद्दीन किचलू, सी राजगोपलाचारी, सरदार पटेल, प्रशाशम, आसफ अली, यह सब वो तमाम लोग थे, बहुत सारे लोग थे जिन्नोंने सरकारी वकालत, सरकारी वकालत जो थी, छोड़ दी, बहुत मोटा पैसा मिलता था, आपको लगता है कि इतना आसान होता है, पैसा छोड़ करके राश्वादी कामों में आना, उस समय था लेकिन, एक कोश को establish किया गया, असायोग आंदूलन चल ला था, तो एक कोश establish किया गया, जिसका नाम था तिलक स्वराज कोश, जिसका नाम क्या था, तिलक स्वराज कोश की बात, खास बात ये हुई कि मात्र छे माह के अंदर, आपको बता दें, मात्र छे माह के अंदर इतना इसमें धन इखटा हुआ, इस आंदोलन को रुपए पैसे से रोका ना जा सके, छे माह के अंदर तकरीबन एक करोड रुपए जो है, इसमें आ गय थे, कोश में, और इसमें सबसे बड़ा जो योगथान था, सरवाधिक योगदान जो था, सरवाधिक योगदान ये महिलाओं द्वारा दिया गया था, महिलाएं, इनका सरवाधिक योगदान था, महिलाओं के लिए, और जब हम उस समय की बात कर रहे हैं, औरनमेंट्स, जो उनके जेवर हैं वो सब बेच दिये उन्होंने राष्ट के नाम पर गिर्वी रख दिये बेच दिये पैसे लिए उससे और यह सारा पैसा यहां लाकर के जमा किया करेंगे आप किया लोगोंने होते आप भी तो आप भी करते विश्वास है पूर्ण तभी तो आज भारती है जुलाई 1921 मे एक विशेश घोषणा करी पहुत शांदार देखे कितना तालमेल बिठाकर के काम हो रहा है जुलाई 1921 में खिलाफत की एक घोषणा हुई जो खिलाफत आंदोलन चल रहा था उस खिलाफत आंदोलन की तरफ से एक घोषणा हुई घोषणा में क्या कहा गया कोई भी मुसल ब्रिटिश भारती सेना में ब्रिटिश भारती सेना में शामिल ना हो अब बताइए बाकी चीज़ें तो खोखली करी ही और अब सेना के पर भी सेन लगाने की बारी जैसे ब्रिटिशस ने एक एक करके हम से चीज़ें छीनी थी वैसे हमने भी ब्रिटिशस से एक एक करके च चीज़े चीज़े शुरू कर दो कि तुम दोगे तब हमें सुराज मिलेगा क्या हम सुराजी हो चुके थे मन से विचार से लोगों ने कहा कि यह अपील हम स्कम्राशी किशचा दिगे लेकिन 1921 में जब इन्हें गिरफतार किया गया तो यह जो अपील है यह नहीं रूकी ईज़ो घोश्ना हो यह घोश्ना नहीं रूकि तो फिर राजदरों का इनकी आपर आरोप लगाया गया ता घ्रफतार लिए गए तुरंड सामने आ गए गौंधी जी किसको किसको गिरफतार करोगे बाई गांधी जी गांधी जी तुरन सामने आ गए और उनुने इसी अपील को इसी सेम गोशना को तुरन्त एक मतलब सेम जो प्रस्ताव था ये सेम प्रस्ताव सेक्णों जनसभाओं में पढ़कर के सुनाना शुरू कर दिया ये था बाईयों प्रस्ताव सामिल नहीं होना कोई एक गिरफतार हुआ कितने गिरफतार होगे सब गिरफतार हो जाओ कोई दिककरत नहीं है डिमांड नहीं घटनी चाहिए आगे चल करके कॉंग्रेस नहीं अपील करी कॉंग्रेस के तक्रीबन 50 सदस्य जो थे तक्रीबन 50 सदस्यों ने इसी अपील को आगे जारी रखा और ये कहा कि कोई भी कॉंग्रेसी सरकार में शामिल नहीं होगा कसम खाये कि सरकार में शामिल नहीं होगे तो जो पचास सदस्चों की जो अपील थी आगे चल करके कॉंग्रेस की वरकिंग कमेटी ने कॉंग्रेस की जो वरकिंग कमेटी थी उसने भी अपना लिया और उसने भी गोशना करी कि कोई भी कॉंग्रेसी शामिल नहीं होगा सरकार के कामों में शामिल नहीं होगा और जो है अवग्या आंदोलन तत्काल प्रभाव से शुरू कर दिया जाए और जितना संभा हो सके उतना सरकारी कानूनों का उलंगन किया जाए अब सरकारी कानूनों का उलंगन करने का मतलब यह नहीं था सरकारी कानूनों का उलंगन करने का उलब जो सरकारी कानून राष्ट्रविरो Prio's of Wells को इसी समय में सिर्फ उतमबर के आसपास 1921 में Prince of Wells को यहां पर बुलाया गया हमारे यहां के जो राजय थे वो अभी वी अंगरेजिऊं के टटू थे दिसम्बर 1921 में Congress का वारशिक अधिवेशन हुआ और वहां प्रस्ताव फिर से पारित किया गया December 1921 में जो Congress का जो वारशिक अधिवेशन हुआ इसमें जो यहां पर शपत ली गई थी न ये और मैं आपको दिखाता हूं जो आपने यहां पर यह जो सपत लिए थी यहां पर यहां पर इस अपील को फिरसे रिपीट किया गया और जो पूर प्रस्ताव था जिसमें मैंने बोला कि पंजाब का जो अत्याचार हुआ वो और खिलाफत में जो अत्याचार हुआ है वो उसको वापस लिया जाना चाहिए और नहीं लिया जाएगा गांधी जी ने का जब तक ये डिमांड्स पूरी नहीं किया दर तक स्वराज की कल्पना नहीं कर सकते हैं हम लोग कांधी जी के कहने पर कॉंग्रेशियों के कहने पर तमाम सारे जो छात्र थे अब उनको भी इसमें शामिल किया गया छात्रों से अपील करी गई आप स्वयन स्यवक बनिये स्वयन स्यवक संगठनों से जुड़िये हिंदू मुसलिम सिख इसाई पार्सी यहूदी सब की एकता बहुँ जरूरी है भरिये जेल आप और परिणाम यह हुआ कि शपत जो थी वो सबको लेनी पड़ी इस सेशन में सबको एक शपत लेनी पड़ती थी और वो शपत क्या थी शपत यह थी कि हम किसी प्रकार के भेदभाव नहीं करेंगे स्वदेशी अपनाने की सपत दी गई स्वदेशी अपनाना होगा खादी अपनाना होगा खादी को सिंबल फिर से बनाया गया सूत कात करके कपड़े खुड बनाने होंगे खुड पहनने होंगे और इसका बहुत असर हुआ बहुत ही प्रभावकारी असर हुआ जबर्जस तरीके से लोगों ने इस चीज को अप लेने के लिए तयार भी हुए और लिया लोगों ने शपत जो है कानदीजी के कहने पर इसके अलावाँ अगर हम बात करें तो इसका बहुत 시 अच्छा प्रभावपड़ा बहुती सपस्ट प्रभावपप को देखने को मिलता है हिंदू स्वेम से ओको की संख्या और दूसरे वरके स्वेम से ओको की संख्या बहुत जादा बढ़ गई यूपी की बात करते हो यूपी को उस समय संयुक्त प्रांथ के रूप में जाना जाता था यूपी जो है उस समय रहता है यहीं जमीदारी व्य व्य वस्ता में एक ऐसी सिस्टम जहाँ चुका था कि गशंप तरीकर की माँंआ सबस्ती होनी चुकित जोकी काफी अनुचित थी तो यहाँ पर अगर हम संयुक्स्प्रांत की बात करते हैं या फिर बिहार की बात करते हैं इन जगहों पर क्या विशेज बात हुई कि इन जगहों ने इन जगहों के लोगों ने या किसानों ने कह सकते हैं कि इन लोगों ने जो जमीदारों की जो जमीदार जो थे हुए उनके जो अनुचित मांगे थी अनुचित मांगे इन मांगों को इन्हों क्या कर दिया फांगों को इंकार कर दिया तो जब ये इंकार हुआ तो एक तो मतलब मैंने यही आपको बताया कि जैसे जैसे आंदोलन बढ़ता चला गया मतलब इस आंदोलन ने रीड तोड़ दी पूरी ब्रिटिश प्रसासन की और जगा जगा पर इसके प्रभाव हमको दे कर दिया था पंजाब में खास बात यह थी कि उस समय जो गुरुद्वारा था कुरुद्वारे हुआ करते थे तो तमाम प्रकार के जो भरस्ट महंत है रस्ट महंतों का कपजा हो गया था और अकाली आंदोलन जो है वो शुरू हो चुका था इस तरीके से यहां पर भी विर बोध हमको देखने को मिलता है अगर हम असम की बात करते हैं तो वहां पर चाय के बगानों के जो मालिक थे असम में भी इसका विरोध हुआ असम में भी जनांदोलन शुरू कर दिया और जो भी कह सकते हैं कि जिस प्रकार से भी जो मजदूर बगरा इसमें काम करते थे उन्हों वो हर्ताल पे चले गए, ठीके, चाय बगरा के बगान की अगर दिखा जाए, इसी तरीके से मिदनापुर में वहाँ पर भी किसान अंदुलन हुआ, बिदनापुर नाम लिख सकते हैं आप, यहाँ पर भी किसान अंदुलन एक विशेज बात थी यहाँ पर, इराला की बात अगर हम करते हैं, तो यहाँ पर नगरपालिका, नगरपालिका का जिरोध किया, पूरी जनता ने कर दिया, और जनता जो है, जनता ने किसी प्रकार के टैक्स को देने से इंकार कर दो, बही हम टैक्स नहीं देंगे, चाय ज पेडन्न पुरा ये जो गाउं है इस पूरे के पूरे गाउं ने इस पूरे के पूरे गाउं में अगर जो तमाम सारे जो अधिकारी अपॉइंटेट थे अधिकारी जो अपॉइंटेट थे उन्होंने स्तीफा दे दिया उन्होंने अपने पदों से क्या कर दिया, स्तीफा दे दिया, इस तरीके से उन्होंने जन आंदोलन में समर्थन दिया, दुग्गी राला गोपाला कृष्णाया करके एक व्यक्ति थे, दुग्गी राला गोपाला कृष्णाया, दुग्गी राला गोपाला कृष्णाया, य इन्होंने गुंतूर में अगर हम देखें, तो गुंतूर जो प्रांत है, उसमें एक कैसे किया हैं कि शक्तिशाली जन अंदोलन को फूक ने का काम हिनों ने किया है, शातिसाथ केरल की अगर हम बात करें, उत्री केरल की जो माराबार वाला जो है वहाँ पर मोपला मुसलिम्स जो हुआ करते थे उन्होंने जमीदार विरोधी जो आंदोलन है उन्होंने भी किये तो मोपला विरोधी मोपलाओं ने जो है एक कह सकते हैं जमीदारी जमीदारी विरोधी आंदोलन विरोधी आंदोलन जो है आपको यहाँ पर देखने को मिल हैं आपर जो असयोग आंदोलन हुए हैं उस असयोग आंदोलन की रूप में किस तरीके से लोग शामिल हो रहे हैं और इसने जगह जगह पर बिटिशर्स को जो है वो परिशान किया है चाहे वो पंजाब हो बिहार हो असाम हो बिदनापुर हो चिराला हो और तमाम अलब केरल उत्तर से लेके दक्षन तक पूरफ से लेके पश्चन तक हर जगह इस तरीके की चीज़ें फैल लेगे इससे पहले अगर हम बात करें तो फरवरी 1922 में वायसराय ने विदेश सचिव को एक पत्र लिखा जिसमें उन्होंने बताया कि शहरों के जो आम जनता है या जो शहरों के जो छोटे छेत्र हैं निचले निकाये जो हैं वहाँ पर भी इस आंदोलन का प्रभाव बहुत ते गोशना करी यहीं पर आपको एक पॉइंट ध्यान रखना है परवरी 1922 में महात्मा गांधी ने गोशना की और वो घोशना एक तरीके से चेतावनी थी जिसमें सरकार को चेतावनी देते हुवे गांधी जी ने कहा कि देगर साथ दिन के अंदर तमाम सारे जो राजनेतिक बंदी हैं अगर वो रिहा नहीं होंगे और साथ ही साथ जो हमारी मांगे हैं वो पूरी नहीं होंगी और प्रेस पर लगी हुई जो नियंत्रन है उस नियंत्रन को समाप्त नहीं किया जाएगा तो पूरा का पूरा देश जो है वो सरकार विरोध कारिकरम करेगा और किसी भी प्रकार का कर देने से हम सब मना करेंगे फिस प्रकार का हम कर नहीं देंगे पुरी तरीके से इस चीज को यहां पर उन्होंने बोला उ आ है तो एक जो mont inherent यह वज़े से और तेजी से कह सकते हैं इस आंदोलन ने अपने रफ्तार को पकड़ लिया और ऐसा लगने लगा इस स्थिती में पहुंच करके ब्रिटिश के पास में गांधी जी के इस घोशना के बाद कोई भी हल नहीं बचा कोई भी मार्ग नहीं बचा कि अब कोई बीच में कोई चर् कारिएं की तरफ से अके जोलहर जोशीली उठीति ये जोशीली लहर बहोत तेजी से ठंदी भी हो गए उसका कारण क्या था उसका कारण था स्रयुक्त प्रांत में एक जगा थी स्रयुक्त प्रांत में पूरखपुर जगा थी पूरखपुर उसमें एक चौरी-चौरा स्थान था और इस चौरी-चौरा स्थान में ही उसका पुलिस स्टेशन था पुलिस सेशन यह जो चांती पूर्ण तरीके से जो मार्चिंग जगा जगा पर चल रही थी जैसा कि मैंने अलग-अलग प्रांतों के बारे में आपको बताया तो इसी तरीके की एक मार्चिंग थी जिसमें तकरीबन तीन हजार के आसपास लगभग जिसमें तीन हजार जो य खिलाफ भी इस आंदोलन ने काम किया कि जो यह जिसको हम कह सकते हैं कि लिकर्स वगएरा हुआ करते थे शराप की दुकाने वगएरा होती थी उनको बंद कराने का भी काम इन आंदोलन कारियों ने किया था क्योंकि उसके नशे में भारत बरबाद हो रहा था और स्ट्रेशन के सामने से गुजरी तो वहां पर कुर्स पुलिस अधिकारियों ने गुजरती हुई रैली में से दो या तीन लोगों को बुरी तरीके से मतलब उनके साथ मारपीट करी और इस घटना को देख करके एक ऐसी तातकाली घटना होई जिसको देख करके जो यह छोटी-मोटी हिंसाएं अलग-अलग प्रांतों में देखी गई थी छोटी-छोटी-छोटी-मोटी हिंसा जो है हुई थी जिसे एक तरीके से देखा जया तो गांधी जी ने नजर अंदास थोड़ा सा कर दिया था क्यों डिरेक्ली अगर हम देखे तो इन अंदोलन कारियों से रिलेटेड नहीं थे लेकिन ये वाली जो घटना हुई चौरी-चौरा वाली जिसमें मैंने देखा कि पुलिस वालों ने पहले तो इन अंदोलन कारियों के उपर या इनमें में से कुछ लोगों के उपर उन्ह लगा दी अब जब यहां पर आग लगा दी गई इस आग में तक्रीबन 22 पुलिस कर्मी 22 पुलिस कर्मी वो है उनकी जो है मौत हो गई अब यह बहुत बड़ी हिंसा हो गई मतलब प्रत्यक शुरूप से अगर देखा जाए तो इस आंदोलन कारियों इन आंदोलन कारियों के द्वारा यह बहुत बड़ी घटना को अंजाम दे दिया गया जिसको गांधी जी ने बिल्कुल भी अनेक्सेप्ट कर लिया उन्होंने का कि यह बिल्कुल बरदाश्ट के पार है अब यहां से एक नया मोड़ आपको देखने को मिलेगा पाइस पुलिस कर्वी मारे गए हैं गांधी जी को मतलब गांधी जी ने इस चीज़ को देखा तो उन्हें एक इस प्रकार का भय लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि यह भीड और गुसा जाए इससे दूसरी जगहों के जो आंदोलन कारी है वो प्रेरित होने लगे और जगह जगह गांधी जी जानते थी कि भारत इतना स्ट्रॉंग नहीं हुआ है कि अगर यह भीड हिंसक हो गई तो आंदोलन हिंसक हो जाएगा यानि कि हम अंग्रेजों से जो बदला ले रहे हैं वो हिंसक आंदोलन में कनवर्ट हो जाएगा और हिंसक आंदोलनों को ब्रिटिश आसानी से दबा सकते थे ये बाद गांधी जी अच्छी तरीके से जानते थे और इसी वज़े से क्योंको मालून था कि भारत के अंदर अब इतनी ताकत नहीं कि वो इंसक प्रतिरोध को जो दमन होगा उस प्रतिरोध को परदाश कर पाएगा इसलिए गांधी जी ने इस घटना के ब 12 परवरी 1922 कॉंग्रेस की वर्किंग कमेटी इसमें इसकी मीटिंग हुई यहाँ पर और इस मीटिंग में जो है गांधी जी ने फैसला लिया कि हम आंदोलन वापस लेंगे आंदोलन वापस यह गांधी जी ने गांधा और यह जो शब्द था वो लोगों के अंदर एकड़म सहरन पैडा कर गया कि अरे बाप बाप अब क्या किया जाएगा सभी प्रकार की गतिविधियों को रोक देने और कानून का उलंगन कहा हुआ था उस कानून का उलंगन को पूरी तरीके से रोकने की यहाँ पर गांधी जी ने अपील कर दी इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि चौरी-चौरा घटना के परश्चात में उन्होंने जो बारा तो यह हुआ कि गांंधी जी ने एइलान कर दिया और दूसरा कोंग्रेस ने एक एलान किया यहाँ जो कि गांधी जी के नाउंस्मेंट के बाद रोग दिया गया लेकिन कॉंग्रिस ने लोगों से कहा लोगों से अपील करी और अपील करके कहा कि आप अपना जो समय है उसको किसी विशेश प्रकार से अगर देखा जाए तो रचनात्मक कार्यों में आप इसको बिताएं रचनात्मक रचनात्मक कार्यों में बिताना का मतलब क्या है बिताने की अपील करी मतलब इसमें जो चर्खा है उससे आप सूत काती ये लोगों के बीच में राश्टवादी जो भावनाई हैं उनका विचार का अदान प्रदान कीजिए चुआ चूत विरोधी जो कारिक्रम है उनमें आप अपना जो है समय बिताईए, ये वो समय था, अब लोगों को समझ में नहीं आ रहा था, मतलब इधर गोशना हुई है कि हम आंदोलन वापस ले रहे हैं, उधर कॉंग्रेस में कहा जा रहा है कि इस इस तरीके के अक्टिविटीज में आप इंवाल्व हो ये जो रजनात् प्रस्ताव आया, इस से तमाम सारे लोग जो है, वो कनफ्यूज हो गया, समझ में नहीं आया कि मतलब क्या किया जाया, और इसके उपर एक मिली जिली सी प्रतक्री आई, उसका रीजन क्या था, उसका रीजन ये था कि कुछ लोग ये समझ रहे थे, आधे लोगों का ये कर लिया, लेकिन जो दूसरे कह सकते हैं कि रास्टवादी या उग्र रास्टवादी विचार के लोग थे, वो प्रतक्षिस बात को समझ पा रहे थे, कि सांदोरन को वापस ले लिया गया है, उस दौरान बहुत सारे ऐसे लोग थे, जो कह सकते हैं कि इनके विरोध में भी इस निर्णे की निंदा की एक तरीके से कह सकते हैं, निर्णे के खिलाफ रहे वे, विरोध में रहे, और उन्होंने अपनी किताब जो इंडियन स्ट्रगल है, इंडियन स्ट्रगल, उसमें इस घटना के बारे में चर्चा भी करी, उसमें उन्होंने लिखा, उनकी जो ये एकदम चरम पर था, निर्णे जो ये आया, इसने राष्ट्री जो भावना थी, उसको एकदम तहसनेहस कर दिया, गांधी जी के जो कुछ समर्थक थे, जैसे सियार दास थे, मोतिलाल नेहरू थे, लाला लाचपतराय जी वगरा जो थे, इन लोगों को जेल हो चुकी थी, और जेल में रहते हुए भी, उन लोगों ने जो कि गांधी जी के समर्थक थे, उन्होंने देशबंदु की अगर हम बात करते हैं, चितरंजन दास जी, तो वो सब लोग मतलब इस निर्णे के विरोधी हो गए, जबकि वो गांधी जी के समर्थन में थे, पहले, और वो जे इसको बताया कि किस तरीके से गांधी जी के समर्थन के जो लोग थे, वो भी इनके इस निर्णे से थोड़ा सा असंतुस्ट थे, मतलब थोड़ा क्या काफी हद तक असंतुस्ट होते वे दिखाई दे रहे थे, लेकिन गांधी जी के अपने जो इसके पीछे तर्क थे, वो उस समय medium of telecommunication या कुछी दूसरी प्रकार के communication जो थे वो बहुत advanced नहीं थे तो स्वभाविक था कि अगर ये घटना किसी भी तरीके से लोगों के बीच में पहुंचती कि चौरी-चौरा में जनांदोलन कारियों ने इस तरीके घटना हो सकते हैं कि सच में उस समय भारत इतना जादा strong नहीं हुआ था कि वो अंग्रेजों के खिलाफ एक हिंसा कांदोलन चलाए और अगर अंग्रेज उसके खिलाफ दमनकारी नीती अपना है तो उसका वो विरूद कर सके इस स्थिति में नहीं थे ना आपके पास में इतने हथियार थे ना गोला वारूत थे ना पैसा रूपया था ना ही लोग इतने strong थे गरीब लोग हैं आप तरी से लाचार हैं पैसा रूपया नहीं है हथियार नहीं है आपके पास में अपना एक निशल का हतियार और मजबूत हतियार जो गांधी जी ने दिया था, वो था सत्य और अहिंसा, इसके अलामा कोई दूसरे अथियार ही नहीं थे, और सत्य और अहिंसा के बल पर आप हिंसा तो नहीं कर सकते थे न, तो ये दो अलग-अलग प्रकार के तर्खें जो हमने आपको यहां पर दिखाया, बताया और समझाया फाइनली इन सब घटनाओं के बाद 10 मार्च को 10 मार्च सन 1922 को कांधी जी गिरफतार हो गए कांधी जी गिरफतार हो गए और उसके बाद यह अंदोलन तेजी से खंडा पड़ गया उन्होंने उनके उपर जब अभियोग लगाया गया तो उन्होंने अपने अभियोग को बहुत ही कह सकते हैं कि स्विच्छा से स्विकार भी कर लिया और सरकार से अपील करी कि आप जो दंड देना चाहें दे सकते हैं, जितना कड़ा से कड़ा दंड दे सकते हैं, वो दे दीजे कोई दिक्कत नहीं, तो ये सारी चीजें यहाँ पर हमको समझ में आती हैं, लेकिन अब ये तो हो गया आपका एक तरीके से लगभग लगभग अंत, जो आपका जो प्रतम जन आंदोलन गांधी जी के दोरा चलाये गया था, जिसे आपने असयोग आंदोलन के रूप में जाना, लेकिन आपको याद होना चाहिए, कि थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, कि असयोग आंदोलन जो था, वो खिलाफत आंदोलन के साथ शुरू हुआ था, इ क्योंकि तुर्क की जो जनता थी, उसने मुस्तफा कमाल पाशा के नित्रतों में, जो सुल्तान जो वहां के थे, उनकी जो सरकार थी, उसका तक्ता पलट कर दिया था, और जो नया कह सकते हैं, जो वहां पर रिप्रेजेंटेटी हुआ, कमाल पाशा जो वहां का रिप्रेज और इस तरीके से तो आप जो घै तो समाप्थ हो गया Allettu 24 में और इससे पहले ऐसयोग और जो था ऑसयोग जो आंदोलन था वो 1922 में समाप्त हो गया जैसा कि आपने आपर देखा 12 फरूरी कोनों ने वापस ले लिया तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये जो प्रारंभिक आंदोलन हुए प्रारंभिक तो नहीं है मतलब उस समय गांधी जी के दृष्टिकोन से प्रारंभिक है तो ये जो आंदोलन है ये असफल हुए एक तरफा तो देखें हमें यही लगता है कि आंदोलन क्या हो गए असफल हो गए अब इनका कोई वैल्यू जो है वो नहीं रहा लेकिन वास्तिक रूप में ऐसा नहीं था कुछ सफलताएं मिली थी कुछ परिवर्तन आये थे अब वो जो परिवर्तन आये थे वो कैसे थे एक तो लोगों ने आंदोलन करना सीख लिया था दूसरा हिंदू मुसलिम एकता जो है वो उसने एक भाव बनाना सीख लिया था एक जुठ होना उन्होंने सीख लिया था तीसरी बात ये है कि थोड़ा-थोड़े मात्रा में अगर हम देखें तो काफी गहरा प्रभाव पड़ा था जो इसमें महिलाएं भी शामिल हुई थी तो महिलाओं को का जो इस्तर था उसमें भी थोड़ा सा सुधार हमको देखने को मिलता है साथी साथ जो छुआ छूद की भावना थी उससे भी धिरे-धिरे करके लोग दूर होना शुरू हो जाते लेकिन अब चितरंजन दाज जी की बात करते हैं मोतिलाल नहरू जी की बात करते हैं तो ये कॉंग्रेस के ऐसे राष्टवादी थे जो गांधी जी के ये जो आंदोल जो मोतिलाल नहरू है मोतिलाल इन्होंने क्या किया इसका विरोध किया और जब इन लोगों ने इसका विरोध किया तो उन्होंने ये माना कि जो इस दौरान हम लोगों ने अच्छा जब अंदोलन चला था तो आपको मालूम है कि उस दौरान क्या हुआ था उस दौरान वगेरा भी आ रहे थे विधान मंदलों का विरोध किया गया था बहिशकार किया गया था लेकिन इन लोगों ने कहा कि जब अब आंदोलन बंध हो चुका है तो अब हमें विधान मंदलों के बहिशकार को समाप्त करना होगा और अब हमें उसमें पार्टिसिपेट करना चाहि सरकार को कमजोर करना चाहिए सरकार भारत विरोधी अगर कोई नीती लाता है तो उसमें हम लोग राजनीतिक सक्रीता ले करके ही उस पे क्या कर सकते हैं उसका विरोध कर सकते हैं यह विचार जो है अब चितरंजन दास और मुतिलाल नेरूजी के समक्षाए एक तरीके से इनक मंदलों का बहिशकार जो हुआ था उस बहिशकार को कमाप्त किया जाए और क्या किया जाए समाप्त किया जाए अगर तो पाटिसिपेट किया जाएँ इसमें फिक इसमें भाग लिया जाए लिए यह उन्होंने बात केई इसमें फाग लिया जाए अगर हम भाग नहीं लेंगे तो ये इधर उदर की नीतिया बनाएंगे और आसानी से देखे बड़े नेता तो आप गरतार हो चुके हैं जनांदोलन दिशा विहीन हो चुका है तो अब हमारे पास क्या बचा है अब हमारे पास बचा है कि उनको उनहीं के अंदर रहते हुए स का विरोध किया और वो कहला है अपरिवर्तन कारी अब इन अपरिवर्तन कारियों में किसका नाम था मतलब वो इस बात से सहमत नहीं हो पा रहे थे कि जिस चीज का अभी तक हम विरोध करते आए हैं जनता में क्या मेसेज जाएगा कन्फ्यूज जाएगी जनता कभी कहते हो विरोध करो कभी कहते हो शामिल हो जाओ तो इसलिए जैसे पटेल जी है सरदार पटेल जी जो इस बात से सहमत नहीं थे तो बहुत सारे लोग इस तरीके से अगर देखें तो इन सब चीजों का उन्होंने विरोध किया लोने कहा कि हमको वो continuation में रखना चाहिए चर्खा चलाना स्वराज जो है उसकी भावना को प्ररीत करना चरित्र निर्मान करना यह सब चीजें जो है हिंदू-मुसलिम एक्ता को बढ़ावा देना यह हम लोग को continuation में रखना चाहिए चुवा-चूथ गरीबी गरीब का साथ देना और गरीबी का विरोध करना तो यह सारी चीजें जो है वहाँ पर इनके मन में थी और इनके मन में क्या थी वो मैंने आपको बताई दिया एक तरीके सी यह तो परंपरागत सोच थी जो परंपरागत सोच जो जो आंदोलन बंद होते समय जिस चीज को कॉव्रिस की वर्किंग कमिटे ने एक्सेप्ट के तो अब जो नई पार्टी हुई यह नहीं पार्टी बनाए इसका नाम हुआ Congress खिलापद स्वराज पर्टी यह स्वराजवादी कहला है इसी वज़े से इनको स्वराजिस्ट बोला गया यह क्या कहला है स्वराजवादी यह परिवर्टन कारी थे यही और जो इस स्वराजवादी विचारधारा से समर्थन नहीं रखते थे उन्हें अपरिवर्थन कारी कहा गया है यह परिवर्थन नहीं लाना चाहते थे तो स्वराज जो था, स्वराज जो पार्टी है उसका गठन किया गया और स्वराज पार्टी का गठन में अगर हम देखें तो चितरінजन दास जी ने अध्यक्षता निभाई है और साती साथ जो हमारे मोतिलाल नहरू जी है ये उसके सची बने ठीक है अध्यक्ष कौन हुए अध्यक्ष जो हुए यह आपके चितरंजन दास, सी आरदास जी और मुतिलाल नहरू जी जो थे मुतिलाल नहरू जी इस सचिव में से एक थे ठीक है अब इन लोगों का काम ये था कि भौती जल जो है विधान सभा के चुनाव होने वाले थे केंद्रिये विधान मंडल के चुनाव जो है वो निकट थे नवंबर में होने वाले थे और नवंबर 1923 में सुराज पार्टी में बन गई 22 में उसको समाप्थोने के पश्चाथ नवंबर 1923 में सुराज पार्टी ने केंद्रिय विधान परिशत जो थी या विधान सभा जिसको कह सकते हैं विधान सभा उसका जो चुनाव हुआ उसमें पार्डिसिपेट किया और जीते तो नहीं लेक सीटें जो है वो जीत ली और एक बड़ी जीत थी है एक पड़े विपक्ष के रूप में वो समक्ष आ गए तो विधान सभा के कार्यों में वो विगटन तो डाल रहे थे जो नए नियम लाना चाहते थे तेजी से ब्रिटिश उसको लाने में थोड़ी बहुत बाधा तो इ 1925 में तियार दाज जी की डेथ होगी तियार दाज जी की मृत्य होगी और सियार दाज जी की मृत्य के बाद एक तरीके से ये जो नई स्वराज पार्टी थी ये काफी हद तक नित्रत्व विहीन होगी स्वराजवादियों को बहुत बड़ा जटका बहुत बड़ा लॉस के तोर पर ये घटना घटित हुई उनके लिए स्वराजवादियों ने राजनीतिक जो शुरुवात की थी वो भारत की द्रिश्टिकोन से अगर देखा जया तो काफी हद तक ठीक थी लेकिन वो बाद में चल करके असहाई हो गए थे इनके द्वारा जो काम किया जा रहा था एक तरीके से देखा जाया तो कुछ हद तक आवश्यक था लेकिन वो बाद में जो है अच्छा इन लोगों ने एक और चीज में सफलता हासिल करी थी 1919 का जो एक्ट आया था जो कहने के नाम पर सुधार था लेकिन उस सुधार में जो खोकला पन था उस सुधार में खोखला पन जो था उस खोखले पन को जागर करने में और लोगों को ये समझाने में कि 1919 के एक्ट ने हमारे साथ क्या दुर्वेभार किया है ये सफल हुए निरंकुष सरकार की नीतियों को समझाने में वो सफल रहे हो ऐसा होते हुए नहीं दिखाई दिया है इसलिए शुरुवात में देखा जाए तो मार्च 1926 में लगभग लगभग ये इनेक्टिव हो गया मार्च 1926 तक आते आते 1925 मैंने जैसे बताया कि सियाधासी की टेथ हो गई तो मार्च 1925 तक आते आते अगर हम देखेंगे तो लगभग लगभग जो स्वराज पार्टी है उसका एक तरीके से वो अंत की ओर बढ़ गई और फाइनली जनवरी 1930 में ये स्वराज पार्टी जो है वो सम गया लेकिन यहां यह ध्यान रखना है कि क्या स्वराज पार्टी कॉंग्रेस पार्टी से अलग थी यहां यह ध्यान रखा जब जाएगा कि स्वराज पार्टी कॉंग्रेस पार्टी से अलग थी तो ऐसा नहीं है स्वराज पार्टी कॉंग्रेस से बिलकुल भी अलग नही लेकिन इसकी वज़ा से 1907 एक बार फिर से रिपीट होता हुआ सा दिखाई दिया ठीक उसी समय गांधी जी के इंट्री भी हुई पांच फरिवरी 1924 को गांधी जी जो है वो रिहा कर दिये गए थे जब वो अपने आंदोलन जब उन्होंने वापस ले लिया था उसके बाद वो गिरफतार हुए थे उनके स्वास्त के कारणों से उनको जल्दी रिहा कर दिया था और गांधी जी ने तुरंट एक्टिविली पार्टिसिपेट करते हुए इनके बीच में जो मतभेद पैदा हो रहे थे उसको रोका और उन्हों सला दिया कि आप रहते हुए ही कॉंग राजनीति में पार्टिसिपेट करके लाएंगे विरोध लेकिन विरोध करना था अंतता जो है यह इस तरीके से यह स्वराजपार्टी का स्वरूपरा लेकिन इसके बाद अगर हम देखें तो 1927 में एक नई शक्ति का उदय हुता हुआ या कुछ दूसरी प्रकार की नई शक्तियों का उदय होता हुए हमको दिखाई रिया है और व लए शक्तिया किस प्रकार से हें एक नई विचारधारा के रूप में कि अगर हम बात करें तो कॉंग्रेस अगर हम देखें तो इस चीज की समझ लोगों के अंदर पैदा होनी शुरू हो गई कि केवल और केवल भारती जो गुलामी है या भारती लोग जो गुलामी की जंजीर में जकड़े हुए है कि गुलामी सिर्फ सामराज्यवादी गुलामी नहीं है सामराज्यवादी नहीं है बलकि अन्य चीजों में भी भारत जकड़ा हुआ है और वो जकड़न किसी विदेशी नहीं बलकि भारतीयों की ही है अब वो कौन सी चीजें थी जिसमें जिसकी बाद ये नए जो लोग थे वो कर रहे थे कॉंग्रिक्स के अंदर को था एक तो पुंजी वाद पुंजी वाद जो की तमाम प्रकार से अगर देखें तो जिनके पास रईशियत है जिनके पास रुपिया पैसा था वो सब लोग गरीबों को परिशान करने में जुटे हुए थे उनको चूसने में जुटे हुए थे चाहे वो जमिदार के रूप में हो या किसी अन्य रूप में हो सामन्त के रूप में हो या फिर राजे महराजा के रूप में हो कि गरीब लोगों को परिशान करने में लगातार जुटे हुए तो एक यह हुआ कि भाई पूजीवाद के खिलाफ भी हमको आवाज उठानी चाहिए न सिर्फ सामराजजवाद के खिलाफ बलकी पूजीवाद के खिलाफ भी आवाज उठानी चाहिए और समाज में समाज में तमाम सारी जो बुराईयां थी उन बुराईयों के खिलाफ भी आवाज उठाने की बात य रहा था वो तो चल ही रहा था जो आंत्रिक शोषण वर्ग मतलब आंत्रिक कुछ ऐसे वर्ग थे जिनका लगातार शोषण हो रहा था जो कि पिछड़े हुए रूप में जाने जा सकते थे तो उन वर्गों के उत्थान के लिए इस तरीके के दो विचार एक तो पूंजी वा करने वाला भी एक दल खटा हुआ जिसे वांदल के रूप में बोला गया वांदल ठीक है अतलब लेफ्टिस्ट भी आहां पर कुछ हाए और लेफ्टिस्ट की जो सोच है वो मुख्य तोर परग्रम देखें तो पूंजी वादी पूंजी वादी और पूंजी वाद का विर चीज को लेकर के यहां पर दो विचार धारें और आ रही है ये एक नई चीज हमको देखने को मिल रही है इन सब चीजों के बाद जो एक रमिक हमने अध्यापन किया है अब इस वांदल का जो लक्ष है वो क्या है वो सामराज्य वाद विरोथी नहीं होना है केवल पूंज आंत्रिक शोशन वर्ग है आंत्रिक वरगी शोशन जो हो रहा है उसके विरुद्वी आवाज उठाने देश के जो नौजवान है उन्होंने इसमें सक्री भागीदारी भी लेना शुरू कर दिया था इसके लिए पहला आखिल भारती जो चात्र संबेलन है मतलब इसमें यूवा थे विद्वा लोगों की इसमेश में वहता अवश्यक्तर नो इस समय एक टरीके से देखें यह सी है यह रूस और व Qranti से भारत की और आ रहे थे और रूस और फ्रांस में जो करांतिकारी विचार उस समय जो जन्म ले रहे थे उन विचारों से प्रदित हो करके तमाम सारे लोग इसमें इसके बारे में पक्षधर हो रहे थे और इसके मुख्य लीडर के तौर पर अगर हम भारत में देखें तो एक तो आप नाम ले सकते हैं जवाहर लाल नहरू जी का और एक जो महत्यपूर नाम और है वो है सुभाश्चन बोजी का ये लोग वो है जो इसके साथ साथ इन चीजों के समर्थन में भी है इस चीज के समर्थन में यहाँ पर आना शुरू कर रहे इनी सब चीजों को ध्यान में रखते हुए देश में नौजवानों की भूर सारी सभाएं जो है वो सक्री होनी शुरू हो जाती है और पहला अखिल भारती छात्र सम्मेलन जो है वो अगस्थ 1928 में किया जाता है इनकी दक्षता है, अगस्थ 28 में पहला अखिल भारती छात्र सम्मेलन होता है, आप लोगों ने देखा होगा कि इस समय जो युनिवस्टी है JNU, जवाहर साल नहिरू के नाम से जो उनिवस्टी है उसमें जादतर लेफ्टिस्ट ही हैं लेफ्टिस्ट विचारधारा वाले ही लोग हैं और लेफ्टिस्ट विचारधारा में ये लोग हैं ये लोग हैं आगे आपको कुछ करांतिकारी जो हमारे नेता थे जिसमें सुभाशन बोजी का अग्रिगर्ण ने नाम लिया जाता है वो सब के जो विचार है वो आपको काफी सुनने समझने को मिलते हैं खैर हम उसमें नहीं जा रहे हैं फिलहाल हम आपको यह बताना चाहरे हैं कि यह सब इससे थोड़ सा आप कोर्रेलेट कर सकते हैं सकते हैं कि हाँ यह लेफ्टिस्ट विचारधारा के लोग कौन थे इस तरीके से अगर देखें तो भारत में दो दल भी बनने शुरू हुए एक तो कम्यूनिस्ट कम्यूनिस्ट पार्टी कम्यूनिस्ट पार्टी बनी और आगे चल करके समाजवादी भी समाजवादी भी लोग हुए समाजवाद को लेकर के आने वाले जो लोग हुए वो समाजवादी के रूप में इस तरीके से भारत में कम्यूनिस्ट का जो जन्म हो रहा है समाजवाद का जो जन्म हो रहा है इसमें सबसे पहले कम्यूनिस्ट की अगर हम बात करते हैं तो 1925 में कम्यूनिस्ट पार्टी जो है वो बन गई इसका गठन हो गया 1925 में ने 1928 में वल्लब भाई पटेल जी ने दार वल्लब भाई पटेल जी ने गुजरात में तमाम सारे जो समाजवाधी अब समाजवादी का एक उधारण में आपको देना चाहता हूँ यहाँ पर वो इस प्रकार का है कि समाजवादी भी कह सकते हैं और पूंजीवादी भी कह सकते हैं पूंजीवादी विरोध और समाजवादी समर्थन में एक एक कृत जो मुझे याद आ रहा है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ 1928 में इसी के बाद ही लिख देता हूँ 1928 में 1928 में गुजरात में गुजरात में एक जन आंदोलन शुरू हुआ इसकी लिडर्शिप में सरदार वल्लभाई पटेल की जो किसानों के प्रति अत्याचार किया जा रहा था टैक्स बढ़ाया जा रहा था उसको देने से इनके नित्रत में वहां के किसानों ने मना कर दिया कि भई हम कोई हम कोई टैक्स उक्स नहीं देंगे क्योंकि वहां की जो सरकार थी उसने माल गुजारी जो है बढ़ाने का मन बना लिया था और माल गुजारी जो बढ़ी हुई माल गुजारी थी उसको देने से इंकार कर दिया कर देने से मना कर दिया कर या किसी प्रकार का जो हम लगान वगएरा है वो नहीं चुखाएंगे सिम्पल से बात है, सरकार विरोधी कारक्रम यहाँ पर फिर से शुरू हो चुए, प्रसार प्रसार इस तरह की चीज़ों को होने लगा, लोग आत्म विश्वास से फिर से जो है वो बढ़ने लगे, और इसी आत्म विश्वास का एक रिजल्ट आपको और देखने को मिलेगा, कि अखिल भारती ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस में, तमाम सारे मजदूर संग के लोग आने शुरू हो जाते हैं, अखिल भारती ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस, अब इसमें तमाम सारे जो मजदूर वर्ग के लोग हैं, मजदूर वर्ग, वो इसमें शामिल होना शुरू हो तमाम सारा जो मजदूर वर्ग है वो इस अखिल भारते ट्रेडियन कॉंग्रिस में आना शुरू हो जाता है और इसके आने से पैक्टरीज में या फिर दूसरे जो भी जो सरकारी जहां जहां पर भी काम हो रहे थे जहां जहां पर भी लोग काम कर रहे थे मजदूरी कर रहे उन सब लोगों ने अपने हित के लिए आवाज उठानी जो है वो शुरू कर दी व्यापक आंदोलन जो है वो शुरू हुआ अक्तूबर 1924 के आसपास आगर हम देखें तो इसमें बहुत सारे लोग आ करके जुड़ गए बहुत सारे लोग मजदूरों के विकास की बात जया ओल इंडिया ट्रेड युडन कॉंग्रिस के दार किया जाना शुरू कर दिया गया तेश व्यापी हरताले होनी शुरू हो चुकी थी जहां जहां पर इनकी बाते मजदूरों की बाते तो एक तरफ आप देख सकते हैं इस तरीके से किसान आंदोलन शुरू हो चुके हैं दूसरी तरफ मजदूर आंदोलन शुरू हो चुके हैं तक्रीबन पांच लाख किसान मजदूर इत्यादी जो हैं उनको उन लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया भाग लिया और ये वो उस समय हो रहा है आप देख रहे हैं जिस समय गांधी जी का असयो गांदोलन समाप्थ हो चुका है और स्वराज पार्टी जो है उसका गठन हुआ है और बहुत जादा कह सकते हैं कि लंबे समय तक वो अपने आपको रोक नहीं पाई और 1926 के बाद वो धरी-धरे होनी शुरू होगी थी खतम होनी शुरू हो तो ये मैंने आपको प्रभाव दिखाया कि ये नया जो यूग है वो इस तरीके से शुरू हो रहा है ये नया यूग था शुरू हो रहा था अब इस नय यूग में एक और चीज हमको देखने को मिली कि इसका जो प्रभाव है इ युगा लोगों को ये भी समझ में आया कि इस तरीके से इधर से आंदोलन चलाए ज़े और थोड़ा बहुत हमको शक्ति प्रदर्शन भी करना पड़ेगा और जब हम शक्ति प्रदर्शन करेंगे इधर से आंदोलनों का दबाव पड़ेगा तो शायद ये जो सामराज जवादी विचारधारा की लोग हैं वो यहां से जाएंगे और हमारे यहां साथी साथ कमा सुधार भी होगा एक अच्छा भारत हमको देखने को मिलेगा और इसी सब विचारधारा से जो अगला जो पिढ़ी जन्म ले रही है सब है इसी दोरानी भई मैंने आपको ब अभी मैंने बताया कि 1925 से ले करके 1930 तक ये पूरी तरीके से समाप्त होगी मलब यहां से समाप्त होना शुरू हुआ सीयारदाजी के वृत्ति के बाद से 1930 तक पूरी तरीके से लगभग क्या मलब जन्वरी 1930 तक समाप्त होगी और इसी के साथ जो है एक जो नया यूग को के अंदर एक जुझारु पर फिर से देखने को मिल है अस्वयों के बाद जब अन्धालरण समाप्त हुआ तो एक तो ये हमको पॉइंट देखने को मिला इस रांतिकारियों ने एक सनस्था बनाई जो की समाज-वास से पृष थी फिर éner इस्रांतिकारी संगठन बच्छा बना HR इसको क्या बोला गया हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसियेशन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसियेशन अब ये जो हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसियेशन है जिसको आप तरीके से कह सकते हैं हिंदुस्तान प्रजा संत्रिक गटबंदन यह संग संग है ठीक है यह जो हिंदुस्तान प्रजातानतिक संगठन जो था एसोसेशन जो था यह इसमें तमाम सारे क्रानतिकारी जो है अच्छा यह कानपूर से शुरू हुआ कानपूर से इसमें सीजें शुरू हुए और इनको यह लगा कि यह जो इस तरीके के जन आंदोलन जो शुरू हो रहे थे जो जगा जगा पर ट्रेड उन्यान कॉंग्रेस जगा जगा पर किसान आंदोलन इस सब जो चलने शुरू हो चुके थे इन सब चीजों को दबाने के लिए अंग्रेजों ने फिर से एक जुठ होना शुरू कर दिया था और शशस्त्र एक तरीके से द्रमन का कारिक्रम यहाँ पर शुरू होने वालत इस शशस्त्र द्रमन के कारिक्रम का विरोध इस आचारे के द्वारा तै हुआ कि हम लोग इसका विरोध करेंगे और इसके लिए इन्होंने काकोरी में लखनव से कुछी दूर पहले एक स्टेशन है काकोरी काकोरी आप लोगों ने ज़रू सुना होगा काकोरी ट्रेन कांट यह ट्रेन जो घटना है उसकी अगर हम बात करते हैं काकोरी जो ट्रेन घटना है यह 1925 में घटी तुई 1925 में यह काकोरी जो घटना है वो घटी तुई एचारे की प्लानिंग के एकॉर्डिंग इसमें चंशेखराजाद हैं और उनके तमाम सारे साथी जो हैं वो मिलकर करके इस ट्रेन को लूटने का कारकरम बनाते हैं सरकारी पैसे से ही सरकार के खिलाफ आवाज उठाई जाएगी क्योंकि भाई हमको तो लाइसेंस दिया नहीं जाता था शर्शर्श्त्र विद्रोह कर सके हम लोग पैसे थे नहीं घरीबी थी पैसे के बगार क्रांती कैसे हो सकती थी सरकार ने हमारा ही पैसा लूट रखा था तो अपने ही पैसे को अगर हम सरकार से वापस लूट रहते थे तो कोई लूट थोड़ी थी हमारे ही चुराय हुए पैसे को अगर हम वापस ले रहे हैं चुरा रहे हैं बिना पूछे ले रहे हैं तो इसमें चोरी कैसी है तो 1925 में काकोरी घटना घटित होती है और ट्रेन को लूट लिया जाता है 1945 में और ये जो घटना है ये ब्रिटिश सरकार के लिए एक चैलेंज की तरह हो गई अलाकि इस घटना के घटित होने के बाद ब्रिटिश गवर्मेंट ने जगा जगा पर दबिश देनी शुरू करी और लगभग सारे क्रांतिकारी जो है वो पकड़े गए सिवाए एक चंद्शेखर आजाद को छोड़ करके पकड़े जास जके इनमेंसे तकरीवन इस घटना के पकड़े जाने के पश्चात 17 लोग जो थे 17 लोगों को ग्रब जेल की सजा दी गई जो इसे लंबी नम बहुत लंबी जेल की सजा दी गई लंबी जेल लंबी जेल सजा इसके अलामा आप बात करेंगे अश्वाक उल्ला खान की अश्वाक उल्ला खान की आप बात करेंगे राम परसाद विस्मिल की यह लोग यह धूनों लोग खास طोर से हिंदू मुसलिम एक्ता के वो प्रतीक थे जिस समय लोगों के अंदर संप्रदायवाद घर कर गया था उस समय ये हिंदू मुसलिम एक्ता दिखा रहे हैं और ये दो वो लोग हुए जो शहीद हो गए इसके लावाद चारन्य लोग जो थे इनको आजीवन कारवास भी दिया गया तो इस तरीके के डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारे जो लोग थे वो गिरफतार किये गए चंशेखर आजाद ही इसमें आजाद रहना एक और घटना को अंजाम देता है कुछ समय पश्यात ये जो प्रांतिकारी थे इन क्रांतिकारियों के मन में भी एक परिवर्तन आया और ये भी समाजवादी विचार से प्रिरित हो गए और उन्होंने इस सोचा कि ये हिंसात्मक कार्य हम जबर्ष्टी मारने पेटना समाजवादी विचारों के प्रभाव में आकर के 1928 में ये जो ह्रे है इसका कनवर्जन हो गया एक्सट्रा जुड़गया है जो कि सोचलिस्ट है ये सोचलिस्ट है ने कि समाजवाधी तो अब ये हो गया हिंदुस्तान समाजवाधी प्रजातांत्रीक संगठान अंसप्रस जो एक तरीके से बढ़ गया अब ये इन्हों ने ये सोचा है कि भाई अब ये जो इंडिविजल जो भादरी वाले जो हम काम कर रहे हैं जान दाओं पर लगा करके इस तरीके की हिंसा से हम थोड़ा सा दूर रहेंगे लेकिन समस्या यहाँ पर आई और वो समस्या क्या थी 1928 आप वहाँ पर समय देख रहे हैं इसी समय में 1927 से लेकर के 1928 की मैं बात करूँगा 1927-28 के बीच की बात करूँगा एक कमिशन है जिसका नाम है साइमन कमिशन साइमन कमिशन का यह दौर रहा और साइमन कमिशन के इस दौर में जो इसका अंतिम चरण हुआ वो 1928 का था 30 अक्टूबर सन 1928 को यह कमिशन लाहोर पहुचता है और इसका पुरजोर विरोध किया जाता है लाला जी के नितृत में लाला लाजपत राय के नितृत में इनका विरोध किया जाता है विरोध काले जंडे दिखाया जाते हैं और इस विरोध कारिकरम में जो की लाहोर में हो रहा है इस लाहोर के विरोध कारिकरम में तमाम सारे क्रांतिकारी लोग भी शामिल हैं धीक है यह तमाम सारे क्रांतिकारी लोग भी इसमें शामिल है और यह जो क्रांतिकारी हैं इनसे खंद से कहा कि भाई आपको शामिल होना है लेकिन किसी प्रकार से हिंसा नहीं करनी है क्या नहीं करनी है हिंसा नहीं करनी है और जब इसमें हिंसा नहीं करनी है इसी वे प्रकार से जब इसमें हिंसा नहीं करनी है तो क्या होगा इससे एक मतलब यह नहीं चाते थे मैंने आपको बताई ना कि HSRA के अंदर एक समाजवादी भावना आ रही है और ये जो समाजवादी भावना आ रही है समाजवादी भावना को वो मिताना नहीं चारे है लेकिन जरुवत पड़ीगी तो हिंसा करेंगे ये जो हिंसात्म कारकरम साइमन कमिशन के दोरान वहां लहोर में हुआ जिसमें लाठी चार्ज हुआ उसमें लाला अजपात्राई जी की डेथ हो गई और अब इन लोगों ने सोचा कि लाला जी ने मना किया था इसलिए कुछ नहीं बोला लेकिन अब बदला लिया जाए और लाला जी की मौत का बदला लेने के लिए एचसारे ने एचसारे ने जो अगली परणीती है वो बनाई और इसी इसी के दौरान ही इसी एचसारे के द्वारा ही सांडर्स की हत्या हुई सांडर्स जो हत्या कांड है इसमें भगस सिंग राजगुरू और चंशेखर आजाद वगएरा शामिल थे लेकिन कोई पकड़ा नहीं गया उसके बाद वो फिर से समाजवादी बदला लिया गया और उसके बाद वो फिर से समाजवादी कारिकरम में जुढ गए और जब फिर से वो समाजवादी कारिकरम में जुढ गए तो जो Britishers हैं एक तो दबिश डाल रहे हैं इन लोगों को ठूड़ने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन ये मिले नहीं और दूसरा तो दूसरा ये था कि उधर वो कानून बना करके आर्थियों को परिशान करने का प्रयास कर रहे थे इन चीजों को ध्यान में रखते हुए सांडर्स हत्या कांड हुआ है सांडर्स हत्या कांड के बाद वही बात है कि इनको जो है नहीं-नीदी नीतियों से परिशान करना था 17 दिसमबर के आसपास की घटना है जब 17 दिसमब 1928 है हमने डेट लिख दे रहा हूं 17 दिसमबर सत्रह संबर 1928 जब ये सांडर्स की हत्या हुई अलाकि इसके बाद मैंने बताया कि वो नजर नहीं आए किसी को पकड़नी पाया कोई भगास सिंग और उनके साथियों ने सांडर्स की हत्या करी थी आठ अप्रेल कोई घटना और घटी दोती है आठ अप्रेल 1929 को भगास सिंग और उनके साथी थे एक साथ में साथी थे बटुकेश्वर दत आठ अप्रेल 1929 भगास सिंग और बटुकेश्वर बटुकेश्वर दत इन लोगों ने अपने वही एचैसा नहीं कि आकेले अपने मर्जी से गए हैचैसारे की ही प्लानिंग थी क्योंकि कानून जो है एक तो पास होने वाले थे जो भारत विरोधी कानून थे भारत विरोधी कानून पास नहों इसके लिए लगातार सदन में आवाज उठाई जा रही थी लेकिन क्योंकि भारती ये जो थे अब बात 1939 के आसपास की है क्योंकि भारती जो थे उनकी संख्या कम थी उनकी आवाज को दबाया जा रहा था लगातार दबाया जा रहा था उनकी आवाज को और इसकी वज़े से एक विशेस बात यहां पर यह हुई कि जब भाई कोई बात सुन ही ना रहा हो तो क्या करना पड़ता है जोर से चिलाना पड़ता है लेकिन मनुश्य के चिलाने की एक तथा है एक लिमिट है उसके बाहर वो कैसे चिला सकता है इन लोगों ने क्या किया बं बनाया बं बनाने की टेकनिक उस समय तक आ चुकी थी बं बनाने की टेकनिक तो 20 सदी के शुरुवात में आ चुकी थी आप लोगों को मालूम हो 1908 में 1908 में ही पंगाल में बंब स्पोर्ट की घटना हुई थी और उस घटना में एक युवा करांतिकारी को फांसी पर चढ़ा दिए फिर बम बनाने की जो टेक्निक है वो लोगों को मालूम चल चुकी थी और एक विशेश प्रकार का बम बनाया गया जिसके विस्फोट से किसी प्रकार से जनहानी ना हो यह चीज यहाँ पर होना तैं हुआ और जब यह चीज यहाँ पर होना तैं हुआ कि यहाँ पर विस्फोट ना हो लोगों को विस्फोट हो और जन्हानी ना हो तो अब इसको अंजाम कौन देगा H.S.R.E. ने कुछ लोगों को चुना इसमें से फिरवात में ऐसा कहा जाता है कि स्वयम जो चंशेकर राजात थे वो भी इसमें शामिल थे खुदी जाना चाते थे लेकिन भगस सिंग ने कहा कि हम जाएंगे और वो भी अकेले जाएंगे लेकिन बाद में बटेकेशर दत उनके साथ में हो गए नहीं हम भी चलेंगे तो इन दोनों लोगों ने वहाँ पर परचे बाटे साथी साथ परचे तो बाट में बाटे लेकिन पहले जो है वो बम फोड दिया उन्होंने बम फोड करके उन्होंने परचे बाट दिये और बम फोड करके जो परचे बाटे उसमें लिखा था कि भई इनकलाब जिन्दाबाद के नारे लगे लगे हुए थे आइस सारे जिन्दाबाद के नारे लगे हुए थे तुंदश में लिखा ववा था हमें टो को सुनाना हैं चुश्यक जो पिरमी सरकार round 6 नहीं रहा है आध टो बहरी सरकार है इसको सुनाने के लिए उससे तरे लास्टिंग किया गया था और खुद उन्होंने वहां से भागे नहीं अपनी ग्रफतारी दी परचे भी बाटे इसी तरीके कि क्रांतिकारी घटना जो है जैसे यह क्रांतिकारी घटना आपको यहां पर देखने को मिलेगी पंगाल में पंगाल में मास्टर सूर्य सेन यह भी जो है क्या थे एक उग्रकरांतिकारी थे जो कि इसके खिलाफ जो है वो ब्रिटिस सरकार के खिलाफ हवाज उठा रहे थे इन्होंने चटगाउं शरस्त्रागार को लूट लिया था शरस्तागार ये उन्होंने लूट शरस्त्रागार लूट जो कांड आपने सुना होगा वो इन्हें के दौरा निप्राया गया था कि बाद में अगर देखा जाए तो भगस सिंग और उनके जो फगस सिंग और उनके जो ताथी थे उनको उनके ऊपर जो हमुक अ हुआ और मुकदमें के बाद मुकदमे में बिटिस सरकार ने बड़े ही दोगली नीदिका पालन किया और अन्तता जो है फगस सिंग, राजगुरू और बड़ के सुखदेव को फांसी की जो है वो सजा दी गई अब ये फांसी की सजा कब हुई है 23 मार्च 1931 को इन्हें फांसी की सजा दी गई है लेकिन इससे पहले ये जेल में है और जेल में एक घटना और घटित होती है इन करांतिकारियों में जेल में जो कैदियों की स्थिती है कैदियों की स्थिती उस इस्थिती के सुधार के लिए उस इस्थिती के सुधार के लिए एक अपील करी गई थी कि हमको जो है वहाँ पर एक अच्छी तरीके की विवस्था दी जया ऐसा नहीं कैदी है तो हैं तो इनसान ही लेकिन ब्रिटिशर्स उनकी बात नहीं मानी और बिटिशस ने जब बात नहीं बानी तो तमाम सारे कैदी जतिन दास की निगरानी में या उनके नित्रतु में भूखरताल पर बैड़े जतिन दास जिने लगातार 63 दिन इतने निर्दई थे उसके बावजूद भी मतलब इतनी दिन तक कोई व्यक्ति पूखा प्यासा है लेकिन उनकी मांग नहीं पूरी करी गई अन्तता है इन्होंने अपना दम तोड़ बाद में भगर सिंग और इन लोगों को फांसी हो गई 27 फर्वरी 1931 को एक घटना और घटित हुई एचे सारे में फिर से सारे लोग पकड़े गए थे एक अभी भी आजाद था एक अभी भी व्यक्ति था जो आजाद था और वो कौन थे वही चंशेखर आजाद और ये फिर से आजाद ये फिर से एक क्रांतिकारी घटना को अलफरेड पार्क में छुपे हुए हैं और वही पर प्लैनिंग चल रही है इलहाबाद में वहीं अलफरेड पार्क है अलफरेड पार्क में ये जो प्लैनिंग चल रही थी आगी की उस प्लैनिंग के दौरान पूरे जो पार्क है उसको पुलिस कर्मियों ने घेर लिया औ और इनसे दो दो चार हाथ हुए अंतता जब चंशेकर राजाद्धी को लगा कि हम पूरी तरीके से घर चुके और हमारे पास अब हतियार खतम हो रहे हैं यानि गोलियां खतम हो रही है तो अंतिम गोली से उन्हों ने अपटी आपको यह था क्रांतिकारियों का अगर हम देखें 1931 में और फाइनली अगर देखेंगे तो 1933 के आसपास जो है वो सूरसेन जो थे वो भी गिरफ्तार कर लिए गया और उसके उनको फांसी देगी तो यह थो तमाम सारे जो क्रांतिकारी हैं इन क्रांतिकारियों का जो समय था यह भी लगभग समाप्थ हो संफोंड़ूँ थी लाठी चार्ज से लाठी चार्ज हुई थी साइमन कमिशन के विरोध के दौरा अभी हम लोगों को यहाँ पर साइमन कमिशन के बारे में इसके उपर भी हमारी थोड़ी सी चर्चर रहेगी। स्वशासन के लिए भार्तियों की मांग जो है वो तेज हो गई थी। और अब यह जरूरी हो गया था ब्रिटिशनस के लिए कि ऐसी कोई भी डिमांड जो क्रांती का रूप ले रही हो उसके उपर थोड़ा सा ये गौर करते थे। तो इस गौर को फर्माने के लिए एक दिखावा जो है साइमन कमिशन के रूप में फिर से गठित किया गया। साइमन कमिशन भारत आया था इस बात की जाच करने के लिए कि क्या भारती स्वशासन के योग्य हैं। क्या भारत में समवैधानिक तुधार की आवश्यक्ता है और अगर है तो किस हद तक किस हद तक इत्यादी मामले जो थे इस पर चाच करने के लिए इस पर चर्चा करने के लिए अपने सुझाव रखने के लिए इस तरीके के कारे करने के लिए साइमन कमिशन भारत आ रहा था तो राष्टवादियों ने इसको किस तरीके से लिया राष्टवादियों ने इसको इस तरीके से लिया कि क्या स्वशासन के लिए भारतियों की योग्यता ये तैं करेंगे साथ सदस्य थे जिनका जो अध्यक्ष था अध्यक्ष जो था वो सर्जौन साइमन था इसलिए इसको साइमन कमिशन कहा गया और क्योंकि इन साथ सदस्यों में से एक भी एक भी भारतिय सदस्य नहीं था तो ये राश्ट्रादियों के मन में विचार आया कि क्या तुम हमें चुड़ाने के लिए आयो क्या तुम्हें लगता है कि दिखाना चाहते हो कि अपना फैसला ने ले सकते पड़ा तीखा विरोध हुआ 1927 में मदरास में एक अधिवेशन बुलाया गया 1927 में मदरास अधिवेशन और इस मदरास अधिवेशन के अगर हम बात करते हैं तो इसकी अध्यक्षता जो है वो डॉक्टर अंसारी जी ने की थी और डॉक्टर अंसारी जी के नित्रत में इसका पुर्जोर विरोध किया गया पुर्जोर क्या किया गया इसका विरोध किया गया जबर्जस तरीके से विरोध किया गया प्लानिंग की गई कि हम इसका विरोध करेंगे अब ये देख सकते हैं 1927 में अच्छा ये कमीशन 1927 में बना था 1927 में ये कमीशन बना था भारत अभी आने को तयार था तो इसके बारे में हिंदू महासभा ने भी किया हिंदू महासभा मैं आपको यहाँ पर यह बता दूँ कि मुस्लिम लीग और हिंदू महासभा कॉंग्रेस से इतर ऐसी संस्थाएं हैं जो सामप्रदाइक संस्थाओं के तौर पर राजनीती करती हैं क्या कर रही थी अपने अपने वर्ग के हितधारक थे एक तरीके से इनके उपर हम जादा नहीं बात करेंगे लेकिन फिलहाल इस घटना में इन दोनों ने भी समर्थन किया है इस कॉंग्रेस का यहाँ पर इंडिनेशल कॉंग्रेस का समर्थन किया है कि राष्ट की बात थी प्याद उस समय तक राष्टवादी था अभी बची हुई थी इन लोगों के अंदर गी आठ नवंबर सन 1927 को यह आयोग कमिशन किया गया था आठ नवंबर 1927 और उसके बाद यह कमिशन जो चीज मैंने बताएं इस उद्देश से जब यह भारत की और आया तो सबसे पहले 3 फरवरी 1928 को 3 फरवरी 1928 को यह पहुँचा बंबई और बंबई में इसका हुआ जबरदस्त विरोध विरोध क्यों हुआ क्यों हुआ क्यों कि इससे पहले कॉंग्रिस ने और इन लोगों ने तैं कर लिया था जब आएगा तब विरोध करेंगे तो विरोध होना शुरू हुआ लोगों ने साइमन गो बैक साइमन गो बैक और दिखाए और उन्हें काले जंडे दिखाए काले जंडे साइमन और उसके साथी एकदम प्रोध में आ गए उन्होंने देखा कि महौल बातचीत का नहीं है इसलिए साइमन कमिशन वापस चला गया और साइमन कमिशन वापस फिर से आया अक्टूबर में ठीक है, अक्टूबर में ये फिर से आया अब 30 अक्टूबर 1928 को ये कमिशन लाहौर पहुचा लाहौर पहुच करके इसका विरोध जब ये लाहौर पहुचा तो इसका विरोध लाला जी ने किया ने आपको बताया और उनके बारे मैंने आपको पहले बताया कि लाला जी ने विरोध किया उनको योपर लाठियां बरसाए गए और फिर उस उनकी हत्या का बदला जो है एचसरे के जवानों ने लिए जो कि ज़रूरी हो गया था तो फाइनली इस दिन भी साइमन कमिशन जो है वो अपनी बात नहीं कह पाया लाठी चार्ज वहाँ पर करा दिया गया हलाकि बाद में आगे चल करके 27 मई रिपोर्ट प्रस्तूत की गई और इस रिपोर्ट में उन्होंने या कमिशन ने जो जो बातें कहीं थी उसका विरोध जो है वहाँ पर सिफारिशें क्या थी उस सिफारिश के अगर हम बात करते हैं इनकी अगर सिफारिशों की बात करें तो इनकी एक सिफारिश तो ये थी कि भई 1919 वाला जो एक्ट था उसमें सरकार ने जो द्वैद शासन दिया था उस द्वैद शासन को हम समाप्त कर देंगे और इसके बाद हम उत्तरदाई शासन की जो है वो शुरुवात करेंगे एक responsible government को हम establish करेंगे इसके बाद ये कहा गया कि हम समविधान सभा का निर्माण करने के लिए सोच रहे हैं कि आपके याँ समविधान अगर बनना हो तो उसके लिए समविधान सभा करेंगे कैसा समविधान सभा होगा उसको हम आपको तैय करके देंगे इसमें मुसल्मानों के लिए कुछ सीटों को reserve करने की बात करी गई थी ऐसी तमाम सारी चीज़ें थी जो भारत विरोधी थी और इसी कारण से सब ने जो है इसको नकार दिया साइमन कमिशन जो है उसका विरोध किया गया लेकिन साइमन कमिशन के विरोध से एक और बात यहाँ पर सामने आई और वो ये है कि ठीक है साइमन कमिशन का आप विरोध कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं लेकिन जब आपकी बात आप समविधान की मांग कर रहे थे और ये समविधान की मांग को पूरा करने के लिए आ रहे हैं तिकत क्या है यहां पर किस प्रकार की परिशानी आपको यहां पर समझ में आ रही है किस प्रकार की समस्चा समझ में आ रही है अगर ऐसा कुछ हो भी रहा है तो उसके एक दो प्रोविजन्स और है जो मैं आपके सामने यहां पर बताना चाहूंगा एक उसमें से एक प्रोवि संविधान की बात इस साइमन कमिशन में की गई भारत को एक संग का रूप दिया जाएगा और उसका एक संग यह संविधान होगा लेकिन जो आपत्ती जनक बात थी वो यह थी कि केंद्र में जो सरकार होगी केंद्र में जो सरकार होगी उस सरकार पर भारती जो जनता है उसका नियंत्रन नहीं होगा यानि कि भारतीयों का जो उत्तरदाई शासन है उत्तरदाई तो जो है इसमें नहीं होगा भारतीयों का उत्तरदाई तो यह हमको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है मतलब उन्होंने बोला कि केन सरकार रहेगी वो भारतियों की बन सकती है, لेकिन केंदर में ऐसी नहीं होगी इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के बारे में बड़ी घजब बात कही गई सुप्रीम कोर्ट को भारत सरकार के नियंतरण में रखनी की बात कही अब यही उच प्रिके से यहाँ का ठीक है कलकत्ता में स्टैबलिश किया गया था पहले आपको मालूमी है तो जो उच्छ न्याले है उच्छ न्याले केंद्र सरकार के अधीन होगा और आपको मालूम है आपको मालूम है कि जो केंद्र सरकार है उसमें भारतियों का नियंतरण नहीं है और उसमें ब्रिटिशर् की बात करी गई जिसमें स्पष्ट रूप से कह दिया गया कि वर्मा भारत से प्रथक किये जाएगा इसके अलामा और भी कुछ प्रोवीजन से जैसे उड़ी सा और सिंध जो था इसको अलग प्रांत का दर्जा दिया जाएगा अलग प्रांत जो है वो बनाया जाए हाला कि इ जाजन की थोड़ी बहुत जो थी मांग वो उठ रहे थी ये सारी कुछ विशेश प्रोविजन्स थे जिसका विरोध यहां पर किया गया गवर्णर जनरल जो है वो अल्पसंख्यक गत्विधियों के लिए पढ़ चड़ के थोड़ा सा काम करे इसके प्रती विशेश ध्यान दे अब आप ज़र देखिए गवर्णर जनरल से क्या कहा गया गवर्णर जनरल के लिए प्रावधान दिया गया था कि जो अल्पसंख्यक जाती है आपर अल्पसंख्यक जो जातियां है उन अल्पसंख्यक लिए जो गवर्नर जनरल है वो विशेष प्रावधान करें या विशेष ध्यान दें और यहीं विशेष ध्यान ही तो कहीं न कहीं यह रप्रेजेंट कर रहा है कि आप अभी भी सामपरदाइक रूप से भारत में भेदभाव डालने का प्रयास कर रहें कि अलफसंख्यकों का अलफसंख्यक उनने का मतलब यहाँ पर क्या था यह जो मुस्लिम जनता थी वो अलफसंख्यक की रूप में थी इनके अनुसार अगर देखा जाए तो उनके ओपर विशेष ध्यान देने का मतलब यह होगा कि आप एक पक्षपर विशेष ध्यान देना चाह रहें तो यह सा यहां पर बात यह हो रही है कि जब मेरा बनाया हुआ सम्विधान आपको पसंद नहीं आ रहा है तो क्या तुम अपना सम्विधान बना सकते हो यहां पर चुनौती आई अब यह चुनौती जो है वो स्विकार करी गई कॉंग्रेस की तरफ से मोति लाल नहरू जी के दर और इस चुनौती को उत्तर के तौर पर नहरू रिपोर्ट के तौर पर देखा गया 1928 में जब सम्विधान में सुधारों की जब बात की गई तो ब्रिटिश जो पालिया मिंटर उसमें हल चल पहले से ही चलने लगी थी और साइमन कमिशन के आने से बहुत पहले ही 1925 में एक तरीके से यह भारत में जो भारत सचीव थे उन्होंने भारतियों को यह चुनौती दी थ में 1928 में नहरू रिपोर्ट के तौर पर एक रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत की गई जिसमें यह विचार किया गया कि किस प्रकार से भारत को किन चीजों की आवशकता है और क्या नीड्स हैं जो भारतियों को चाहिए इसको नहरू रिपोर्ट के तौर पर जाना गया यह 1928 में जो है वो प्रकाशितुई अब जड़ा दीखे यहाँ पर पूरे points को या time lines को हम समझने का प्रयास करते हैं मई 1928 में बंबई में मोतिलाल नहरू जी की अदेक्ष्टा में एक सम्मेलन हुआ मई 1928 में मोतिलाल नहरू जी की अदेक्ष्टा में पंबई में एक सम्मेलन हुआ और इस सम्मेलन में एक समीती बनाई गई इस सम्मेलन ते जो निर्णय आया उस निर्णय के अनुसार एक समीती बनाई गई इस समीती में साथ सदस्य थे साथ सदस्य एक जो है वो समीती बनाई और इसी साथ सदसी समिध याने नहरू और उनके साथ के जो साथ लोग थे, इसके अध्यक्षता नहरू जी नहीं करी, नहरू जी का मतलब यहाँ पर मोतिलाल नहरू 28 अगस्त 1928 को सरवदली बैठक में इसको जो है क्या किया गया इसको सामने रखा गया भई यह है भारत के सम्विधान की रूप रेखा इसमें ऐसा नहीं है कि सुधार की गुनजाईश नहीं है गर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो इस भारति स्वाहदिता संगराम के इस फेज को बहुत ध्यां से समझने जरूरी है, पैरहाल, नहरी रिपोर्ट में किकिन किन बातों को ध्यान में रखा गया, या क्या क्या चीज़ें कही गई जैसे कि एक बात उसमें ये थी कि भारत में ब्रिटिस उपनवेश की तरह ही भारत को आजाद किया जया यानि कि सबसे पहली जो डिमांड थी वो भारत की आजादी की भारत क्या हो आजाद हो और उसी प्रकार से आजाद हो उसी प्रकार से सतन्त हो जैसे ब्रिटिश उपनवेश की भाति इस चीज़ को यहाँ पर मांगा गया तो अब भाव एकसी बात है कि इसका विरोध शायद ही किसे ने किया होगा और इन फैक्ट दूसरे दलों ने भी इसका विरोध नहीं किया क्योंकि यह तो डिमांड सर्वोपरी थी सभी में थी चाहे वो आप मुस्लिम लिक की बात कर रहे हो चाहे वो आप हिंदू महासभा की बात कर रहे हो कोई दूसरे दल की बात कर रहे हो अंदलों की बात कर रहे हो तो यह सबसे पहले पॉइंट की रूप में आना ही आना था लेकिन, इसके अलावा भी कुछ बाते थी, जो लोगों को समझ में नहीं आई, या कुछ लोगों ने इसका विरोध किया, जैसे कि प्रांतों में द्वैद शासन जो है, वो समाप्त करने की बात कही गई, यह जो उत्तरदाई शासन है, भारत आजाद हो, और आजाद भारत ज लाए जै और प्रांती प्रांती जो सरकार है प्रांती सरकारों के गठन के भी इसमें बात की गई और ये प्रांती सरकार भी responsible government के तौर पर हो चुने जाएं इसमें भारती लोग हो इसकी अलावा जो कटर तौर पर इसमें बात करी गई या फिर जो चीज चीज को मुस्लिम लीक में बहुत आतराज जिस पर जताया वो ये था किस सामप्रदाइक चुनाव प्रणाली जो है उसे क्या किया जाए इस बात की डिमांड इन्हों ने रखी है इस सामप्रदाइक चुनाव प्रणाली को हम समाप्त करेंगे लेकिन हाँ अलवसंख्यक वर के जो लोग है उनकी जो सीठ है उनको सुरक्षित रखा जाए अलवसंख्यकों के लिए ही ये प्रथक निद्वाचक हुआ करता था इसकी डिमांड को उन्हों ने बद्न कर दिया उन्होंने बोला कि हम अलवसंख्यकों के अधार पर अलग से सा करने वाला था इसको संतुस्ट कर ले जाते लोग तो शायद यहाँ पर कुछ और ही नतीजा हमको देखने को मिलता सुप्रीम कोर्ट के स्थापना हो खास तोर से पिछली जो आपने देखा कि जो नहरू रिपोर्ट से पहले जो साइमन कमिशन आया उसने भी सुप्रीम कोर्ट के बारे में एक तथ्थे कहा था इन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हो वो स्थापित किया और खास बात यह है कि इससे जो निरने आएंगे इसके जो निरने आएंगे उन्हें प्रिटिश प्रिवी काउंसिल जो है ठीक है प्रिटिश प्रिवी काउंसिल जो है इस प्रिटिश प्रिवी काउंसिल में न भेजा जाए इसमें अपील जो करने की अपील करने की जो कह सकते हैं कि जो अधिकार है उसे समाप्त किया जए अपील ना हो अपील करने की शक्ति समाप्त हो ठीक है इस बात को भी यहाँ पर इसमें इस यह जो कह सकते हैं कि जो ड्राफ्ट त्यार हो रहा है इसमें बोला गया है वहाँ पर अपील करने के लिए भेजना बन किया जाए इसके अलामा ये भी कहा गया कि सिंध जो है उसको बंबाई से अलग किया जाए और देशी रियासतों को ही एक बात यहाँ पर जो सिंध वाला पॉइंट था उसके बारे में कहा गया सिंदु को अलग कर दिया जाए पंबई से अलग केंद्र के अधीन स्वभाविक्सी बात है कि अभी आपने इनसे बात नहीं करी है और स्वभाविक्सी बात है कि आपने इनसे पंगा ले ले सीधे कि इनको केंद्र के अधीन किया जाओ देशी रियासद भी न के विरोध में आगे केंद्री विधान मंदल को इस चीज को यहां पर लाय गया और ये इस तरीके के जो demand हुए इस तरीके की demand को रिजेक्ट कर दिया सबूए मैंने बताया आपको इस दिमांड को क्या कर दिया गया रिजेक्ट कर दिया गया आपने देखा कि ये एक रिपोर्ट थी जो 28 अगस्त 1928 को प्रस्तूत करी गई और इस रिपोर्ट के ऊपर अंतिम नड़ने लेने के लिए दिसंबर में अंतिम नड़ने लेने के लिए इस रिपोर्ट के ऊपर दिसंबर 1928 में जो फिर से एक संबेलन हुआ उस संबेलन ने इसे अस्विकार कर दिया और अस्विकार करने वालों में सब से आगे जो थे लोगों ने इसको क्या कर दिया और यह अजमें कर न है करना क्या चाहते हैं आप लोग कैसे आगे चलेगा किस प्रकास्ष चलाने की सोच रहं है अब लोग इस तरीके से इसको पूरी तरीके से दिचे कर दिया गया मुस्लीमलीख के द्वारा जब रिजेक्ट किया गया तो मुस्लीमलीख के जो मोहमद अली जिनहा है पो संतुष्ट करने के लिए उन्हें भी मौका दिया गया और उन्होंने 14 सूत्रि एक पूरी तरीके से मुसलिम के इंदृत ही था अब मुसलिम के इंदृत था उनके लिए अलग से प्रतक नुवाचक मंडल हो सीट्स के रिजर्वेशन सो एक तिहाई सीटों को निश्चित रूप से दिया जाना चाहिए प्रांती विधान मंडल में इस तरीके से फनाण डिकाना सारी चीज उनकी मुसल्मानों के हिट में ही इधर उधर के लगूम रही थी जैसे कि इस देश में सिर्फ एक ही वर्ग रहने वाला था बाकी रोक रहने ही वाले नहीं थे तो वो चीजें यहाँ पर जो थी वो है उसमें 1928 अब आप देखे 1922 से लेकर के 1928 तक गांधी जी एक्टिव डियों में बीच में हाला कि 1924 में जब वो जेल से रिहा हो करके आये थी तो उन्होंने कॉंग्रेस को समझाने का प्रयास किया था कि फिर से कॉंग्रेस में दोदल ना हूँ लेकिन ये एक स्थिती फ तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए 1928 में गांधी जी जो है वो फिर से सक्री हुए और दिसम्बर में उन्होंने अधिवेशन में भाग लिया दिसम्बर 1928 का जो ये अधिवेशन हुआ था इस अधिवेशन में उन्होंने पार्टिसिपेट किया कांधी जी ने खाद लिया कांधी जी उनहां खाद लिया इससे पहले अगर देखा रहा तो 1924 में उन्होंने पूरी तरीके से राजनी राजनीत इसे निश्क्रेता जो है वो दिखाई थी मौलणा कलाम के घर में जाकर के जब हिंदू मुसलिम भिन्दताएं बहुत जादा बढ़ने लगी थी तो उन्होंने हरताल करी थी वहाँ पर आमरन अंशन किया मतलब अंशन वगरा किया था और उस अंशन का कोई प्रभाव नहीं पड़ा था उसके बास से उन्होंने पॉलिटिक्स से अपने आपको दूर कर लिया था लेकिन फिर से यहाँ पर एक बार वो सक्री होते हुए नजर आ रहे इसी दौरान उन्नीस सो उन्तिस में 1929 में कॉंग्रिस का लाहौर अधिवेशन हुआ लाहौर अधिवेशन अब देखे ये वाला जो अधिवेशन है ना 1928 वाला अधिवेशन इसकी अधिश्टा जो है वो मोतिलाल नहरू नहीं करी थी मोतिलाल लिख देता हूँ यहाँ पर तो मुटिलाल नहरु के अधिक्षता हुई और अभी 1929 में भी इस समय में भी इस समय ये continue होने वाला है उस समय में भी अध्यक्ष जो है वो Congress के मोतिलाल नहरु जी ही है लेकिन 1929 के इस लाहौर अधिवेशन में अपने पिता जी की जगा पर अध्यक्ष पद पर जवाहर लाल नेहरूजी बैठे जवाहर लाल नेहरूजी बैठे और यह एक तरीके से यहां पर पहली बार एक परिवार वाद थोड़ा सा दिखाई दिया गयो कि पिता की जगापर स्थान लेते हुए उत्र जो है आमको दिखाई देता है लेकिन इस बात को यहां पर हुए हम यह देखते हैं कि लाहर दिवेशन में क्या हुआ कि आपने हमें कॉंस्टिटूशन बनाने की चेताव नी दी आपने ड्राफ्ट बनाने की चेताव नी दी और उसको जो है बड़ी ही तो वैसा ही है यहां पर भी हाल हुआ कि आपने बुरे से भी खुश है तुम्हारे अच्छे से खुश नहीं है तुम यहां से जाओ, तुम्हारा काम खटब, 31 दिसंबर सन 1929 को नया जंडा सुईकार करके उसे लहरा दिया गया और पूर्ण स्वराज की मांग को सांकितिक रूप से प्रदर्शित किया, 31,1929 को पूर्ण स्वराज के रूप मे पूर्ण स्वराज के प्रतीक के तॉर पर अगर हम देखें, प्रतीक के तौर पर, पूर्ण स्वराज के प्रतीक के तोर पर नया जंडा बनाया गया था और उस जंडे को लहराया गया ठीक है प्रतीक ये तोर पर नया जंडा नया जंडा आया और इस नय जंडे को क्या किया गया लहराया गया पूरे जोश खरोष के साथ और ये तैं किया गया कि आगामी ये तैं किया गया कि आगामी अब 20 जनवरी को हम पूर्ण स्वराज मनाएंगे या पूर्ण स्वतंतरता मनाएंगे तो Congress की तरफ से Indian National Congress की तरफ से अगर दिखा जाए तो ये पहला स्वतंतरता दिवस था जो मनाया गया और इसके बाद से हर साल इसी दिन स्वतंतरता दिवस मनाया जाने की घुशना की गई इसी लाहॉर अधिवेशन में अब भूती फेमज हो गया इसमें यह भी हुआ कि इसाधिवेशन में शपत भी लोगों ने ली हम आधीनता सुएकार नहीं करेंगे किसी प्रकार से हम प्राधिनता को सुएकार नहीं करेंगे हम अपने मामले पर अपने निणारे खुद लेंगे देश्प्रेम की भावना को जगाए रखेंगे ऐसे करके तमाम सारे जो जो कह सकते हैं कि जो बाते हैं उसको accept किया गया और ये भी कहा गया कि अगर हम आधिनता सुईकार करते हैं तो ये तरीके से मानवता के खिलाफ और इश्वर के खिलाफ अपराध होगा ये सब चीजें जो हैं आपकी 1939 में शुरू हो जाती है और इसी से ही शुरू हो जाता है इसी से ही अब गांधी जी को फिर से एक बार मौका मिला है तो गांधी जी ने फिर से यहां पर लीड किया और अब शुरू हो जाता है सविने अवग्या आंदोलन अब सविने अवग्या आंदोलन क्यों चल रहा है उसके पीछे क्या रीजन है सविने अवग्या आंदोलन भी यहां पर एक्टिव होना शुरू हो जाता है ए उननिस सो उनतिस की बात है उननिस सो उनतिस आप देख सकते हैं 26 जन्वरी 1931 जो है यह पहला सोतंता दिवस्मन आए गया उननिस इकतिस दिसंबर को झंड़ा फैर आये गया था और इसी इसी वर्ष की शुरूआत में कह सकते हैं जो पहला तिमाही जो था आपका उसकी अग यात्रा कह लीजिए एक ही बात है इतना जादा ये ब्रिटिश कानून निर्मम हो चुका था कि इसने हमारे यहां आज तो सारी चीज़ें विकाऊ हैं आज के समय में अगर हम देखें लेकिन एक समय ऐसा था जिस समय कुछ चीज़ें ऐसी थी जिसकी कीमत नहीं लगाई जाती थी निशुल्क ही दिया जाता था कीमत लगाना अपराद सा था उन में एक तो था पानी आप पानी शत्रु को भी देते थे निशुल्क आज पानी बोतलों में बिखता है कीमत लगती है अपराद होता है पानी चुराना आज के समय में एक समय था जब पानी जो है किसी को भ से भी एक है जिसके ना रहने पर मनुष्य का जीवन जो है मतलब पानी के कैसे उसी तरीके से नमक भी था और इस पर तो आपने ने डायलॉग भी सुने होंगे नमक वफादारी का एक प्रतीक है नमक जीने का एक विशेश संसाधन है सरकार ने निर्ममता दिखाते हुए नमक के उपर टैक्स लगा दिया है और गांधी जी ने कहा कि क्या अब हम लोग इतने ज़्यादा निश्क्री हो गएं कि ये नमक पे भी कर लगाना नमक पे कर लगाना ह इतना हम आगे नहीं बढ़ने दे सकते और वैसे भी हमने अपनी स्वतंता सुनिश्चित कर लिए हम इंसे स्वतंता मांगें क्यों हम स्वतंत रहें हम फील करेंगे और हम रहेंगे हम स्वतंत हम इनकी बातों और क्योंकि हम स्वतंत रहें तो इनके नियम हम अप्लाई ही न सब से पहले जिस नियम को तो दर्नन नमक आम आधमीं की पहुंच मिद्धा ये लोगों के पास में मान सकते हैं कि उसके पास खेट ना हो पसल न हो गाता हो हो सकता वो किसान न को सकता उसर पर Arena लेकिन नमक सभी के पास था उस पर भी कर नमक बनाने पर कर नमक 2021 ये सब गांधी जी को बिल्कूल बरदार्श के बाहर हुआ और उन्हों ने 12 मार्च 1930 को दांडी में दांडी की तरफ मार्च जो है वो शुरू कि और कहा कि दांडी में जाकर के हम नमक बना करके इसका विरोध प्रदर्शन करेंगे तो भाईया 12 मार्च 1930 ये डेट आपको याद रखनी है ये वो दिन था जिस दिन गांधी जी साबर मती से चले और तक्रीबन अपने 78 अन्याई कई जगों पर 78 अन्याई भी लिखे हैं ऐसा भी तो 78 अन्याई जो थे उनके उसके साथ में ये साबर मती से दांडी की और चल पड़े साबर मती से किस और चल पड़े दांडी की और चल पड़े 24 दिन की उन्होंने यात्रा करी 24 डेज 24 दिन की यात्रा करी उन्होंने और तकरीबन 375 किलोमीटर की दूरी तैं करी और जब दांडी पर पहुंचे तब उनके साथ हजारों की संख्या में लोग तब तक जुड़ चुके थे 37 लोग जो यहां से शुरू हुए हजारों की संख्या में लोग जुड़ चुके थे अब तक उनके पास सबसे पहले तट पर पहुंच करके गांधी जी ने तट से एक मूठी उठा करके नमक बनाया और ये नमक बनाते ये प्रतीक था एक सिंबल था प्रतीक विरोध प्रतीक के तौर पर किया जा आपने देखा कि 1905 में विरोध आंदोलन किया गया स्वराज के लिए स्वदेशी के लिए और जो विदेशी वस्तुरूएं थी उसकी होली जलाई गई प्रतीक है तो 6 अप्रेल को उन्होंने ये घटना घटित की 6 अप्रेल 1930 को वो दांडी पहुँचे और दांडी पहुँचकर उन्होंने नमक बनाया और नमक कानून तोड़ा और लोगों से भी कहा कि कानून तोड़ो अब ब्रिटिश न्व को यह समझ में आना चाहिए कि हम उनके कानून का पालन नहीं करने वाले हैं किसी वी तरीके से किसी भी प्रकार से ब्रिटिश शासन के अंतरगत अब नहीं जीएगे गोशना करी उसके बाद उन्होंने और उन्हें का कि ब्रिटिश शासन ने जिस प्रकार से नैतेक, भौतेक, सांस्कृतेक, राजनेतेक, आध्यात्मिक जो विनाश के कगार पर लाकर के इस देश को पहुँचा दिया है, खड़ा कर दिया है मैं इस शासन का पुरजोर विरोध करता हूँ, मैं शासन को अभिशाप मानता हूँ और इतना ही नहीं, मैं इस शासन को नस्ट करने पे एक दम आमदा हूँ अब मैं नस्ट करके रहोगा, नहीं मानूँगा मैं, मैं इसे अभिशाप मानता हूँ अर इसे नस्ट करके ही दम लूँगा और ये करना मुझे मालूम है कि ये राजद्रो है परन्तु ये राजद्रो अब मेरे लिए धर्म है इस राजद्रो को उन्होंने धर्म के तौर पर लिया है कि हम विरोध करेंगे तो यही नमक कानून तोड़ना है भई यही नमक कानून नमक जैसी बेसिक चीज को ले करके जब जग जोरा उन्होंने पूरे राष्ट को एक बार फिर से 1922 की तरह ही राष्ट जुड़ गया और गांधी जी पर पहले से लोगों को विश्वास था ही वो विश्वास फिर से एक बार जाग उठा और लोग जो है अल यह बात हुए तब तक युद करेंगे जब तक हम जीत ना जाए आंदोलन बढ़ चड़ कर लोगों ने इसमें भाग लिया और बढ़ते हुए आंदोलन तमाम सारे प्रांतों में अधर उधर बढ़ते हुए यह पश्चिमी पश्चिमी उत्तर प्रांत जो था वहाँ पर पश्चिमोत्तर प्रांत में गांधी जी की विचारधारा को प्रचारित करने वाले एक व्यक्ति थे जिनको सीमांत गांधी कहा जाता था इसलिए उनको सीमांत गांधी कहते हैं प्रंटियर गांधी क्या नाम था उनका खान अब्दुल गफार खान अब्दुल गफार खा और इसके माध्यम से आहिंसात्मक तरीके से वो विरोध करे थे पठान थे पठानी छेत रहे ये उडाई खिदमतगार का मतलब हुआ इश्वर के सेवक और ये लाल कुर्ती पहन के चलते थे इसमें शामिल होने वाले लोग थे वो लाल कुर्ती वाले कहला है या कहला है लाल क आंदोलनों इनके आंदोलन को लाल कुर्ती आंदोलन भी कहा जाता है रेड शर्ट मुमेंट इसी को नाम दिया जाता है चून 1930 में कॉंग्रेस और इस तरीके के दूसरे जो संगठन बनाए गए थे उसको बिटिस सरकार ने गयर कानूनी गोशित कर दिया ठीक है इसको इसक गैर कानूनी गैर कानूनी घोशित कर दिया गया इसके द्वारा सरकार के द्वारा सरकार ने इसको जो है वो गैर कानूनी घोशित कर दिया और इसके बाद जो है गांधी जी वगएरा जो थे जो दूसरे लीडर्स थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया ठीक है तमाम सारे जो जो आंदोलन कारी थे, आंदोलन कारी, गांधी जी सईद, गांधी जी भी शामिल थे, ये सब लोग क्या हो गए, गिरफतार हो गए, लेकिन गांधी जी ने पहले ही प्लाइनिंग बना रखी थी, जेल भरो, जेल भरो आंदोलन के तोर पर ही आ गया, लोग जेल से आंदोलन क अब यह था कि भाई अगर इस तरीके की बात है तो अब कहीं नहीं हमको सहायता लेनी पड़ेगी खिए बात मांनी पड़ेगी भार्तियों की इसी सोच में और जो साइमन कमिशन आया था वो साइमन कमिशन को एक बार फिर से एक बार फिर से उसकी बात को मनवाने के लिए यह हुआ कि यह सारी चीज़े साइमन कमिशन के बाद ही तो शुरू ही बाई साइमन कमिशन आया 1927 में बना 1928 में आया, विरोध हुआ, क्रांतिया हुई, लोगों ने आंदोलन छेड़े, और 1929 में स्वराज घोशित हुआ, उसके बाद 1929 के बाद 1930 में रोने आंदोलन शुरू कर दिया, यह सब के पीछे प्रिस्टभूमी जो थी वो साइमन कमीशन ही था, साइमन कमीशन को फिर से रिफॉ इसके लिए लंदन में गोल में सम्मिलन हुआ, जिसमें से पहला गोल में सम्मिलन जो है, हम उसकी बात करने वाले हैं, प्रथम गोल में सम्मिलन की हम बात यहां पर करने वाले हैं, फर्स्ट जो राउंटेबल कॉन्फरेंस है, यह लंदन में हुआ, उस समय बिटेन के प्र और उन्हीं क्या धेक्ष्टा में ये सम्मेलन आजुद किया ज़िए पारह नॉवंबर से लेकर के 13 जन्वरी तक पारह नॉवंबर 1930 से लेकर के 13 जन्वरी 1931 तक इस आंदोलन को चलाया गया इस जो राउंटेबल कॉन्फरेंस से ये हुआ इसमें तमाम सारे लोगों ने भाग लिया लगभग सभी लगभग सभी तल ने भाग लिया इसको छोड़कर इंडियन नैशनल कॉंग्रिस को छोड़कर इनको छोड़कर के बाकी सारे लोगों ने इस गोल में सम्मेलन में वहाँ पे लंदर में जाके पाडिसेपेशन किया लेकिन उस समय तक कॉंग्रेस का रेप्रिटेशन ये था कि कॉंग्रेस के बगाएर सरकार की कोई बाचीत राम के बगाएर रामलीला होने जैसी बात थी तो निरर्था की रही कोई वह नहीं था लेकिन इसका उद्देश्य क्या था अगर हम इसके उद्देश्यों की बात करें कि भाई क्यों राउंटेबल कॉंफरेंस यहाँ पर ये हो रहे थे तो उद्देश्य में वही है साइमन कमीशन की जो रिपोर्ट है उस रिपोर्ट लिखार करना विचार करता है तैमें कमिशन की रिपोर्ट पर जार करने के बुलाया गया था और यह विचार कॉंग्रेस करना नहीं चाहती थी यह पहले ही इतनी सारी तो यह नहीं जाना से पहले की एक घटना है जो कि किस रूप में जानी जाएगी गांधी इर्विन कांधी इर्विन समझोते के रूप उस समय ये इर्विन जो है ये भारत के वाइसराइं है प्रथम गोल में समयलने भी ये दुर्थी वी गोल इर्विन से का आगे कि भाइया समझा भू जाके भेजो उनको 1931 में गांधी इर्विन समझोता हुआ अब गांधी जी यानि कि कॉंग्रेस जो है वो मानने को त्यार नहीं थी लेकिन जब समझोता हुआ तो किस प्रकार से हुआ उसके पॉइंट से करम जाने पांच मार्च का बाते हुई उसके उपर गौर फर्माने वाली चीज़ है दिल्ली में यह जो समझोता हुआ इसमें गांधी जी ने कुछ शर्ते रखी वहां लंदन जाने के लिए इस शर्तों में सबसे पहली एक शर्त यह थी कि नमक बनाने का कानून हमको हटा करके दीजिए और नमक बना बिदेशी वस्त्रों और साते साथ जो शराब की दुकान है कि दुकानों करने देने का बना देने का अधिकार जो हमको दिया जाए धरना देने का करने का अधिकार ये वो अधिकार था जो स्विकार कर लिया गया नमक बनाने का अधिकार विदेशी वस्तरों और श्राप की दुकानों के खिलाब धरना करने का अधिकार ये स्विकार कर लिया गया ठीक है, दूसरी डिमांड उनकी जो थी, गांधी जी की जो दूसरी डिमांड थी, वो ये थी, कि जितने भी राजनेतिक कैदी हैं, जो भी राजनेतिक कैदी हैं, राजनेतिक कैदी और जो आंदोलन कारी हैं, आंदोलन कारी जो हैं, इन्हें रिहा किया जाए, बिना शर्त र करने वाले हैं तो तमाम सारे जो यूव रास्टरवादी थे उन्हों ने गांदीजी से ये भी कहा था कि आप इसी दोरान ये टिमांड भीह रखेगा रास्टरवादी क्रांटिकारी जो है प्रांतिकारी जो हैं इन्हें भी आप रिहा करिए और यदि अगर रिहा ना हो तो कम से कम उनकी जो फांसी की सजा है से कनवर्ट किया जै आजीवन कारावास में इस में से जो चीज़ें एकसप्ट हुई वो आधी हुई ये वाली जो बात थी वो मान ली गई और ये वाली जो बात थी इसे अनकसेप्ट कर दिया गया और इसकी वज़े से जनाक्रोष बहुत हुआ गांधी जी के इसके अपने तर्क थे तरकार को सुधरने का एक मौका देना चाहिए कुछ ऐसा उन्होंने बोला था तो राष्टवादी प्रांतिकारी जो है वो इनसे नाराज हुए इस बात को ले करके यह दूसरी डिमांड थी ठीक है तो यह कुछ चीजें थी जिसको ले करके गांधी जी ने अपनी शर्ते रखी थी एरविन ने भी अपनी अच्छा तीसरी बात यह भी थी फुरा मौका किया जाना चाहिए इच में डिस्टर्वेंस नहीं चाहिए यह सब वो बात थी जो डिमांड accept करना होगा करना होगा लंदन चलना होगा लंदन चलना होगा और गांधी जी नहीं बाद जो है वो accept करें यही था गांधी एरविन समझो होता कि गांधी एरविन pact की रूप में जाना जाते है गांधी एरविन pact की रूप में इसको जाना जाते है और इसी pact के होने के पष़्षात जो Second Round Table Conference है वो यहां पर परणित होती है ठीक है के बाद second roundtable conference जो है वो यहां पर होती है तुती ही goal-mage limitation आपको यहीँ पर देखने को मिलेगा अब बारी आ गई तुती goal-mage some balance second roundtable conference अब आप एकसी बात है यह भी लंदन में हुआ लेकिन इस समय वाइसराय जो है वो change हो गया इनलिद को जो है उस समय वाइसराय हो गया खेर यह जो second roundtable conference है यह 7 सितंबर 1931 से लेकर के 1 December 1931 तक चली 7 सितंबर से 1 December 1931 तक चली यह second roundtable conference है इसमें भी सभी दलो ने भाग लिया सभी दल जो है इसमें participate करने गए जैसे की Indian National Congress की तरफ से अगर हम देखें Indian National Congress की तरफ से यहाँ पर गांधी जी थे गांधी जी की तरफ से representative थे Muhammad Ali जिनहा तो थे ही Muhammad Ali Muslim League की तरफ से थे Muhammad Ali के लावा जो तोशित वर्ग था उस समय हरिजन जो वर्ग था उस समय उसका representation जो है वो PR Ambedkar जी ने किया Ambedkar जी Deprived Class Community के लिए महिलाओं का representation जो है के तरोजनी नाइडू जी ने किया तेज बहादू सप्रू जी भी गए थे तेज बहादूर सप्रू जी भी गए थे सिखों का representation करने के लिए तो इस तरीके से तमाम सारे अच्छा भीम रॉम बेटकर जी जो थे तीनों गोल में सम्मिलनों में भाग लेने वाले एक मातर वेक्ती थे यह भी चीज आपको यहां पर ध्यान रखने है अब जो दुती गोल में सम्मिलन हो रहा है सेकेंड डाउंटेबल कांफरेंस हो रहा है इसमें गांधी जी ने पूरी जोर लगा करके पूरी ताकर लगा करके डोमिनियन स्टेट्स के आधार पर स्वतंतरता की मांग रखी ठीके डोमिनियन स्टेट्स के आधार पर स्टेट्स के आधार पर स्वतंतरता की मांग उन्होंने रखी और इसे पूरी तरीके से क्या कर दिया गया अस्विकार कर दिया गी गांधी जी के साथ में जैसे चल सा हुआ और इस गोल में समेलन में साम प्रदाइक्ता के अधार पर साम प्रदाइक्ता ये मामले पर ज्यादा बात हुई ज्यादा बात और इस बात से गांधी जी खिन्न हुए कि हमारी बात जो तवज़ों देने वाली उसे नहीं दे रहें मुहम्मद अली जिन्हा ने सूर छेड़ दिया था कि आजाद हो जाएगा भारत तो किसकी तरफ जाएगा कौन बनेगा इसका लीडर कैसे होगा संसदीदल कैसे बनेगे तो इन सब चीजों पे ज़्यादा जो है फोकस हो गया ममला और जो यह डिमांड रखी गई थी में पहले आजाद तो हो भाई उसके बाद जो होगा हम लोग आपस में निपट लेंगे गांधी जी ने समझाने का प्रयास किया ने का ने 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 आपस में निपट लेंगा मैं मालुम और गांधी जी वहां से रूट करके घुश्य में वापस आ गए और गणधी जी वापस आए तो उन्होंने खारत आकर आकर लूट आकर भी जाट 25 प्रसे और ऑफ़ छिए वग्ज्यान अंदोलन था इसको फिर से शुरू कर दिया और गांधी जी फिर से क्या हो गए कांधी जी कैद हो गए लेकिन क्योंकि पूने की जेल मिन को रखा गया पूना जेल क्योंकि यहां पर सामप्रदाइक्ता को लेकर के काफी चर्चा हुई गहमा गहमी हुई और रैमजे मैग्डिनॉल्ड को इसमें बड़ा आनंद आया तो उसने जो डि संप्रदाइक एधार पर चुनाओ प्रणाली है वो होना चाहिए इस घटना को बोला गया सामप्रदाइक पंचाथ सामप्रदाइक पंचाथ कमिनल एवर्ड इसको बोला गया और 1932 में ये कमिनल एवर्ड जो है वो भारत पहुंचा तो गांधी जी ने इसका पुर्जोर विरोध किया पूने की जेल में थे और इसके खिलाफ उन्होंने सबर्जस तरीके से आमरण अंशन कर दिया इसके पहले ये जानना भी जरूरी है कि जब ये सारी चीज़ें हुई सब इना वग्या आंदोलन जब बंद हुआ और जब वो गांधी जी वहां मिलने गए तो उ ऐसे गंदी जी इधर गाए उसके तुरंद बात तमाम सारे किसानों के उपर अंध्यajr किया गया लाधीचार्ड कीकिए मारा गया लोगों को गिरफतार कीया काॉंग्रेस के तमाम सारे नेता Real कर-2 लिये गए उससे दू दिन पहले खुरह इंग्हिजिज में जा भूप दिये गया फिर से गांधी जी ने आते ही फिर से आंदोलन शुरू कर दिया मई 1933 में देखिए जब दुबारा से ये सारी घटनाय घटी थुई अच्छा पूना जेल के बारे मैं आपको बता रहा था पूना पैक्ट के बारे में बता रहा था पहले उसको बता देता हूँ फिर बताता हूँ कि इसका अंत किस प्रकार से हुआ सामप्रदाइक पंचाठ जब हुआ तो इसमें मुहमद अली जिन्हा और बियार अमबेटकर जो थे ये जो है संतुष्ट थे जो की रैमजे मैक्डॉनल की तरफ से फ्रस्तुत किया गया था लेकिन सामप्रदाइक पंचाठ जो की 16 अगस्ट 1932 को आया था इस पर गांधी जी ने विरोध किया और गांधी जी के विरोध का तरीका ये हुआ आमरण अंशन टीके और जब ये आमरण अंशन की बारी यहां पर आ गई तो फिर जो हमारे भीमरा अमबेटकर जी थे इनको मनाया गया कि भाई अपनी डिमांड को वापस ले लो कांधी जी इसी बात कांशन कर रहे थे कि ये वापस ले लिया जाए अम्बेटकर जी भी कहा रहे थे कि ठीक है मतलब लिया जा सकता है वापस लेकिन ये कौन सा तरीका है ये तो जबरश्ति मजबूर किया जा रहा है हमें अपनी बात को वापस लेने के लिए लेकिन फिर भी अंतता जो है तमाम सारे जो कॉंग्रेसी वरिष्ट नेता थे उनके कहने पर दॉक्टर भीम रॉम बेटकर उने की जेल में महात्मा गांधी जी से आमरनेशन के दुरान मिलने गए और वहाँ पर गांधी जी और अम्बेटकर जी के बीच में समझाओता हुआ जिसमें अम्बेटकर जी ने अपनी ये बात कि हमें पृतक निवाचक मंडल चाहिए डिप्राइब क्लास के लिए उसको छोड़ दिया और उसकी जगा पर इस बात पर तयार हुए कि हम फिक्स्ड जो सीट हैं उनको अपने सदनों में अपने रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर रखेंगे और सीट की संख्या को थोड़ा सा बढ़ाया बढ़वाया भी तो इसको बोला गया संपरदाइक पंचाथ ठीक है ये संपरदाइक पंचाथ हुआ आंदोलन मैंने बताए कि बहुत सारे चले तमाम सारे लोगों ने गरफतारी दे दी और अल्मोस जब तक मैंने बताए कि आपको लगबग एक लाख सत्याग रही जो है वो जेल में चले गए बचा कौन? बचे ही नहीं बहुत कम लोग बचे तमाम सारे लोग बचे ही नहीं 1933 के आते आते तक इस आंदोलन ने भी थीरे करके दम लगभग तोड़ दिया और मई 1933 में मई 1933 में मई 1933 में 1933 में अगर हम बात करते हैं तो ये आंदोलन जो है वो कॉंग्रेस के तरफ से कॉंग्रेस के तरफ से और गांधी जी के कहने पर इसको निलंबित कर दिया गया निलंबित कर दिया गया और एक साल बाद मई 1934 में मई 1934 में ये आंदोलन आपचारिक रूप से समाप्त हो गया ठीक है ये आंदोलन जो है आपचारिक रूप से क्या हो गया 1934 में इसको समाप्त कर दिया गया 1934 में इस आंदोलन के समाप्त होने से पहले जब 1933 में इसकी गोशना करी गई उस समय सुभाश्चन बोस जी ने भी एक बात कही सुभाश्चन बोस ने विठल बाई पटेल ने इन लोगों ने ये माना कि गांधी जी राजनीतिक नेता के तौर पर असफल घोशित हुए है और इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए फाइनली 1934 में गांधी जी ने अपना ये अंदोलन पापस लिए ये था हमारा गांधी जी के द्वारा चलाया जाने वाला तूसरा प्रमुखांडोलन लेकिन अभी तीसरा जो गोलमेज सम्मिलन था वो होना बाकी था तो अभी इसके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं क्योंकि उसके बाद बहुत तेजी से आप देखोगे कि भारतीस फुतनता अंदोलन आगे बढ़ता है अभी हम बात करेंगे त्रतिय गोलमेज सम्मिलन की गोलमेज सम्मिलन जो थरड़ गोलमेज सम्मिलन है ये 1932 में शुरू हुआ था और 17 नौवमबर 1932 से लेकर करके 24 दिसमबर 1932 तक चला 17 नवंबर से 17 नवंबर से 17 नवंबर 1932 से ले करके यह आपका 24 दिसंबर 1932 तक 24 नवंबर 1932 तक है तो यह थर्ड राउंटेबल कॉन्फरेंस था क्योंकि सेकेंड राउंटेबल कॉन्फरेंस के बाद गांधी जी गिरफतार हुए उनकी बात को नहीं माना गया पिर उन्होंने सविनय वग्या अंदोलन जो है अंतता 1934 में जाकर के वापस ही ले लिया था मैंने आपको बताया और वैसे भी गांधी जी जो थे वो जेल में कैट थे और अपकी बार कोई गांधी रिविन समझा था टाइप की कोई चीज या होने वाली नहीं थी तो इस एक में भी डॉक्टर भीम रॉंबेट कर गए थे लेकिन इसका मुख्यों देश जो था वो यह था कि आगे जो है एक नया रिफॉर्म आने वाला था 1935 का 1935 का भारत शासन अधिनियम यह आने वाला था और यह जो 1935 का भारत शासन अधिनियम है 1935 का गवर्मेंट आफ इंडिया एक्ट जो है इस गवर्मेंट आफ इंडिया एक्ट के प्रारूप किस तरीके से होंगे इसकी ड्राफ्टिंग जो है वो इसमें करी गई इसको अंतिम रूप जो है इसी थर्ड राउंटेबल कॉंटरेंस में दिया गया और इसमें जिस प्रकार के प्रोवीजन्स रखे गए थे उसका इंडियान नेशल कॉंग्रेस ने इंडियान नेशल कॉंग्रेस ने कड़ा विरोध किया ठीक है, इन्ने नेशनल कॉंग्रेस ने क्या किया इसका? बहुती कड़ा विरोध किया और इस विरोध की वजह से अगर दिखा जाए, विरोध की अलामा कोई दूसरा कारण, मतलब दूसरा रास्ता भी नहीं था, कॉंग्रेस के पास तो उन्होंने विरोध किया, लेकिन क्यो प्रशास्निक विश्यों को तीन सूची में डिवाइड करके उसके ऊपर प्रांती और केंद्री विश्यों में उसको डिवाइड करके रखा गिया था इसमें प्रांत की भागेदारे इंपॉर्टेंट थी तो इन सब चीजों को देखते हुए Congress ने विरोध जरूर किया लेकिन इस अधिनियम के द्वारा आगे जो प्रांतिय चुनाव होने वाले थे 1937 में उस प्रांतिय चुनाव में उसने पार्टिसिपेट किया और इतना ही नहीं 1937 में जो प्रांतिय चुनाव होए 1937 में Congress ने इसी आधार पर प्रांतिय चुनाव में भागे दारी की प्रांती चुनाव जो थे उसमें भागेदारी की कि एटलिस प्रांतों में हम अपनी तरह की सरकार बना करके तो अपने जो ब्रिटिश विरोधी कानून है उसका विरोध कर सकते हैं या अपने लोगों को सही कानून दिला सकते हैं इस आशा में 1937 में कॉंग्रेस ने जोरदार तरीके का प्रचंड तरीके का कह सकते हैं इलेक्शन फाइट किया और उनको जो है सफलता भी हासिल 11 प्रांतों में चुनाव होने थे इतने प्रांतों में 11 प्रांतों में चुनाव गाहुत। किसकते हैं, गट बंधन की, सरकार बनाइ, इसके अलावा, अगर हम बंगाल की बात करते हैं, तो बंगाल में, इंडियन नेशनल कॉंग्रेस को जीत हासिल नहीं हुई और बंगाल में कृशक प्रजातांत्रिक पार्टी थी इसके साथ में मुस्लिम लीग ने मिल करके सरकार यहां पर बनाई बंगाल में और पंजाब की अगर हम बात करें तो पंजाब में भी कॉंग्रेस नहीं जीत क्योंकि मैंने आपको बताया था कि 1925 में बनी थी तो कम्यूनिस्ट पार्टी जो है वो यहां पर इतासिल करती है तो इस तरीके से कॉंग्रेस को काफी फायदा हुआ और कॉंग्रेस ने अपनी जोर्दार्थ प्रेजेंस जो है वो स्टेट्स के बीच में दिखाई और राजनीतिक बहुत ज़्यादा एक्टिवेशन यहां नहीं थे गैर कॉंग्रेसी सरकार दो राज्यों में बनी थी दो राज्य जैसे भी थे जिसमें गैर कॉंग्रेसी सरकार बनी थी कॉंग्रेस नहीं जीत पाई थी वहाँ पर तो आगे चल करके कॉंग्रेस और मुसलिम लीग के बीच में इसी आधार पर दूरियां और ज़्यादा बढ़ गई मुसलिम लीग को जगा मिली नहीं अगर हम यहाँ पर सांपरदाइक आधार पर सीटों की बात करते हैं तो तकरीबन आप ये मान के चलिए कि मुसलिम के लिए कुछ सीटे थी तकरीबन 482 के आस पास 482 सीटे जो है वे मुसलमानों के लिए थी मुसलिम सीट में से भी तक्रीबन 15 या फिर 16 मुझे एक्जैक्ली याद नहीं आ रहा है बट मैं क्वाइट स्यूर हूँ कि 15 था ये साथ 15 सीट जो थी वो आपको पश्चिमुत्तर जो प्रांथ था वहां से आपने जीती थी पश्चिमुत्तर प्रांथ से वहां से जीती थी तो एक त दूसरी पार्टीज को हुआ हो तो उनको भी नहीं हुआ जैसे हिंदू महासभा को भी नहीं हुआ हिंदू महासभा जैसे सीट जो पार्टीज थी ये भी जो है कोई खास जीत हांसिल नहीं कर पाई उसकी तुल्ला में कॉंग्रेस जो है वो संतोर जनक स्थिती में ता और जो केंदरी प्रांती चुनाओं में जब कॉंग्रेस आगे तो केंदरी चुनाओं में भी कॉंग्रेस ही आगे रहेगी इसका उसने अंदाजर लगा लिया इधर बीच जब कॉंग्रेस यहाँ पर जीद गई तो कॉंग्रेस जो है वो किसानों के ऊपर कॉंग्रेस ने अपना वो कॉंग्रेस ने बनानी शुरू कर दी और कॉंग्रेस जब क्रिशी समंदी नीतिया बनाएगी तो फिर याद करिए वही पीछे जहाँ पर मैंने आपको बताया कि समाजवाद पुंजीवाद का विरोध वो सब यहां देखने को मिला तो बड़े-बड़े जो जमीदार थे सुबेदार थे उन लोगों को नुक्सान हुआ यह नीतिया जो थी उस जमीदारों के खिलाफ थी जिनसे सयोग भी यहां पर प्राप्थ हुआ था जमीदारों और जो बड़े पुंजी पती थे पती जो थे वो जो है इनसे बिगड़ गये और यह लोग जाकर के जो सामप् सामप्रदायवाद का विरोध जहिलना पड़ा और प्रमुख विरोधी के तौर पर मुस्लिम लीग इनके प्रत्यक्षा खड़ी हुए काम करने में इनको जब बहुत जब जब कठनाई होनी शुरू हो गई तो 15 नवंबर 1949 को कॉंग्रेस मंद्रे मंडल ने तमाम सारे राज्यों से जो है वो स्तीफा दे लिया अब इस्तीफा देने की कई सारी वज़े हैं थी उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे 15 नवंबर 15 नवंबर 1949 के आसपास 1939 के आसपास इनों ने क्या कर दिया जो प्रांतिय मंद्रे मंडल थे प्रांतिय मंद्रे मंडल इससे कॉंग्रेस ने क्या कर दिया कॉंग्रेस ने स्तीफा दे दिया कॉंग्रेस ने इस्तीफा एक तो इस वजे से दिया था जो मैंने थोड़ी दिर पहले बताया दूसरा ये था कि इस समय तक 1939 तक दुतिय विश्षिद जो है वो शुरू हो चुका था है ओर के शुरू होने के बाद भारत को भी शामिल कर लिया था डाख सुनते मनते है हो नहीं है बात और इस तरीके से अपनी मरजी से भारत को शामिल कर लिया जुद में त Darren दी सिंपल से बात यहां पर यह भी बैराल जो भी हुआ हो, कॉंग्रेस का ये जो पंदरा नॉवंबर को जो तमाम सारे प्रांतों से स्तीफा हुआ, इसको धिहान में रखते हुए, किस या 22 दिसंबर ऐसे ही का समय, 21 दिसंबर या फिर 22 दिसंबर 1931 को, मुस्लिम लीग ने 22 दिसंबर यह से, exactly ये डेट याद र मनाया, 5 दिसंबर 1949 को, 1939, 1939, मुक्ति दिवस के रूप में मनाया, या आप इसे उधार दिवस भी सुनते हैं, कहीं के, भार, कॉंग्रेस ने जब ये छोड़ दिया, तो इसे 25 दिसंबर के दिन को, इन्होंने मुक्ति दिवस के रूप में मनाया, बड़े खुश हुए, वो लोग, अलाकि इस मुक्ति दिवस का समर्थान, जो है, वियारम बेटकर जी ने भी किया हुआ था, पैराल, अक्टूबर 1940 मे गांधी जी ने, क्योंकि यहां पर राजितिक श्रितिलता फिर से आई, तो अक्टूबर 1940 में, गांधी जी एक बार फिर से एक्टिव हुए, और उन्होंने व्यक्तिकत, व्यक्तिकत सत्याग्रह की अपील की, और ये जो व्यक्तिकत सत्याग्रह है, ये शुरू हुआ, पवनार से, और पवनार में, विनोबा भावे जी ने, सबसे पहले सत्याग्रही के तोर पर इस सांदोलन की, अब इंडिविजल सत्याग्रह जो शुरू है, गांधी जी पहले ही चला चुके थे, कौमन सत्याग्रह तो उसमें उनको कोई खास सफलता हासिल नहीं थी, ब्ले 1940, यह लाहौर अधिवेशन है, मुसलिम लीग का, अब से पहले तो यह लाहौर अधिवेशन किसका है, मुसलिम लीग का, मुसलिम लीग का, लाहौर अधिवेशन, और यह जो मुसलिम लीग का लाहौर अधिवेशन है, इसके धक्षता जो है, वो मुहमद अली जिनाने करिय 23 मार्च 1940 को मुहमद अली जिन्हा ने अध्यक्ष्टा करते हुए ये घोशना की कि वर्तमान इस्थितियां इस तरीके की हैं कि हमें पाकिस्तान में ही मुसल्मानों का हित दिखाई देता है और इस तरीके से दो राष्ट सिध्धान्त का प्रतिपादन यहां पर इसी लाहर अध्यवेशन में किया गया इसी कौम कह सकते हैं कि इसी अध्यवेशन में पाकिस्तान की पांग कर दी पाकिस्तान की मांग मुहमद अली जिन्हा ने कर दी ठीक है इसको दूई राष्ट्र सिधान्त के तौर पर जाना गया लाहॉर अधिवेशन ये मुस्लिम लीग का है और इससे पहले अगर देखा जाए तो मैंने आपको बताया था कि 1939 में सेकेंड वर्ड वोर जो हुआ था उसमें जो लॉर्ड लिनिद गो था उसने एक विधान मंडल से पूछे बगायर ही भारत को युद्ध में शामिल होने के बारे में लिखी दिया था और देश में आपाद जैसे स्थितियां जो हैं लागू कर दी थी के बाद मुस्लिम लीग ने दिसंबर में ये मुक्ति दिवस मनाया था और इधर इस मुक्ति दिवस के बाद कि भाया हमको अलग चाहिए अब वास्तिविक रूप में देखा जाए तो जो अंग्रेज हैं उनको हमें परिशान करना चाहिए था इस प्रकार से भारत को वो आजाद करने के चक्कर में फस जाते उधर सेकेंड वर्ड वर हो ही गया था उसके चकर में उनको फसाय जा सकता था और इसमें इनकी इस्थिती अच्छी नहीं थी नाजुक थी इस इस्थिती को ध्यान में रेकर के भरत की आजादी की डिवांड को और तीजी से बढ़ाये जा सकता था लेकिन बजाए यह सब करने की मुस्लिम लीग ने इसमें अपना रास्ता जो है वो निकालने की बा आ गया खराब इस्थिती हो गए इस्थिती जो है वो बहुत जादा खराब होगे नाजुक होगे मतलब क्योंकि उपने वेश्षवादी लोग थे लोगों ने साथ दिया नहीं मित रास्तों में बहुत सारे लोग शामिल भी नहीं थे लेकिन 1940 तक इंगलेंड की जब बचाओ होना शुरू हुआ बातचीते शुरू हुई और इसी तरीके से जो ब्रिटिश डेलिगेट्स थे उनने कॉंग्रेस को मनाने के लिए राजी किया और फाइनली कॉंग्रेस जो है वो 7 जुलाई 1940 को उनसे मानने के लिए तयार हो गई इसको भी पूना प्रस्ताओ के नाम से जाना जाता है साथ जुलाई 1940 में पूना में कॉंग्रेस ने प्रस्ताव रखा और इसमें दो शर्तें रखी पहली शर्त क्या थी ये कहा गया इस प्रस्ताव में ये कहा गया युद्ध के बाद हमें पूर्ण सो तंतरता चाहिए हम तुमारा साथ देंगे लेकिन वादा करो युद्ध के बाद पूर्ण स्वतंतरता प्राप्त होगी जदी जाएगी एक तो ये है लेकिन ये तो युद्ध के बाद तो आप मुखर भी जाते तो कॉंग्रेस की डिवान तो वाजिब नहीं लग रही थी लेकिन इसी चीज़ को पक्का करने के लिए कॉंग्रेस समझ सकता था कि आपात काल लगा हुआ है अभी वो पैद घुष्णा नहीं हो सकती है तो उसका एक दूसर रास्ता निकाला तो जो दूसरी मांग थी पहली मांग को पक्का करने के लिए दूसरी मांग रखी गई थी ततकालिक कदम इसका क्या हो क्योंकि अभी तो आप हमें आजाद नहीं करने वाले हैं तो इसका भरपाई तातकालिक रूप से आप कैसे कर सकते हैं तातकालिक रूप से जो डिमांड करी गई वो क्या थी कि केंद्र केंद्री प्रशासन जो है उस केंद्री प्रशासन में भारत हस्तक शेप करने की अनुमती रखे और केंद्री प्रशासन में केंद्री प्रशासन में भारती हो भारती हो और भारती हो की एक अस्थाई सरकार हो अस्थाई सरकार भारती हो की दीज़े भारती हो की यह आप हमें दे दीजिए तो ये भी एक तरीके से आजादी की गैरेंटी थी एक तरीके से ये तो अब ये जो प्रस्ताव पारित किया गया कॉंग्रेस की तरफ से इस कॉंग्रेस के प्रस्ताव को ततकालीन ब्रिटिश प्रधान मंतरी लौड चर्चिल जो था और उस समय भारत का जो सचिव था या भारत का जो मंत्री था इमरी इमरी भारत सचिव कौन थे भारत सचिव थे समय लौड इमरी ठीक है और दूसरा अगर हम प्रिटिश पीम की बात करें प्रिटिश पीम की बात करते हैं तो वो था चर्चिल ये चर्चिल वही है जिसने गांधी जी को नेकेट फकीर कहा था ये चर्चिल और एमरी ने ये बात सुनी नहीं अनसुना कर दिया और ये तब अनसुना कर रहे हैं आप सोचिए जिस समय इनको इंडियन्स की जरुरत है उस समय अंसुना कर दिया, अंसुना कर दिया तो भाई कर दिया, तो हम भी साथ नहीं देंगे, यानिकि ये तैं हुआ कि भारती साथ जो है वो नहीं देने वाले, ये तैं हो गया, और इस प्रकार से अब ये मामला गंभीर होता चला गया, लेकिन ब्रिटिशर्स को तो साहता चाहिए थी ब्रिटिशर्स ने साहता के तोर पर एक नहीं चाल चली आठ अगस्त 1940 को एक ओफर आया आठ अगस्त 1940 तो एक ओफर आया जिसमें बोला गया अगस्त प्रस्ताव अगस्त प्रस्ताव कहा गया जिसे क्या कहा गया इसे आगस्थ प्रस्ताव कहा गया इस आगस्थ प्रस्ताव में ये कहा गया कि सम्वैधानिक जो गतिरोध हो रहे हैं ये काफी खतरनाक है और फिलहाल इससे बचने के लिए हमें कोई रास्ता ठूणना चाहिए वाय सराय का उस समय एक वक्तव वियाया जिसमें उसने कहा कि जो बृटिश भारत है उसके लिए बृटेन का लक्ष यह है कि वो और वेशिक स्वाराज जो है वो बृटिश भारत की तरह ही आपनीशिक स्वराज जो है वो भारतियों को देना चाहती है यानि कि पहली जो डिमांड है वो उसी प्रकार की गोल मौल वाली डिमांड है वो चाहते हैं उन्होंने घोशना करी कि ब्रिटिस सरकार चाहती है कि भारत को ब्रिटेन की भाती ही ब्रिटेन की भाती ही बाती ही स्वतंदरता म यहीं चाहते हैं भारत का नया समविधान बनाने के लिए नया समविधान बनाने के लिए कि क्तम्विधान साभागठित की जये और ऑश ल्ग रहा था अगसत्रृस्ताओं तो बहुत अच्छा था ऐसा लग्रा ध activities लेकिन अभी आगे देखिएगा तत्काल जब बात करी गई कि भाई तत्काल तोर पर सरकार हमको दे दी जाए तो इसके रिवर्ट में उधर से क्या इसमें आया है उसमें आया है कि वर्तमान स्थिती को ध्यान में रखते हुए गवर्नर जनरल की कार्यकारणी का विस्तार किया जाएगा वर्तमान स्थिती को ध्यान में रखते हुए वर्तमान स्थिती की अनुसार क्या किया जाए गवर्नर जनरल गवर्नर जनरल की कार्यकारणी में वर्किंग जो कमिटी है उनकी कार्यकारणी executive committee जो है कारणी में विस्तार किया जाए और इस विस्तार में भारतियों को शामिल किया जाए भारती इसमें शामिल हो लेकिन इसको underline करने लिए बात है गवर्नर जनरल की कारेकारणी और ये गवर्नर जनरल कौन होगा ये भारती तो होगा नहीं तो ब्रिटेश गवर्नर जनरल लिए मांग करी गई थी कि ततकाल हमको दिया जाए तो इसका मतलब ये भी हमारे लिए बेकार है और ये भी एक युद्ध परामर्ष समिती बनाई जाए जिसमें भारती लोग ब्रिटेन को युद्ध करने से संबंधित यदि अगर परामर्ष चाहिए हो तो वो परामर्ष दिये जा सके युद्ध संबंधी मामलों में सलाह देने हो तो हम क्यों सलाह देंगे युद्ध मामलों में सलाह देने हो किसको देंगे हम प्रिटिशर्स को क्यों देंगे भई क्यों सायता देंगे ये भी अगस्त प्रस्ताव मतलब धोल में पोल ही था अब एकसी बात है कि वो फिर चाहे मुस्लिम लीग हो वो फिर चाहे इंडियान नेशनल कॉंग्रेस हो या कि अन्य दल हो इन सभी लोगों ने इसको क्या कर दिया रिजेक्ट कर दिया अड़ो भगो नहीं एकसेप्ट करेंगे भाई ये तो अजीवों करीवी स्थिती है जो डिमांड हम सीडी सीडी रख रहे है वो डिमांड आप पूरा नहीं कर रहे है सिती जब और ज़्यादा खराब हो गई जब अगस्त प्रस्ताव से काम नहीं बना तो आगे चल करके ट्रेफोर्ड क्रिप्स के निगरानी में क्रिप्स मिशन भारत आया स्टेफोर्ड क्रिप्स की निकरानी में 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 तब भी स्टेफोर्ड क्रिप्स क्रिप्स मिशन ले करके भारत आया है युद्ध की इस्थिती बहुत जादा खराब हो चुकी है चर्चिल ने क्रिप्स को भेजा कि किसी तरह जाओ वहां सरदली बैठक करो यह सरदली बैठक के लिए सबी लोग वहां पर आये भारती संग की कि उसमें बात करी गई प्रिटेन का साथ दिया जाए इस बात की अपील करी गई कसम खाई गई इस बात की कि युद्ध के बाद समिदान सबा का निर्मान करेंगे देशी रियासत अपनी इच्छा के अनुसार जिसमें शामिल होना चाहे जो शामिल, जैसा शामिल होना चाहें, वैसे शामिल हो, बारस संग में शामिल होना है तो हो, ये तो स्वतंत राजी के रूप में रहें, संकट काल में ये जो स्थिती है, इसमें प्रिटेन का जो समराथ है, वो उसके हाथ में सत्ता रहेगी, लेकिन जब युद्ध खतम हो ज कि युद्ध की स्थिति जब तक है तब तक हमारे समराप जो है वह जितने भी वैदेशिक मामले हैं जितने भी युद्ध सम्जित distinguished iling फ़िर से िविह यह बेकुफी हरे यह हैँ ऑठ कर रहे हैं जब यह फसे हुए हैं बुरी तरीके से था से हुए委 तत embargo की बात कर रहे हैं पिर से मुस्लिम लीग कॉंग्रेस और अन्य लोगों ने इसे क्या कर दिया चेक्ट कर दिया और फाइनली एक रस्मिशन ने अपनी जो प्रस्ताव था उसको 11 अप्रेल 1922 में 11 अप्रेल 1922 को प्रस्ताव वापस ले लिए और जब ये प्रस्ताव वापस हुआ तो गांधी जी को समझ में आ गया कि अब ये सही समय है जिस समय हम अपनी डिमांड को तेजी से इनके सामने रख सकते हैं गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन चलाया भारत एक बार फिर से गांधी जी सक्री हुए और इन्होंने भारत छोड़ो जो आंदोलन है वो सबके समक्ष रख दिया अब 14 जुलाई की बात है 14 जुलाई 1942 को वर्धा में एक मीटिंग हुई इसे वर्धा सम्मेलन कहा गया क्या कहा गया और इसी वर्धा सम्मेलन में इसी वर्धा सम्मेलन में कॉंग्रेस की ओर से एक कार्डी समीति का गठन किया गया और कॉंग्रेस में गांधी जी के विचारों को प्रस्तुत किया गया गांधी जी ने विचार इस बात कर रखा कि अंग्रेजों को भारत छोड़ना ही अब एक मात्र हल है जानी कि अब बहुत दिन सो हम बातचीत कर रहे हैं बहुत समय से हम आप से बोल रहे हैं कि आप हमारी चीजों को मान लीजे मान लीजिए तमाम आंदोलन भी हमने चला के देख लिए गांधी जी ने कहा इसी में कहा कि अंग्रेजों के द्वारा अंग्रेजों का अब भारत छोड़ना भारत छोड़ना ही एक मात्र हल है एक मात्र हल जो है वो क्या है कि अंग्रेज भारत जो है वो छोड़ना अंग्रेजों के द्वारा भारत छोड़ना ही अब एक मात्र हल रहे हैं आठ अगस्त उन्नीस सो ब पर उसी दिन, आठ अगस्त 1942 को ये डेट आपके लिए इंपोर्टेंट है अब आठ अगस्त 1942 को थारत छोड़ो जो प्रस्ताव है वो पास कर दिया गया कॉंग्रेस की तरफ से 7 अगस्त को बंबई में इसके लिए मिटिंग हुई थी, ठीक है 7 अगस्त 1942 को बंबई में कॉंग्रेस की जो सभाथ ही वो आयोजित करी गई, कॉंग्रेस कमेटी का अधिवेशन हुआ, कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी वर्किंग कमेटी इटिंग हुई और इसी मीटिंग में गांधी जी ने ए घोशना करी कि हम लोग आठ अगस्त को भारत छोड़ो भारत छोड़ो आंदोलन भारत छोड़ो आंदोलन चुरू करेंगे चुरू करेंगे और यह आंदोलन जो है वो शुरू हो गया आठ अगस्त उनिस्सो आलेस को एक दिन भी नहीं हुआ था 9 अगस्त 1942 ये जो भारत छोड़ो अंदोलन है जो आठ अगस्त को ये हुआ, इसे अगस्त कृरांति की रूप में जाना गया अगस्त कृरांति, 8-9 अगस्त 1942 8 अगस्त को क्या हुआ ये मैंने आपको बताया, लेकिन 9 अगस्त को क्या हुआ गांधी जी सहित कई सारे जो लोग थे वो गिरफतार कर लिए गए और इस तरीके से बहुत सारे जो लीडर्स हैं वो जब गिरफतार हो गए तो ये गांधी जी का जो भारत छोड़ो अंदोलन है ये शुरू तो हो गया प्लानिंग इसकी गांधी जी पहले ही कर चुके थे और उनकाता कि जैसे ही आंदोलन शुरू होगा लोग जेल में भरे जाएंगे हमें जेल के अंदर से भी इसी तरीके से आंदोलन जारी रखना है जेल भरो आंदोलन भी इसे तरीके से शुरूँ हो गया तो अब क्योंकि लीडर्स जेल के अंदर चले गए थे लीडर्स बाहर थे नहीं आंदोलन बाहर भी चलना था तो ये आंदोलन एक कह सकते हैं कि अब ये स्वता स्फूर्थ आंदोलन एक शब्द यहां पर उठकर के आ रहा है स्वता स्फूर्थ आंदोलन तो हम इसे कह सकते हैं कि ये एक प्रकार से स्वता स्फूर्थ आंदोलन था क्यों? क्योंकि गांधी जी सहित जो दूसरे बड़े नेता थे वो अब यहाँ नहीं थे वो अब जेल के अंदर थे उनको दिशा दिखाने वाला कोई उनके साथ प्रत्यक्ष नहीं था सामने नहीं था लेकिन क्यूंकि इतने दिन से लगातार गांधीजी के साथ में चलने वाले आंदोलनों को लोग सीक चुके थे तो उस आंदोलन से लोग जिसको जैसे समझ में आ रहा था वैसे आंदोलन कर रहे थे पस एक चीज थी कि जब गांधी जी रहते थे प्रत्यक्ष तो उसमें ये स्पस्ट होता था कि यहां हिंसा नहीं होगी अप्चू कि गांधी जी अंदर जा चुके थे जेल में उन्होंने नारा दिया था करो या मरो इसी में ही भारत छोड़ो अंदोलन में उन्होंने नारा दिया था करो या करो या मरो अब यहां पर करो या मरो का मतलब हिंसात्मक नहीं है करो या मरो का मतलब यह है कि यदि अगर अब नहीं कर पाए तो अब आपको मृत्यू से कोई नहीं बचा सकता मर जाना चाहिए अगर आज के आज हमें आजादी नहीं मिल रही है इसके बाद भी आजादी नहीं मिल रही है तो मौट ही मिले ये था करो या मरो का मतलब यानि कि प्राण तक हमको अपने क्या करना है आजादी चाहिए आप इससे कम कुछ भी नहीं चाहिए इसका मतलब यह नहीं था कि आप हिंसा करो लेकिन आंदोलन स्वता हिस्फूर्थ हो चुका था दिशा दिखाने लग कोई था नहीं तो जिसको जैसे समझ में आया उसने अपने आंदोलन को अपनी तरीके से चलाया जगा जगा पर लोग जो है हर्ताल पर उताराए और इस हर्ताल को दबाने के लिए लाठिया चार्ज हुई फाइरिंग हुई दंडे बरसाए गए बहुत बुरी तरीके से इन सब चीजों को देख करके जनता के अंदर भी क्रोध फूट पड़ा और जनता और ज़्यादा हिंस को ओटी उसने रेल, डाक, टार, पुलिस जितना भी इस तरीके का गॉर्मेंट बॉडी थी इसको आग के हवाले करना शुरू कर दिया तोड़फोर करना शुरू कर दिया जिसको शांती पूरक समझ में आए वो शांती पूरक आंदूलन चला रहा है जिसको हिंसा पूरक समझ में आ रहा है वो हिंसा पूरक आंदूलन चला रहा है फानली, 1942 के सविद्रोह के बाद देखा जाए तो अंग्रेजों ने बुरी तरीके से ये सांदूलन को भी दबा दिया क्योंकि वही बात है ना शक्ती में हम इतने आगे नहीं थे बात वही है पैसा नहीं है उनके पास में सरकारी पैसा है उनके पास में सरकारी साधन है और जार है हथियार है तब कुछ है यहां तो कुछ नहीं है यहां तो लाठी डंडा है, गले की चिलाहट है, बस इससे जितने हिंसा करनी हों कर लीजिए, हाथ पर जितना चलाना चला लीजिए, चोरी के पिस्टल हैं, बेतर्तीब तरीके से पने वे गोले बारूध हैं, कितना प्रयोग करेंगे आप, उनके पास में सारी चीजें हैं, तो अंत्ता उन्होंने भी इस सांदोलन को बुरी तरीके से दबा दिया, और फिर 1942 से ले करके, 1942 से ले करके, 1945 तक जब तक की Second World War समात नहीं हो गया, तब तक एक प्रकार से राजनितिक शितलता हमको दिखाई देती, लेकिन यह जो दौरान आप देख रहे हैं, 1942 से 1945 त है यहां पर, क्यों है, क्योंकि जादा तर लोग तो गिरफतार हैं, जेल की अंदर है, और जो आंदोलन का रही थे, उनको पीट-पीट करके, जो है, वो कर दिया गया है, उनको मार करके, पीट करके, उनको दमन कर दिया गया है, उनका, लेकिन यहां एक चीज और ध्यान द बोजी का, सुभास चंद्र बोजी का, एक योगदान आपको यहाँ पर उनका याद रखना है, महत्तोपूर्ण अत्यनत महत्तोपूर्ण योगदान है, 1941 में सुभास चंद बोजी ने देश छोड़ दिया, देश छोड़ करके निकल गए, निकल कर कहां गए, सबसे पहले तो वो सोवियत संग गए, सोवियत संग से, वो सेन सहता मांगने ही वाले थे, कि सोवियत संग जो है, वो मितराष्टों के साथ हो गया, और सोवियत संग जब मितराष्टों के साथ हो गया, तो वो अहां से निकल करके जर्मनी चले गए, और जर्मनी के बाद, 1943 में अगर देख ठीक है तुबाशन दोजी कहां चले गए जापान चले गए उनिसो तैटालेस में जापानी सेन ने सहायता के लिए प्रिटिश शासन के खिलाफ वो उसका इस्तेमाल करना चाहते थे और उसके अधार पर श्रसस्त्र बिद्रो हो करके वो भारत को आजादी की तरफ ले जाना चाहते थे इसके लिए उन्होंने सिंगापुर में आजाद हिंद फॉज के गठन भी किया सिंगापुर में आजाद हिंद फॉज जो है इसका गठन किया आप इसको reconstruction भी बोल सकते हैं क्योंकि इसमें दो इनके अन्य सहयोगी भी है एक टुक Captain Mohan Singh है ठीक है और दूसरे है रास बिहारी बोस तो रास बिहारी बोस हैं इनके साथ में और एक नाम आपको ज़रूर रियान रखना है Captain Mohan Singh Captain Mohan Singh जो है ये British जो आर्मी थी British Indian आर्मी उसमें Captain हुआ करते थे और जापान में जो ये युद्ध हुआ Second World War के दरान जापान ने इनको जो है अपकैद कर लिया Captain Mohan Singh ने भी इस तरीके से आजा दिन फौज के पहले मतलब इस तरीके के फौज का उन्होंने पहले भी गठन कर लिया तो उन्हीं के साथियों को मिला करके और उसमें दूसरे जो जैसे दक्षण एशिया की बात कर लेते हैं दक्षण एशिया के भारती हैं मलाया के भारती हैं सिंगापुर के भारती हैं वर्मा के भारती हैं यहां सब जो सैनिक हैं जापान के दारा जो बंदी बनाए गए थे इन सब बंदी जापान दारा इन बंदियों को जापान दारा भारती बंदी जापान दारा भारती युद्ध बंदी जो थे इनको मिला क करके इन्होंने और जापान की सहायता से जो है साजाधिन फौज का गठन कर दिया इसलिए परहसान थे कि जापान बिल्कुल करीब आ इसलिए उस समय वो सब भारत चोड़ो अंदोलन से पहले सब सयोग प्राप्त करना चाते तो इधर क्योंकि जापान बिल्कुल करीब आ चुका था तो अब इसकी सहायता से प्रिटिशन के खिलाफ जापान भी थे और इन लोगों को मिला करके इन्होंने जो आजाधिन फौज का गठन किया था एक साथ संगर्ष करके उसको पराजित करना चाते थे पुरी तरीके से लेकिन ये सफलता जो है वो आजाधिन फौज को नहीं मिल पाई कारण ये हुआ कि 1944-45 में अगर आप देखेंगे तो चापान युद्ध हार गया युद्ध में हार गया और इसी के का पराण जो है आजाधिन फौज की भी यहां पर हार हुई उसके बाद टोक्यो जाते समय निता जी का जो जहाज था वो क्रेश हो गया और वो गुमनाम हो गया तो जहाज दुर घटना में उनकी जो है माना जाता है कि मृत्य हो इस तरीके सुभाशन बोज जी का इस दौरान यह जो 1942 से 1945 तक का जो शांतिकाल है इसमें इन्होंने काफी जाधा प्रयास किये और भारत को आजाधी के रास्ते पर लेकर के आनी की पुर्जोर कोशिस की परहाल इसके बाद आगे की अगर हम घटना करम में देखें तो अब क्योंकि विशुद समाप्त हो चुका है और व और स्थिती इसपस्ट हो चुकी थी ब्रिटिशर्स के मन में भी कि अब हम शायद युद्ध के बाद भले हमने उनसे वादा प्रत्यक्ष तोर पर नहीं किया है लेको उन्हें लगता था कि युद्ध के बाद अगर स्थितियां ठीक रही तो हम फिर से आगे भारत के उपर करके यहां से निकलें अब इस प्लानिंग में अगर हम आगे बढ़ेंगे तो सबसे पहले हमको जिसके बारे में पढ़ना पढ़ेगा वो है वेवल योजना वेवल प्लान वेवल योजना वेवल योजना कह लीजिए और वेवल योजना क्या अधार पर ही आगे शिमला क SSD में ना होता है ऐक्टूबर नाइंचीनव न फेस है जर्ण लॉड़ विवल भारत बने भारत में गर्णरों जल्मन कर आ है तो बर यहां पर एक प्रस्ताव को लेकर के सामने आते हैं और वो प्रस्ताव किस प्रकार से है उस प्रस्ताव में हम सबसे पहले अगर हम जिर्फ प्रिटेन की तौर करफ से अगर दिखा जाए तो दो लोग सामिल होगे एक तो वही गашनल हो और दूसरा जो है जो सैन ने प्रमृख है तैन ने प्रमृख के सामिल होगा अन्नने जो होँगे वह और वह भारतीी ओ ए एक तो यह बात इसने कहिए ये वेवल योजना में था प्रस्ताव में ये था दूसरा जो काउंसिल के मामले हैं जो परिशद के जो मामले हैं उसमें सिमान्त प्रांतों को छोड़ करके सभी जो परिशद के मामले होंगे वो भारती हाथों में दे जाएंगे परिशदी ये जो मामले होंगे परिशदी ये मामले कि हारती कि अंत्रण में होंगे बस जो frontier regions में जो जगए हैं उनको छोड़ करके इसके अलावा कुछ और points ऐसे थे जो Indian favor में थे, हारतीयों के पक्ष में थे, और वो कुछ इस तरीके के थे जैसे कि परिशद में Hindu Muslim जो संख्या है उसको बराबर रखा जाए ये क्या कहा गया परिशद में जो परिशद है इसमें Hindu और जो Muslim है इनकी संख्या को क्या रखा जाए संख्या बराबर रखी जाए और जो seats हैं उनके लिए reservation की जो बात हो सकती है उसको देखा जाए उसको जिस तरह के से किया जा सकता है किया जाए और एक कुल मिला करके एक संतुलित जो संप्रदाइक representation है उस संतुलित संप्रदाइक representation की बात यहां पर करी गए दो पॉइंट तो यह हो गए इसकी अलामा अगर देखा जा है तो परिशद ने भी कहा कि युद्ध के बाद में भारती स्वयम अपने संविधान का रिमान करेंगे और उसी कनुसार उनका आगे कानून यह वह सारी चीजे थी जो प्रस्ताव में Lord Vevel के प्रस्ताव में आए थी, इसी लिए इसको Vevel योजना कहा, और इसी पर विचार करने है तू, इसी पर विचार करने है तू, इसी पर विचार करने के लिए, शिमला में एक मीटिंग बुलाई गई जिसे बोला गया सिमला कॉन्फरेंस या सम्मिलन इसी हेतु जो है शिमला में एक मीटिंग बुलाई गई यह यह बात है यह भी सर्वदली मीटिंग थी और 25 जून 1945 को 25 जून 1945 को ये मीटिंग यहाँ पर हुई जिसे इंडियन नेशल कॉंग्रेस ने जो है वेक्सेप्ट कर लिया लेकिन सामप्रदाइक मतभेद होने के कारण कारेकारणी का निरने कौन लेगा इस पर निरने नहीं हो पाया वही ये वाला जो पॉइंट था कि गवर्ने जनल की जो कारेकारणी होंगी उसमें भार्ती ही शामिल होंगे तो कारेकारणी में सामप्रदाइक बटवारा किस तरीके से होगा जो बटवारा है उस पर निरने नहीं हो पाया कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में इसलिए ये कहा जा सकता है कि जिनहां जो थे वो उनको ये बिल्कुल अस्विकार था ये जो समझोता आया था या जो ये प्रुस्ता आवाया था उसने बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया और ऐसा रिजेक्ट करने का जो ठोस आधार जब उससे पूछा गया तो उसने कहा कि अगर सीटों की बात करें तो हमें पांच के पांचों पांच सीट जो है वो मुसलिम्स के लिए थी उसने कहा कि पांचों सीट जो मुसलिम वाली है उसमें मुसलिम लीग के ही सदस्य होने चाहिए हुआ ये था कि इसमें तीन सदस्य जो थे वो मुसलिम लीग के थे और दो जो है वो दूसरे बड़े कॉंग्रेसी नेता थे पांच मुसलमान तो थे लेकिन वो पांचों मुसलमान मुसलिम लीग के नहीं थे ये चाहते थी कि पांचों मुसल्मान जो है वो मुसलिम लीग से हो इसलिए मुहमद अली जिना की मुसलिम लीग ने इसे अनक्सेप्ट कर लिया मुसलिम लीग कहती है कि मुसल्मानों का हित सिर्फ मुसलिम लीग के द्वारा ही हो सकता था अब इस चीज़ को बे आधार माना गया और फाइनली जो है 14 जुलाई 1945 को ये जो कह सकते हैं मुस्लिम लीग के इस हरकत की वज़े से ये वेवल योजना जो है वो फेल होगी ठीक है लौड वेवल की वेवल योजना काम नहीं है उसने वेवल पे भी आरोप लगाया कि आप कॉंग्रेशियों से मिले हुए इसलिए आ आप इस तरीके की सरकार के गठनकी बात करूए इसलिए आप इस तरीके की बात किये पहरहल अब जब ये सारी चीजें होगी तो इस दौरान धीरे-धीरे करके वर्ल्ड वार खतम हो गया और अब बारी आई कि भारत का जो पूरा का पूरा जो यह है जिम्मेदारी है वो भारतियों को सौंपी जाए कैसे सौंपी जाए इसके लिए भारत में कैबिनेट मिशन आया कैबिनेट युद्ध के बाद ब्रिटेन में भी लेबर पार्टी की सरकार बनी थी और लेबर पार्टी की सरकार के कैबिनेट में से तीन सदस्य जो थे तीन सदस्य जो थे वो बिटिश कैबनेट मिशन बिटिश कैबनेट के सदस्य थे इसलिए इसको कैबनेट मिशन के रूप में जाना गया अब ये जो मिशन था ये फाइनली 24 मार्च 1946 को भारत आया 24 मार्च 24 मार्च 1946 को भारत आया जिसमें तीन लोग शामिल हैं, पहला तो इसमें भारत सचीव है, भारत सचीव, लॉर्ड, पैथिक लॉरेंस, पैथिक लॉरेंस इसमें शामिल है, दूसरा जो है, जो क्रिप्स मिशन में स्टेफोर्ड क्रिप्स आये थे वो, स्टेफोर्ड क्रिप्स जो है वो भी इसमें श वो भी चर्चा करेंगे और तीसरा जो इसमें शामिल हैं वो हैं A.V. Alexander तो सर A.V. Alexander, Pethic Lawrence और Stafford Crips जो है ये भारत में अब सर्वदली मीटिंग करने के लिए आए हैं इस सर्वदली मीटिंग में सभी लोग शामिल होंगे मतलब हर दल के लोग इसमें शामिल होंगे क्रिप्स मिशन तो असफल हुआ था लेकिन फिर भी अब यहां पर यह आए हैं अब इन्होंने जो रिकमेंडेशन दिये हैं 17 अप्रेल तक ये बातचीत जो है वो चलती रही 24 मार्च से लेकर के 17 अप्रेल तक इसमें बहुत सारे प्रस्ताव रखे गए जैसे कि एक प्रस्ताव भारतिय संग के बनने का हुआ भारतिय संग बनेगा भारतिय संग किस प्रकार का होगा इसके बारे में बताया गया कि भारतिय संग की स्थापना हो मैंने बताया कि भारतिय संग कैसा हो भारतिय संग हो ठीक है ये इसमें सुझाव दिया गया और ये बात रखी गई कि जो कारेकारणी है उस कारेकारणी में सभी लोग जो होंगे वो भारती होंगे सभी लोग उसमें भारत के होंगे लेकिन वो जो कारेकारणी है उसमें बटवारा होना चाहिए प्रांती और देशी रियास्तों की भागेदारी से देशी रियास्तों की भागेदारी से अलांकि इसमें ये भी कहा गया कि देशी रियास्तें यदि अगर participate नहीं करना चाहती हैं तो इस मामले में देशी रियास्तों को इसमें स्वतंत्र भी रखा गया है कि आपके इच्छा है तो इसमें participate हुई ंवरना आपको जैसे चाहिए वैसे आप अपना मिलकर यानि एक जुठ होकर प्रथक प्रथक नीती एवं शासन संचालित कर सकते हैं संचालित implement कर सकते हैं जिसे फेडरल जिसे फेडरलिजम एक तरीके से कहा गया जिसे संगी रूप इसी को ही माना जाता है गटरीके से बेखा जे जिसकी सही व्याख्या आपको Constitution में परते समय जरूर मिले होगी या मिल जाएगी ठीक है मतलब जहां पर केंद्र के अधीन होकर के प्रथक प्रथक राज्य प्रथक प्रथक जो अपने अपने शासन है वो चला सकते हैं एक जुठ हो करके एक साथ हो करके वहाँ पर फेडरलिजम आता है तो इस तरीक है कि फेडरलिजम की establishment की बात यहां पर करीगी इसके अलावा समविधान सभा करें माड़ की बात करीगी समविधान सभा करें माड़ हो 292 सदस्य जो होंगे ये बिटिश प्रांत से आएंगे और 93 जो सदस्य होंगे ये आपके देसी रियास्तों से आएंगे देसी रियासत के रिप्रेजनेटीव होंगे और 4 जो है वो Chief Commissioner क्षेतर से आएंगे इस तरीके से करके ये 399 सदस्यों का आंकड़ा प्रस्तुत किया गया और ये कहा गया कि प्रतेक 10 लाख पे एक सदस्य आएगा और इसी कारण यहां पर 399 सदस्यों के मिला करके एक सम्विधान सभाय इसको बनाने की बात करीगी सम्विधान सबस सम्विधान बनाएगी तब वो लागू होगा और उसके अनुसार आगे का शासन जो है वो चलाए जाएगा लेकिन तब तक अंत्रिम सरकार का गठन होगा तब तक अंत्रिम सरकार का गठन होगा अंत्रिम सरकार का गठन होगा यानि कि काम चलाओ सरकार जिसको आप बोल सकते हैं और ये भी भारती होंगे ये भी क्या होंगे ये भी भारती होंगे अंतरिम सरकार में कुल सदस्यों की संख्या जो है वो 14 बताई गई अंतरिम सरकार में कुल सदस्य कितने होंगे 14 सदस्य होंगे इसमें से 6 तो बोल दिया गया इंडेनेशल कॉंगरेस की होंगे, इंडेनेशल कॉंगरेस के, जिसमें से पांच सदस्य जो है वो मुसलिम लिख के होंगे, ठीक है, यह और पांच कितना हो गया, ग्यारा हो गया, एक सदस्य जो है वो सिक्ख होगा, 12 होगे, एक सदस्य जो है वो इसाई होगा, 13 होगे, और एक सदस्य जो है वो आपका पारसी होगा ये कहा गया इस तरीके से 14 सदस्यों का मिल करके ये अंतरिम सरकार पड़ेगा तो इसमें अगर देखा जाए तो मुस्लिम लीग तयार हो गई और मुस्लिम लीग ने 6 जून को इस पर एकसेप्टन्स दे दी अगर देखा जाए तो 25 जून को इंडियन नेशल कॉंगरेस ने इसको क्या कर लिया और इस तरीके से अगर देखा जाए तो ये जो लीग है और कॉंग्रेस है दोनों पहली बार एक जगह पर सहमत यहां पर हो गए और अब जो है यह जो सम्विधान सभा है यह बनना दे हुआ अब क्यूंकि यह जो ब्रिटिश कैबिनेट विशन था यह सफलता पूर्वक काम कर गया शुरुवात में यह भी है सफल हुआ यह भी मैं बता दूँ बाद में वो सफल जब हुआ तो उसके बाद ही मुस्लिम लीग को संतुस्टी नहीं मिली उसे अभी भी यह महसूस होता रहा कि यह चीज़े ठीक नहीं है उसने तमाम प्रकार के कह सकते हैं विरोध जो सामप्रदाईक विरोध हैं वो कॉंग्रिस के साथ जारी रखे और उसमें तमाम सारे जन आंदोलन जो मुस्लिम लीग के द्वारा चलाए गया वो सामप्रदाई विरोध ही चलाए गया सामप्रदाईकता से प्रिवित हो करके जगा कि भारत में स्थितियां तो कभी भी खराब हो सकती हैं और इस सब चीजों को देख करके उस समय क्लिमेंट जो एटली था क्लिमेंट एटली ने घोशना करी जिसे एटली घोशना कहा गया क्लिमेंट एटली ने भारत की आजादी को ले करके एक घोशना करी जिसे चा कहा जाता है जिसे एटली घोशना कहा जाता है और ये घोशना हुई थी 10 फरवरी सन 1947 को क्लिमेंट एटली के द्वारा की गई इस घोशना में ये कहा गया कि भारत की वरतमान स्थिती बिलकुल अनिश्चित है और किसी भी प्रकार से उसमें उथल पुथल जो है वो जारी है कभी भी चेंज हो सकती है फत्रे का संकेत है एक तरीके का इसलिए हम नहीं चाहते हैं कि को हम जादा दिन तक तालें तो हम इस बात के लिए द्रण प्रतिग्य हैं संकल्पित हैं कि हम हर हाल में आपको आपकी सरकार चून आजाद कर देंगे इसके बाद आपको मालूम है कि जो मुस्लीम लीग उसने सिधी कारिवाई दिवस किया बंगाल में भयानक तरीके के जो दंगे हैं वो सामने आए और इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए और तेजी से ब्रिटिश जो हैं वो भारत को आजाद करने का प्लानिम नाते हैं और इसी वज़र से आनन्फानन में देश का गलत सही बटवारा हो जाता है और ये बटवारा होता है लॉर्ड माउंट बेटिंग के दरा 23 मार्च सन 1947 को 23 मार्च 1927 को ये भारत में वाइसराय बनकर के आए और ये भारत के अंतिम गवर्णर जनरल हुए है भारत ये एक तरीके से का जाए लाज जो है वो अंतिम गवर्णर जनरल है तिक ए प्रिटिश गवर्णर जनरल है इनके बाद स्तिराज गोपलाचारी बनेंगे और वो पहले और आखरी होंगे गवर्न जर्राइब ग्रूप में भारती होंगे ठीक है तो ये जो आया ये जो इनके दोरा जो प्लान लाया गया ये प्लान 3 जून 1947 को आया ये 23 मार्च 1947 को ये वायसराय बना और 3 जून 1947 को एक घोषणा करी गई 3 जून 1947 को घोषणा ये करी गई कि सरकार की इच्छा है कि भारतीयों को भारत 1947 के अंत तक हर हाल में हम सौप दे तो ये घोषणा कब करी गई 3 जून 1947 को एक घोषणा की गई कि हम 1947 में ही भारत को आजाद कर देंगे में ही भारत आजाद होंगे और ये ऐसा माना जाता है कि चायद 15 आगस की ही इसकी वापसी टिकेट थी और उसी दिन ये भारत को आजाद करके चला गया एक तो ये माना जाता है लेकिन बहुत जादा इसके उपर हमें फोकस नहीं करना है तो इसमें जो घोशना होई एक तो ये ही होई लेकिन इस घोशना में बटवारा तैं था इसमें कहा गया कि पाकिस्तान के स्थापना पाकिस्तान जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग की ये डिमांड थी मुस्लिम लीग के पाकिस्तान बनने की या बनाने की थी, इसे पूरा पंजाब, पूरा पंजाब, पूरा बंगाल, और असम भी दिया जाए, ठीक है, लेकिन इस डिमांड को क्या कर दिया गया, अनेकसेप्ट कर दिया, जिकि यह नहीं शामिल होगा, इसके अलावा ये पागिस्तान में शामिल नहीं होंगे इस पर क्या निड़े होगा इसके बारे में हम बात करते हैं दूसरा पॉइंट ये कहा गया सिंध के बारे में सिंध एक अलग प्रांथ था और सिंध प्रांथ के बारे में ये कहा गया कि वहां की विधान सभा से विचार विमर्ष होगा और विधान सभा के विचार विमर्ष करने के बाद वहाँ पर द्रणे लिया जाए कि सिंध का क्या होना है यह सिंध के बारे में बात हुई पाकिस्तान के establishment की बाद तो स्विकार कर ली गई कंपुर्ण बंगाल को उनको दिया नहीं गया लेकिन फिर भी पूरी बंगाल एक अलग रूप में यहाँ पर सामिल होते होगे दिखाए दिता है तीसरा पॉइंट जो है आपका वो यहीं से निकल करके आता है असम के बारे में असम में एक जगा है जो कि मुसलिम बाहुले हुआ करती थी असम में यह मुसलिम बाहुले जगा जो थी वो सिलहट नाम की सिलहट जिला था मसलन ये असम जो है वो पूरी बंगाल के साथ जाना जाता है या असम के साथ रहना चाहता है ये वाला प्रांद ये निरने जो है ये जनमत के आधार पर किया जाएगा जनमत संग्रह होगा यहां पर ये बात इसमें कही गई कैसे इसमें शामिल होंगे साथ यहां पर ये भी सिफारिश की गई कि बंगाल पंजाब और असम यदि विभाजन स्विकार करते हैं तो लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी सीमा रेखा पहले तो यही इन्होंने पूरे पंजाब और पूरे बंगाल को मांगा आसम को मांगा दिया नहीं गया लेकिन इसमें कुछ मुस्लिम बाहुले लोग भी थे और कुछ थे जो चाना चाहते थे पाकिसान की तरफ तो पहले त प्रते हैं हुआ कि हाँ यह विवाजन स्विकार करेंगे तो फिर सीमा रेखा निर्धारण हे तू निर्धारण हे तू कमीशन जो है वो बनाया जाएगा और इस कमीशन ने कितना अच्छा काम किये तो आपको मालूमी है आज भी उसके शूल चुब रहे हैं भारत में पाक बलूचिस्तान के बारे में कहा गया कि वहां का जो प्रतिनी धी मंडल जो है वो इस पर निर्णे लेगा ठीक है वहां का जो प्रतिनी धी मंडल है वो इस पर निर्णे लेगा और ये भी कि भारत और पाकिस्तान भारत और पाकिस्तान का जब विभाजन तैं है तो भारत औ पाकिस्तान के रूप में लेंदारी और देनदारी के लिए आपस में समझाता होगा और समझाता जो आएगा वो दोनों लोगों को मानना हो ठीक है तो यह सब चीजें यह सब चीजें जो थी वो आपके यह माउंट बैटन प्लान में थी ठीक है एटली गोष्णा के बार और देखेंगे तो फाइनली 14 अगस्त को पाकिस्तान पतंत्र राश्ट के रूप में बना और 15 अगस्त 1947 यह भारत की आजादी का दिन हुआ अब आप इसे आजादी का दिन कह लीजिए बटवारे का दिन कह लीजिए तो आप में से कई सारे लोग तर्क देते हैं इसर यह तो बटवारे का दिन भी था तो आप क्या सेलिबरेट करना चाहते हैं दुख मातम या फिर एक स्वतंत्र भारत में जन्म और स्वतंत्र भारत के जन्म और उसको महसूस करने की उसे पालने पोशने की उसे बड़ा होते हुए देखने की उसे आगे बढ़ने की उसकी विकृतियों को समाप्त करने की उसको संजोने की उसको निखारने की प्यार देने की उसको संपूर्ण विश्व में फैलने की खुशी मनाएंगे या फिर आप इसके तूटने का मातम पाभाविक सी बात है भारत खुशियों की तरफ बढ़ चला और 15 अगस्त को हम हर साल प काफी खुशी हो रही है कि आप सब लोगों को मैंने प्रमशह एक ही लेक्चर के अंतरगत अगर देखा जाए तो पूरे इसी एक मात्र वीडियों में आपको ये यूरोपियों के आगमन से लेकर के आज भारत की आजादी तक का संपूर्ण इतिहास एक टाइम लाइन के अ प्रयास किया है और इसमें कड़ी मेहनत जो मैंने करी है उमीद करते हैं कि आप इसको आत्मसाध करेंगे समझने का प्रयास करेंगे आपके सुझाव इस पर हौत महत्यपूर्ण हैं आप जरूर अपने कीमती सुझाओ इस पर जरूर दीजिएगा, बताइएगा किया कमी रहे गई है, इस संपूर्ण लेक्चर का संपूर्ण PDF आपको इस टेलिग्राम ग्रूप से मिल जाएगा, ये टेलिग्राम ग्रूप आपके समक्ष यहाँ पर है, मैं इसको थोड़ा सा PDF हम आपको अप्लोड करेंगे, वहाँ पर भी आपको मिल सकते हैं, वाशा करते हैं, आपको ये लगातार परदान की गई है क्लास, आपके UPSC एक्जाम के लिए और जो दूसरे एक्जाम से उसके लिए काफ़ यदा fruitful होगी, आपका इस अंदर में क्या कहना है, कॉमेंट से बहुत भहुत धन्यवाद, नमस्का